हेलो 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 मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बहुत जबरदस्त होंगे। मैं हूं शशांक सिंह राजपूत, आप सभी का स्वागत करता हूं CUET Adda247 पर। तो जल्दी से सभी मेरे प्यारे बच्चों, जितने भी मेरे बच्चे आप सभी लोग देख रहे हैं यार, फटाफट आप सभी लोग जुड़ जाएंगे फटाफट, ठीक है। तो सबसे पहले तो मेरे सभी मेरे बच्चों को यार जबरदस्त शुभकामनाएं होली की। और जल्दी से बेटा एक बार सभी मेरे बच्चे जुड़ जाओ, बहुत ही भयंकर आज सेशन करने वाले हैं, क्योंकि पूरी की पूरी मैथ्स का वन शॉट आज हम लोग करने वाले हैं। जितने भी चैप्टर हैं सारे के सारे चैप्टर को यार वन गो में खत्म करेंगे। मतलब आप सभी लोगों का सपोर्ट बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और बच्चों बहुत ही विधिवत तरीके से करेंगे, बहुत ही जम के करेंगे, बहुत ही अच्छी तरीके से करने वाले हैं। तो जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हैं, एक बार फटाफट अपने दोस्तों में सेशन को जरूर शेयर कर दो। और एक बार यार जिस भी ग्रुप में जहां पर भी आप सभी लोग रहते हो, सभी बच्चे एक बार जम के सेशन को हर एक जगह पर आप शशांक सर के नाम का ढिढोरा पीट के आ जाओ। और आज के सेशन में करने वाले हैं जबरदस्त तरीके से हम लोग पूरा का पूरा रिवीजन, और जितने भी क्वेश्चन है सारे के सारे क्वेश्चंस को भी करने वाले हैं, एनसीईआरटी के क्वेश्चन, उसके साथ ही साथ पीवाईक्यूज के क्वेश्चन भी हम लोग करने वाले हैं। तो यार before going towards the session, कहते हैं ना कि मैं तूफानों का आदी हूं। यहां पर मेरे बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने साल भर कुछ नहीं पढ़ रखा होगा, क्योंकि यार वो तूफानों के आदी हैं। तो तूफानों के अगर आदी हो तो लास्ट टाइम तक आपको इतनी तेज बहना है कि मतलब बस तुम आग लगा दो। आगे आने वाला जो चार दिन है इंक्लूडिंग आज, और ये चार दिन बच्चों आपकी जिंदगी के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आ, कहते हैं ना कि बेशक तू आज बिखरा है लेकिन तुम ही निखरोगे बेटा। ये जो लास्ट टाइम है ना, इसी में आपको महेंद्र सिंह धोनी बनने की जरूरत है। एंड मोमेंट पे बस तुम्हें आग लगा देने की जरूरत है। जिन बच्चों ने साल भर अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रखा है उन बच्चों को जम के मतलब एकदम पॉलिशिंग करने की जरूरत है। और जिन बच्चों ने कुछ भी नहीं पढ़ रखा भैया एकदम कॉपी कलम आप सभी लोग निकाल लीजिए। जितना कुछ आपको कराने वाला हूं सारा का सारा सब कुछ आपको इसकी पीडीएफ दे दी जाएगी टेलीग्राम ग्रुप में। और इसके अलावा यार एक एक चीज आपकी कॉपी में नोट डाउन होना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली जो हमारी कॉपी में होता है उसी को बच्चों हम रिवाइज कर पाते हैं। तो आप सभी लोग यार एक एक चीजें आपको कॉपी में जरूर लिखना है। और एक बार यार अपने दोस्तों में जरूर सेशन को शेयर करना। कहते हैं ना कि गिरना भी अच्छा होता है, औकात का पता चलता है, बढ़ते हैं जब हाथ उठाने को तो अपनों का पता चलता है। तो बेटा आप सभी लोग अपने बनिए। जितने भी तुम्हारे दोस्त हैं, जिन भी दोस्तों की तैयारी अच्छे से नहीं हो रखी है, एक बार आप उनके साथ में शेयर करके जरूर आ जाओ। एक बार ढिढोरा पीट के जरूर आ जाओ कि भाई शशांक सर यहाँ पे हाजिर है। तो अपने दोस्तों की हेल्प करो, खुद करो और मिलके आगे बढ़ो, क्योंकि बोर्ड के पेपर में यार किसी का भी कॉम्पिटिशन नहीं होता। अपनों के लिए अपना हाथ अगर तुम नहीं खड़ा करोगे तो बाकी कौन खड़ा करेगा। तो जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो और जम के एक बार सेशन को शेयर करो। और मैं चाहता हूं यहाँ पे हमारा मिनिमम कम से कम देखो थाउजेंड ऑफ बच्चे होने चाहिए हर हालत में, तब जाके मजा आएगा, एकदम मिलके जबरदस्त तरीके से अपन पढ़ाई करेंगे, समझ रहे हो। और एट द लास्ट टाइम की मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, जिंदगी का हर पहलू इम्तिहान होता है, डरने वालों को कुछ नहीं मिलता जिंदगी में, और लड़ने वाले के कदमों में बच्चों जहान होता है। तो आज से आगे आने वाला ये जो चार दिन है आपके लिए बहुत ही ज्यादा कीमती होने वाला है। और जितने जोश और उत्साह के साथ आप सभी लोगों को मैं यहाँ पे कराने वाला हूं, एक एक कंसेप्ट करेंगे, एक एक चीजें करेंगे, छोटी छोटी चीजों से लेके बड़ी बड़ी चीजें तो भी आपको बहुत ही सिंपलिस्टिक तरीके से मैं यहाँ पे कराने वाला हूं। तो सभी मेरे बच्चे जल्दी से एक बार फटाफट यार अपने दोस्तों में शेयर करके आ जाओ, ताकि थाउजेंड ऑफ बच्चे यहाँ पे जरूर दिखने चाहिए। और उसके बाद हम सभी लोग सेशन की शुरुआत करते हैं। और जितने भी बच्चों ने सेशन को लाइक नहीं करा है, सभी बच्चे एक बार जम के सेशन को लाइक भी कर लो। तो यार happy Holi to all of you. इस बार की होली आपको हमें प्रोवाइड करनी है। मैंने आपको कल ही बोला था कि आप इस बार की होली मुझे दो, 80 आउट ऑफ 80 मैं तुम्हें देने वाला हूं। तो आप सभी बच्चे इस बार की होली को कुर्बान करना है। यार जिस इंसान को जिंदगी में कहता है ना कि आसमान पर पहुंचना है, उसके लिए छोटे छोटे सेक्रीफाइसेस तो करने पड़ते हैं। अब ये वो दिन है, अगर हमने साल भर मस्ती करी है तो इस टाइम को हमें सेक्रीफाइस करना ही करना पड़ेगा। तो जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो, जम के एक बार सेशन को शेयर करो, उसके बाद सारे बच्चे ताकि आ जाएं, क्योंकि अदरवाइज यार बच्चों के डाउट डाउट ही रह जाएंगे। यहां पर रिलेशन एंड फंक्शन से लेके सारे के सारे चैप्टर को करने वाले हैं। और आज आपको ना एक ही दिन में मजा आ जाने वाला है कि मतलब एक दिन में इतने सारे चैप्टर अपन करेंगे और बहुत ही बाकायदा करेंगे। यार तुम लोगों के लिए पूरी रात भर जग के मैंने ये पीपीटी बनाई है, पूरा का पूरा कंटेंट बनाया, बहुत मेहनत लगी है बेटा। जितना जैसे लग रहा है ना मेरा एग्जाम है, आपके पेपर के साथ में ना मुझे लग रहा है कि जैसे मेरा एग्जाम है। मतलब सच में कह रहा हूं आपको, तीन चार बजे तक ये पूरी पीपीटी यार 400 पेज की पीपीटी, मतलब बहुत बहुत मेहनत लगती है। तो जितनी मेहनत आप कर रहे हो उससे ज्यादा मेहनत मैं करने वाला हूं आपके मैथ्स के लिए इस बार। और मुझे मालूम है कि फिजिक्स और केमिस्ट्री कई सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर टफर साइड गया है, तो यार मैथ्स में मैं हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर हूं। और हंड्रेड परसेंट प्रिपरेशन का मतलब यह है कि मैं तुम्हें सारे सवाल करा देने वाला हूं, मतलब कुछ भी नहीं छोड़ने वाला हूं, ना तो एनसीईआरटी ना तो पीवाईक्यूज। मैं ये नहीं कह रहा कि मतलब जो मैं करा रहा हूं उसी में से भिड़ेगा, लेकिन मैं ये एक चीज जरूर कह रहा हूं कि मैं तुम्हें इतना करवा दूंगा ना कि बचेगा क्या जो वो पूछेंगे अलग से। तो ये चीज मायने रखती है कि जब तुम्हारे को पूरी एनसीईआरटी करा दूंगा, तुम्हारे को पूरे के पूरे पीवाईक्यूज अगर आपको करा दूंगा, तो बेटा आपके पास कुछ बचेगा नहीं जहां से वो अलग से पूछेंगे। और मैथ्स में मैं आपको हंड्रेड परसेंट पूरा का पूरा सब कुछ करा देने वाला करा देने वाला हूं, ठीक है। तो जल्दी से सभी मेरे प्यारे बच्चों, जल्दी से आप सभी लोग आ जाओ यार, जम के एक बार अपने दोस्तों में सेशन को शेयर कर देना, ठीक है। तो यार सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो आज के सेशन में हम लोग रिलेशन से शुरू करेंगे। तो एक बार को आपको रिलेशन का ओवरव्यू दे देता हूं। सबसे पहले तो आखिरकार रिलेशन का वेटेज कितना है एंड ऑल सारी चीजें। हालांकि मैंने कल आपको एक सेशन बना रखा था बेटा, ए टू जेड आपको सारे के सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए बच्चों, है ना। तो यहां पर यार जो रिलेशन का वेटेज है, रिलेशन हमारे चैप्टर में बेसिकली ये चार से पांच नंबर का आने वाला है, समझ रहे हो। तो फोर टू फाइव मार्क्स का वेटेज है। अब तुमको पता है कि सीन क्या है, अगर चार से पांच नंबर का आने वाला है तो चार से पांच नंबर में हम पीएचडी करने नहीं जाएंगे। मतलब चार से पांच नंबर में ऐसा नहीं है कि हम चार घंटे लगाने वाले हैं। तो किस चैप्टर में कितना टाइम देना है आपको बहुत ही अप्रोप्रिएट में देके चलने वाला हूं। लेकिन बच्चों मुझे कितनी देर आपको पढ़ाना है ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा यार, क्योंकि आपका सपोर्ट बहुत ज्यादा जरूरी है। एकदम कॉपी कलम अब निकाल लो, एक एक चीजें मैं कह रहा हूं, अगर तुम जीरो भी होगे ना, मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं बेटा तुम्हें सब समझ आएगा। तुम बस अब अपने आप को मेरे ऊपर छोड़ दो, कॉपी कलम निकाल लो, बाकी एकदम अच्छी तरीके से यार अब पढ़ाई करनी है, है ना। आगे आने वाला जो भी पांच से सात घंटा मैं कह रहा हूं तुम पढ़ोगे तो मैं बारह घंटे भी तुम्हें पढ़ा सकता हूं, लेकिन बस तुम्हें टिके रहना। तो यार यहां से रिलेशन का जो वेटेज है बच्चों चार से पांच नंबर का है। अब रिलेशन में आपको पढ़ना क्या है एक बार को मैं उसको बताता हूं। रिलेशन में आपको सिर्फ और सिर्फ तीन चीजें आपको पढ़नी है, उसके अलावा कुछ भी तुम्हें पढ़ना नहीं है। एक तो रिफ्लेक्सिव रिलेशन किसको कहते हैं, और दूसरा सिमेट्रिक रिलेशन किसको कहते हैं, और तीसरा ट्रांजिटिव रिलेशन किसको कहते हैं। और आप सभी लोग जानते हैं कि अगर कोई भी रिलेशन अगर ये तीनों रिलेशन को होल्ड करता है तो इसको हम इक्विवेलेंस रिलेशन कहते हैं। बस तुम्हारे को बेटा इतने ही पढ़ना है किसमें, रिलेशन में, ठीक है, क्लियर। और रिलेशन का एक पार्ट और भी है जिसे हम फंक्शन कहते हैं। तो फंक्शन में आपको क्या क्या पढ़ना है बेटा, अपनी कॉपी कलम आप प्लीज निकाल लेना, अच्छी तरीके से नोट डाउन करना, एक एक अच्छा रहना। और फंक्शन में हमें क्या क्या पढ़ना है, फंक्शन में हमें दो तीन चीजें पढ़नी है। एक तो भैया फंक्शन की डेफिनेशन हमें पढ़नी है कि फंक्शन की फंक्शन होता क्या है बेसिकली। और इसके अलावा यार वन वन फंक्शन पढ़ना है कि आखिरकार वन वन फंक्शन किसको कहता है, ऑन टू फंक्शन किसको कहता है, और इसके अलावा बाइजेक्टिव फंक्शन किसको कहता है, ठीक है। और ऑब्वियस सी बात है, आप सभी लोग जानते हैं कि जो वन वन नहीं होता उसको हम मेनी वन कहते हैं, जो ऑन टू नहीं होता उसको हम इन टू कहते हैं, और बाइजेक्टिव फंक्शन जो दोनों होते हैं। तो अब यहां पर बेटा बस इतनी ही चीजें आपको पढ़नी है रिलेशन फंक्शन में, इससे ज्यादा तुम्हें कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। मतलब ना तो कॉम्पोजिट फंक्शन ना तो इन्वर्टेबल फंक्शन, बाकी कुछ भी मत करना। जिन भी बच्चों ने, अगर मैं कह रहा हूं बेटा आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है ना, बस आप इतना कर लेना। और जिन बच्चों ने अगर करा है तुम इतनी चीजों को जबरदस्त कर लेना, हंड्रेड परसेंट पेपर तुम्हारा इसी सेगमेंट से आने वाला है, ये मेरी गारंटी है। आप अगर सैंपल पेपर भी उठा के देखोगे तो वो भी यही एनालिसिस आपका बताता है, और पीवाईक्यूज उठा के देखोगे तो भी वो इसी हिसाब से है। अब यार यहां पर बात करते हैं बच्चों सबसे पहले रिलेशन का। सबसे पहले हम यहां से रिलेशन का, ठीक है बेटा। क्लास कब तक चलेगी? अब तो यार देखो हमने शुरू करा है <laughs> समझ रहे हो, तो अब एकदम तुम ये सब भूल जाओ कि क्लास कब तक चलेगी। अब तब तक चलेगी जब तक तुम्हारी तैयारी नहीं हो जाएगी, समझ में आ रहा है। तो बेटा आप एकदम एंजॉय करके पढ़ना है, बिल्कुल भी आपको पैनिक नहीं करना, तुम टेंशन मत लो। जब तक स्क्रीन पे मैं खड़ा हूं तब तक तुम्हारी तैयारी रुकने वाली नहीं है। और यार सभी मेरे बच्चे कमेंट सेक्शन में एक बार अपना सपोर्ट जरूर दिखाते रहो, येलो हार्ट और ओपी जरूर लगाते रहना और आराम से पढ़ते रहना। यहां पर बेटा रिलेशन हम किसको कहते हैं? बेसिकली रिलेशन क्या है कि रिलेशन एक नॉन एम्प्टी सबसेट है किसी आ, किसका, ए क्रॉस बी का। अब ए क्रॉस बी क्या होता है सबसे पहले उसको समझते हैं कि जैसे मान लो अगर हमारे पास एक सेट है कोई ए इज इक्वल्स टू मान लो वन कॉमा टू है, ठीक, और बी इज इक्वल टू मान लो यहां से फोर कॉमा फाइव है, तो जब भी अगर हमें ए क्रॉस बी लिखना होता है तो ए क्रॉस बी को हम कैसे लिखते हैं? एक बार वन का रिश्ता वन के साथ, एक बार वन का रिश्ता फोर के साथ, वन का रिश्ता फाइव के साथ, टू का रिश्ता फोर के साथ, टू का रिश्ता फाइव के साथ। तो यही हमारा हो जाता है ए क्रॉस बी। तो बेसिकली ए क्रॉस बी बच्चों क्या है, A cross B total possible relation. जैसे मान लो तुम हो, ठीक है, तुम्हारा रिलेशन <laughs> जैसे मैं आपको जनरली एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लो ये रहा तुम, ठीक है, अब ये तुम्हारे घर में मान लो एक तुम्हारे भैया जी हैं, है ना, और एक तुम्हारे सिस्टर है, ठीक। अब ये तुम्हारा रिश्ता किसके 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 साथ होगा, एक बार तुम्हारा रिश्ता भाई के साथ, तुम्हारा रिश्ता बहन के साथ, है कि नहीं। सिमिलरली तुम्हारे भाई का रिश्ता अपनी बहन के साथ, इस तरीके से आप रिलेशन बनाते हो ना। जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल ऐसे ही तुम्हारे परिवार में मान लो चार पांच लोग हैं, है ना। यहां पर जैसे मान लो ये रहे पापा, ठीक, यहां पर ये रही मम्मी, यहां पर ये रहा भाई, ये रही बहन, ठीक। ये मान लो ये तुम्हारे परिवार के लोग हैं, ठीक है। अब यहां पर मान लो ये पड़ोसी के परिवार के लोग हैं <laughs> ठीक है, ये कौन से परिवार के लोग हैं, ये पड़ोसी के परिवार के लोग हैं। अब यहां पर भी इनके भी पापा टू होंगे, है कि नहीं, मतलब यहां पर पापा टू, यहां पर मम्मी टू, <laughs> यहां पर भाई टू, ठीक। इनके भी मान लो भाई बहन इस तरीके से रहेंगे ना, बहन टू। अब अगर इनके बीच में रिलेशन बनाना है तो तुम रिलेशन कैसे बनाओगे? ऑब्वियस सी बात है कि तुम्हारे पापा का रिश्ता इस पापा के साथ, तुम्हारे पापा का रिश्ता उनकी मम्मी के साथ, है ना, कुछ ना कुछ तो होगा। पापा का रिश्ता उनके भाई के साथ में, पापा का रिश्ता उनकी बहन के साथ में। तो इस तरीके से हम रिलेशन को बनाते हैं, जो हमारी रियल लाइफ का रिलेशन होता है, सेम उसी तरीके से बेटा हमारी मैथ्स का भी रिलेशन चलता है। यार यहां पर मैं देख रहा हूं बेटा हमारा टारगेट थाउजेंड प्लस चलना चाहिए हर हालत में, देख लो तुम्हारे ऊपर ये जिम्मेदारी है, ठीक है। अब यहां पर सिमिलरली मम्मी का रिलेशन इनके पापा के साथ, मम्मी सिमिलरली ऐसे मम्मी का रिलेशन इनकी मम्मी के साथ, मम्मी का रिलेशन इनके भाई के साथ, समझ रहे हो। तो इसी तरीके से तो आप रिलेशन बनाते हो। सेम इसी तरीके से अगर हम यहां पर नंबर्स की बात करते हैं, मान लो अगर यहां पर हम नंबर्स की बात करते हैं, जैसे मान लो यहां पर वन टू थ्री एक नंबर है, अब इसका रिश्ता बनाना है किसके साथ में, यहां पर मान लो ए बी सी के साथ में रिश्ता बनाना है, तो तुम आराम से कैसे बना सकते हो? तो यहां से वन का रिश्ता बनाएंगे ए के साथ, वन का बनाएंगे बी के साथ, वन का बनाएंगे सी के साथ। देखो नंबर्स में भी सेम वही सीन चलता है, है कि नहीं? <laughs> नहीं देखो तुमको ना, तुमको भावनाओं में बहना नहीं है, समझ में आ रहा है? <laughs> तुम मैथ्स बस एंजॉय करके पढ़ो, तुमको बहना नहीं है भावनाओं में, तुम बस एकदम मजे मजे में पढ़ो। तुम भूल जाओ तुम्हारा दो चार दिन बाद पेपर है, अभी तुम्हें सब समझ आएगा। दो का रिश्ता ए के साथ है ना, टू का रिश्ता बी के साथ, देखो सेम वही सीन है। देखो टू का रिश्ता सी के साथ, थ्री का रिश्ता ए के साथ, थ्री का रिश्ता बी के साथ, है ना, थ्री का रिश्ता सी के साथ, ठीक है भैया। तो ये हो गया क्या, ये हो गया हमारा ए क्रॉस बी। तो बेसिकली ए क्रॉस बी क्या होता है, A cross B total possible of the क्या होता है बेटा, total possible of the relations होता है।
ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? <laughs> तुम्हें भावनाओं में बहना नहीं है, तुम भावनाओं में बह रहे हो, कंट्रोल उदय। <laughs> तुम ना भावनाओं में बहुत तेज बहते हो यार, <laughs> तुम्हें कंट्रोलिंग नहीं है। अब यहाँ पर आ जाओ, दूसरी चीज हम बच्चों, ये तो हो गई सर रिलेशन की बात, ठीक है। अब रिलेशन के बाद रिलेशन के तीन हिस्से हैं। रिलेशन के तीन हिस्से कौन कौन से हैं बेटा? रिलेशन में हमें जो चीजें पढ़नी है वो एक तो रिफ्लेक्सिव रिलेशन, सिमेट्रिक रिलेशन और ट्रांजिटिव रिलेशन, ठीक है। अब जरा सभी लोग एक बार को बेटा इनका मतलब समझना, ठीक है, एक बार को सभी लोग इनका मतलब समझो। जैसे मान लो हमारे पास कोई भी एक सेट, एक सेट दे रखा है, है ना। जैसे मान लो यहां पर एक सेट दे रखा है ए बी सी, ठीक ठीक है। तो मान लो अगर ये एक सेट है, अब इस सेट को हम रियल लाइफ में लेके आते हैं, ठीक है। यहां पर ये मान लो कौन है, ये मान लो, बताओ ये कौन है, ये हो तुम, ठीक है, तुम्हारा नाम तुम लिखा हुआ है, और एक है तुम्हारी लवी, है ना, और एक है तुम्हारा डवी। ये तीन लोग हैं बेसिकली। अब इनमें रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव रिश्ता कैसे बनेगा, आप तुम एक बार समझने की कोशिश करना, ठीक है। अब रिफ्लेक्सिव रिलेशन क्या होता है कि तुम्हारा रिश्ता खुद के साथ में होना चाहिए। मुद्दे की बात समझना, यानी कि तुमका रिश्ता तुम्हारे साथ में होना जरूरी है, समझ में आया? तो रिफ्लेक्सिव रिलेशन का मतलब होता है सेल्फ लव, यानी कि खुद का रिलेशन खुद के साथ में हो। जैसे अगर मान लो यहां पर हमारे सामने एबीसी तीन एलिमेंट है, यानी कहने का यह होगा कि ए का रिश्ता ए के साथ इस रिलेशन में होना चाहिए, यानी बी का रिलेशन बी के साथ इस रिलेशन में होना चाहिए, और सी का रिलेशन सी के साथ इस रिलेशन में होना जरूरी है। यानी कि सेल्फ लव होना जरूरी है, मतलब खुद का रिश्ता खुद के साथ में होना जरूरी है। तो इसको कहते हैं हम रिफ्लेक्सिव रिलेशन, ठीक है, एकदम अच्छी तरीके से समझना। अब जरा यहां पर उसके बाद हम देखते हैं कि आखिरकार सिमेट्रिक रिलेशन किसको कहते हैं। सिमेट्रिक रिलेशन बहुत अच्छा रिलेशन होता है। तो ये क्या हो गया, this one is the reflexive relation. अभी तुम टेंशन मत लो, अभी तुम्हें मैथ की भाषा भी समझाऊंगा, एकदम बेफिक्र रहो। इसके बाद यहां से हम इसको पढ़ते हैं भैया, सिमेट्रिक रिलेशन हम किसको कहते हैं। सिमेट्रिक रिलेशन देखो किसको कहते हैं। जैसे मान लो सिमेट्रिक रिलेशन ना एक तरफा मोहब्बत नहीं है, सिमेट्रिक रिलेशन दो तरफा मोहब्बत है। मतलब अगर मैं तुम्हारे साथ में कर रहा हूं तो तुम्हारा भी मेरे साथ में करना जरूरी है, समझ में आया? मतलब <laughs> जैसे मैं तुम्हारे को पढ़ा रहा हूं तो तुम्हारा पढ़ना जरूरी है, एकदम अच्छी तरीके से समझना। तो बेटा सिमेट्रिक रिलेशन हम किसको कहते हैं, जैसे मान लो ये रहा तुम, है ना, ये मान लो रहे तुम, ठीक है, और यहां पर कौन रहा, ये रही तुम्हारी लवी, ठीक है। अब अगर तुम्हारा रिश्ता लवी के साथ है, जैसे मान लो तुम्हारा रिश्ता लवी के साथ में है, तो लवी का रिश्ता भी तुम्हारे साथ में होना जरूरी है। मतलब ये, मतलब एक तरफा सीन नहीं चलता इसमें, समझ रहे हो तुम?
मतलब इसमें ना एक तरफा रिश्ता नहीं चलेगा। सिमेट्रिक रिलेशन उसको कहते हैं <laughs> जिसमें अगर तुम्हारा रिश्ता किसी के साथ में है तो उसका रिश्ता भी तुम्हारे साथ में होना जरूरी है। मतलब एक तरफा मोहब्बत नहीं चलेगी भाई, ये बंदा मतलब समझ लो कि एकदम खतरनाक वाला है, समझ में आ रहा है। यानी कहने का मतलब ये है कि जैसे मान लो अगर हमारे पास ए का रिलेशन बी के साथ में है, है ना, जैसे मान लो अगर ए का रिलेशन बी के साथ में इस रिलेशन में है, तो कहने का मतलब ये है कि सर बी का रिलेशन जो ए के साथ में है ना, ये भी रिलेशन में होना जरूरी है, अदरवाइज ये सिमेट्रिक रिलेशन नहीं होगा। सिमेट्रिक रिलेशन कभी भी एक तरफा नहीं हो सकता, एकदम अच्छी तरीके से समझना, ठीक है, क्लियर है सभी को, हाँ या ना। तो अभी तक हमने क्या सीखा, रिफ्लेक्सिव रिलेशन किसको कहते हैं। सबसे पहले तो खुद का रिश्ता खुद के साथ में होना जरूरी है। जिस भाई जिस इंसान का खुद का रिश्ता खुद के साथ में नहीं है ना, उसका दुनिया में कोई नहीं है। अगला स्टेप क्या होता है, तुम किसी और के साथ में बनाओ, ठीक है। तो अगर तुम किसी और के साथ में बना रहे हो तो उसका भी तुम्हारे साथ में होना जरूरी है। मतलब दो तरफा मोहब्बत होनी चाहिए, एक तरफा नहीं होनी चाहिए। एकदम अच्छी तरीके से तुम भावनाओं में बहना नहीं है, कंट्रोल करना तुम, ठीक है, क्लियर। तो ये हो गया किसका बेटा, ये हो गया आई थिंक सिमेट्रिक रिलेशन, आप सभी लोगों को समझ में आ गया। अब यहां पर तीसरा जो रिलेशन है ट्रांजिटिव रिलेशन। अब जरा तुम ट्रांजिटिव रिलेशन को समझने की कोशिश करो, है ना। ट्रांजिटिव रिलेशन में पता है यहां पर तीन कैरेक्टर आएंगे। ट्रांजिटिव रिलेशन में यहां पर तीन कैरेक्टर आएंगे। तीन कैरेक्टर कौन कौन आएंगे, ये रहा मान लो तुम, ठीक है, ये कौन है, ये रहे तुम, है ना। अब यहां पर जो तुम्हारा रिश्ता है, यहां पर जो तुम्हारा रिलेशन है ना, चलो इसको तुमको हटा देते हैं। यहां पर तीन लोग होने चाहिए रिश्ते में, समझ में आ रहा है, किसमें, ट्रांजिटिव में। ये कौन है, ये रहा पति, तुमने वो पति पत्नी ओ वाली मूवी देखी होगी, है ना। ये कौन है, ये है पत्नी, ठीक है, और ये कौन है, ये ओ है। अब ओ कौन है, <laughs> ओ का पता तुम लगाओ <laughs> ओ कौन है, उसको उसका खोज करो उसका, ओ कौन है भाई <laughs> ठीक है। अब यहां से देखो, अगर पति का रिश्ता बेटा पत्नी के साथ में है, ठीक है, और पत्नी का रिश्ता अगर ओ के साथ में है, तो पति का रिश्ता किसके साथ में होना जरूरी है, ओ के साथ में होना जरूरी है। मतलब इसको कहते हैं ट्रांजिटिव रिलेशन। मतलब बहुत गंदा रिलेशन है यार, मतलब ये अच्छी बात नहीं है, समझ में आ रहा है। <laughs> अगर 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 ऐसा कुछ होता है तो मतलब पति का रिश्ता पत्नी के साथ में, पत्नी का रिश्ता ओ के साथ में, तो यार पति का रिश्ता ओ के साथ में होना चाहिए, मतलब बहुत गंदी बात है ये, है ना। अब इसका कहने का मतलब देखो क्या है, अब अच्छी तरीके से तुम समझना, ठीक है। अब देखो मैथमेटिकल भाषा में इसको कैसे बोलेंगे, जैसे मान लो अगर ए का रिश्ता बी के साथ में है और भैया बी का रिश्ता सी के साथ में है, तो यहां से हम क्या बोलेंगे कि सर जो ए का रिश्ता सी के साथ में है ना, ये रिलेशन में होना जरूरी है। तो इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम ट्रांजिटिव रिलेशन। <clears throat> समझ में आया, हाँ या ना? <laughs> ठीक है, एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है। तो बेटा ट्रांजिटिव रिलेशन में हमारे पास तीन आइटम होते हैं। मतलब अगर जैसे मान लो ठीक है, अब यहां पर अब ऐसा नहीं है कि तुम इसको मतलब इसी निगाह से देखो, ये मैं तुमको समझाने के लिए कह रहा हूं। अब अगर तुम अच्छा मतलब अगर तुम्हारा तुम्हारे अगर इरादे अगर पवित्र होते ना, तुम अच्छा अच्छा सोचते हैं, लेकिन तुम्हारे इरादे पवित्र नहीं है, पेपर आ गया तब भी पवित्र नहीं है। देखो ये यार ऐसा भी तो हो सकता है, जैसे मान लो <laughs> जैसे मान लो ये तुम हो, ठीक है, अब यहाँ पे मम्मी है, ठीक है, तुम्हारा रिश्ता मम्मी के साथ में है, अब मम्मी का रिश्ता पापा के साथ में है, तो तुम्हारा भी रिश्ता तो पापा के साथ में है। ये देखो सुंदर रिलेशन बन गया ना ये, समझ में आया? लेकिन तुमको ये ज्यादा समझ में आता है क्योंकि सारे के सारे तुम दिल जले हो, समझ में आया? तो यहां पर तीन लोग होने जरूरी है, किसमें, ट्रांजिटिव रिलेशन में। तो बेटा अब इसको ना, अब इसको हम एकदम अच्छी तरीके से मैथमेटिकल भाषा में समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। I think तुमको ये तीनों चीजें समझ आ गई होगी आ, कि रिफ्लेक्सिव रिलेशन किसको कहते हैं, खुद की मोहब्बत खुद के साथ में, यानी कि अगर हमारे पास तीन एलिमेंट ए बी सी हैं तो ए का रिलेशन ए के साथ में होना चाहिए, बी का रिलेशन बी के साथ में, सी का रिलेशन सी के साथ में होना चाहिए। सिमेट्रिक रिलेशन अगर ये है कि अगर ए का रिलेशन बी के साथ में है तो बी का रिलेशन ए के साथ में होना जरूरी है, मतलब इसमें एक तरफा नहीं हो सकता कुछ भी, ठीक है। सिमिलरली यार ट्रांजिटिव रिलेशन में क्या है कि अगर ए का रिलेशन बी के साथ में, बी का सी के साथ में, तो ए का सी के साथ में होना जरूरी है। तो ये पूरी की पूरी कहानी हो गई किसकी, ट्रांजिटिव रिलेशन की। अच्छा, अब इसमें एक चीज और बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा कि अगर कोई भी रिलेशन ऐसा है जो ट्रांजिटिव मतलब रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है, तो ऐसे रिलेशन को हम इक्विवेलेंस रिलेशन कहते हैं। इक्वी मतलब जो चीज हर एक तरफ से बैलेंस हो, मतलब कोई भी रिश्ता अगर इस टाइप का है कि खुद की मोहब्बत खुद के साथ में, जैसे मान लो तुम हो, खुद को प्यार कर रहे हो, तुम अपने मम्मी को कर रहे हो तो मम्मी तुम्हें कर रही है, तीसरा तुम्हारा रिश्ता मम्मी के साथ में, मम्मी का पापा के साथ में, तो तुम्हारा पापा के साथ में। तो अगर ऐसा कोई रिश्ता है तो ऐसे रिलेशन को हम क्या कहते हैं, इक्विवेलेंस रिलेशन कहते हैं। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर किसी भी रिलेशन में अगर रिफ्लेक्सिव रिलेशन भी है, सिमेट्रिक रिलेशन भी है और ट्रांजिटिव रिलेशन भी है, तो यार ऐसे रिलेशन को बच्चों हम क्या कहते हैं, ऐसे रिलेशन को हम इक्विवेलेंस रिलेशन कहते हैं। तो इसको अपनी कॉपी में अच्छी तरीके से नोट डाउन करना है ना। ऐसे रिलेशन को हम क्या बोलेंगे भैया, इक्विवेलेंस रिलेशन हम बोलेंगे, ठीक है यार। I hope सभी बच्चों को ये क्रिस्टल क्लियर होगा। अब बेटा जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो, सेशन को एक बार यार जम के शेयर करो, अभी तक हमारा देखो थाउजेंड क्रॉस नहीं हुआ। अब यहां पर आ जाओ, देखो इक्विवेलेंस रिलेशन का मैंने यहां पर डेफिनेशन लिख रखा है कि a relation R in the set equivalence relation, अगर ये रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है और ट्रांजिटिव है। बेटा मैथ्स में कोई भी प्रूफ आपसे नहीं पूछा जाएगा, है ना, तो मैथ्स में ये डेरिवेशन का कोई कमाल नहीं है, आप डेरिवेशन आपको पढ़ना ही नहीं है मैथ्स में, है ना, तो डेरिवेशन के ऊपर और प्रूफिंग के ऊपर आपको बिल्कुल भी नहीं जाना, आपको एप्लीकेशन पर ध्यान देना है कि आपको कंसेप्ट समझ आया और उस पर बेस्ड हमारे सवाल बनने चाहिए। तो आपको बेटा इसको अच्छी तरीके से ध्यान में रखना है। अब आ जाओ, सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, एक नंबर का सवाल आपसे पूछा जा सकता है या इस सवाल को हो सकता है कि दो नंबर में भी पूछा जा, जा सके। तो यहां पर कह रहा है relation R in the set A is equal to one two three four, और यहां पर हमारे सामने एक रिलेशन दे रखा है और आपको भैया बताना है कि आखिरकार ये रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है कि ट्रांजिटिव है या इक्विवेलेंस है। सभी मेरे बच्चे कमेंट सेक्शन में बेटों जबरदस्त तरीके से रिस्पॉन्ड करो इसका, ठीक है, ऑब्जेक्टिव सवाल है।
ठीक है बेटा, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सर, ऐसे नहीं समझ आ रहा नंबर में सम... बेटा अभी समझ आएगा, डोंट वरी, एक एक चीज आपको समझ आएगा, एकदम बेफिक्र रहो बेटा, है ना, एकदम बेफिक्र रहो, ठीक है। तो एकदम बेफिक्र रहो, अभी तुम्हें समझ आ जाएगा। अभी आ जाओ सवाल को करते हैं। देखो यहां पर क्या लिखा है बाबू, एक रिलेशन है one two, one two three four, यहां पर हमारे सामने एक सेट आपको दे रखा है बेसिकली वन टू थ्री फोर, है ना। अब कह रहा है कि आपको यह चेक करना है कि यह रिफ्लेक्सिव है कि सिमेट्रिक है या ट्रांजिटिव है। तो सबसे पहला काम हम क्या चेक करेंगे बाबू, रिफ्लेक्सिव रिलेशन चेक करेंगे। तो सबसे पहला काम अगर हम रिफ्लेक्सिव रिलेशन को अगर चेक करेंगे तो रिफ्लेक्सिव रिलेशन कहने का मतलब यह है कि यहां पर जितने एलिमेंट है ना सबका रिलेशन इस आर में होना जरूरी है। यानी कि वन वन का रिलेशन इस आर में है क्या, देखो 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 मैं यहां पर लिख रहा हूं, तुम्हारा काम है देखना और मिलाना, ठीक है, क्लियर है बेटा। सिमिलरली यहां से देखो दो का रिलेशन दो, आ, टू का रिश्ता टू के साथ में देखो यहां पर खोजो, देखो यहां पर है क्या। थ्री का रिलेशन थ्री के साथ में देखो इसमें है क्या। फोर का रिलेशन फोर के साथ में देखो इसमें है क्या, देखो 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 फटाफट। तो बेटा ये है क्या, आई थिंक वन का रिलेशन वन के साथ में है, टू का रिलेशन टू के साथ में है क्या, आई थिंक टू का रिलेशन टू के साथ में भी है, थ्री का रिलेशन देखो थ्री के साथ में भी है, फोर का रिलेशन देखो फोर के साथ में भी है। तो यहां से हम क्या कह सकते हैं भैया, this relation is the reflexive relation है। आप कॉपी में लिखोगे this relation is the reflexive relation. दूसरा हम देखेंगे बच्चों सिमेट्रिक रिलेशन। तो बेटा सिमेट्रिक रिलेशन अगर हमें देखना होता है तो हम कैसे करेंगे, पेयरिंग बनाएंगे बेटा। सिमेट्रिक रिलेशन के लिए हमें दो दो एलिमेंट चाहिए होता है। तो जैसे मान लो अगर वन का वन का रिलेशन टू के साथ में है तो टू का रिलेशन वन के साथ में होना जरूरी है। अगर ऐसा कुछ है तो आप बोलोगे कि हाँ भैया ये सिमेट्रिक है, अदरवाइज नहीं है। तो अगर वन का रिलेशन टू में है क्या, देखो हाँ है, यहां पर आप देखो वन का रिलेशन टू में है ना, लेकिन क्या टू का रिलेशन वन में है क्या, यहां पर आप देखो क्या टू का रिलेशन वन में है, आई थिंक यहां पे कहीं भी आपको टू का रिलेशन वन में नहीं दिख रहा है। तो बेटा ये टू का रिलेशन वन में नहीं है, तो हम क्या बोलेंगे sir, this is not symmetric relation. क्या बोलेंगे, this is not symmetric relation. अच्छा तीसरा आप देखो ट्रांजिटिव रिलेशन, इसमें आप देखो क्या ये ट्रांजिटिव रिलेशन है क्या। ट्रांजिटिव रिलेशन के लिए हमें क्या करना होता है बेटा, तीन एलिमेंट हमें लेना है, कोई से भी आप तीन एलिमेंट आप पकड़ो। तो अगर वन का रिलेशन टू के साथ में है, ठीक है, अब टू का रिलेशन किसी और एलिमेंट के साथ में ले लो, तो आप क्या बोलते हो कि टू का रिलेशन हम थ्री के साथ में ले लें, या टू का यहां से देखो वन का रिलेशन टू के साथ में है, है ना, तो क्या यहां पर टू का रिलेशन और किसी के साथ में बैठ रहा है, देखो यहां से, तो अगर यहां से आप टू का रिलेशन टू के साथ में देखो, है ना, तो यहां से हम क्या कह सकते हैं, यहां से हम ये कह पाएंगे कि सर वन का टू के साथ में रिलेशन है, ये बन रहा है क्या, यहां से देखो वन का रिलेशन टू के साथ में है, है ना, टू का रिलेशन टू के साथ में है, तो बेटा यहां से हम क्या कह सकते हैं कि सर वन का रिलेशन टू के साथ में है, क्लियर। अच्छा सेम इसी तरीके से अगर वन का रिलेशन थ्री के साथ में है, यहां से और भी चेक कर सकते हो आप, जैसे मान लो अगर वन का रिलेशन थ्री के साथ में है, वन थ्री अगर रिलेशन में है और अगर यहां से बेटा थ्री थ्री भी रिलेशन में है तो यहां से हम क्या कह सकते हैं कि सर वन कॉमा थ्री भी इस रिलेशन में है, है ना। तो इस तरीके से ये क्या हो गया, इस तरीके से ये ट्रांजिटिव रिलेशन भी हो गया। क्लियर बेटा? तो ये ट्रांजिटिव भी हो गया, रिफ्लेक्सिव भी हो गया, लेकिन ये रिलेशन हमारा सिमेट्रिक रिलेशन नहीं है। तो यहां से कौन सा ऑप्शन आया, reflexive and transitive but not symmetric. I think B option is the right option. सभी मेरे बच्चों का अच्छी तरीके से हो गया, क्लियर है सभी को बेटा? एकदम अच्छी तरीके से क्लियर करना है और एकदम आपको ना पेशेंस बना के रखना है ना। देखो एक मतलब एक सेकंड में बेटा किसी को कुछ समझ नहीं आता, आपको ना पेशेंस बना के रखना है। पूरी गणित तुम्हारे टिप्स पर दे दूंगा, ये मेरी गारंटी। और जो बच्चे पढ़ते हैं बेटा उनको पता भी है ना। तो आप सभी बच्चे बस अच्छी तरीके से आप पढ़ाई करो और हंड्रेड परसेंट मैं कह रहा हूं सवाल इसी में से भिड़ेंगे, क्योंकि पढ़ाई तो मैं हंड्रेड परसेंट रहा हूं, आएगा कहां से। आ जाओ जल्दी से ये सवाल को करते हैं। लिखा है बेटा show that the relation R in the set defined as relation. हमारे सामने यहां पर देखो एक रिलेशन दे रखा है आपको, relation is the this one, ठीक है। और कह रहा है बेटा कि आपको यह प्रूव करना है कि ये ना तो रिफ्लेक्सिव है, ना सिमेट्रिक है, ना ट्रांजिटिव है। तो रिफ्लेक्सिव के लिए हम एज यूजुअल क्या करेंगे, रिफ्लेक्सिव के लिए सबसे पहला काम हम एक एलिमेंट का रिलेशन एक के साथ में देखेंगे। तो आप सबसे पहला काम क्या चेक करोगे भैया, रिफ्लेक्सिव रिलेशन आप चेक करोगे। तो बेटा यहां पर रिलेशन हमारा क्या दे रखा है, यहां पर सर रिलेशन दे रखा है, रिलेशन दे रखा है भैया ए बी, और यहां पर ए जो है बेटा ये बी स्क्वायर से छोटा है, ठीक है, क्लियर बेटा। सभी मेरे बच्चे अपनी कॉपी में एक एक सवाल आप नोट डाउन करना, ठीक है, एक एक क्वेश्चन। अब यहां से रिलेशन कह रहा है ए बी, ए जो है बी स्क्वायर से छोटा है, ठीक है भैया। तो बेटा यहां पर हमें यह देखना है कि क्या यह हमेशा मतलब ए का रिलेशन ए के साथ में, रिफ्लेक्सिव में क्या करते हो, एक एलिमेंट आप लेते हो। तो अगर यहां से हम ए ए रिलेशन में लेते हैं, है ना, तो यहां से हम क्या लिखेंगे, A is less than A square. अब आप मुझे सोच के ये बताओ कि क्या ए हमेशा ए स्क्वायर से छोटा होगा? आप सोचो इस बात को कि अगर हम कोई सा भी नंबर अगर हम लेते हैं तो क्या उसका स्क्वायर हमेशा छोटा होता है? अगर आप किसी भी नंबर को पॉजिटिव ले लो, ठीक है, अगर मान लो यहां पर अगर हम ए को कोई पॉजिटिव नंबर लेते हैं, है ना, फॉर एग्जांपल ले लो जैसे दो, ठीक, तो बेटा यहां पर दो तो छोटा है किससे, दो स्क्वायर से, ये तो अच्छी बात है। लेकिन अगर यहीं पर अगर हम ए को कोई फ्रैक्शन नंबर ले ले, जैसे मान लो अगर ये वन बाई टू ले लेते हैं, ए की वैल्यू को वन बाई टू ले लेते हैं, तो अगर आप वन बाई टू का स्क्वायर करोगे, वन बाई टू का स्क्वायर, तो आप समझ सकते हो कि क्या वन बाई टू छोटा होता है अपने स्क्वायर से? बताओ क्या अगर हम इसका स्क्वायरिंग करेंगे वन बाई टू का, तो क्या ये अपने स्क्वायर से छोटा होगा? हाँ या ना बोलो, ये क्या छोटा होगा क्या? I think सभी बच्चों को समझ आ रहा होगा कि सर यहां पर अगर हम ए को कोई इंटीग्रल नंबर लेते हैं फिर तो ये कंडीशन होल्ड कर जाएगी, मतलब ए जो है ए स्क्वायर से छोटा हो जाएगा। लेकिन अगर हम कहीं पर फ्रैक्शनल नंबर ले ले रहे हैं, तो बेटा यहां पर हमारा फ्रैक्शन जो होगा वो अपने स्क्वायर से छोटा नहीं होगा, समझ आया? तो यहां पर हाफ जो है ये अपने स्क्वायर से छोटा नहीं है। तो यहां से हम क्या कह सकते हैं कि सर ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन नहीं है, यानी कि ये हमेशा होल्ड नहीं करेगा। A A belongs to R हमेशा नहीं होगा। जब अगर हम इंटीग्रल की बात करेंगे वहां पर तो ये हो रहा है और अदर देन इंटीग्रल में ये नहीं हो रहा है, तो हम क्या बोलेंगे, this is not a reflexive relation. बात समझ आया? तो यहां से आप कंक्लूजन क्या दोगे, this is not a reflexive relation. I think सभी बच्चों को एकदम अच्छी तरीके से क्लियर, ठीक है बेटा, क्लियर। अच्छा, अब सेम इसी तरीके से हम क्या चेक करेंगे भैया, सेम इसी तरीके हम बेटा सिमेट्रिक रिलेशन हम चेक करते हैं। अब सिमेट्रिक रिलेशन कहने का मतलब क्या है, आप खुद ही सोचना है ना, कि बेटा अगर ए का रिलेशन बी के साथ में है तो यहां से हम क्या लिखेंगे कि सर ए जो है बी स्क्वायर से छोटा है, और अगर यहां से बी का रिलेशन ए में होना चाहिए अगर ये सिमेट्रिक होगा तो, तो यानी कि बी स्क्वायर भी हमारा ए से छोटा होना चाहिए। अब आप एक बात सोचो कि अगर कोई भी नंबर दूसरे नंबर के स्क्वायर से छोटा है तो क्या उसका स्क्वायर पहले वाले नंबर से छोटा होगा? ये मतलब ये सही बात है, ये I think सबको समझ आ रहा होगा, कोई सा भी एग्जांपल आप लेके देख सकते हो, है ना। तो बेटा यहां से अगर आप कोई भी नंबर ले लो, जैसे दो ले लो, है ना, दो छोटा है किससे, तीन स्क्वायर से, तो यहां पर ए बराबर दो लिया है, बी बराबर तीन लिया है, तो यार I think सभी को समझ आ रहा होगा कि यहां पर बेटा ये बी होगा, B is less than A square. तो यहां से सभी को I think समझ आ रहा होगा कि क्या थ्री जो है ये छोटा है टू स्क्वायर से। I think सबको दिख रहा होगा यार कि ये छोटा नहीं है, है ना। तो यहां से हम क्या लिखेंगे, since this is not hold, है ना, मतलब ए बी रिलेशन में तो है लेकिन बी ए रिलेशन में हमारा नहीं है। तो यहां पे आप ऐसे लिखोगे, if this one in the relation and this is not in relation, so that, चलो ठीक है बेटा आंसर राइटिंग करके बता दो, सो that है ना, this is not a symmetric relation. क्या लिखोगे, this is not a symmetric relation, this is not a symmetric relation. ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट। ठीक है बेटा, क्लियर है। अच्छा, अब तीसरी चीज यहां पर हमें यह चेक करनी है बेटा, ट्रांजिटिव रिलेशन हमें चेक करना है। ठीक है, तीसरा चीज आप क्या चेक करोगे, ट्रांजिटिव रिलेशन हम चेक करेंगे। तो बेटा यहां से ट्रांजिटिव रिलेशन आप कैसे चेक करोगे, यहां पर लिखो तीसरा ट्रांजिटिव रिलेशन। तो ट्रांजिटिव रिलेशन के लिए हम क्या करेंगे, तीन, तीन लेंगे बेटा ना, don't worry, don't worry. अभी आपको बेटा मैं आंसर राइटिंग करके दिखा रहा हूं कि आखिरकार आपको लिखना कैसे है। ठीक है, तो यहां से आपको क्या चेक करना है, ट्रांजिटिव रिलेशन भी आपको चेक करना है। तो ट्रांजिटिव रिलेशन आप कैसे चेक करोगे, देखो अगर बेटा ये मैथ है, अगर बहुत ज़्यादा अगर बोर्ड पे लिखेंगे ना, एक एक सवाल चार चार पेज में जाएगा तो बिना मतलब का डिस्ट्रैक्शन होगा। थोड़ा सा अगर आप फोकस्ड हो जाओगे ना तो आपको सब दिखेगा बच्चा। अब यहां से जरा ट्रांजिटिव रिलेशन आप चेक करो, है ना, ट्रांजिटिव रिलेशन। तो बेटा यहां से हम तीसरी चीज चेक करेंगे सर, ट्रांजिटिव रिलेशन। तो बेटा ट्रांजिटिव रिलेशन के लिए हमारे पास तीन एलिमेंट हमें लेने हैं। ठीक है, ट्रांजिटिव रिलेशन के लिए हमें तीन एलिमेंट लेने हैं, यानी कि अगर हम ए को बी से रिलेशन में लेते हैं तो यहां से हम क्या बोलेंगे सर कि ए स्क्वायर छोटा होगा किससे, एक बार रिलेशन में आप देखो यहां पर क्या लिख रखा है, रिलेशन में लिख रखा है A is less than और इक्वल टू बी स्क्वायर। तो यहां से हम क्या लिखेंगे भैया, A is less than और इक्वल्स टू बी स्क्वायर। ठीक, सिमिलरली अगर आप मान लो यहां से बी का रिलेशन सी के साथ में लेते हैं तो बेटा यहां से हम क्या लिखेंगे, B is less than और इक्वल्स टू सी स्क्वायर। तो अगर ये रिलेशन में है, है ना, एंड अगर ये भी रिलेशन में है, देन यहां से क्या होना चाहिए बाबू, यहां से ये होना चाहिए कि सर ए का रिलेशन इसमें आर में होना चाहिए। यानी कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब क्या है, देखो अगर ए का रिलेशन बी में है यानी A is less than और equal to B square, relation यही तो लिख रखा है, A is less than और इक्वल टू बी स्क्वायर, ठीक। और अगर बी का रिलेशन आर में है यानी कि बेटा बी का बी जो है किससे होगा, सी स्क्वायर से हमारा छोटा होगा, ठीक है, क्लियर। तो सिमिलरली तो यहां से ए का रिलेशन सी के साथ में क्या होगा, क्या ये आर में है, क्या कहां पर मिस्टेक है बताओ, कहां पर है, इसमें, हाँ कहां पर है, अच्छा इसमें, हाँ चलो ठीक है बेटा, यहां से आप ना एक काम करो, इसमें भी आप फ्रैक्शन लेके आप चेक करो, है ना। देखो यहां पर मैंने एक ही चेक करा, आपकी इंटीग्रल वैल्यू मैंने यहां पे चेक करी है। आप सभी लोग बेटा फ्रैक्शन लेके भी आप चेक कर सकते हो, है ना, आप फ्रैक्शन ले लो। यहां पर मैंने एक ही केस लिया, जैसे देखो आपको हर एक में बेटा दो दो केस लेना है। यहां से आप एक बार को इसको चेक करोगे, अगर आप ए पॉजिटिव नंबर लोगे तब सेम इसी तरीके से आप यहां पर ए को आप फ्रैक्शन ले लो, है ना। यहां से हम क्या करेंगे, एक बार फ्रैक्शन लेके हम चेक करेंगे, ठीक है। सिमिलरली जैसे यहां पर देखो हमने क्या करा, यहां पर हमने इंटीग्रल वैल्यू ली है, ठीक। सेम इसी तरीके से आप फ्रैक्शन वैल्यू को भी ले सकते हो, तो फ्रैक्शन वैल्यू आप लेके चेक कर लो, है ना। तो बेटा दोनों सारे केसेज में आपको दोनों दोनों केस लेना है, तो एक एक केस आपको नहीं लेना। मुझे लगा कि आप यहां पर इमेजिन कर ले गए होगे कि अगर यहां से हम कोई भी दो नंबर लेते हैं, आप खुद ही सोचो कि अगर एक नंबर दूसरे के स्क्वायर से छोटा है तो कोई जरूरी है यार कि वो दूसरा वाला नंबर पहले वाले के स्क्वायर से हमेशा छोटा ही आएगा। तो ऐसे तो आप कई सारे एग्जाम्पल खुद भी इमेजिन कर सकते हो, है ना। तो इस वजह से मैंने इसको छोड़ दिया, मुझे लगा कि आप इसके जैसा इसको भी इमेजिन कर लोगे, ठीक है बेटा, क्लियर। ये सिमेट्रिक नहीं होगा बेटा, देखो इस वाले रिलेशन में सिमेट्रिक है, लेकिन अगर आप इसी में अगर आप फ्रैक्शन ले लो, है ना, अगर आप इसी में कोई फ्रैक्शन ले लो, जैसे मान लो अगर यहां से हम ले लेते हैं कोई भी एक, कोई सा भी उठा लो, फॉर एग्जांपल यहां से ए की, ए की वैल्यू को हम ले लेते हैं वन बाई टू, है ना, और यहां से बी की वैल्यू को ले लो वन, ठीक है, इस तरीके से ले लो। तो अगर आप ए की वैल्यू को वन बाई टू ले लो और बी की वैल्यू को आप ले लो वन, तो ऑब्वियस सी बात है यहां से वन बाई टू क्या होगा, ये वन से छोटा होगा, है ना। ए की वैल्यू वन बाई टू है और बी की वैल्यू वन है, तो यहां से वन बाई टू छोटा होगा वन से, तो अब यहां से बी क्या है, one is less than और इक्वल टू, क्या ये वन बाई टू के स्क्वायर से छोटा होगा? आप इसको देखो, यहां से फ्रैक्शन आप लेके चेक करो, समझ में आ रहा है बेटा। तो ये सिमेट्रिक भी नहीं होगा, आपको दोनों केसेस में एक बार इंटीग्रल वैल्यू लेनी है और एक बार आपको फ्रैक्शनल वैल्यू लेनी है। आप पेपर में भी ऐसे ही करोगे, समझ में आया? आप एग्जामिनर के आगे ये लिखोगे बेटा, समझ रहे हो, आपको एग्जामिनर के आगे लिखना पड़ेगा कि आप एक बार को इंटी, आप एक बार को इंटीजर ले लो, उसके बाद आप एक बार फ्रैक्शन ले लो। तो फ्रैक्शन वाले केसेस जिसमें सेटिस्फाई नहीं करेंगे, क्योंकि यहां पर कोई सा भी आपको स्पेसिफिक नहीं दे रखा है कि आपको ए बी को इंटीजर लेना है या ए बी को आपको फ्रैक्शन लेना है।
ठीक है, क्लियर। तो बेटा यहां पर ये रिलेशन हमारा सिमेट्रिक रिलेशन भी नहीं होगा, क्योंकि आप यहां से अगर मान लो ए की वैल्यू को वन बाई टू ले लो और बी की वैल्यू को वन ले लो, ठीक है, तो यहां से वन बाई टू तो छोटा है वन से, ठीक है, लेकिन क्या वन छोटा है वन बाई टू के स्क्वायर से? ऑब्वियस सी बात है कि गलत है यार, तो ये तो छोटा नहीं होगा। तो हम यहां से क्या बोल सकते हैं कि सर ये रिलेशन हमारा सिमेट्रिक रिलेशन नहीं होगा। आई थिंक सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है बेटा, क्लियर। चलो आ जाओ जल्दी से ट्रांजिटिव रिलेशन में आता है। यहां पर भी आप सेम इसी तरीके से आप सोच सकते हो, जैसे मान लो यहां से अगर ए का रिलेशन बी के साथ में है तो A is less than और इक्वल टू किससे हो गया, बी स्क्वायर से। अब बी का रिलेशन अगर सी के साथ में है तो यानी कि बी छोटा हो जाएगा किससे, सी स्क्वायर से, ठीक है, क्लियर। सेम इसी तरीके से तो बेटा अगर ये ट्रांजिटिव रिलेशन होना चाहिए तो यहां से A C belongs to R होना चाहिए, यानी कि ए हमारा छोटा होना चाहिए किससे, सी स्क्वायर से। क्या ये हमेशा होल्ड करेगा? आप कोई भी फ्रैक्शन वैल्यू आप लेके चेक कर लो, बिल्कुल भी होल्ड नहीं करेगा ये, समझ में आया? तो आप यहां से ए की वैल्यू को आप कुछ भी मान लो, ए की वैल्यू को ले लो वन बाई टू, है ना, और बी की वैल्यू को ले लो वन, ठीक है। तो यहां से देखो क्या कह रहा है, ए जो है छोटा है किससे, बी स्क्वायर से छोटा हो गया। अब बी कह रहा है सी स्क्वायर से छोटा है, है ना, तो यहां से, यहां से सी की वैल्यू को हम ले लेते हैं कुछ भी दो ले लो, ठीक है। तो कह रहा है कि क्या ए जो है सी स्क्वायर से छोटा होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट आप एग्जांपल्स लेके आप बहुत आराम से वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है बेटा, क्लियर। तो यहां से आप क्या लिखोगे, since this is also not hold, है ना, this is also not hold, ठीक। तो यहां से आप इसको वेरीफाई कर लोगे तो आप क्या लिखोगे, hence this relation is, this relation is neither symmetric neither reflexive, है ना। आपको बेटा सब में आपको एक एक एग्जाम्पल सोच के लिखना है, ये आपकी जिम्मेदारी है, समझ रहे हो। देखो आपको कोई जरूरी नहीं है कि आप यही सारे एग्जाम्पल लो। देखो यहां पर एबीसी की वैल्यू आपको अपने दिमाग से लिखनी है बेटा, इसमें आपको बुद्धि लगानी पड़ेगी, समझ में आ रहा है। इसमें आपको थोड़ा मोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि आखिरकार आप ए की वैल्यू क्या ले रहे हो, बी की वैल्यू क्या ले रहे हो, सो that ये एग्जाम्पल हमारे सेट हो जाए, समझ में आ रहा है बेटा। तो सेम इसी तरीके से आप इसमें भी लोगे, कोई ए की वैल्यू आप ले लो, बी की वैल्यू आप ले लो, है ना, सी की वैल्यू आप ले लो, तो इस तरीके से आपको कोई सा भी एग्जाम्पल आपको सोचना पड़ेगा, समझ में आ रहा है। तो इस तरीके से फाइनली आप कंक्लूजन क्या दे दोगे, this relation is neither reflexive nor symmetric, इस तरीके से आप इसका कंक्लूजन आप दे दोगे, नॉर सिमेट्रिक नॉर ट्रांजिटिव, समझ में आया। और इसका भी एग्जाम्पल आप बड़े आराम से सोच सकते हो यार कि कोई भी नंबर अगर आप ले लो, है ना, जो कि बी स्क्वायर से छोटा है, अब एक नंबर और ले लो जो सी स्क्वायर से छोटा है, दूसरे नंबर के स्क्वायर से छोटा है, तो हर एक नंबर ऐसा नहीं होगा जिसका ए जो है सी स्क्वायर से छोटा हो, हर नंबर इस तरीके से नहीं आएगा, समझ रहे हो। आप कोई सा भी एग्जाम्पल अपनी मर्जी से सोच के, सभी मेरे बच्चे एक बार जल्दी से फटाफट कमेंट में लिखो कि आखिरकार यहां पर ए की वैल्यू आप क्या लोगे और बी की वैल्यू आप क्या लोगे और सी की वैल्यू आप क्या लोगे, ठीक है। तो जल्दी से सभी मेरे बच्चे एक बार कमेंट सेक्शन में सोच के इसको लिखो फटाफट। <clears throat> बेटा गलत वलत कुछ नहीं है, है ना, गलत वलत कुछ भी नहीं है, आप ये तीनों एग्जाम्पल को आप सोच के लिखो कि आप कोई भी तीन नंबर ऐसा लो जिसका जो नंबर दूसरे के स्क्वायर से छोटा हो और ये जो नंबर है ये इसके स्क्वायर से छोटा हो, तो ये वाला नंबर इसके स्क्वायर से छोटा आना चाहिए। तो ये जो चीजें हैं आपको ये तीनों एग्जाम्पल आपको खुद से ब्रेन स्टॉर्मिंग करनी है, क्योंकि जब पेपर में जाओगे ना तो ब्रेन स्टॉर्मिंग तुम्हें खुद ही करना है, रट्टा मार के पेपर में नहीं जाना। तो सभी मेरे बच्चे जल्दी से फटाफट कमेंट सेक्शन में लिखोगे बेटा, है ना, क्योंकि आपको करना है, आपको खुद ही करना है अल्टीमेटली पेपर के टाइम पे। यहां पर देखो मैंने दो आपको बता रखे हैं, रिफ्लेक्सिव का भी बताया, यहां पर आप फ्रैक्शन ले लो, एक इंटीग्रल ले लो, सेम इसी तरीके से आपका सिमेट्रिक भी है, ठीक है। सेम इसी तरीके से ट्रांजिटिव के आप तीन नंबर ऐसे सोचो, ट्रांजिटिव के तीन नंबर, और सारे बच्चे सोच के कमेंट सेक्शन में आप जल्दी से नीचे कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करो बेटा, जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो। यहां पर देखो काफी सारे बच्चे यहां पर आंसर भी कर रहे हैं, one by two, one and one by four, <laughs> ठीक है। तो यहां पर देखो काफी सारे रिप्लाई आने लग गए, one two three, three two one, <laughs> great. तो यहीं यहीं से देखो हजारों एग्जाम्पल तो बच्चों ने यहीं पर बता दिए, तो आप इनमें से कोई सा भी आप आराम से लेके एग्जामिनर को ये चीज दिखा देना कि भैया ये ऐसा होल्ड नहीं कर रहा है, तो A C belongs to R ये नहीं होगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, दिस इज नॉट होल्ड, तो this is neither reflexive nor symmetric nor transitive. इस तरीके से आप कंक्लूजन इसका दे दोगे, ठीक है बेटा। तो अब यार यहां पर आ जाते हैं, फंक्शन की बात करते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये हो गई कहानी पूरी की पूरी रिलेशन की। अब इसके बाद थोड़ा सा फंक्शन पढ़ते हैं, उसके बाद और भी सवालों की प्रैक्टिस करेंगे इसकी, ठीक है। अब यहां पर देखो फंक्शन हम किसको कहते हैं बेटा, फंक्शन क्या है, बेसिकली एक प्रकार का रिलेशन है। फंक्शन क्या है, दिस इज अ रिलेशन, है ना। यहां पर देखो इसकी डेफिनेशन लिख रखी है, आप सभी लोग ये डेफिनेशन आप पढ़ सकते हो, लेकिन मैं आपको अपनी भाषा में समझाता हूं कि आखिरकार फंक्शन किसको कहते हैं। देखो यहां पर बेटा फंक्शन हम किसको कहते हैं, फंक्शन ये क्या है, this is a type of relation, है ना। ये क्या है, अ टाइप ऑफ रिलेशन। अच्छा मुझे एक चीज सोच के बताओ कि अगर फंक्शन एक प्रकार का रिलेशन है तो क्या कोई जरूरी है कि सारा का सारा रिलेशन फंक्शन होना जरूरी है? आप खुद ही सोचो इस चीज को कि अगर फंक्शन जो है वो एक प्रकार है किसका, रिलेशन का, तो क्या सारे के सारे रिलेशन फंक्शन होने जरूरी है? आई थिंक सबको समझ आ रहा होगा कि सर जरूरी नहीं है, है ना, कि मतलब all functions are the relation but all relations are not a function. ठीक है बेटा, क्लियर है सभी मेरे बच्चे? जल्दी से यहां पर देखो फटाफट। अब यहां पर देखो, जैसे मान लो आ, सबसे पहले ना एक ग्राफ के थ्रू बेटा हम इसको समझते हैं, अभी आपको और अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले आप यहां पर देखो, है ना, जो मैं आपको समझा रहा हूं थोड़ा सा अलग समझाऊंगा, लेकिन बेटा आपको समझना पड़ेगा। अगर तुम इस चीज को समझ जाते हो तो बस तुम्हें मजा आ जाएगा। अब यहां से सभी बच्चे थोड़ा सा फंक्शन की डेफिनेशन आप समझो। यहां पर मैं दो केस ले रहा हूं, ये एक ग्राफ है, है ना, एक ग्राफ ये है, और एक बार मुझे बताना ये किस चीज का ग्राफ है। सभी लोग जरा कमेंट सेक्शन में एक बार लिख के बताना बेटा ये किस चीज का ग्राफ है। और एक ग्राफ मैं यहां पर इसका ले रहा हूं, ठीक है, यहां पर मैंने आपके स्क्रीन पर दो ग्राफ मैंने छापे हुए हैं। अब जल्दी से मुझे बताओ ये किस चीज का ग्राफ है, सारे के सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में। तो बेटा I think सबको दिख रहा होगा कि सर ये ग्राफ जो है ये पैराबोला का ग्राफ है, y square is equals to four a x का। नहीं मालूम है तो कोई बात नहीं, जानने की ज्यादा जरूरत नहीं है। अगर आ, ये वाला ग्राफ किसका है बेटा, y is equal to x square का ग्राफ है बेसिकली, ठीक है। अब यहां से बेटा आपको एक चीज समझना है कि ये वाला जो ग्राफ है ना, ये वाला, अगर हम इसमें वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, है ना, सभी बच्चे जरा समझना ध्यान से बेटा, अगर हम इसमें कोई भी वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर रहे हैं तो ये वर्टिकल लाइन क्या कर रही है, इस ग्राफ को दो जगहों पर काट रही है। ये वर्टिकल लाइन क्या कर रही है, दो जगहों पर काट रही है, और ये this is not a function. आप क्या बोलोगे, this is not a function. तो बेटा इसको हम क्या कहते हैं, इसको ना, इसको हम कहते हैं वर्टिकल लाइन टेस्टिंग। क्या बोलते हैं, अभी आपको लिखाता हूं, don't worry. इसको क्या बोलते हैं, वर्टिकल लाइन टेस्टिंग कहते हैं। तो वर्टिकल लाइन टेस्टिंग क्या कहती है कि अगर हम किसी भी फंक्शन में अगर हम कोई भी लाइन अगर वाई एक्सिस के पैरेलल अगर हम ड्रॉ करते हैं और अगर ये किसी भी ग्राफ को एक से ज्यादा जगह पर काटती है तो ये फंक्शन नहीं होता। सेम इसी तरीके से अगर यहां पर हम कोई भी वर्टिकल लाइन टेस्टिंग करते हैं, एक लाइन ऐसी हमने ड्रॉ करी है जो कि वाई एक्सिस के पैरेलल है, और आप यहां पर देख सकते हो बेटा कि ये फंक्शन को सिर्फ और सिर्फ एक जगह पर काट रहा है। तो अगर ये एक जगह पर काट रहा है तो हम यहां पर क्या बोलेंगे, दिस इज अ फंक्शन. समझ में आया, ये क्या है भैया, दिस इज अ फंक्शन. अब जरा यहां पर बेटा आप सोचो, आपसे पेपर में पूछा जा सकता है, सभी मेरे बच्चे जरा ध्यान से सुनना। यहां पर आप सभी लोग एक चीज सुनो, जैसे मान लो अगर ये बेटा x is equal to a है, यहां पर हो क्या रहा है, अब हमें यह समझना है, यहां पर एक x पर डबल डबल y की वैल्यू हो रही है, यहां पर क्या हो रहा है, एक x पर डबल y की वैल्यू हो रही है। तो यहां पर हमारे पास फंक्शन नहीं है। यानी कहने का मतलब यह है कि अगर हमारे पास कहीं पर भी एक x लिखा हुआ है बेटा, इसका रिलेशन दो y के साथ में नहीं होना चाहिए, समझ रहे हो। जैसे मान लो अगर कहीं पर ऐसा ऐसा केस अगर आ रहा है, मतलब एक x के साथ में दो y, तो this is not a function. एकदम अच्छी तरीके से आप समझना। और यहां पर क्या हो रहा है, जैसे मान लो अगर ये x is equal to a है, इस पर y की वैल्यू कितनी है, एक है, यानी कि यहां पर x का रिलेशन जो है सिर्फ और सिर्फ एक y के साथ में हो रहा है, और दिस इज अ फंक्शन. एकदम अच्छी तरीके से समझ आ गया सभी को। तो बेटा अगर मैं इसी चीज को आपके सामने यहां पर मैं अगर इसी चीज को एक मैपिंग में मैं आपको बनाता हूं, जैसे मान लो यहां पर मैंने ये दो मैपिंग बना देते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, और यहां पर ले लेते हैं A B C D E, ठीक है भैया। और एक दूसरा केस यहां पर और भी ले लेते हैं। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन सा वाला फंक्शन है, कौन सा वाला नहीं है। तो बेटा प्लीज आप अपने कंसेप्ट को क्लियर करो। देखो एंड टाइम पे पढ़ रहे हो ना तो यार अच्छी तरीके से बेटा हमें पढ़ना है, समझ रहे हो। अल्टीमेटली देखो हमें 80 आउट ऑफ 80 लेके आना है, तो वो तुरंत एक चुटकी में नहीं आएगा कि आप ऐसा सोचो कि एक सेकंड में ही कुछ हो जाए। तो देखो उसका कोई सस्ता इलाज नहीं है, आपको बेटा करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, समझ रहे हो भैया। तो यहां से देखो बेटा ये क्या हो गया, इसका रिलेशन इसके साथ में और इसका रिलेशन फोर का रिलेशन डी के साथ में। अब मुझे आप बताओ क्या ये फंक्शन है, ठीक है। सभी मेरे बच्चे आप बताओगे कि क्या ये फंक्शन है।
यहां पर एक मैपिंग और बना रहा हूं मैं, <clears throat> यहां पर एक मैपिंग मैं और बना रहा हूं, तो सभी मेरे बच्चे जरा इस मैपिंग को आप देखना है ना, और मुझे बताओगे कि क्या ये फंक्शन है दूसरा वाला। ठीक है बेटा, क्या ये फंक्शन है? सभी बच्चे एक बार फटाफट आप सोच के बताओ बेटा, फंक्शन हम किन फंक्शन को कहते हैं, मतलब कि, आ, कैसे रिलेशन को हम कहते हैं अगर कहीं पर भी किसी भी एक एक्स का दो वाई नहीं होना चाहिए। समझ आ रहा है? मतलब एक एक्स का अगर दो वाई बन रहा है तो this is not a function. क्या बोलोगे? Not a function. तो बेसिकली आपको देखना क्या है कि कहीं पर एक एक्स का डबल वाई तो नहीं हो रहा है। तो मुझे ये बताओ कि क्या ये फंक्शन है? यहां पर वन का ए के साथ, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, I think सबको दिख रहा होगा कि sir this is a function. ठीक है, ये क्या है बाबू? ये एक फंक्शन है। क्यों? क्योंकि हर एक एक्स का एक सिर्फ और सिर्फ एक वाई है। ठीक, अब यहां पर आप जरा देखो, क्या यहां पर हर एक एक्स का एक वाई है? यहां पर आप देखो, यहां पर I think सबको दिख रहा होगा कि भैया x is equal to A का यहां पर बेटा दो दो वाई है, मतलब ए की value at x is equal to A पर वाई की वैल्यू वन भी है, वाई की वैल्यू दो भी है। तो बेटा this is not a function. आप यहां पर क्या लिखोगे? This is not a function. ठीक है भैया, क्लियर है सभी बच्चों को? हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो बेटा। जितना अच्छा कंसेप्ट होगा ना तो आपको उतना ही ज्यादा पेपर में कॉन्फिडेंस रहेगा। और आप मेरे ऊपर अभी आ गए हो ना तो बेटा आप प्लीज आप भरोसा रखें, अच्छी तरीके से कंसिस्टेंटली आप पढ़ाई करिए। तो बेटा यहां से पहला वाला फंक्शन हो गया, दूसरा वाला फंक्शन नहीं हुआ। ठीक है, तो अब अच्छा एक चीज मुझे बताओ, क्या ये रिलेशन है? क्या ये रिलेशन है क्या? सभी बच्चे कमेंट सेक्शन बताएंगे, क्या ये वाला जो वेन डायग्राम मैंने छाप रखा है, क्या ये रिलेशन है? हाँ या ना? तो I think सबको दिख रहा होगा कि सर इनमें रिलेशन तो है ही, इनमें रिलेशन तो है ही। क्या ये वाला रिलेशन है? I think ये भी सबको दिख रहा होगा बेटा कि ये भी रिलेशन है ही, है ना, ये भी रिलेशन है। ठीक, अब यहां से आप समझ सकते हो कि कोई भी रिलेशन, कोई भी फंक्शन अगर रिलेशन है तो वो फंक्शन हो सकता है, है ना, लेकिन सारे के सारे रिलेशन फंक्शन नहीं हो सकते। यानी कि अगर दो नंबर में कोई भी, कोई भी अगर अटैचमेंट है तो वो रिलेशन तो हो गया, लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि सारा का सारा रिलेशन, कोई जरूरी नहीं है कि सारा का सारा रिलेशन हमारा फंक्शन होना चाहिए। तो बेटा ये चीज आपको जरूर माइंड में रखना है कि all relations are the function but all functions are the not relation. तो सभी मेरे बच्चे इस चीज को अपनी कॉपी में जरूर इसको नोट करके लिख लो अभी के अभी, है ना, इसको अभी के अभी नोट करके लिखो, ऑल, ऑल रिलेशंस आर फंक्शन। सारे के सारे क्या है बेटा रिलेशन, ये फंक्शन है, but all function, but all functions are not relation. ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो। लेकिन सारे के सारे फंक्शंस रिलेशन नहीं है, तो आराम से आप इसको देख सकते हो। ठीक है बेटा, सभी को समझ आ रहा है कि नहीं बताओ? अगर यार सबको समझ आ रहा है तो एक बार कमेंट सेक्शन में येलो हार्ट और ओपी लगा दो फटाफट।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, एकदम क्लियर है सभी को, हाँ या ना बताओ, एकदम समझ आ रहा है ना? तो जल्दी से एक बार येलो हर्ट और ओपी लगाओ, समझ आ रहा है? हैप्पी होली सभी को। <laughs> देखो एकदम चिल होके पढ़ो, एकदम रिलैक्स होके पढ़ो बेटा, आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है और सब कुछ एकदम कर देंगे, ठीक है। ठीक है, देखो यहां पर क्या लिखा है, सारे के सारे रिलेशन, जितने भी रिलेशन है बेटा वो क्या होते हैं, <clears throat> all relations are the function but all functions are not. अरे यार ये उल्टा लिख दिया, एक सेकंड एक सेकंड, ये उल्टा लिख दिया, इसको ऐसे लिख लो, all functions are the relation बेटा, है ना, ये सारे के सारे फंक्शन हो रहे हैं ना, तो ऑल फंक्शन, हाँ ये थोड़ा सा उल्टा लिख दिया, इसको सही कर लेना बेटा। ऑल फंक्शंस आर रिलेशन, सारे के सारे फंक्शन रिलेशन है, बट ऑल, लेकिन सारे के सारे रिलेशन फंक्शन नहीं है, but all relations are not a function, है ना। तो ये बेटा प्लीज आप इसको सही कर लेना, थोड़ा सा ये उल्टा हो गया, ठीक, हाँ बिल्कुल सही बात है, ठीक है, एकदम सही बात है, ठीक है बेटा, एकदम क्लियर है, हाँ उल्टा लिख दिया, ठीक है, मजा आ रहा है ना सबको, समझ आ रहा है? <laughs> तो ये तो बेटा हो गई पूरी की पूरी फंक्शन के डेफिनेशन की बात, आई थिंक सभी बच्चों को समझ आ गया। अब यहां पर हम तीन चीजें सीखने वाले हैं, एक तो डोमेन और तीसरा रेंज और उसके अलावा कोडोमेन। तो बेटा यहां पर हमें तीन चीजें हमें सीखनी है, एक तो रेंज, डोमेन और कोडोमेन, ठीक है। अब जरा इनमें आप अंतर देखो, यहां पर मैं एक, यहां पर दो केसेस मैं बना रहा हूं, ठीक है, आप सभी लोग अपनी कॉपी में बनाना ये सारी चीजें बेटा, ठीक है, आप सभी लोग अपनी कॉपी में बनाना, उसके बाद अभी आपको समझ आ जाएगा। वन टू थ्री फोर फाइव ले लेता है, यहां से A B C D E ले लेते हैं, सेम इसी तरीके से यहां पर भी वन टू थ्री फोर फाइव ले लेते हैं और यहां पर A B C D E ले लेते हैं। देखो यार <laughs> सीन ऐसा है ना बेटा कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आपको पेशेंस से देखो बच्चा पढ़ना पड़ेगा, है ना, प्लीज बाबू आप अच्छे से पढ़ो, हमारा अंतिम दिन है और एकदम बेफिक्र होके तुम पढ़ो, ठीक है, एकदम बेफिक्र होके। अब यहां पर जरा बेटा ध्यान से देखना, यहां पर आ, मान लो ये दो मैपिंग बना रहा हूं मैं, ठीक है, ये एक कोई भी आप अपनी कॉपी में ऐसे बना लो, ठीक है, और यहां पर इसको ऐसे बना देता है, मतलब, और यहां पर दो एलिमेंट आप और लिख लो, ठीक। अब बेटा यहां पर होता क्या है, सभी मेरे बच्चे जरा ध्यान से आप सुनना, जो भी इसको हम कहते हैं सर एक्स सेट और इसको कहते हैं बेटा वाई, और इनके बीच का जो रिलेशन है इसको हम कहते हैं एफ, ठीक। सेम इसी तरीके से इस वाले सेट को एक्स और इसको बोलेंगे सर कैपिटल वाई, और इन दोनों के बीच का जो रिलेशन है बाबू इसको बोलेंगे हम कैपिटल एफ बोलेंगे, ठीक है, क्लियर। अब यहां पर जरा आप समझना, जो भी सेट बेटा यहां पर एक्स का है इसको हम क्या बोलते हैं सर, डोमेन कहते हैं, इसको क्या बोलेंगे सर, डोमेन कहेंगे। और जो भी set of values of Y है इसको हम क्या बोलते हैं सर, इसको हम कोडोमेन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोडोमेन बोलते हैं, ठीक। यानी कि बेटा एक्स की सारी की सारी वैल्यूज का सेट है ना, यहां पर अगर हम एक्स की वैल्यूज का सेट अगर हम लिखते हैं, जैसे मान लो वन टू थ्री फोर फाइव है ना, तो इसको हम क्या बोलेंगे, दिस इज डोमेन। <clears throat> इसको क्या बोलेंगे, दिस इज डोमेन। और सेम इसी तरीके से जो y की वैल्यूज का सेट है बेटा, इसको हम बोलते हैं सर कोडोमेन, यानी कि A B C D E, ठीक। तो इसको बोलेंगे हम क्या बोलेंगे, कोडोमेन बोलेंगे। अब जरा सभी मेरे बच्चे बेटा रेंज और कोडोमेन में आप अंतर देखो, है ना। आई थिंक सभी को समझ आ रहा होगा कि यहां पर सर जो हमारा डोमेन है, यहां पर जो हमारा डोमेन है, यहां पर डोमेन क्या है भैया, यहां पर आई थिंक सभी बच्चों को दिख रहा होगा कि सर यहां पर जो डोमेन है ना, यहां पर domain x is equals to क्या है भैया, 1 2 3 4 5, यही है ना। सेम इसी तरीके से बेटा यहां पर जो set of values of y है, ये हमारा क्या है, कोडोमेन है। ये क्या है, कोडोमेन है, यानी कि y की वैल्यूज का सेट यहां पर क्या क्या है, A B C D E F G. तो बेटा यहां पर कोडोमेन हमारा क्या है, A B C D E F G, ठीक है। अच्छा स्पीड इंक्रीज करनी है <laughs> ठीक है बेटा। अब यहां पर हमें यह समझना है कि सर आखिरकार रेंज हम किसको कहते हैं। रेंज देखो हम किसको बोलेंगे, वो सारे के सारे वैल्यूज जिनका यहां पर बेटा प्री इमेज हो। ये आपकी बुकिश लैंग्वेज है। अगर मैं आपको अपनी भाषा में बताऊं, यानी कि वो सारे के सारे एलिमेंट जिनका रिश्ता एक्स वाले सेट में होना जरूरी है, मतलब आपको उल्टा रिश्ता देखना है, समझ में आ रहा है। मतलब जो चीजें, जो नंबर्स एक्स वाले सेट से एसोसिएटेड है उनको आप बोलते हो रेंज, और जो नहीं है उसको आप रेंज नहीं बोलोगे। तो बेटा अगर हम यहां पर मान लो रेंज लिखते हैं, अगर मान लो यहां पर हम रेंज लिखेंगे तो रेंज बच्चा यहां से क्या क्या लिखेंगे, A B C D E लिखेंगे। क्या लिखेंगे, A B C D E लिखेंगे, ठीक है। तो यहां से हम रेंज क्या लिखेंगे, A B C D E, और यहां से कोडोमेन क्या है, ये पूरा का पूरा कोडोमेन है। मतलब जितने भी y के सेट हैं, जितने भी नंबर्स y में हैं, ये सबको क्या बोलेंगे, कोडोमेन। और रेंज लेकिन हम किसको बोलेंगे, जो वो सारे के सारे वैल्यूज जो कि x वाले सेट से एसोसिएटेड है, इसको हम क्या बोलेंगे, रेंज बोलेंगे। यानी रेंज में आप किसको लोगे, A B C D E को लोगे, ठीक है। तो कितने लोग चाहते हो कि स्पीड तेज करनी है, सही सही बताना मुझे बेटा, क्योंकि देखो अब ये ना तुम्हारे ऊपर है कि अगर तुम स्पीड तेज चाहते हो, स्पीड तेज कर देंगे, खत्म हो जाएगा, लेकिन आपको समझना भी पड़ेगा। मैं आपको ऐसे समझा रहा हूं कि आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, समझ रहे हो, ए टू जेड आपको सब कुछ मैं बता रहा हूं, लेकिन अगर आप बोलोगे तो स्पीड तेज कर सकते हैं बेटा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप सभी बच्चे एक बार जल्दी से फटाफट मुझे एक बार बताओगे कि स्पीड तेज करनी है धीमे करनी है, <clears throat> ठीक है। तो आई थिंक यार सभी बच्चों को ये अच्छी तरीके से क्लियर होगा, ठीक। तो range domain, range domain codomain की बात हो गई है। अब आ जाओ जल्दी से ये सवाल करते हैं। यहां पर देखो एक क्वेश्चन हमारे सामने लिखा हुआ है, एफ एन टू आर है ना, इज अ फंक्शन। यहां पर आपको बेटा रेंज और डोमेन आपको बताना है, ठीक है। इस सवाल को करने के पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं लिखा रहा हूं, सभी मेरे बच्चे जरा कुछ रेंज और डोमेन को लिख लो। यहां पर जैसे मान लो एक फंक्शन है, अब मुझे आइडिया नहीं है कि आप सभी लोगों को ये सारी चीजें आती है कि नहीं आती, लेकिन अगर आती हो तो भी और नहीं आती भैया तो भी, तो प्लीज यार आप सभी लोग एक बार बेटा ना इसको जरूर नोट डाउन कर लेना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब इतना इंपॉर्टेंट है ना कि आप यहीं से आधे सवाल को आप उड़ा सकते हो।
ये एक टेबल बनाओ। अगर मान लो यहां पर हमारे सामने बेटा कोई भी पॉलिनोमियल है, ठीक है, कोई भी अगर पॉलिनोमियल है, जैसे मान लो y is equals to a x square plus b x plus c, तो इसका जो डोमेन होता है बेटा x belongs to real number होता है, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि x belongs to minus infinite से लेके प्लस इन्फानाइट। अगर आप इसका रेंज लिखोगे, अगर इसमें a पॉजिटिव होगा तो इसका जो रेंज होगा ना, इसका रेंज ये होगा minus d by four a से लेके इन्फानाइट, ठीक। और अगर a नेगेटिव होगा तो इसका जो रेंज है ये होगा माइनस इन्फानाइट से लेके माइनस का d बाई फोर ए, और यहां पर d की वैल्यू होती है भैया बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, ठीक है। बेटा ये टेबल सभी बच्चे जरूर बना लेना, जरूर बना लेना, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है ये टेबल, क्योंकि पेपर में अगर रेंज डोमेन का सवाल आएगा ना बाबू, फंस जाओगे फिर, ठीक। तो ये हो गई सर पैराबोला की बात। चलो आ जाओ साइन एक्स को देखते हैं। साइन एक्स का डोमेन बताओ, x belongs to real number, इसका रेंज बताओ माइनस वन से वन तक, ठीक। आ जाओ अगला ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, यहां से कॉस एक्स का, बस मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिखूंगा। X belongs to real number, इसका भी माइनस वन से लेके वन तक, ठीक। <clears throat> सेम इसी तरीके से यहां पर tan x का, तो tan x का डोमेन बताओ क्या होगा, x belongs to real number, और आप सभी लोग जानते हैं कि tan x अनडिफाइन होता है। कहां पर अनडिफाइन होता है, two n, two n plus one pi by two पर, है ना। जितने भी ऑड मल्टीपल होते हैं पाई बाई टू के, वहां पर बेटा ये अनडिफाइन होता है। इसका रेंज क्या होगा, इसका रेंज होगा रियल नंबर, है ना, क्योंकि माइनस इन्फानाइट से लेके प्लस इन्फानाइट तक ये चीजें हो जाएंगी। बेटा प्लीज आप अपनी कॉपी में टेबल बना लेना, मैं सच में कह रहा हूं, लास्ट टाइम पे बेटा प्लीज यार, मतलब अच्छे से पढ़ लो। उसके बाद यहां से देखो कॉट एक्स, इसका क्या होगा, x belongs to real number minus, यहां से ले लेंगे एन पाई, यार यहां पर एन जो है इंटीजर ही हो सकता है बेटा, है ना, और इसमें भी एन इंटीजर ही होगा, और इसका भी रेंज क्या होगा सर, रियल नंबर होगा, ठीक है। तो यार ये सारे के सारे कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ठीक। आई थिंक सबको, आई थिंक सबको दिख रहा होगा। और इसके अलावा कुछ और भी नोट डाउन कर लेते हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ठीक। यार ये इसमें आपको जब पीडीएफ मिलेगी ना तो उसमें ये सारी चीजें मिल जाएगी बेटा, डोंट वरी, है ना। तो मैं यहाँ पर मिटा रहा हूँ, मैंने बेसिकली एक पेज और ऐड कर दिया कॉपी करके, तो एकदम बेफिक्र रहना, है ना। तो यहाँ से जैसे मान लो अगर हमारे पास कहीं पर भी वन बाई एक्स लिखा हुआ है, ठीक, तो वन बाई एक्स का डोमेन क्या होगा, x belongs to real number, इसमें आप जीरो नहीं ले सकते बेटा, इसमें आप जीरो नहीं ले सकते, और इसका रेंज क्या हो जाएगा, रियल नंबर हो जाएगा, यानी कि माइनस इन्फानाइट से लेके प्लस इन्फानाइट आप कोई सी भी आप वैल्यू ले सकते हो, ठीक। अगर मान लो y is equals to x square है तो ये भी एक प्रकार का पैराबोला ही है, है ना, तो यहां से x belongs to real number हो जाएगा, इसका डोमेन रेंज क्या हो जाएगा, जीरो से लेके इन्फानाइट हो जाएगा, या हम यहां पे कह सकते हैं कि रेंज क्या होगा, पॉजिटिव नंबर, जितने भी पॉजिटिव नंबर है वो सारे के सारे। सेम इसी तरीके से y is equals to mod x ले लेते हैं, तो मॉड x का भी बेटा जो डोमेन है ये क्या हो जाएगा, x belongs to real number, इसका भी रेंज क्या हो जाएगा, जीरो से लेके इन्फिनाइट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो ये जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं बस मैं उन्हीं का ही लिख रहा हूं, ठीक है। अगर मान लो y is equal to greatest integer function आपको लिख देता है तो इसका जो x है डोमेन ये रियल नंबर हो जाएगा और इसका रेंज क्या होगा, रेंज हो जाएगा इंटीग्रल वैल्यू, है ना, यानी कि रेंज क्या होगा, रेंज बिलोंग्स टू इंटीजर, ठीक, क्लियर। तो यार ये सारे के सारे बेटा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं, आपको इन सभी फंक्शंस को आपको जरूर ध्यान में रखना है। अगर आप इतने फंक्शंस का ध्यान में रख लेते हो आपका कल्याण हो जाएगा, इससे ज्यादा जानने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है, क्लियर। एक और लिख लेना, रूट एक्स का लिख लेना बेटा, रूट एक्स का। तो रूट एक्स में, रूट एक्स का जो डोमेन है, ये डोमेन आप यहां पर एक्स क्या लिख सकते हो, पॉजिटिव लिख सकते हो। सेम इसी तरीके से रूट एक्स का जो रेंज आएगा ये भी क्या हो जाएगा बेटा, सारे के सारे पॉजिटिव नंबर हो जाएंगे, ठीक है, सारे के सारे पॉजिटिव नंबर हो जाएंगे। तो बस इतना आप लिख लो, बाकी इतना मोर देन एनफ है, ठीक है। आप e to the power x का भी लिख सकते हो, e to the power x का जो डोमेन है यहाँ पर x belongs to real number, इसका रेंज क्या हो जाएगा, पॉजिटिव नंबर, समझ में आया, इसके इसका रेंज क्या हो जाएगा, y पॉजिटिव हो जाएगा। तो बेटा इस तरीके से आप ये सारे के सारे, मतलब मैं कह रहा हूं एक आधा नंबर में ना आप समझ लो कि डायरेक्ट ऐसे ही पूछ लेता है, आपको ऑप्शन बना के दे देगा कि आखिरकार इनमें से कौन कौन सा होगा, बस ऑप्शन बना के ऐसे ही पकड़ा देगा कि इसका रेंज क्या है, डोमेन क्या है, समझ में आया। तो आई थिंक सभी बच्चों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आ जाओ जल्दी से आगे चलते हैं यार, यहां पर इस सवाल पे आ जाओ जल्दी से। यहां पर क्या कह रहा है, f natural number to real number, यहां पर कह रहा है आपके सामने एक फंक्शन दे रखा है, है ना। सभी मेरे बच्चे थोड़ा सा बेटा आप स्पीड बनाते हैं, है ना, थोड़ा सा स्पीड तेज करते हैं, थोड़ा सा आप क्विकली समझने की कोशिश करो, अच्छा लगेगा, है ना, ठीक है बेटा। तो यहां से जरा आप सभी बच्चे जरा इसको देखो, यहां से f x is equal to ये दे रखा है और यहां पर बेटा हमारा जो डोमेन है, यहां पर हमारा डोमेन क्या है भैया, डोमेन है सर हमारा नेचुरल नंबर है ना, यानी कि कैपिटल एन, ठीक है। तो डोमेन तो हमारा डायरेक्ट समझ में आ गया, अब हमें क्या चाहिए सर, रेंज चाहिए। तो बेटा रेंज यहां से हम क्या निकालेंगे, यहां से रेंज, अभी अभी देखो मैंने आपको पीछे यहां पर लिखा रखा है ना इस टेबल में कि अगर हमारे पास कोई भी अगर पैराबोला है और अगर यहां पर ए पॉजिटिव है, ठीक है, तो यहां पर रेंज क्या होगा, minus D by four A से लेकर इन्फानाइट तक होगा। तो बस आप यही फंडा लगा लो आराम से, ठीक है। तो यहां पर हमारे सामने एफ एक्स की वैल्यू क्या दे रखी है बेटा, एफ एक्स की वैल्यू दे रखी है four x square plus twelve x plus fifteen दे रखा है ना। तो आप इसको कंपेरिजन कर लो किससे, f x is equal to a x square plus b x plus c से, आप इसी से कंपेरिजन कर लो। तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या है, फोर है, यानी कि पॉजिटिव है। तो सर यहाँ से जो इसका रेंज है, यहाँ से जो इसका रेंज है, इसका रेंज क्या हो जाएगा, minus D by four A से लेके इनफाइनाइट तक हो जाएगा। समझ आया? तो बस आप आराम से इसको कर सकते हो, minus D by four A से लेके इनफाइनाइट, ठीक है। तो बेटा यहां से minus b square minus four A c upon four a, से लेके इन्फिनाइट, ठीक है। तो यार अब इसको कैलकुलेट करके लिख लेना बेटा। यहाँ पर b क्या है, यहाँ पर b की वैल्यू है बाबू, a की वैल्यू है फोर, यहाँ पर b की वैल्यू है बारह और c की वैल्यू कितनी है बेटा पंद्रह, ठीक। तो बस यही सारी वैल्यूज आप उठा के यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर लेना, आपके सामने यहाँ पर रेंज आ जाएगा, ठीक है बेटा। डोमेन आप किसको कहते हो? अगर हमारे सामने कोई भी यहाँ पर एक मैपिंग लिख रखा है, है ना, एफ एन टू आर, तो बाबू ये जो लिख रखा है ना इसी को हम डोमेन कहते हैं। ये क्या होता है डोमेन, और ये क्या होता है कोडोमेन। एक तरफ तुम कह रहे हो कि सर स्पीड बढ़ा दो, एक तरफ एक तरफ दशा ऐसी है, कहां से स्पीड बढ़ा देंगे बताओ, ठीक है। क्लियर है बेटा? I think सभी को अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा रेंज और रेंज, डोमेन और कोडोमेन में डिफरेंस क्या है, ठीक है बेटा। तो यहां से आप इसको कैलकुलेट कर लेना। अब यार यहां पर टाइप ऑफ फंक्शन आते हैं बेटा, one one function, onto function. Basically हमें दो टाइप के फंक्शन पढ़ने हैं, ठीक है। यहां पर वन वन फंक्शन को आप आ, देखो बेटा, अगर हम थोड़ा सा अगर बेसिक में अगर जाएंगे ना तो आप सभी लोग ये बोलोगे कि बस सर भगा दो, है ना। तो यार यहां पर आपको एक वर्ड, यहां पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग आपको लिख रहा हूं मैं। अगर सभी बच्चों को अगर ये समझ आएगा हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग, पढ़ा है आप सभी लोगों ने ये सारी चीजें, हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग कितने बच्चों ने पढ़ रखी है इसके पहले? हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग पढ़ रखे हो इसको? हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग किसको कहता है? हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग देखो बाबू किसको कहता है। अगर मान लो यहां पर हमारे सामने कोई भी एक फंक्शन है, ठीक है, यहां पर एक फंक्शन का ग्राफ हम ड्रॉ करते हैं। यहां पर मान लो हमारे सामने कोई भी एक फंक्शन है और अगर इस फंक्शन में अगर हम कोई भी एक हॉरिजॉन्टल लाइन अगर हम ड्रॉ करते हैं और ये लाइन अगर फंक्शन को एक से ज्यादा जगहों पर काटती है तो हम इसको क्या बोलेंगे? This is not a one one function. क्या बोलेंगे? This is not a one one function, not a one one function. बात समझ आया कि नहीं? हाँ या ना? तो हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग हम किसको कहते हैं? अगर मान लो हमारे पास कोई भी एक लाइन, कोई भी एक फंक्शन है, अगर हम कोई भी लाइन अगर हॉरिजॉन्टली अगर हम ड्रॉ करते हैं, है ना, तो अगर ये हॉरिजॉन्टल लाइन इस कर्व को एक से ज्यादा जगह पर काटती है तो हम क्या बोलेंगे? This is not a one one function, ठीक है। अब मान लो मैं आपके सामने एक ग्राफ यहां पर और ड्रॉ कर रहा हूं, डोंट वरी, अभी सब बेटा मैं तुम्हारे को फील दिला रहा हूं, डोंट वरी, दिन चाहे कितने भी हो फील तो हम ले ही सकते हैं, कि नहीं। यहां पर देखो ये एक ग्राफ ड्रॉ करा है, ये ग्राफ है किसका? Y is equal to x का। ये किसका ग्राफ है? Y is equal to x का। अब इसमें जरा हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग करो, सभी बच्चे मुझे बताओ कि ये वन वन फंक्शन है कि नहीं। मैं कह रहा हूं सारे के सारे बच्चे बेटा कमेंट सेक्शन में आना चाहिए, क्या ये वन वन फंक्शन है कि नहीं? सारे के सारे बच्चे बेटा, जितने बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो, क्या ये वन वन फंक्शन है? हाँ या ना? मैंने आपको क्या बताया कि अगर कहीं पर किसी भी कर्व में अगर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते हैं, अगर वो लाइन उस कर्व को एक से ज्यादा जगह पर अगर काटती है तो हम क्या बोलेंगे? This is not a one one function. लेकिन यहां पर देखो हमने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करा है, ये कर्व को सिर्फ और सिर्फ बेटा एक जगह पर काट रहा है, तो हम क्या बोलेंगे? Sir this is one one function.
This is one one function. बात समझ में आ रहा है? तो बेटा अगर कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन, कोई भी अगर हॉरिजॉन्टल लाइन किसी भी कर्व को सिर्फ और सिर्फ एक जगह पर काटती है तो हम क्या बोलेंगे sir, this is a one one function. ठीक है, आई थिंक सभी बच्चों को अच्छी तरीके से समझ आ गया। अच्छा, अब मैं यहां पर एक ग्राफ और ड्रॉ कर रहा हूं, तो मुझे बताना कि ये वन वन फंक्शन है कि नहीं। मतलब देखो तुम्हें ना एकदम अच्छी तरीके से समझ आना चाहिए, बस मेरा मोटो बस एक ही चीज है बेटा, समझ रहे हो? मतलब जितना आप पढ़ो अच्छी तरीके से पढ़ो। ये तुमको ये जानने की जरूरत नहीं है कि ये ग्राफ है किस चीज का, बस तुम मुझे इतना बताना कि ये वन वन फंक्शन है कि नहीं है। ये जो ग्राफ ड्रॉ कर रखा है, क्या ये वन वन फंक्शन है? जल्दी से मुझे बताओ फटाफट, क्या ये वन वन फंक्शन है? क्या है वन वन फंक्शन? चलो अब यहां पर एक और ड्रॉ करता हूं। बेटा आपको ना हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग अच्छी तरीके से समझ में आना जरूरी है, क्योंकि अगर ये समझ आ गया ना बस मजे आ जाएंगे। यहां पर एक ग्राफ मैं ऐसे ड्रॉ करता हूं, this is y is equals to e x का ग्राफ, बाय द वे अगर किसी को नहीं पता तो, है ना। और ये ग्राफ है बेटा y is equal to one upon x square का। तुम्हारे को ग्राफ नहीं पढ़ना अभी, बस तुम एक बात बस बताना है कि ये वन वन फंक्शन है कि नहीं है। क्या करोगे, सिंपल सा काम, हॉरिजॉन्टल एक लाइन ड्रॉ करो, अगर ये ग्राफ को एक से ज्यादा जगह पर काटती है तो this is not a one one function. क्या लिखेंगे, not a one one function. समझ आया कि ये वन वन फंक्शन नहीं है। क्लियर? ये मुझे बताओ क्या ये वन वन फंक्शन है, हाँ या ना? सारे के सारे बच्चे बताएंगे क्या ये वन वन फंक्शन है। ठीक है, आपको पता नहीं है कितने सारे सवाल मैं इन एग्जाम्पल्स के थ्रू खत्म करा दे रहा हूं। आपके डीप कंसेप्चुअल क्लैरिटी जब एक बार को हो जाएगी ना, बाकी तो बेटा हमें क्वेश्चन करना ही है, बाकी पीवाईक्यूज एंड ऑल तो हमें करना ही है, लेकिन अगर एक बार को तुम कंसेप्चुअली अगर तगड़े बन गए ना, ये एक जगह पर काट रहा है, आप क्या बोलोगे बेटा, this is a one one function, this is a one one function. ठीक है, क्लियर है। अब यार यहां पर वन वन फंक्शन हो क्या रहा है, देखो यहां पर वन वन फंक्शन कहां कहां पर हो रहा है। आप एक चीज सोचना कि सर अगर एक एक्स पर एक वाई की वैल्यू आती है, यानी कि एक एक्स पर सिर्फ और सिर्फ एक वाई की वैल्यू देखो यहां पर आ रही है, यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर दो एक्स पर सेम वाई की वैल्यू आ रही है, देखो है ना, यहां पर दो एक्स पर सेम वाई की वैल्यू आ रही है। यहां पर भी क्या हो रहा है, यहां पर देखो एक एक्स पर एक वाई की वैल्यू आ रही है, तो ये वन वन फंक्शन है, है ना। सेम इसी तरीके से यहां पर दो एक्स पर सेम वाई की वैल्यू आ रही है, तो, तो ये वन वन फंक्शन नहीं है। यानी कहने का मतलब क्या है कि अगर किसी भी दो एक्स पर सेम वाई की वैल्यू आ जाए तो ये वन वन फंक्शन नहीं है। आप अच्छी तरीके से समझना इस बात को, अगर दो एक्स पर सेम वाई की वैल्यू आ जाए तो ये वन वन फंक्शन नहीं है, अगर एक एक्स पर एक वाई की वैल्यू आ जाए तो ये वन वन फंक्शन है। अब मुझ-, अब मैं यहां पर जो तुम्हारी सबसे जो तुम्हारे सिलेबस में है, अब मैं उस चीज को यहां पर ड्रॉ कर रहा हूं in the form of mapping, और तुम मुझे बताओगे बेटा क्या ये वन वन फंक्शन है कि नहीं है। मान लो मैं यहां पर एक नंबर लिखता हूं वन टू थ्री फोर फाइव और यहां पर ए बी सी डी, ठीक है, ई। अब मैं यहां पर एक मैपिंग बना रहा हूं, सभी बच्चे बताओगे कि क्या बेटा ये वन वन फंक्शन है कि नहीं है। ठीक है, और सारे के सारे बेटा सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में यार रिप्लाई करना है बेटा, सारे के सारे बच्चों को कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करना है। किसी को बाबू बिल्कुल भी देखो हमारा पेपर हमारे सर पे है ना, तो एकदम आप दिल लगा के पढ़ो यार। मैं पढ़ाने के लिए यहाँ पर खड़ा हूँ, बारह घंटे भी तुम्हें पढ़ा सकता हूँ अगर तुम अच्छे से पढ़ते हो तो, समझ रहे हो। अब यहाँ पर मान लो यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव ऐसा कुछ करके लिख लेते हैं और यहाँ पर एक मैपिंग बनाते हैं। सभी बच्चे बताओगे कि यहाँ पर जो ये वाला मैंने मैपिंग बना रखा है, क्या ये वन वन फंक्शन है? इसको कह देते हैं मैपिंग ए, है ना। क्या ए वाला वन वन फंक्शन है? सभी लोग बेटा बताओगे, है ना। अच्छा, यहां पर एक रिलेशन मैं और बना रहा हूं, ठीक है। आप मुझे इसका बताओ कि क्या ये वन वन फंक्शन है? हम्म, सभी बच्चे बताएंगे कि क्या ये वन वन फंक्शन है, मतलब ए वाला क्या वन वन है, बी वाला क्या है नहीं। ए और बी लिख के बताओ, ए और बी लिख के, ठीक है। क्या ए वाला बेटा वन वन फंक्शन है? आई थिंक यार सबको दिख रहा होगा कि सर यहां पर क्या हो रहा है, क्या हर एक एक्स का एक वाई है? आप आप देखो इसमें क्या हर एक एक्स का एक वाई, वन का ए, दो का सी, तीन का बी, चार का डी, पांचवे का ई। तो आई थिंक सबको दिख रहा होगा कि सर ये वन वन फंक्शन है। अब ना तुम देखो कंसेप्चुअली कैसे महारत हासिल कर रहे हो। मैं कह रहा हूं बस पेशेंस रखो, बाकी शशांक सर के ऊपर सारी चीजें तुम छोड़ दो। यहां पर जरा बेटा देखो, क्या हर एक एक्स का एक वाई है, मतलब हर एक्स का एक वाई। यहां पर ए का तो एक है, बी का एक है, सी का तीन है, डी का भी तीन है, यानी कि ये वन वन नहीं है। अब तुम्हें समझ आया कि वन वन फंक्शन कहां पर होता है, कहां पर नहीं होता। यार अच्छी तरीके से क्लियर है कि नहीं कंसेप्ट, जल्दी से मुझे बता दो बेटा फटाफट। एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है ना सभी बच्चों को? तो ये रहा वन वन फंक्शन की बेसिक। अब इसको आखिरकार हम एनालिटिकल मेथड से कैसे करते हैं? एनालिटिकल मेथड से करने का तरीका बेटा देखो ये है कि आप सबसे पहला काम क्या करते हो कि एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू आप मान लेते हो, है ना। देखो हम क्या करते हैं बेटा, यहां पर हम क्या करते हैं, एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू हम मान लेते हैं। जैसे अगर हमारे पास मान लो कोई भी फंक्शन दिया गया है, है ना, यहां पर हम क्या करेंगे, एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू मान लेंगे। अगर हमारे पास एक्स वन बराबर एक्स टू निकल के आ जाए तो हम क्या बोलेंगे कि सर ये वन वन फंक्शन है। अगर एक्स वन की एक से ज्यादा वैल्यू निकल के आ जाए, हम क्या बोलेंगे सर ये वन वन फंक्शन नहीं है। सभी बच्चों को क्लियर है? अब जरा आपको एक एग्जांपल यहां पे बताता हूं। जैसे मान लो यहां पर बेटा हमारे सामने एक एग्जांपल है। देखो बेटा तुम्हारे बोर्ड के सवाल ना मेरे टिप्स पर हैं, तो जो जो मैं लिख रहा हूं ना सब बोर्ड में पूछा जा चुका है। जैसे मान लो यहां पर f x is equals to x plus one लिखा है, ठीक है। आपको यह चेक करना है कि सर क्या ये वन वन फंक्शन है कि नहीं है। तुम्हें आंख बंद करके क्या करना है, यहां पर लिखोगे लेट F of x one बराबर एफ ऑफ एक्स टू, आप ऐसे करके लिखोगे, है ना। अब अगर आप एफ ऑफ एक्स वन यहां से लिखोगे तो यहां से sir f of x one बराबर क्या हो जाएगा, एक्स वन प्लस वन, और एफ ऑफ एक्स टू बराबर कितना हो जाएगा बाबू, एक्स टू प्लस वन हो जाएगा। ठीक, यहां पर हम करेंगे क्या, एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू करेंगे। तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, since f of x one बराबर एफ ऑफ एक्स टू, तो यहां से एफ ऑफ एक्स वन कितना है भैया, ये रहा एक्स वन प्लस वन बराबर एक्स टू प्लस वन। तो बेटा यहां से हमारा वन से वन कैंसिल, यहां से हमारे पास क्या आ गया, एक्स वन बराबर एक्स टू आ गया कि नहीं। और अगर एक्स वन बराबर एक्स टू आ जाए, देखो यही तो हमारा कंसेप्ट है ना कि अगर हम कहीं पर एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू मान रहे हैं और बेटा हमारा आउटकम जो है ये एक्स वन बराबर एक्स टू आ जाए, तो हम क्या बोलेंगे sir, this is a one one function. क्या बोलेंगे, this is a one one function. समझ आया? तो ये क्या हो गया, वन वन फंक्शन हो गया। सेम इसी तरीके से मान लो एक एग्जांपल यहां पर हम और लेते हैं, f of x is equal to x plus one upon x plus three मान लो ले लिया। ये सारे पूछे जा चुके हैं, सारे पूछे जा, ये भी पूछा जा चुका है। तो अगर हमें ये चेक करना है बेटा कि ये वन वन फंक्शन है कि नहीं है, तो आप कैसे चेक करोगे, यहां पर अगेन आप यही काम करोगे कि let f of x one is equals to f of x two. ठीक, तो यहां से एफ ऑफ एक्स वन कितना हो जाएगा भैया, एफ ऑफ एक्स वन हो जाएगा x one plus one upon x one plus three, और बेटा एफ ऑफ एक्स टू कितना हो जाएगा, यहां से हो जाएगा x two plus one upon x two plus three. बस इन दोनों को आप बराबर कर दो, तो यहां से x one plus one upon x two plus three is equals to x two plus one upon x two plus three हो जाएगा ना। बस अब क्या करेंगे सर, दोनों को हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करो फटाफट, तो यहां से हो जाएगा x one x two plus three x one plus x two plus three is equal to, यहां से हो जाएगा x one x two plus x two plus three x two, और यहां से हो गया सर कितना, प्लस थ्री आ जाएगा। ठीक है बेटा, क्लियर, प्लस थ्री। तो अब जरा का, काट छांट करो, एक्स वन से एक्स टू देखो ये कट गया, तीन से तीन ये कट गया, यहां से हमारे पास कितना आ गया, two x one is equals to two x two आ गया। तो भैया यहां से देखो एक्स वन बराबर कितना आ गया सर, एक्स टू आ गया। तो यहां से देखो हमारे पास क्या आया, since f of x one बराबर एफ ऑफ एक्स टू, यहां से हमारा नंबर, यहां से हमारा आउटकम क्या है बेटा, एक्स वन बराबर एक्स टू आ गया। तो यहां से हम क्या कहेंगे, यहां से हम ये बोलेंगे कि sir this is a one one function. ठीक, तो यहां पे आप नीचे कंक्लूजन लिख लेना, since f of x one बराबर f of x two so that and x one बराबर x two so that this function is the one one function. ठीक है बेटा, क्लियर है। बाकी यार इसके काफी सारे सवाल जब हम लोग मोस्ट एक्सपेक्टेड वाली सीरीज करेंगे ना, तो उसमें हम लोग काफी सारे क्वेश्चन करेंगे, डोंट वरी। अभी मान लो यही चीज बाबू यहाँ पे दे दे, अगला एग्जांपल ये भी बोर्ड का ही सवाल है, f x is equals to, f x is equal to मान लो एक्स स्क्वायर प्लस थ्री दे दे। ठीक, अब आपको इसको चेक करने को बोले कि भैया चेक करो कि ये वन वन है कि नहीं है, तो आप कैसे क्या करोगे, तो यहां पर हम क्या करेंगे, let f of x one बराबर एफ ऑफ एक्स टू कर देंगे। तो बेटा यहां से एफ ऑफ एक्स वन कितना है, x one square plus three is equal to x two square plus three. तो भैया यहां से थ्री से three cancel, x one square बराबर एक्स टू स्क्वायर आ गया। तो बेटा यहां से x one is equal to कितना आ गया, प्लस माइनस का एक्स टू आ गया। अगर x one square is equal to plus minus x two आ जाएगा तो हम क्या बोलेंगे बाबू, क्या बोलेंगे? This is not a one one function. हम क्या बोलेंगे? This is not a one one function. क्यों? क्योंकि यहां पर x1 की हमारे पास दो दो वैल्यू आ गई। अगर यही x1 बराबर x2 आता तो हम कहते हैं कि sir this is a one one function, लेकिन यहां पर x1 की दो दो वैल्यू आ रही है, so that this is not a one one function. ठीक है यार, क्लियर है सभी को? मजा आ रहा है? ठीक है, मजा आ रहा है कि नहीं? जल्दी से बता दो फटाफट, हाँ या ना। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? आधी जनता यहां पे कहती है सर स्पीड बढ़ा दो, आधी जनता कहती है कि सर आ, क्या कहते हैं धीमे कर दो। तुम्हारा कुछ ईमान धर्म है कि नहीं है, है? <laughs> अब यहां से लिखो मेनी वन फंक्शन, यहां से मेनी वन फंक्शन है ना, तो मेनी वन फंक्शन किसको बोलेंगे? If a function, if a function is not one one function, तो उसको हम क्या बोलेंगे? मेनी वन फंक्शन बोल देंगे। ठीक है, जैसे यहां पर ये जो पिछला वाला क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, this was a many one function है ना, जो ये वाला क्वेश्चन था बेटा, ये हमारा क्या था? नॉट वन वन फंक्शन, इसको हम क्या कह सकते हैं? This one is the many one function. ठीक है, क्लियर है सभी को? हाँ या ना जल्दी से बता दो एक बार फटाफट। आगे चलते हैं। इस पे तुमको तो मतलब ना अब मुझे लग रहा है कि पोल कराना पड़ेगा तुमसे। आगे आ जाओ ऑन टू फंक्शन में बेटा, ये नॉर्मल स्पीड ही है ना, आगे आ जाओ ऑन टू फंक्शन में। देखो जरा पहले, सबसे पहले बेटा आप ऑन टू फंक्शन आप समझो। ऑन टू फंक्शन हम कहते हैं किसको? जैसे मान लो यहां पर मैं दो, हाँ, यहां पर एक वेन डायग्राम इसको बना रहा है और एक यहां पर दूसरा वाला केस हम यहां पर ये ले रहे हैं। ठीक है, सभी बच्चे जरा ध्यान से सुनना, वन टू थ्री फोर फाइव और यहां से A B C D E और यहां से वन टू थ्री फोर फाइव और यहां पर A B C D E, ठीक, और यहां पर एक आधा और लिख लेते हैं डी ई एफ। ठीक, अब यहां पर बेटा हम रिलेशन बना रहे हैं। ठीक, रिलेशन यहां पर देखो कैसे बन रहा है, ये बन रहा है और यहां पर एक रिलेशन ऐसे बना दे रहे हैं, ये कोई भी रैंडम मैं ऐसे बना रहा हूं। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि, लेकिन तुम्हारे को कंसेप्चुअल क्लैरिटी देनी है तो आप, आपको कंसेप्ट से मतलब होना चाहिए बेटा, और ऐसे ही सवाल आपसे पूछ लेता है ना, तो प्लीज सभी बच्चे जरूर फोकस रखो बेटा। आज के दिन यार एटलीस्ट ओवर स्मार्टनेस मत करो, अच्छे से पढ़ लो, है ना, क्योंकि ये पढ़ाना मुझे है, तो प्लीज यार आप अच्छे से समझ लो बेटा। यहां पर देखो क्या है भैया, यहां पर ये रहा एक्स और ये रहा सर वाई। एक्स क्या है सर? डोमेन है, और वाई क्या है भैया? कोडोमेन है। ये क्या है sir? This is a codomain. बेटा सभी बच्चे प्लीज आप सभी लोग यार सेशन को जरूर शेयर करते रहो बेटा ना, प्लीज यार जरूर सेशन शेयर करते रहो बेटा। देखो आप सभी लोग जितने भी बच्चे हो ना यार, जम के सेशन को शेयर करो यार, तुम्हारे लिए मैं ऐसे पढ़ा रहा हूं आपको, एक एक अक्षर की तुम्हें कुछ भी नहीं पता, समझ रहे हो। यहां पर ये रहा एक्स और ये रहा सर वाई।
ठीक, तो एक्स और वाई कोड आपको पता ही है। अब यहां पर एक चीज आप समझना बाबू, यहां पर सर कोडोमेन क्या है, यहां पर कोडोमेन आप लिखो, यहां पर हमें मेन मतलब होता है सर कोडोमेन से, तो कोडोमेन यहां से y इज इक्वल टू क्या लिखोगे, A B C D E, ठीक, ये हो गया सर कोडोमेन। सेम इसी तरीके से यहां पर बेटा कोडोमेन क्या है, यहां पर, यहां पर कोडोमेन क्या है, यहां पर कोडोमेन है कितना, A B C D E F, ठीक, तो यहां पर कोडोमेन ये। अब भैया यहां से जरा हम रेंज लिखते हैं, सभी बच्चे अपनी कॉपी में लिखना है बेटा, यहां से रेंज जरा आप लिखो, रेंज, रेंज हम किसको कहते हैं, वो सारे के सारे नंबर्स जिनका प्री इमेज इसमें होता है, ठीक। तो यार यहां पर बेटा वो सारे के सारे नंबर, यानी कि रेंज क्या हो जाएगा, A B C D E हो जाएगा। और जरा यहां पर आप रेंज लिखो यहां पर, तो यहां से अगर हम रेंज लिखेंगे तो यहां से भी क्या हो गया, A B C D E हो गया, ठीक। लेकिन दोनों में एक अंतर है, यहां पर क्या हो रहा है देखो, यहां पर रेंज बराबर कोडोमेन है, मतलब कोडोमेन में भी A B C D E यानी पांच एलिमेंट है। हमें मतलब है बेटा अगर रेंज बराबर कोडोमेन हो जाता है तो हम क्या बोलेंगे sir, this is a onto function. लेकिन यहां पर आप देखो, यहां पर कोडोमेन में कितने एलिमेंट है, A B C D E F है, और रेंज में A B C D E है। तो यहां पर जो हमारा रेंज है ये does not is equal to codomain है। बात समझ आया? तो भैया यहां पर this is not onto function, हम इसको क्या बोलेंगे बेटा, नॉट ऑन टू फंक्शन बोलेंगे। और जहां पर रेंज और कोडोमेन एक दूसरे के बराबर है, इसको हम क्या बोलेंगे, this is onto function. I think सभी मेरे बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर है। तो बेटा ऑन टू फंक्शन में हम क्या बोलेंगे, ऑन टू फंक्शन में अगर रेंज और कोडोमेन दोनों एक दूसरे के बराबर है तो हम क्या बोलेंगे sir, this is a onto function. लेकिन अगर कहीं पर भी कोडोमेन और रेंज के बराबर नहीं है तो हम इसको क्या बोलेंगे sir, this is not onto function. अब मुझे सभी बच्चे एक बात सोच के बताओ कि अगर हमें कहीं पर ऑन टू फंक्शन अगर हमें देखना है तो हमें किस चीज को देखना पड़ेगा, हमें सर एक चीज देखना पड़ेगा कि क्या रेंज कोडोमेन के बराबर है कि नहीं है। यानी कहने का मतलब यह है कि अगर हमारे पास मान लो यहां पर एक मैपिंग दे रखी है एफ ए से लेके बी तक, ठीक, और यहां पर मान लो हमारे सामने कोई भी एक फंक्शन दे रखा है, अगर आपको यह चेक करना है कि ये ऑन टू फंक्शन है कि नहीं है, आप क्या करोगे, आप सबसे पहली निगाह डालोगे डोमेन पर, ठीक, दूसरी निगाह डालोगे आप कोडोमेन पर, कहां पर, कोडोमेन पर। इसके बाद आप क्या करोगे, इसके बाद आप इसका रेंज निकालोगे। जो ये फंक्शन आपको दे रखा है ना, आप क्या निकालोगे, find range of function, find range of function. बात समझ आया? तो जब रेंज, अगर रेंज ऑफ फंक्शन इसके कोडोमेन के बराबर आ जाता है, if range is equals to codomain, अगर रेंज जो है इसके कोडोमेन के बराबर आ जाए तो आप क्या बोलोगे, then This will be onto function, this will be onto function. यार अच्छी तरीके से क्लियर है कि नहीं, जल्दी से मुझे बताओ। सबसे पहला काम मैंने आपको यहां पर देखो सब कुछ लिखा दिया है। आपको हर एक क्वेश्चन में आपको करना क्या है कि आपको सबसे पहले निगाह डोमेन पर, मैं बेटा यहां पर आपको समझ लो कि ऐसे करा रहा हूं जिससे मतलब तुम्हें सब कुछ क्लियर हो जाएगा, और दूसरी निगाह यहां पर कोडोमेन पर। उसके बाद क्या करोगे, उस फंक्शन का रेंज फाइंड आउट करोगे, समझ में आ रहा है। और बेटा रेंज फाइंड आउट करने के बाद आप ये चेक करो कि क्या रेंज कोडोमेन के बराबर है। अगर रेंज कोडोमेन के बराबर अगर आ जाएगा तो हम क्या बोलेंगे sir, this is onto function, otherwise नहीं। बात एकदम क्रिस्टल क्लियर है सभी बच्चों को, हाँ या ना? चलो अच्छी बात है यार, सभी को क्लियर है। अच्छा, इसके बाद हम बाइजेक्टिव फंक्शन पर आते हैं। अगर कोई भी फंक्शन वन वन फंक्शन और ऑन टू फंक्शन दोनों है, इसको हम क्या बोलेंगे sir, this is a bijective function. एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है। तो बेटा बाइजेक्टिव, इसका नाम ही है बाइजेक्टिव, बाई मतलब दो, जेक्टिव मतलब दोनों जेक्टिव, समझ में आ रहा है। जैसे वन वन को हम क्या कहते हैं, <laughs> वन वन फंक्शन का दूसरा नाम क्या है, जरा एक बार कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बताना एक बार फटाफट सारे के सारे। वन वन फंक्शन को हम इंजेक्टिव कहते हैं या सर्जेक्टिव कहते हैं, जरा बताना, बताओ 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 जरा एक बार। वन वन फंक्शन को हम इंजेक्टिव कहते हैं या सर्जेक्टिव कहते हैं, एक बार कमेंट सेक्शन में जरा लिखो फटाफट। और ऑन टू फंक्शन को हम क्या कहते हैं, इनमें से इंजेक्टिव कहते हैं या सर्जेक्टिव कहते हैं, बताओ एक बार जरा नाम बताना एक बार फटाफट। हाँ मैं एक बार कमेंट सेक्शन में देखना चाहता हूं कि बेटा वन वन फंक्शन को हम क्या बोलते हैं। वन वन बेटा मेनी वन मैंने आपको बता दिया कि कोई भी फंक्शन जो वन वन नहीं है उसको हम मेनी वन कहते हैं। हाँ वन, जरा मुझे वन वन फंक्शन के बारे में बताना कि इसको इंजेक्टिव बोलेंगे या क्या बोलेंगे। वन वन को हम इंजेक्टिव फंक्शन बोलते हैं, बिल्कुल सही बात है बेटा, एक्सीलेंट। अरे तुमको तो सब पता है यार। तो वन वन फंक्शन को हम क्या बोलते हैं बाबू, इंजेक्टिव फंक्शन बोलते हैं। कई जगहों पर आपको ये भी लिखा होता है। अच्छा जरा ऑन टू का नाम बताओ, ऑन टू का नाम, ऑन टू फंक्शन को हम क्या बोलते हैं, ऑन टू को हम क्या बोलते हैं? आई थिंक सबको दिख रहा होगा कि ऑन टू को हम क्या बोलते हैं भैया, ऑन टू को हम सर्जेक्टिव फंक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया, सर्जेक्टिव फंक्शन बोलते हैं। ठीक है बेटा, तो ये दोनों नाम, अब इन दोनों में जेक्टिव जेक्टिव लग रखा है, तो अगर कोई भी फंक्शन ये दोनों है तो बाई मतलब दो <laughs> और जेक्टिव <laughs> मतलब अगर कोई भी फंक्शन दोनों जेक्टिव है तो उसको बाइजेक्टिव बोलेंगे। <laughs> ठीक है, क्लियर। तो आ, मतलब अगर कोई भी फंक्शन दोनों जेक्टिव है तो उसको हम क्या बोलेंगे, बाइजेक्टिव फंक्शन बोलेंगे। आई थिंक सभी मेरे बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर है। ठीक है, तो यहां पर देखो पीछे कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, ये अब तुम्हारे हवाले है। ठीक है, इसको कर लेना यार सारे के सारे। ठीक है, बस दो चार सवाल हैं इनमें, कर लोगे बताओ, कर लोगे कि नहीं, हाँ या ना? ये तुम्हारे हवाले छोड़ दें इसको, दो चार सवाल है पीछे के। बहरहाल अगर जो भी सवाल इसमें पेंडिंग है उन सारे क्वेश्चंस को मैं आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड वाली में कराऊंगा, तो एकदम बेफिक्र रहना, ऐसा नहीं है कि कुछ सवाल छोड़ेंगे। अगर इस जैसे मैं थोड़ा सा चाहता हूं कि अगले अगले टॉपिक पर आ जाते हैं, है ना, तो इनको ट्राई करना, इसको डाउनलोड करके एकदम बेफिक्र रहो, मोस्ट एक्सपेक्टेड वाले में इसको मैं कराऊंगा, है ना। जो भी सवाल अगर इसमें पेंडिंग रह जाते हैं उसको हम कराएंगे, ठीक है, जब मोस्ट एक्सपेक्टेड वाला कराऊंगा तो।
ठीक है बेटा, क्लियर है? <laughs> यार मजा आ रहा है कि नहीं? सब, सबसे पहले तो यार कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। मैं बाई गॉड सीरियसली कह रहा हूँ बेटा, बहुत मेहनत है, मतलब तुम समझ लो कि सिर्फ तुम्हारे लिए जो मैं टाइम दे के तुम्हें पढ़ा रहा हूँ ना, ये सिर्फ तुम्हारे लिए, ये मेरे लिए नहीं है। मैं चाहूँ तो अभी फटाफट भी खत्म कर सकता हूँ, लेकिन ये सिर्फ आपके लिए, क्योंकि मुझे मालूम है रिलेशन एंड फंक्शन में बच्चे बहुत ज़्यादा दिक्कत खाते हैं। हालांकि है तो चार ही नंबर का हमारे सिलेबस में, लेकिन स्टिल हमें चार नंबर छोड़ना क्यों है ना, हमें अस्सी में अस्सी लेके आना है, तो उसमें चार नंबर भी हमें क्यों छोड़ना है, है ना। तो आ जाओ आगे चलते हैं। तो यहां पर देखो, यहां पर क्या लिखा है, सबसे पहले कहते हैं ना कि मंजिलें उन्हीं को मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है, और पंख से कुछ नहीं होता, हवा हवाई में कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है, समझ रहे हो। तो बेटा आपको बिल्कुल भी हवा हवाई में नहीं उड़ना, आगे आने वाला चार दिन आपको मेरे को देना है, मैंने तुमसे मांग रखा है। अब तुम मेरे साथ में हो, मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूं, जब तक अगर खत्म नहीं हो जाएगा तब तक अपन हटने वाले नहीं है, समझ में आया। तो एकदम हमें अच्छी तरीके से पढ़ना है, एक एक चीज आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है। तो आ जाओ जल्दी से आगे चलते हैं फटाफट। आ, इसके बाद हम करेंगे बेटा chapter number two, inverse trigonometric function. यार इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का सबसे पहले बेटा आपको ओवरव्यू दे देता हूं। इसका जो वेटेज है ये फोर मार्क्स का वेटेज है, ठीक है बेटा। इसमें जो क्वेश्चन है ना, इसमें क्वेश्चन का लेवल आपका इजी रहने वाला है, मतलब इसमें बिल्कुल कठिन सवाल बनने की कोई संभावना नहीं है, समझ में आया। इसमें सवालों का जो स्तर रहेगा वो इजी क्वेश्चन रहेगा। अच्छा, इसको पढ़ने का तरीका क्या है? इसको पढ़ने का तरीका ये है कि आप ना, आप फॉर्मूलाज का रट्टा मार लो, फॉर्मूलाज का रट्टा मार लो, समझ में आ रहा है। ये अगर तुम ना फॉर्मूले का रट्टा मार लिया अगर तुमने, मैं सच में कह रहा हूं तुम्हारा ये चार नंबर कहीं नहीं जाने वाला। मतलब सिर्फ और सिर्फ ना बेटा तुम फॉर्मूलाज का ये रट्टा मार लेना, मतलब तुम्हारा ये आ, चार नंबर कहीं भी नहीं जाने वाला, समझ रहे हो। तो अब एक बार को जल्दी से मुझे बता दो, फॉर्मूलाज का रट्टा मारने के लिए तैयार हो? जल्दी से कमेंट सेक्शन में नीचे लिख के, फॉर्मूलाज का रट्टा मारने के लिए तैयार हो? हाँ यार बेटा अभी ब्रेक नहीं यार, ब्रेक के लिए तो मैं नहीं कह रहा हूँ, तुम्हारे लिए मैं मर रहा हूँ, क्योंकि तुम्हारी ज़िंदगी के साथ ना मम्मी पापा की ज़िंदगी है। अभी स्कोर अच्छा आ जाएगा ना, एक साल बच जाएगा बर्बाद होने से, एक साल ज़िंदगी खराब हो जाती है बेटा जब एक साल फालतू का रिपीट करना पड़ता है, समझ रहे हो। इससे बेहतर है हम अच्छी तरीके से एक ही बार में मार लें, कोई दिक्कत नहीं है, दो चार दिन ही त्याग है, कर लो, ठीक है। तो एकदम फॉर्मूला का रटाफिकेशन करने के लिए तैयार हो, बहुत अच्छी बात है। आ जाओ जल्दी से फटाफट, यहाँ पर प्रिंसिपल वैल्यूज सबसे पहले देखते हैं। यार बस सीन वही है, मैं चाहूं तो इन सबको ग्राफिकली भी आपको समझा सकता हूं, लेकिन स्टिल मैं चाहता हूं कि बस तुम काम की चीजें पढ़ लो, है ना बेटा। यहां पर ना साइन इनवर्स एक्स का जो रेंज और रेंज और डोमेन है, हमें इन सब चीजों पर ध्यान देना है। वैसे अगर मैं इसको ग्राफिकली पढ़ाऊं तो तुम और आराम से पढ़ सकते हो, लेकिन स्टिल चलो छोड़ देते हैं ग्राफिकली, हम ऐसे ही पढ़ते हैं। साइन इनवर्स एक्स का जो डोमेन है ये कहां से कहां तक होता है सर? माइनस वन से वन होता है, ठीक है। यार एक काम करते हैं, एक सेकंड लगेगा, ग्राफ से तुम पढ़ ही लो, है ना। मैं एक ही पेज में सारे ग्राफ ड्रॉ कर देता हूं छोटे छोटे, अभी तुम्हें सब समझ आ जाएगा, डोंट वरी। ये क्या है भैया, y is equal to sine inverse x है बेटा, ठीक। इसका ग्राफ कैसा बनता है, ए यूं देखो, ठीक। और तुमको यहां पर ध्यान किस बात पे रखना है कि इसका बेटा ये रहा माइनस वन और ये रहा सर प्लस वन। एक सेकंड, ये क्या है, this is minus pi by two और ये है सर पाई बाई टू, ठीक है। और ये होता है सर प्लस वन और ये होता है माइनस वन, ठीक। तो x की वैल्यूज को हम क्या कहते हैं, डोमेन कहते हैं, और y की वैल्यूज को क्या कहते हैं, रेंज कहते हैं। अब सारे के सारे मुझे जल्दी से बताना है यहाँ पर इसका, इसका डोमेन क्या है, मतलब x की वैल्यूज के सेट को हम डोमेन कहते हैं। तो यहां से डोमेन क्या हो जाएगा, माइनस वन से लेके वन तक, और इसका मुझे रेंज बता दो फटाफट, माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक। आई थिंक सबको आंखों से नजर आ रहा होगा, माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू तक दिख रहा है ना सबको? कोई भी दिक्कत तो नहीं है बेटा किसी को? मतलब ग्राफ में किसी को ऐसा तो नहीं लग रहा है कि सर मेरी लंका लग रही है <laughs> हैं कि सर कुछ कुछ हो रहा है, आप क्या क्या करवा रहे हो? अब यहां से y is equals to cos inverse x, मतलब मैं कह रहा हूं अगर आप पहली बार भी पढ़ रहे हो ना बेटा तो भी पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है, आंखों के आगे दिखेगा तुम्हें ये। कॉस इनवर्स एक्स का ग्राफ कैसा बनता है भैया, ऐसा बनता है। तो ये हो गया सर प्लस वन, यहां से ये हो गया बेटा माइनस वन, है ना, ये होता है जीरो और ये होता है सर पाई, ठीक। तो यहां से x की वैल्यूज का सेट डोमेन, तो यहां से डोमेन क्या हो जाएगा बाबू भैया, यहां से डोमेन हो जाएगा सर माइनस वन से वन, और रेंज आप क्या लिखोगे, रेंज लिख लेंगे सर जीरो से लेके पाई। y की वैल्यूज के सेट को हम क्या कहते हैं, रेंज कहते हैं, ठीक है। हाँ या ना जल्दी से मुझे बता दो एक बार फटाफट, किसी को रोना तो नहीं आ रहा बिल्कुल भी। और बेटा अगर कोई भी बच्चा अगर कमेंट नहीं कर रहा है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आप आराम से कमेंट कर पाओगे। तो प्लीज जितने भी बच्चे देख रहे हैं चैनल को यार जरूर सब्सक्राइब कर लेना, आप आराम से कमेंट कर पाओगे, ठीक है। अब यहां पर तीसरा graph y is equal to tan inverse x का जरा देखो आप फटाफट। तो ये किसका ग्राफ है, y is equal to tan inverse x का। <laughs> tan इनवर्स x का ग्राफ यही है जो मैंने छाप रखा है। <laughs> इसका ग्राफ देखो कैसा बनता है, ये देखो उल्टी हुई कौन, कटरीना, आई चिकनी चमेली वाला, देखो ऐसा ही तो करता है, है ना, देखा है तुमने। <laughs> अब ये क्या है, इसका डोमेन बताओ, माइनस इन्फानाइट से लेके प्लस इन्फानाइट, तो इसका डोमेन क्या हो गया, इसका डोमेन हो गया सर कहां से कहां तक, माइनस इन्फानाइट से लेके प्लस इन्फानाइट। इसका रेंज जल्दी से मुझे बताओ, ये हो गया सर माइनस का पाई बाई टू, ये हो गया सर पाई बाई टू। लेकिन आप एक चीज ध्यान रखना, माइनस पाई बाई टू पर ये टेंड करता है लेकिन बराबर नहीं होता, प्लस पाई बाई टू पर टेंड करता है बराबर नहीं होता, तो इस वजह से यहां से माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू ओपन लगाएंगे, ठीक है, क्लियर है। <laughs> तो यार ये चलो तीन ही इंपॉर्टेंट है, तीन ही हम पढ़ लेते हैं। अब एक बार को आप आ जाओ इस फंक्शन पे, फटाफट इसको खत्म करते हैं, है ना। साइन इनवर्स एक्स को अब मुझे बताओ, अभी देखो तुम्हारी आंखों के आगे दिख रहा होगा, साइन इनवर्स एक्स का डोमेन माइनस वन से वन, रेंज कहां से, माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू, ठीक। Y is equal to cos inverse x का रेंज डोमेन माइनस वन से वन, इसका रेंज जीरो से लेके पाई, ठीक, याद आ रहा है। इसके बाद y is equal to tan x का, tan x का जो रेंज है, और सॉरी डोमेन है, रियल नंबर है, और इसका रेंज क्या है, माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू। अब कॉट इनवर्स एक्स का तुम्हें दिखाया नहीं, नहीं तो नोरा फतेही का भी डांस तुम्हें दिखा देता, देखोगे? हाँ देखोगे तुम नोरा फतेही का डांस कॉट इनवर्स एक्स वाला देखोगे तुम? अगर तुम हाँ बोल दो तो दिखा देता, नहीं बोलोगे तो भी दिखा देता, क्योंकि तुमको देखना है ही, मुझे पता है, तो देख लो। तुम्हारी भावनाएं ना, देखो y is equal to cot inverse x का ग्राफ, ये देखो उल्टा नोरा फतेही का डांस नंबर एक का, ये हो गया सर माइनस इन्फानाइट, ये हो गया सर प्लस इन्फानाइट, ये होता है जीरो, ये होता है पाई। अब जल्दी से सारे के सारे मुझे बता दो, ये देखो <laughs> हाई गर्मी वाला डांस, यहां से इसका डोमेन क्या हो जाएगा बोलो जरा, इसका डोमेन माइनस इन्फानाइट से लेके प्लस इन्फानाइट, देखो देखो देखो, और इसका रेंज मुझे बता दो, जीरो से लेके पाई, जीरो से लेके पाई, ठीक। तुम्हारी आंखों के आगे यार कुछ रट्टा नहीं मारना, इसे कहते हैं गणित, समझ आ रहा है? ये जो तुमने रट्टा मार रखा है ना, बहुत गलत काम कर रखा है, समझ में आ रहा है? ठीक है, क्लियर है? आ जाओ जल्दी से। अब यहां पर देखो जरा कॉट इनवर्स एक्स का, आई थिंक सबको, आई थिंक अब तो दिख रहा होगा तुम्हारी आंखों के आगे हाई गर्मी वाला dance. Cot inverse x real number minus infinite से लेके प्लस इन्फानाइट, जीरो से लेके पाई, क्या रेंज, ठीक है, क्लियर है बेटा? हाँ हाँ बेटा सारे करेंगे, सारे करेंगे, है ना, सारे करेंगे। तो ये रहा पूरे के पूरे ग्राफ, आगे चलता है, और ये ग्राफ है sir y is equals to cot inverse x का, ठीक। आगे चलते हैं भैया सभी बच्चे फटाफट। बेटा यहां पर कुछ properties of the inverse trigonometric function है, सभी बच्चों को जरा ध्यान से पढ़ना है इसको। देखो अगर कहीं पर साइन इनवर्स साइन थीटा लिखा हुआ है सर, ये थीटा के बराबर होता है, लेकिन यहां पर जो थीटा का, यहां पर जो थीटा का बेसिकली रेंज है ये माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू के बीच में होना चाहिए तब, यानी कि प्रिंसिपल रेंज में ही होना चाहिए। Similarly cos inverse cos theta की वैल्यू थीटा कब होती है, जब थीटा जीरो से लेके पाई के बीच में। कॉस इनवर्स थीटा का जो रेंज है वो जीरो से लेके पाई होता है, तो अगर ये जीरो से लेके पाई के बीच में है तो कॉस इनवर्स कॉस थीटा की वैल्यू कितनी होगी, थीटा होगी। सेम इसी तरीके से टैन इनवर्स टैन थीटा की वैल्यू थीटा कब, जब थीटा इसके प्रिंसिपल रेंज में होगा। कॉस इनवर्स कॉस थीटा की वैल्यू थीटा कब, इस जब ये इसके प्रिंसिपल रेंज में होगा। सेक इनवर्स सेक थीटा बराबर थीटा कब, जब ये इसके प्रिंसिपल रेंज में होगा। कॉट इनवर्स कॉट थीटा के बराबर कब, जब ये इसके प्रिंसिपल रेंज में होगा। बेटा सभी मेरे बच्चे यार सेशन को प्लीज आप सभी लोग शेयर करते रहना यार, आपका सपोर्ट देखो बहुत जरूरी है, समझ रहे हो, तभी हम यहाँ पे खड़े रह सकते हैं यार। तो प्लीज सभी मेरे बच्चे जम के यार सेशन को जरूर शेयर करते रहो बेटा, है ना, प्लीज यार आपसे रिक्वेस्ट है बेटा।
क्योंकि लंबे सेशन लेने में ना समझ लो बहुत एनर्जी लगती है और आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है बेटा, है ना। यहां पर देखो फॉर्मूला नंबर टू, हमें इनको ध्यान में रखना है कि sir sine of sine inverse x की वैल्यू क्या होगी, एक्स हो जाएगी, और जहां पर एक्स कहां से कहां तक, माइनस वन से वन के बीच में, यानी कि ये जितने भी एक्स लिखे हुए हैं ये सारे के सारे भैया प्रिंसिपल डोमेन में लिखे हुए बेटा। ये कहां पर, ये सारे के सारे प्रिंसिपल डोमेन में लिखे हैं, है ना। तो अगर हमारा साइन साइन इनवर्स एक्स की वैल्यू कितनी है, जल्दी से फटाफट सारे के सारे कमेंट सेक्शन में बताओ। तो यहां से एक्स कहां से कहां तक होना चाहिए, माइनस वन से वन में। Cos of cos inverse x की value x, tan of tan inverse x की value x, cos of cosec inverse x x, sec of sec inverse x x, cot of cot inverse x की वैल्यू एक्स होगी। लेकिन आपको ये ध्यान में रखना है ये सारे के सारे कहां होना चाहिए बेटा, प्रिंसिपल डोमेन में होने चाहिए। ये जो भी डोमेन लिखा हुआ है all these are the principal domain. I think यार सभी बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर है, ठीक है बेटा। ये सारे के सारे कहां पर होना चाहिए, प्रिंसिपल डोमेन में होना चाहिए, एकदम क्रिस्टल क्लियर। आगे चलते हैं फॉर्मूला नंबर फोर। कई बार बेटा ये सारे के सारे कन्वर्जन में काम आते हैं ना, ये सारे के सारे कन्वर्जन में काम आते हैं। तो प्लीज सभी बच्चे यहां पर ध्यान से देखो, sine inverse one by x क्या होता है, कॉसेक इनवर्स एक्स होता है। लेकिन यहां पर जो इसका डोमेन है एक्स कहां से कहां तक, कॉसेक इनवर्स एक्स का बेसिकली ये डोमेन लिखा है, minus infinite to minus one, one से लेके infinite. Similarly cos inverse one by x क्या होता है, sec inverse x, tan inverse one by x का डबल फॉर्मूला है, है ना, डबल फॉर्मूला है। तो बेटा यहां पर अगर हमारा एक्स पॉजिटिव है तो इसकी वैल्यू तो tan inverse one by x की हो जाती है कॉट इनवर्स एक्स, लेकिन अगर एक्स हमारा नेगेटिव है तो ये होता है sir minus pi plus cot inverse x. मतलब बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये सारे के सारे कन्वर्जन में काम आते हैं। तो आपको ये फॉर्मूलाज आपको अपनी कॉपी में लिखना है। आप सभी बच्चे जब पीडीएफ ये मिलेगी यार, सीवीटी अड्डा का जो बेटा टेलीग्राम चैनल है ना, तो प्लीज आप सभी लोग उसको डाउनलोड कर लो, है ना। जो सीवीटी अड्डा का टेलीग्राम चैनल है, है ना, उसको जरूर डाउनलोड कर लेना, ठीक है। आगे आते हैं बेटा प्रॉपर्टी, जिसमें जो लेंथी वाली प्रॉपर्टीज है ना वो डिलीटेड है, ये सब है, ये सब तो बहुत ही बेसिक प्रॉपर्टीज है, इसको भी डिलीट कर दोगे पढ़ोगे क्या तुम, हैं? <laughs> मतलब इसको भी डिलीट करके कुछ पढ़ना नहीं है सर। <laughs> आ जाओ formula number five, sine inverse minus x की वैल्यू क्या होती है भैया, माइनस साइन इनवर्स एक्स होती है ना, कितनी, minus sine inverse x. Cos inverse minus x की pi minus cos inverse x, tan में माइनस बाहर आ जाता है, सेक में कॉट में भी देखो पाई माइनस, सेक में भी पाई माइनस, कॉसेक में माइनस बाहर आ जाता है, ठीक है। यहां पर अगर तुम ऑब्जर्व करोगे ना तो एक हो गया साइन, एक हो गया टैन और एक हो गया कॉसेक। अगर इनकी जगह पर माइनस अंदर होता है तो यहां से माइनस हमारा बाहर आ जाता है, ठीक है बेटा, क्लियर है। और अगर कहीं पर, और अगर कहीं पर कॉस है, सेक है और कॉट है, इसमें पाई माइनस होता है, ठीक है बेटा। तो इसमें क्या हो जाएगा, pi minus cos inverse x, और यहां पर pi minus cot inverse x, और यहां पर, और यहां पर सेक इनवर्स भी pi minus sec inverse x. तो इसको ऐसे करके ना कुछ दिमाग में ऐसे बैठा लो कि अगर हमारे पास साइन है, टैन है और इसके अलावा कॉसेक है, तो ये तीन जगह से माइनस बाहर आ जाएगा, बाकी जगह पर पाई माइनस होगा। तो इस चीज को जरूर ध्यान में रखना है, ठीक है बेटा। और यार ऑब्वियस सी बात है, ये सारा का सारा अपने प्रिंसिपल डोमेन की ही बात करते हैं, तो प्रिंसिपल डोमेन की बात है।
आगे formula number six, most important formula, सभी बच्चे जरा ध्यान से देखो। यहां से क्या देखो, किन किन का डोमेन सेम है, देखो साइन और कॉस का डोमेन सेम है ना, तो इन दोनों को जोड़ोगे तो आंसर पाई बाई टू आता है। टैन और कॉट का डोमेन सेम है ना, जब इन दोनों को जोड़ोगे तो पाई बाई टू आएगा। सेक और कॉसेक का डोमेन सेम है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो सर पाई बाई टू आएगा। तो सेम डोमेन वालों को जब भी हम जोड़ते हैं तो उसका आंसर कितना आता है सर, पाई बाई टू आता है। ठीक है, क्लियर है बेटा? तो सभी मेरे बच्चों को अच्छी तरीके से एकदम क्रिस्टल क्लियर है, हाँ या ना जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को। यार ये दो फॉर्मूलाज बच्चों आपको जरूर ध्यान में रखने, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं कि tan inverse x plus tan inverse y क्या होता है, tan inverse x plus y upon one minus x y होता है जब हमारा x y less than one होता है तब, ये चीज जरूर ध्यान रखना। Tan inverse x minus tan inverse y कितना होता है, tan inverse x minus y upon x plus x y. देखो जब यहां पर प्लस वाला फॉर्मूला होता है ना तो ऊपर प्लस होता है, नीचे माइनस होता है, यहां पर गौर करना। और अगर बीच में माइनस है तो यहां पर ऊपर माइनस होगा, नीचे प्लस होगा। यानी ऐसे तुम ध्यान में रखने का तरीका क्या है कि अगर यहां पर मान लो प्लस है तो यहां पर ऊपर प्लस, अगर यहां माइनस है तो ऊपर माइनस, और नीचे उसका उल्टा कर देना, ठीक है। अगर ऊपर प्लस है तो नीचे माइनस, ऊपर माइनस है तो नीचे प्लस, दैट्स ऑल। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी बच्चों को? हाँ या ना जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, कोई भी डाउट अगर जरा सा भी है तो मुझे तुरंत बता दो। ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? जल्दी से एक बार देख लो बेटा, कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को आई थिंक नहीं होना चाहिए। आगे चलता है, ये दो फॉर्मूला काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बेटा। टू टेन इनवर्स एक्स कितना होता है, sine inverse two x upon one plus x square, है ना। और यहां पर टू टेन इनवर्स एक्स क्या होता है, cos inverse one minus x square upon one plus x square. तो ये भी फॉर्मूला जो है इसको जरूर ध्यान में रखना, ठीक। अब यार यहां पर जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना, प्लीज बेटा आप सभी बच्चे इस चीज को देखो, ये जो आप सभी लोग सोच रहे हो ना कि सर क्या क्या डिलीटेड है, बेटा जो जो चीजें डिलीटेड है मुझे पता है, तो आप एकदम बेफिक्र रहो, है ना। जो जो चीजें आपको करा रहा हूं बस एकदम आप आराम से करते चलो, एकदम बेफिक्र होके सुनना ध्यान से। यहां पर अगर मान लो कहीं पर भी आपको साइन इनवर्स एक्स दे रखा है और अगर आपको इसको कॉस इनवर्स में कन्वर्ट करना है, या अगर आपको टैन इनवर्स में कन्वर्ट करना है, या आपको अगर कॉट इनवर्स में कन्वर्ट करना है, या सेक इनवर्स में, या कॉसेक इनवर्स में, ठीक। सभी मेरे बच्चे कृपया करके ध्यान से एक बार सुन लो। देखो बेटा सवाल ना कई बार को आपको घुमा के इधर उधर करके दे देगा, फिर आप रोना रोओगे, तो प्लीज आप सुन लो, एक सेकंड लगेगा। देखो यहां पर आप क्या अप्लाई करते हो, यहां पर हम अप्लाई करते हैं सर ट्रायंगुलर रूल अप्लाई करते हैं। जैसे मान लो अगर साइन इनवर्स एक्स है ना, तो आप साइन इनवर्स एक्स को कैसे लिखोगे, एक्स अपॉन वन लिख लो। साइन इनवर्स एक्स को आप क्या लिखोगे, एक्स अपॉन वन लिख लो, ठीक है बेटा, क्लियर। अब अगर आप इसको एक्स इनवर्स वन लिखोगे तो भैया साइन एक्स होता क्या है, ये होता है सर परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, यही होता है, ठीक। तो बेटा यहां पर परपेंडिकुलर पे आप क्या लिखोगे, एक्स लिखोगे, और हाइपोटेन्यूज को क्या लिखोगे, वन लिख लोगे।
तो यार यहां से जो बेस हो जाएगा ये क्या हो जाएगा sir, one minus x square हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। आप ये टेक्निक पकड़ो प्लीज, आप टेक्निक पकड़ो बेटा। अगर साइन इनवर्स एक्स लिखा है ना, आप साइन इनवर्स एक्स को आप कैसे सोचोगे, यानी कि इसका परपेंडिकुलर एक्स और हाइपोटेन्यूज कितना है, वन है, ठीक है। तो बेटा यहां से आप ट्रायंगुलर रूल लगाओगे, परपेंडिकुलर एक्स और हाइपोटेन्यूज वन, और यहां से आप बेस क्या लिखोगे, बेस आप लिखोगे रूट का वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब मान लो अगर यहां से साइन इनवर्स एक्स को कॉस इनवर्स में कन्वर्ट करना है तो आप कैसे कन्वर्ट करोगे, ट्रायंगल रूल से। कॉस थीटा होता है क्या, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो यहां से ये हो जाएगा root of one minus x square. Tan inverse में कन्वर्ट करना है तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ये हो जाएगा x upon root one minus x square. Similarly cot inverse में करना है तो कॉट होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो ये हो जाएगा root one minus x square upon x, ठीक। सिमिलरली यार सेक का भी कर सकते हो, सेक क्या होता है, हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस, तो ये हो जाएगा one upon root one minus x square, समझ रहे हो। तो इस तरीके से हम कन्वर्ट कर लेंगे। और कॉसेक क्या हो जाएगा, हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर, तो ये हो जाएगा सर वन अपॉन एक्स। तो इस तरीके से हम बड़े आराम से बेटा हम कन्वर्जन कर सकते हैं। I think यार सभी बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर होगा, ठीक है, क्लियर है हाँ या ना, जल्दी से एक बार बता दो। <laughs> तुम, मुझे लग रहा है कि तुम ना ट्रैक से हट रहे हो अभी, है ना, अभी ट्रैक से हट रहे हो तुम, है ना। <laughs> कोई नहीं, चलो आ जाओ जल्दी से। कुछ यहां से इंपॉर्टेंट फैक्ट है बेटा। इंपॉर्टेंट फैक्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कहीं पर भी आपको साइन इनवर्स एक्स की value one upon sine inverse x नहीं समझनी, समझ में आ रहा है? मतलब साइन इनवर्स एक्स की वैल्यू कभी भी साइन एक्स का इनवर्स नहीं समझ लेना, मतलब ऐसे करके कुछ मत समझना, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। और इसके अलावा यार कुछ कन्वर्जेंस है। कन्वर्जन ये है, अगर कहीं पर a square plus x square लिखा है तो इसकी जगह पर आप x is equal to a tan theta या ए कॉट थीटा पुट कर सकते हो। अगर कहीं पर a square minus x square लिखा है तो यहाँ पर a is equal to a x is equal to a sine theta या ए कॉस थीटा पुट कर सकते हो। अगर x square minus a square लिखा हुआ है तो यहाँ पर x is equal to a sec theta a cosec theta put कर सकते हो, ठीक है। और अगर कहीं पर ये लिखा हुआ है तो इसकी जगह पर आप ये पुट कर सकते हो। तो ये कन्वर्जेंस है, कई बार सवालों में इनका काम आता है। अब आ जाओ जल्दी से फटाफट यहाँ पर क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। बेटा तुम जिस स्पीड से भागने की कोशिश कर रहे हो ना, उस स्पीड में आपका कल्याण नहीं होगा, समझ रहे हो। आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री देखा है ना कैसे पूछा जा रहा है, फिजिक्स और केमिस्ट्री देख लिया है ना कैसे पूछा जा रहा है, तो क्या चाहते हो कि मैथ में डुबो दें? हम्म, ऐसे तो नहीं करेंगे ना। आप खुद ही सोचो, मतलब केमिस्ट्री और फिजिक्स का पेपर देख के आए हो, जिस लेवल का पूछ रहा है घुमा फिरा के, क्या करोगे? अगर घुमा दिया, जरा सा बेसिक में डाल दिया, फिर क्या करोगे बताओ, समझ रहे हो बेटा? तो प्लीज आप अच्छी तरीके से पढ़ो, मैं आपको सारी चीजें पढ़ा रहा हूँ यार, without skipping a single thing, आपको सब कुछ पढ़ा रहा हूँ बेटा, ए टू जेड। तो आप सब कुछ पढ़ो, समझ रहे हो? तुमको तो खुश होना चाहिए कि सर हाँ आप सब कुछ पढ़ा रहे हो, अच्छी बात है। तुमको भागना है, तुम क्या चाहते हो कि सारा का सारा फॉर्मूला करा दे, उसके बाद तुम चिल मारो, सिलेक्शन हो जाएगा, तुमको लगता है ऐसे? हाँ, तुमको ऐसा लग रहा है? बेटा ये गणित है, सच में कह रहा हूं, अगर कलम नहीं चलाओगे ना दिक्कत हो जाएगी, इसमें कलम चला के ही चीजें होनी है।
जरूर समझो। आ जाओ इस सवाल को करते हैं, और अब तक ये आंसर आना चाहिए था, अगर तुम्हें पता है तो इसका आंसर बताओ जल्दी से, फटाफट जल्दी से करो बेटा। tan इनवर्स वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? tan इनवर्स वन की वैल्यू हो जाएगी sir pi by four plus cos inverse minus x की जगह पर हम क्या लिखेंगे sir, pi minus cos inverse one by two लिख लेंगे ना इसकी जगह पर, ठीक है। और बेटा साइन इनवर्स माइनस हाफ की जगह पर हम लिख लेंगे sir sine inverse one by two लिख लेंगे, ठीक। तो बस अब आराम से इसकी वैल्यू बताओ फटाफट, जल्दी करो। तो बेटा पाई बाई फोर ये हमारे पास हो गया, ये हो गया sir pi by four plus यहां से हो जाएगा pi minus cos inverse one by two की वैल्यू कितनी होगी, cos inverse one by two की वैल्यू बेटा तो आई थिंक ये हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, यानी कि pi by three minus sine inverse one by two की वैल्यू पाई बाई सिक्स हो जाएगा। ठीक है यार, क्लियर है। तो बस अब आराम से इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा भैया, पाई बाई फोर प्लस ये हो जाएगा two pi by three minus का पाई बाई सिक्स। बस आराम से यहाँ से सिक्स को ले लो कॉमन, सिक्स कॉमन, यहाँ से एलसीएम आ जाएगा ट्वेल्व, तो फोर थ्री जा this one, three pi plus four eight pi minus two pi. तो ये कितना आ रहा है बेटा, जल्दी से सारे के सारे बच्चे कैलकुलेट करके मुझे बताओ कितना आ रहा है। आप देख रहे हो तुम्हारा इसमें भी मल्टीपल आंसर आ रहा है, आठ तीन ग्यारह में से दो घटाओ, नाइन पाई अपॉन ट्वेल्व है ना, तो यहां से कितना आ जाएगा थ्री पाई बाई फोर आ जाएगा। तो three pi by four is the final answer. समझ आ गया सभी को, हाँ या ना जल्दी से बताओ बेटा। आपको जिस हिसाब से मैं करा रहा हूँ ना, मैं सच में कह रहा हूँ तुम रॉक कर जाओगे, बस एकदम तसल्ली से आराम से ना, बिना जल्दबाजी के आप देखो सेशन को। मतलब ये मत सोचो कि बस तुम एक सेकंड में एक एक चैप्टर निपटा दो, तो फिर क्या करोगे, अगर निपटा तो मैं दूंगा, फिर क्या करोगे बाद में रोओगे पेपर के बाद बैठ के, दोबारा पढ़ने का टाइम मिलेगा तो पढ़ो अच्छे से। ठीक है, क्लियर है भैया। चलो आ जाओ जल्दी से अगला सवाल देखो। अगला सवाल तुम्हारी स्क्रीन पर ये रहा, फटाफट देखो इसको जल्दी से, सवाल करना है बेटा, तुम्हारी स्क्रीन पर ये सवाल रहा, जल्दी से इसको करो फटाफट। ठीक है, इसको देखो जल्दी से बेटा, सारे के सारे मेरे बच्चे फटाफट आप सभी लोग सॉल्व करोगे, जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो ना, जल्दी से बेटा देखो। कोई भी चीज ना बाबू छोड़ना नहीं है हमें, एक एक चीज हमें तसल्ली से आराम आराम से हमें पढ़ना है, मतलब बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। आ जाओ जल्दी से फटाफट इसको करो। Tan inverse minus one by root three, ये कितना हो जाएगा सर, माइनस का tan inverse one by root three, cot inverse one by root three तो यही हो जाएगा cot inverse one upon root three, और यहां से tan inverse sine minus pi by two, तो बेटा यहां से हम क्या लिखेंगे, tan inverse sine minus pi by two की वैल्यू कितनी हो जाएगी बाबू, माइनस का साइन पाई बाई टू हो जाएगा ना। बस आराम से सारी की सारी वैल्यूज निकालो, अब तक आंसर आना चाहिए था, तुम लोग बता ही नहीं रहे हो answer. Minus tan inverse one by root three की वैल्यू कितना हो जाएगा बेटा, पाई बाई सिक्स, कितना, यानी थर्टी डिग्री, तो ये कितना हो जाएगा माइनस का pi by six, cot inverse one by root three sixty degree, और सॉरी हाँ सिक्सटी डिग्री, तो ये क्या हो जाएगा पाई बाई थ्री। यहां से देखो tan inverse Minus sine pi by two की वैल्यू माइनस वन हो जाएगा। ठीक, सारी वैल्यू निकाल के यहाँ पर पुट करो। अब यहाँ से ये हो जाएगा माइनस का pi by six plus pi by three, दो नंबर का सवाल आ जाएगा आराम से। यहाँ से tan इनवर्स माइनस एक्स कितना होता है, माइनस tan इनवर्स एक्स, तो ये हो जाएगा माइनस का पाई बाई फोर। तो बस आराम से अब यहाँ से एलसीएम ले लो, ट्वेल्व, सिक्स टू जा माइनस टू पाई, थ्री फोर जा four pi minus three pi, तो यही आ जाएगा ना, तीन दो पाँच में से चार घटा दो, ये कितना आ गया माइनस का pi by twelve, minus pi by twelve is the right answer. ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? हाँ या ना, जल्दी से देख लो एक बार फटाफट। ठीक है बेटा, एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट बेटा, सारे के सारे बच्चे जल्दी से यार, मैं कह रहा हूं बेटा कोई भी चीज हम नंबर दो का नहीं करेंगे। मतलब तुम ये चाहते हो कि हम नंबर दो का काम करें, लेकिन मैं बिल्कुल नहीं चाहता यार। मेरे को ना देखो, ये नंबर दो का काम बिल्कुल नहीं करना भैया, टाइम दस घंटे की जगह बारह घंटे लग जाए वो ठीक है, ये नंबर दो का काम नहीं करेंगे बेटा कि तुम जा रहे हो पेपर में और तुम्हारा जो पढ़ा रहे हैं कुछ आए ही नहीं, मतलब क्या है। मैं चाहता हूं तुम हंड्रेड परसेंट कॉन्टेंट लेके जाओ, जब हंड्रेड परसेंट पढ़ के जाओगे, शॉर्टकट के पीछे नहीं भागोगे ना, तब नंबर आते हैं। आपको ये लग रहा है जो सर आधे आधे घंटे में एक एक चैप्टर खत्म करा दो, बेटा नहीं होता ऐसे। आप समझो ये मैथ है, कैलकुलेशन की चीजें आप रातों रात नहीं क-, मतलब कर पाओगे इस तरीके से, आपको टाइम देना पड़ेगा बेटा। यहां से देखो क्या लिखा है बाबू, ये लिखा है सर टैन। अब यहां से सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट, यहां से हम क्या करेंगे, अब हमें इसको सॉल्व करना है। सबसे पहला काम एक काम करते हैं, कॉस थ्री बाई फाइव को हम टैन में कन्वर्ट कर लेते हैं ना। तो बेटा cos inverse three by five, तो कॉस थीटा होता क्या है, थ्री हो गया ये, फाइव हो गया ये, तो ये कितना हो जाएगा five square minus three square, यानी कि ये कितना हो जाएगा पच्चीस माइनस का नाइन इज इक्वल्स टू कितना सिक्सटीन, दैट इज इक्वल टू कितना फोर। ठीक है बेटा, तो अगर हम cos inverse three by five को tan इनवर्स में लिखना चाहें तो cos inverse three by five को हम क्या लिख सकते हैं सर, tan इनवर्स, यहां से हो जाएगा ये फोर बाई थ्री, यही तो हो जाएगा, कितना हो जाएगा फोर बाई थ्री। बस अब हम इसी चीज को यहां पर सब्स्टिट्यूट करेंगे, तो बेटा यहां से cos inverse three by five की जगह पर हम क्या लिखेंगे, tan inverse four by three plus tan inverse one by four, यही आप लिखोगे हाँ या ना, जल्दी से एक बार देखो फटाफट। तो बस हम इसको सॉल्व कर लेंगे आराम से, अब जल्दी से फटाफट इसको सॉल्व करो। तो यहां से हो जाएगा देखो tan, बेटा tan inverse x plus tan inverse y क्या होता है भैया, tan inverse x plus tan inverse y, ये कितना होता है, ये होता है sir tan inverse x plus y upon one minus x y, यही होता है। बस यही वैल्यू आप पुट कर दो, तो यहां से हम लिख सकते हैं कितना, tan इनवर्स एक्स की जगह पर four by three plus one by four upon one minus four by three into one by four, यही लिखोगे हाँ या ना। तो बस अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं बेटा। तो यहां से हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा देखो tan, यहां से क्या हो जाएगा tan इनवर्स। बस अब हम इसको सॉल्व करते हैं सोलह और यहां से कितना हो गया सोलह तीन उन्नीस, नाइनटीन अपॉन ये कितना हो जाएगा बेटा ट्वेल्व में से फोर घटा दो, ये हो जाएगा नाइनटीन अपॉन ट्वेल्व और नीचे कितना हो जाएगा एट अपॉन ट्वेल्व। एक बार को देख लो, बारह में से चार घटाएंगे तो आठ आ जाएगा, एट अपॉन ट्वेल्व यही आ रहा है।
ठीक है बेटा, क्लियर है? ठीक है, एकदम अच्छे तरीके से देखो, बस आराम से आप इसको कैलकुलेट कर लो। ये हो जाएगा sixteen plus nine, sixteen plus three हो गया नाइनटीन बाई ट्वेल्व, और यहाँ से बारह में से चार घटाएंगे एट बाई ट्वेल्व आ गया, तो ये कैंसिल हो गया। तो यहाँ से हमारे पास कितना आ गया भैया, ये आ गया sir tan of tan inverse nineteen by eight, that is equals to बेटा कितना आ गया nineteen by eight is the right answer. सभी बच्चों को क्रिस्टल क्लियर है? हाँ या ना, जल्दी से देख लो एक बार, एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है बेटा। मतलब मैं देख रहा हूं किसी का आंसर नहीं आ रहा है, तुम सब कर रहे हो बस आंसर नहीं दे रहे हो कोई भी। इस हिसाब से कैसे पढ़ोगे गणित बताओ, इस हिसाब से मतलब पेपर में जा पाओगे? आंसर आना चाहिए बेटा इन सब का, तुम्हारी कलम मेरे से तेज चलनी चाहिए, समझ रहे हो? प्लीज एकदम फोकस होके पढ़ो। मैं कह रहा हूं बेटा, मेरी गारंटी है कि तुम फो-, एकदम फोड़ के आओगे। जल्दबाजी के चक्कर में बिल्कुल मत पढ़ो, एकदम आप अच्छे से पढ़ो यार। मैं खड़ा हूं ना बेटा, आपको किस चीज़ की डर है? जब तक मैं खड़ा हूं भैया सिलेबस कंप्लीट होगा, आप एकदम बेफिक्र रहो। तो आप ना बेटा ये मत सोचो कि सिलेबस खत्म नहीं होगा एंड ऑल फलाना ढिकाना, जब तक मैं खड़ा हूं ना सिलेबस चलता रहेगा, आप ये बात जरूर ध्यान में रखो बेटा। आपका आंसर आना चाहिए। अगले सवाल पे आ जाओ जल्दी से फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से आओ। समझ कैसे आएगा बताओ, अब तुम अगर बीच बीच में बकैती करोगे <laughs> समझ कैसे आएगा? <laughs> हाँ, बीच बीच में जब नौटंकी करोगे समझ कैसे आएगा? तुमको चाहिए रातों रात निंजा टेक्निक बता दो और आग लगा दोगे तुम खुद ही, साल भर नहीं लगा अब खुद लगाओगे। अब पढ़ लो ध्यान से, अभी डांट लगा दूंगा मैं। यहां से देखो कितना आएगा, टेन इनवर्स बेटा टू कॉस, ठीक है। अब यहां से देखो two sine inverse one by two, तो साइन इनवर्स वन बाई टू की वैल्यू कितनी होती है, साइन यानी कि थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री को आप क्या बोलोगे, पाई बाई पाई बाई सिक्स, समझ आया? तो टू थ्री जा दिस वन, तो यहां से हमारे पास कितना आ गया टेन इनवर्स, ये हो गया टू कॉस पाई बाई थ्री, तो कॉस पाई बाई थ्री यानी कि sixty degree, tan inverse two into cos sixty degree की वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू, तो ये हो गया वन बाई टू से ये कैंसिल, कितना आया टेन इनवर्स वन, कितना आएगा फाइनल आंसर? ये नालायक आधे कह रहे कि pi by three, tan inverse one की वैल्यू पाई बाई थ्री होती है। काला पानी भेजो रे भाई इनको कोई, cbse का पेपर <laughs> एक दिन पहले नालायक। टेन इनवर्स वन की वैल्यू पाई बाई थ्री होती है, पाई बाई सिक्स होती है, पाई बाई फोर होती है। <laughs> ठीक है, तो यहां से हमारा आंसर कितना आ गया, pi by four is the right answer बेटा। ठीक है, तो यहां से हमारा आंसर कितना आ गया, पाई बाई फोर। और तुम देख लेना इसी सेशन में से सवाल भेट जाएंगे तुम्हें। ये जिस जल्दबाजी के चक्कर में तुम हो ना कि सर रातों रात हमें सुपरस्टार बना दो, ऐसी टेक्निक मेरे पास नहीं है, वो परपेंडिकुलर के पास थी वो <laughs> जिसको तुमने साल भर देखा गैंग ऑफ वासेपुर में। <laughs> आ जाओ अगला सवाल करते फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से आ जाओ। अच्छा इस सवाल को करने के पहले तुम दूसरा सवाल करो पहले।
हाँ इस सवाल को करो सबसे पहले, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, cbse में आया हुआ सवाल है। जल्दी से सभी मेरे बच्चे फटाफट इसको देखो, क्या लिखा है, sine cot inverse this one is equal to cos this one, ठीक है। तो बेटा यहां पर हम इस सवाल को कैसे करेंगे, यहां पर देखो साइन लिखा है ना, तो आप यहां पर भी बेटा आप क्या करोगे सर, साइन बनाओगे, क्योंकि जब दोनों साइड अगर आप जब तक साइन नहीं बनाओगे तब तक हमारा कल्याण नहीं होने वाला, तो आप दोनों साइड आप साइन बनाओ। तो यहां पर देखो क्या लिखा है sir, sine of cot inverse one plus x बराबर, यहां पर हम बेटा कॉस, देखो यहां पर एक कन्वर्जन हम कर रहे हैं कि sir cos pi by two minus theta को हम क्या लिख सकते हैं बाबू, साइन थीटा लिख सकते हैं ना। तो यहां पर देखो कॉस की जगह पर मैं क्या लगा रहा हूं बेटा, कॉस, देखो यहां पर, और अच्छा सेम इसी तरीके से आप sine pi by two minus theta की जगह पर आप क्या लिख सकते हो, कॉस थीटा लिख सकते हो। तो बेटा यहां पर जो कॉस थीटा लिखा हुआ है ना, तो आप यहां पर क्या लिख लो, sine pi by two minus theta लिख लो। तो यहां से हम क्या लिखेंगे, साइन पाई बाई टू और थीटा की जगह पर यहां पर क्या है सर, tan इनवर्स एक्स है, क्या है, tan इनवर्स एक्स, ठीक है, परपेंडिकुलर, ठीक है, क्लियर है। <laughs> तुम्हें याद है वो बाइक वाला कैसे भगा के मरता है, <laughs> तुमने सारे देख रखे हो तो मुझे पता है, ठीक है। तो यहां पर भी साइन है और इधर भी साइन है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, दोनों साइड हम कंपैरिजन कर देंगे, तो कंपैरिजन करो फटाफट। तो यहां से क्या आ जाएगा, cot inverse one plus x बराबर, यहां से क्या हो गया, pi by two minus tan inverse x आ गया, ठीक है, क्लियर है, यही आ रहा है, देख लो एक बार फटाफट, हाँ या ना, ठीक है, यही आ रहा है। <laughs> ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को, हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को आई थिंक नहीं होगा। हाँ तो आप कैसे करेंगे जल्दी से बता दो फटाफट। तो बेटा यहां से हमारे पास क्या हो जाएगा, देखो यहां से tan इनवर्स एक्स को आप इधर लेके आ जाओ, tan इनवर्स एक्स प्लस यहां पर क्या हो जाएगा, cot inverse one plus x is equal to कितना, पाई बाई टू, ठीक है, क्लियर है सभी को, हाँ या ना, जल्दी से देखो एक बार फटाफट। बेटा कुछ बच्चों का डाउट आ रहा है कि सर आखिरकार ये कैसे हुआ। बेटा देखो sine pi by two minus theta क्या होता है सर, कॉस थीटा होता है ना, बस इसी वजह से sine pi by two minus theta बराबर कितना होता है, कॉस थीटा होता है। तो इस वजह से यहां पर हमने क्या करा, कॉस की जगह पर sine pi by two minus theta हमने पुट कर दिया, समझ रहे हो बेटा, इस तरीके से हमने यहाँ पे करा है, ठीक। तो बस अब अंदर वाला हम आराम से कंपेरिजन कर सकते हैं। तो यहां से हम क्या करेंगे, तो cot inverse one by x is equal to pi by two minus tan inverse x हम आराम से लिख सकते हैं, ठीक, क्लियर है भैया, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, कोई भी दिक्कत किसी भी बच्चे को, हाँ या ना। क्या इसमें डाउट आ रहा है किसी को, इसमें डाउट आ रहा है बेटा किसी को?
जल्दी से बता दो एक बार फटाफट। डाउट आ रहा है किसी को? आई थिंक किसी को भी डाउट नहीं आना चाहिए बेटा। सिंपल सा ये देखो, यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक कन्वर्जन हमने लगाया है, यहाँ पर सिंपल सा ट्रिग्नोमेट्रिक कन्वर्जन लगाया है ना। कन्वर्जन ये है कि sine pi by two minus theta क्या होता है, कॉस थीटा होता है बेटा। तो यहाँ पर कॉस थीटा की जगह पर sine pi by two minus theta हमने कर दिया, ठीक। तो sine pi by two minus theta, तो ये हो गया सर हमारे पास थीटा, तो इसकी जगह पर pi by two minus tan inverse x, तो यहाँ से हमारे पास ये हो गया। तो यहाँ से आप बहुत आराम से कर सकते हो tan इनवर्स एक्स प्लस, इसको हम क्या लिख सकते हैं, tan inverse one upon one plus x is equal to कितना, पाई बाई टू। तो बस अब आगे आराम से सॉल्व करके आप एक्स की वैल्यू निकाल के मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आखिरकार कितना आ रहा है। अब आगे तुम्हारा टास्क है, ठीक है सर, सन पाई <laughs> ठीक है, क्लियर है सभी को, हाँ या ना? Sine pi by two plus theta भी क्या होता है बेटा, कॉस थीटा होता है, बिल्कुल सही बात है, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक। तो यहां से हम pi by two minus theta लगा के आराम से ऐसे भी कर सकते हैं, pi by two plus theta लगा के आराम से नीचे दोनों टैन वाला फॉर्मूला लगाना, ये वाला formula tan inverse x plus tan inverse y is equals to tan inverse x plus y upon one minus x y का फॉर्मूला लगाना, आराम से आगे आपकी एक्स की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है बेटा। तो आप आगे जो है इसको करके नीचे कमेंट सेक्शन मुझे जरूर बताना, इनकेस अगर नहीं होता है तो हम आगे इसको दोबारा किसी सेशन में करेंगे जिसमें मोस्ट एक्सपेक्टेड वाले में कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो यार आगे इसमें देखो काफी सारे क्वेश्चंस मैंने दे रखे हैं, एक पैटर्न ये वाला पैटर्न कर लो, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, है ना, कई बार को ऐसा पैटर्न पूछ सकता है, तो इसको भी आपको करवा देता हूं एक सवाल। यहां से देखो बेटा क्या लिखा है, cos inverse alpha plus cos inverse beta plus cos inverse gamma is equals to लिखा है भैया थ्री पाई, ठीक। तो यहां से बेटा हमें इसकी वैल्यू को फाइंड आउट करना है, ठीक है, क्लियर। तो यहां से आप इसकी वैल्यू को कैसे फाइंड आउट करोगे, जरा सभी मेरे बच्चे एक बार ध्यान से देखो बेटा। कॉस इनवर्स का जो रेंज हो, आ, रेंज होता है ये कहां से कहां तक होता है सर, जीरो से लेके पाई तक होता है, ठीक। तो अगर ये वाला भी जीरो से लेके पाई के बीच में है, कॉस इनवर्स अल्फा भी जीरो से लेके पाई, ये भी सर कहां से कहां तक, जीरो से लेके पाई के बीच में, ये भी कहां से कहां तक होगा, जीरो से लेके पाई के बीच में है। अब आप खुद ही सोचो कि अगर हम इन तीनों को जोड़ेंगे, अगर हम इन तीनों को जोड़ेंगे तो हमारे पास थ्री पाई आना चाहिए, तो आखिरकार ये कब आएगा, this is possible, this is possible, ये कब पॉसिबल होगा जल्दी से मुझे बताओ फटाफट, ये कब पॉसिबल होगा बेटा, जब यहां से कॉस इनवर्स अल्फा की भी वैल्यू क्या हो जाएगा, पाई हो जाए, कॉस इनवर्स बीटा की वैल्यू क्या हो जाए सर, पाई हो जाए, और कॉस इनवर्स गामा की वैल्यू क्या हो जाए, पाई हो जाए। क्यों ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इस वजह से हुआ क्योंकि बेटा कॉस इनवर्स एक्स का रेंज कहां से कहां तक है, जीरो से लेकर पाई के बीच में, यानी कि इसकी मिनिमम वैल्यू जीरो है और मैक्सिमम वैल्यू क्या है, पाई। अब हमें इन तीनों को जोड़ के आंसर थ्री पाई लेके आना है, तो यार ऑब्वियस सी बात है कि तीन के तीनों सबसे मैक्सिमम वैल्यू पर आ जाए, है कि नहीं, मतलब कॉस इनवर्स अल्फा भी पाई, कॉस इनवर्स बीटा भी पाई, कॉस इनवर्स गामा भी पाई। तो बेटा यहां से हम बहुत आराम से लिख सकते हैं क्या, यहां से हम लिख सकते हैं कि सर अल्फा की वैल्यू कॉस पाई हो जाएगी और बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, कॉस पाई हो जाएगी, और गामा की वैल्यू क्या हो जाएगी सर, कॉस पाई हो जाएगी। और यार कॉस पाई की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन, इसकी भी वैल्यू माइनस वन, इसकी भी वैल्यू माइनस वन। तो बस आराम से हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, अल्फा Beta plus gamma plus beta. अब यार इसकी वैल्यू तुम निकाल के बेटा मुझे जल्दी से बताओ यार, गामा अल्फा प्लस बीटा है ना, इसकी वैल्यू तुम निकाल के मुझे जल्दी से बता दो फटाफट कितना आ रहा है। सारे बच्चे जो भी बच्चे कर रहे हैं बेटा, तो यहां से हो गया minus one minus one minus one minus one minus one minus one, देख रहे हो तुम माइनस वन, ये कितना आ रहा है दो चार छः, आई थिंक इसका आंसर सिक्स आना चाहिए ना, six is the right answer. तो यहां से आंसर आप क्या लिख लोगे बाबू, सिक्स लिख लोगे, ठीक। तो six is the right answer, ठीक है, कर लोगे, कोई भी दिक्कत किसी भी बच्चे को। तो ये एक पैटर्न का क्वेश्चन इस टाइप का भी सवाल बनता है। आई थिंक सभी मेरे बच्चों का अच्छी तरीके से क्लियर होगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है भैया। देख रहे हो यार तुम्हारे लिए आज अथाह मेहनत करके आया हूं, लेकिन तुम्हारी साइड से मुझे कोई भी सपोर्ट नहीं नजर आ रहा है। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ बस दो चार बच्चों ने शेयरिंग कराया अभी तक। तो यार प्लीज बेटा आप सभी लोग यार जम के सेशन को शेयर करो यार, तुम्हारा सपोर्ट देखो बहुत जरूरी है, है ना, क्योंकि ये लंबे लंबे सेशन लेने में तुम लोगों का प्यार जब बरसता है ना उतना ही ज़्यादा मोटिवेशन रहता है, समझ रहे हो। ये देख रहे हो स्क्रॉल करते जाओ, इसको ख़त्म ही नहीं हो रही है। <laughs> इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं, आ, तो घर से भी ट्राई करना, आधे क्वेश्चन तो आधे खुद से करना। आ जाओ जल्दी से इस सवाल को करो फटाफट, इस सवाल को करो, है ना। Next question, inverse trigonometric function. बेटा जितने करवा रहा हूं ना तुम्हारी किस्मत अच्छी होगी, इन्हीं में से आ जाएगा ये जो वन शॉट में करा रहा हूं अभी। तो सोचो तुम मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन में कितने सवाल करने हैं। आ जाओ जल्दी से फटाफट इसको फटाफट यहां से करो। यहां पर क्या लिखा है बाबू, sine inverse x plus sine inverse y की वैल्यू पाई बाई टू है, तो आपको cos inverse x plus cos inverse y की वैल्यू आपको निकालनी है। तो भैया यहां से sine inverse x plus sine inverse y is equals to क्या दे रखा है बेटा, पाई बाई टू, है ना। और हम जानते हैं कि साइन इनवर्स एक्स की वैल्यू क्या होती है sir, pi by two minus का कॉस इनवर्स एक्स होता है। साइन इनवर्स एक्स की value pi by two minus cos inverse x is equals to कितना, पाई बाई टू। हमें वैल्यू किसकी निकालनी है sir, cos inverse x plus cos inverse y की। तो बेटा यहाँ से एक पाई बाई टू से तो एक पाई बाई टू कट गया, तो यहाँ से हमारे पास cos inverse x plus cos inverse y की वैल्यू कितनी आ गई सर, पाई बाई टू आ गया। ठीक है भैया, क्लियर है सभी को। तो यहां से हमारा आंसर कितना आ गया, यहां से हमारा आंसर कितना आ गया। एक चीज तुमको पता है, तुम आधी चीजें ना खुद से अज्यूम कर लेते हो कि ये डिलीटेड है, समझ रहे हो बेटा। ये जो तुम अज्यूम कर रहे हो ना, एक बात मुझे बताओ, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में फिर है क्या, मतलब यही वैल्यू निकालना है कि tan inverse one by two की वैल्यू कितनी है, है? ये वैल्यू निकालना है, बाकी कुछ नहीं है बेटा। प्रॉपर्टीज डिलीटेड हैं जो हैवी लेवल की प्रॉपर्टीज है, जैसे जैसे sine inverse x plus sine inverse y, cos inverse x plus cos inverse y, sine inverse x की वैल्यू जब जब एक्स हमारा थ्री पाई बाई टू से लेके आगे हो, टू पाई के बीच में हो, इस टाइप की प्रॉपर्टीज हमारे डिलीटेड है। ये शुरुआत की तुम प्रॉपर्टी डिलीट कर दोगे तो बचेगा क्या चैप्टर में। तो प्लीज खुद से अज्यूम मत करो कि मतलब कुछ भी डिलीटेड है, है ना। मतलब तुम पूरा चैप्टर छोड़ के जाओगे, सब छोड़ के चले जाओ, और उसके बाद <laughs> उसके बाद पेपर में ये सोचना सब डिलीटेड है, और पेपर जब दे देगा वहीं से फिर रोते फिरोगे, है ना। <laughs> हम बेवकूफ हैं, इतनी मेहनत करके तुम्हें पढ़ा रहे हैं, डिलीटेड हम पढ़ाएंगे लास्ट टाइम पे तुमको, है ना। <laughs> ठीक है, तो देखो हर चीज, हर चीज को बेटा आप क्या कहते हैं, हर चीज को आप ऐसे डिलीटेड मत समझो। ये डिलीटेड समझने के लिए भी ना बहुत एनालिसिस चाहिए होती है, समझ रहे हो बाबू, कि डिलीटेड है तो क्या क्या है। हमें जितना है ना हमें उस पर विधिवत पकड़ चाहिए। आधा अधूरा करके जाओगे फिर बाद में बोलोगे शशांक सर सेशन से आया नहीं कुछ। हमें कौन सा शौक है चिल्ला चिल्ला के तुम्हें पढ़ा रहे हैं, हाँ हमें शौक है तुम्हारे को गला खराब कर करके पढ़ाने की, नहीं है ना। तो अगर तुमको पढ़ा रहे तो तुम पढ़ो, तुम खुद से अज्यूम मत कर लो कुछ भी। समझ में आ रहा है बाबू? आ जाओ जल्दी से सवाल करो। अब तुम बोलोगे सर ये भी डिलीटेड है, हम डिलीटेड पढ़, है ना। <laughs> आओ जल्दी से फटाफट, यहां से देखो क्या लिखा है, आपको डोमेन बताना किसका, sine inverse root x minus one का। एक नंबर दो नंबर का सवाल आ सकता है ये, जल्दी से देखो। देखो साइन इनवर्स एक्स का जो डोमेन है, इसका डोमेन क्या होता है भैया, एक्स कहां से कहां तक होता है सर, माइनस वन से वन तक होता है। क्योंकि तुम्हें तो बड़ा पता है कि सर डिलीटेड है, है ना, खुद ही ले रहे उड़ता तीर। साइन इनवर्स के अंदर की वैल्यू कहां से कहां तक होती है बेटा, माइनस वन से लेके वन के बीच की होती है। अब साइन इनवर्स के अंदर क्या लिखा है सर, रूट एक्स माइनस वन लिखा है। तो यहां से रूट एक्स माइनस वन कहां से कहां तक होगा सर, ये होगा माइनस वन से लेके वन तक। सैंपल पेपर का एनालिसिस जब अच्छे से करोगे ना तब समझ में आएगा। अब क्या करेंगे, अब यहां पे हम क्या करेंगे भैया, दोनों हम स्क्वायरिंग कर देंगे बेटा, ठीक है, क्लियर है। तो हम दोनों हर एक साइड हम स्क्वायरिंग कर दो, स्क्वायरिंग है ना, स्क्वायरिंग बोथ साइड, हर एक जगह पर आप क्या करो बाबू, स्क्वायरिंग कर दो। तो जब हर जगह पर आप स्क्वायरिंग करोगे तो ऑब्वियस सी बात है कि माइनस वन से लेके जीरो के भी जो नंबर होंगे बेटा, ये कहां से स्टार्ट होगा स्क्वायरिंग करोगे तो ये हो जाएगा सर एक्स माइनस वन, कहां से कहां तक, ये हो जाएगा सर जीरो से लेके वन तक, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि भैया जब हम इसकी स्क्वायरिंग करेंगे तो यहां से ये जीरो से इनइक्वालिटी चालू हो जाएगी, ठीक है बेटा। तो यहां से हमें एक्स का रेंज चाहिए, तो बेसिकली एक्स कहां से कहां तक हो जाएगा, वन से लेके दो तक हो जाएगा, ठीक। तो यहां से जो हमारा आंसर है, आंसर में आप क्या लिखोगे, x belongs to closed interval one से लेके दो तक। सर डिलीटेड है, छोड़ दो, है ना, छोड़ दो, सब छोड़ दो, पेपर ऐसे ही देने जाओ, क्यों पढ़ रहे हो फालतू का <laughs> है ना। <laughs> हम पढ़ क्यों रहे हैं, छोड़ दो सारा, सब डिलीटेड है। <laughs> फिर सेंटर में जब पूछने, जब एनालिसिस लेने जाएंगे, भैया पेपर कैसा गया, सर हमारी बत्ती गुल हो गई। क्यों? क्योंकि हम छोड़ दिए थे आधा पेपर ना, हम तो खुद ही हीरो, हीरो हैं, साल भर पढ़ा नहीं, लास्ट टाइम पे भी छोड़ दो <laughs> बाद में पेपर देने जाना तुम इकट्ठे ही, ठीक है, क्लियर है सभी को? आधे तो कंपार्टमेंट की तैयारी कर रहे हैं अभी से। तो ये कहां से कहां तक हो गया, <laughs> एक्स हो गया सर हमारा वन से लेके दो के बीच में, ठीक है बाबू, क्लियर है सभी को? हाँ या ना, जल्दी से बताओ जरा, आ जाओ, ये ये वाला सवाल करो। हाँ अब आ जाओ जल्दी से फटाफट, <laughs> इस सवाल को करो जल्दी से।
मैं बता रहा हूं ये जो तुम्हारी चैट की बाबू, ये जो चैट का तुम्हारा इश्क मोहब्बत का ड्रामा है ना, पेपर के बाद रोओगे तुम। <laughs> पढ़ लो इसको। <laughs> यहां से देखो क्या लिखा है, cos inverse one by two plus two sine inverse one by two. इसको करो जल्दी से, ये सवाल उड़ाओ जल्दी से। Cos inverse one by two की वैल्यू कितनी होती है? हाँ देखता हूं मैं कितने लोग आंसर देते हो इसको, बताना एक बार। हाँ जितने मेरे निब्बा निब्बी हैं सारे के सारे एक बार ये भी कर लो, एक दो दिन पढ़ लो ना, बाद में तुम्हारी चैट की तो ऐसे ही खत्म हो जाएगी। तुम्हें कौन सा नंबर मिल रहा है? हम्म, कौन सा नंबर तुमको मिल जाएगा ये चैट करके? ये सवाल कर लेगा, दस नंबर और मिल जाएगा, पास हो जाएगा आराम से। अस्सी नंबर का पेपर है, पचास भी आ गए ना, खुद ही आएंगे लोग देखने के लिए। इसको करो जल्दी से, कितना आ रहा है ये? Cos inverse one by two यानी कि sixty degree pi by three plus two sine inverse pi by six यानी थर्टी डिग्री। कितना आ गया ये? ये आ गया टू पाई बाई थ्री। एक नंबर का सवाल पूछा जा सकता है, समझ में आया? मैं वही कह रहा हूं, तुम ना मतलब तुमको क्या बताऊं, बस तुम बच्चे हो अब। हाँ आओ जरा ये सवाल करो, एक नंबर का क्वेश्चन फटाफट, एक नंबर का सवाल करो जल्दी से फटाफट। हाँ ये आधी जनता को लग रहा होगा ना कि ये तो ऐसे ही पढ़ा रहा है, ये है ना कुछ भी बस कहीं से उठ के। बच्चा तुमको पता नहीं है, अभी तुम बहुत बच्चा हो, बहुत ज़्यादा बच्चा हो, तुमको तो बताने में भी मुझे ये शर्म आती है कि मैं तुम्हें क्या बताऊं कि क्या क्या पढ़ा रहा हूं मैं, है ना। पढ़ो इसको ध्यान से, आ जाओ जल्दी से। अरे बाबू मैं बहुत सच बोल देता हूँ, तुमको पता नहीं है अभी, अभी तो तुम आज पहली बार पढ़ रहे हो ना। Tan inverse alpha plus cot inverse alpha कितना होता है? अरे आंसर बताओ तुम, आंसर। हाँ एक बार, एक बार आंसर बताओ कितना आ रहा है इसका, कितना आ रहा है भैया? हाँ answer two pi by three, pi by four. अरे वाह मेरे लल्ला, <laughs> तुमको तो ना मैं सही बता रहा हूँ, <laughs> डुबो देना चाहिए पानी में। कितना आ रहा है इसका आंसर? नालायक, टू पाई बाई थ्री आ रहा है, कह रहा है। <laughs> पाई, ये tan inverse alpha plus cos, ये होता है पाई बाई टू ना, तो <laughs> तो tan पाई बाई टू की वैल्यू इनफाइनाइट, कॉट की वैल्यू कितनी? जीरो, उल्टा होता है ना, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई? जीरो। एक नंबर का सवाल आ जाएगा, ये भी नहीं कर पाओगे तुम, है ना। क्यों? क्योंकि तुमको अंतिम दिन भी वही चैट वाली हरकत करनी है, अंतिम दिन भी तुमको, है ना। हाँ तुमको तो ना सही बता रहा हूँ, ये देख ये बॉटल है ना, ये, ये ऐसे एक ढक्कन में तो पानी निकालना पहले, ये, ये जितनों की अकल अभी नहीं आ रही ना, ये इसी के अंदर ऐसे पानी डाल के ना इसमें डूबना एक बार तुम। अरे अंतिम चार दिन बचा हुआ है, पढ़ लो ढंग से। हम्म अच्छा मजे की बात तो ये है कि साल भर पढ़े नहीं है और उसके बाद आज सिखा रही है डिलीटेड है सर, छोड़ो इसको, क्योंकि तुम्हें डिलीट ही तो करना है, तुमको पढ़ाना थोड़ी ना है। <laughs> हाँ ये करो जल्दी, tan inverse two sine cos inverse root three by two, कितनी आ रही है इसकी वैल्यू? सारे के सारे कमेंट सेक्शन बताएंगे फटाफट, सारे के सारे कमेंट सेक्शन बताएंगे कितना आ रहा है इसकी वैल्यू, जल्दी से। <laughs> कोई, कोई सोएगा नहीं, जल्दी से कितना आ रहा है इसका आंसर? Tan inverse two sine, अंदर से बेटा ऐसे केसेस में ना हम अंदर से सॉल्व करते हैं ना, तो ये हो जाएगा two cos inverse root three by, root three by two की वैल्यू थर्टी डिग्री है ना, थर्टी डिग्री यानी कि पाई बाई सिक्स, तो टू थ्री जा दिस वन, ये हो गया कितना tan इनवर्स टू साइन कितना हो गया ये pi by three, pi by three यानी कि सिक्सटी डिग्री, तो ये हो गया tan inverse two into pi by three यानी कि सिक्सटी डिग्री, तो साइन सिक्सटी डिग्री की value root three by two. देख रहे हो दो नंबर का सवाल आ जाएगा फर्स्ट क्लास, और आया भी हुआ है। टेन इनवर्स रूट थ्री इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी पाई बाई थ्री, सिक्सटी डिग्री है ना। अब आंसर में यहां से प्यार से लिखेंगे सिक्सटी डिग्री, कितना आंसर बराबर पाई बाई थ्री। हे एग्जामिनर अंकल पूरा नंबर हमें दे के जाना है ना, ठीक है, क्लियर है, है ना। हाँ तुम ना, तुम किसी दूसरे से हेलो करने के बजाय तुम मेरे से हेलो करो ना, तुम तुम मेरे से क्यों नहीं करते हो? हम्म तो यहां पर देखो एक आधा दो सवाल और बचे हुए हैं, तुम इनको घर से ट्राई कर लोगे? हाँ तुम्हारे हवाले छोड़ दे, ट्राई करोगे कि नहीं बोलो हाँ या ना, ट्राई करोगे? एक सवाल देखो ये है, एक सवाल ये है, ठीक है। मैं कह रहा हूं बच्चा तुम ना इन्हीं सवालों को कर लेना, तुम्हारा कल्याण हो जाएगा। इसी में से इनवर्स फंक्शन का सवाल आ जाएगा, क्योंकि आना देखो चार नंबर है, है ना। हालांकि अभी मोस्ट एक्सपेक्टेड वाले में मैं कराऊंगा, लेकिन चार नंबर का ही तो सवाल आना है, तो बस आ जाएगा इसी में से। कितना आएगा भाई चार नंबर में? चार नंबर में हम महीना थोड़ी ना लगाएंगे पढ़ने के लिए। समझ आ रहा है? एक मुझे बात बताओ, नौ बजे हमने सेशन शुरू करा, ग्यारह सत्रह हो रहा है ना, तो दो घंटे में दो चैप्टर निपटाए। हमारा, हमारा रेट कम लग रहा है तुमको, हैं? हमारा रेट कम लग रहा है? और वो भी बाकायदा सवालों के साथ में, कंसेप्ट के साथ में, तुम्हारी बकैती झेलते हुए कम लग रहा है? अभी देखो तुम छह घंटे में छह चैप्टर निपटाते हो, तुम फिक्र मत करो, है ना। <laughs> आगे चलें, हाँ या ना? तो दो चार सवाल जो भी बचे हैं इनको आप घर से ट्राई कर लेना, ठीक है बच्चा। तो अब यहां पर हमारा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होता है खत्म। एक बार सारे के सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में यार आग लगा के बता दो कि आखिरकार मजा आया कि नहीं, मजा आ रहा है कि नहीं सेशन में। सारे के सारे एक बार कमेंट सेक्शन में अग्नि जला के बता दो मुझे, समझ आ रहा है कि नहीं, ठीक है, मजा आ रहा है यार। देखो यहां पर तुम्हारे लिए एक अगेन एक दोबारा नई कोट कि मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। आज निब्बा निब्बी छोड़ के कोशिश करो तुम, समझ आ रहा है? तभी ख्वाब बदलेंगे हकीकत में। एक रात पहले भी नहीं करोगे तुम। तुमको क्या लगता है कि मतलब ये चैट की मोहब्बत तुम्हारी सिर्फ तुम में तब्दील हो जाएगी? नहीं होगी ये। एक रात पहले कोशिश करो, साल भर यही करा है <laughs> आज के दिन कोई नहीं करोगे, समझ में आ रहा है? एक एक का ब्रेकअप मैं करवा दूंगा अगर नहीं पढ़ाई करी आज के दिन तो, कोई इधर उधर नहीं जाओगे बिल्कुल भी। <laughs> ठीक है। अब इसके बाद हम करेंगे मैट्रिसेस का चैप्टर, बहुत मजा आने वाला है, तुम एकदम बेफिक्र रहो, ठीक है। और कोई टेंशन नहीं लेना, मैं यहां पर खड़ा हूं, सारे चैप्टर कंप्लीट होंगे बेटा। आपको पता नहीं है, अथाह एक्सपीरियंस है मुझे, समझ रहे हो? ये तुम पहली बार पढ़ रहे हो, ये तुम्हारा मतलब ये तुम्हारी चीज़ है <laughs> मैं पहली बार थोड़े ना पढ़ा रहा हूँ <laughs> समझ में आया? तो प्लीज़ अच्छे से पढ़ो और एक बार कमेंट सेक्शन में सारे के सारे S S R sir OP लगा दो फटाफट, सारे के सारे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो जल्दी से एक बार को पानी वानी पी लेते हैं, फिर से मैट्रिसेस शुरू करेंगे। मजा आ रहा है ना? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में hashtag S S R sir OP लगा के अग्नि जलाओ, थोड़ी आग जलाओ, गर्मी आनी चाहिए यहां तक। हम्म, ब्रेक अभी नहीं, ब्रेक करेंगे डिटर्मिनेंट के बाद, है ना। अभी दो चैप्टर और करेंगे डिटर्मिनेंट के बाद, ठीक है। तो एकदम रेडी हो मैट्रिक्स के लिए? चलें आग लगा दें मैट्रिक्स में, क्या बोलती हो? <laughs> क्या बोलते हो? <laughs> आगे चलें फटाफट, हाँ या ना? <laughs> चलो, ये आधों को लगता है मेरा नाम सुशांत सिंह राजपूत है। तुम्हें पता है एक दिन हुआ क्या, एक दिन <laughs> एक दिन ना मैंने एक दोस्त को कॉल करा, तो उसकी शादी हो रखी है, <laughs> तो उसने मेरा नाम फीड कर रखा है <laughs> शशांक सिंह राजपूत। तो मैंने उसको कॉल करा तो उसकी वाइफ ने मोबाइल देखा होगा, <laughs> शशांक सिंह राजपूत लिखा हुआ था, तो उसकी वाइफ बोलती है <laughs> सुशांत सिंह राजपूत तो मर गया, ये ये तो किससे बात कर रहा है। <laughs> तो तुम्हारे को आधे को पता नहीं लगता मेरा नाम शशांक सिंह राजपूत है, सुशांत नहीं है, समझ <laughs> मरा सुशांत है <laughs> मेरी आत्मा थोड़ी ना पढ़ा रही तुम्हें। <laughs> ठीक है, क्लियर है तुम्हें? एकदम चिल मार के पढ़ो, एकदम चिल मार के पढ़ो, डरना नहीं है तुम्हें। <laughs> ठीक है, मैं खड़ा हूं ना तुम्हारे लिए, और एकदम रिलैक्स होके पढ़ो। जितना टेंशन में पढ़ोगे ना उतना ही ज़्यादा दिमाग, उतना ही ज़्यादा दिमाग काम नहीं करेगा। <laughs> ठीक है, आगे आ जाओ। चलो मैट्रिक्स पढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थ्री। दो चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है, दो घंटे में। आगे आने वाला चैप्टर मैट्रिक्स है। <laughs> ठीक है, <laughs> आ जाओ जल्दी से फटाफट बेटा। मैट्रिक्स की डेफिनेशन क्या है? <laughs> कोई भी, कोई भी एक रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट जिसमें देखो, कोई भी एक रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट जिसमें भी कुछ, आ, कुछ रोज और कुछ कॉलम होते हैं, उसको हम क्या कहते हैं सर? मैट्रिक्स कहते हैं। स्टैंडर्ड नोटेशन कैसा होता है sir? A one one, A one two, A one three, ऐसे करके A one N. Similarly A two one, A two two, A two three, note down कर लेना जिसको नहीं मालूम, A two N. Similarly A M one, और यहां से क्या हो जाएगा ए एम एन, ठीक। तो बेटा यहां से इसका जो ऑर्डर है ये क्या हो जाएगा सर, एम क्रॉस एन हो जाएगा, ठीक है, क्लियर बेटा। ब्रेक करेंगे अपन डिटर्मिनेंट के बाद, है ना, डिटर्मिनेंट के बाद। अभी दो ही चैप्टर तो पढ़ा है तुमको, दो घंटे में ही ब्रेक चाहिए, साल भर भी ब्रेक और आज भी ब्रेक, है ना। और यहां पर जो एम क्रॉस एन है बेटा, इसको हम कहते हैं order of the determinant, order of the determinant, ठीक। ओ सॉरी यार, order of the matrix, matrix पढ़ रहे हैं ना, ऑर्डर ऑफ द मैट्रिक्स, ठीक है बेटा। तो मैट्रिक्स हम किसको कहते हैं, कोई भी एक रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट जिसमें कुछ नंबर ऑफ रोज है, जिसमें कुछ नंबर ऑफ कॉलम है, बस उसको, उसी को हम क्या बोलेंगे, मैट्रिक्स बोल देंगे। और एम क्रॉस एन को क्या कहते हैं, ऑर्डर कहते हैं, हिंदी में इसको कोटि कहते हैं, ठीक। और यार A one one, A I J क्या होता है, ए आई जे होता है location, location of, location of A, है ना, in the ith row and jth column. मतलब किसी भी ए आई जे क्या होता है, जैसे, जैसे यहां पर ए वन वन है ना, तो इसकी लोकेशन यानी कि फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, समझ रहे हो, इसका मतलब ये होता है first row and first column. जैसे मान लो ये टू एन है तो इसको आप कैसे लिखोगे, सेकंड रो, सेकंड रो और एनथ कॉलम, ठीक है, सेकंड रो एनथ कॉलम। जैसे मान लो यहां पर ए एम एन लिखोगे, इसकी लोकेशन क्या है, एमथ रो और एनथ कॉलम, इस तरीके से हम लिखते हैं, ठीक। तो बेसिकली बेटा ए आई जे क्या होता है, दिस इज द, ये क्या होता है, ए आई जे क्या होता है, ये लोकेशन ऑफ द पॉइंट होता है। अब यहां पर यार कुछ टाइप्स ऑफ द मैट्रिक्स करता है, ये एक नंबर का सवाल तुम्हारे एमसीक्यू में पूछा जा सकता है, फटाफट हम इसको खत्म करते हैं। रो मैट्रिक्स हम किसको कहते हैं बेटा, जिसमें ओनली वन रो हो, है ना, ओनली वन रो, जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक रो हो, यानी कि ए इज इक्वल टू, अगर हमें एक रो लिखना है तो कैसे लिखेंगे, जैसे मान लो ए बी सी डी इस तरीके से, है ना, तो अगर एक रो है तो वन क्रॉस एन हम लिख सकते हैं इसका, ठीक। अगर हमें मान लो इसको रिप्रेजेंट करना है तो A I J one cross N लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन। एक नंबर का सवाल तुम्हारा यहां से आ सकता है, ठीक है। तो अच्छी तरीके से बेटा नोट्स बना लो। एक नंबर के सवाल कॉलम मैट्रिक्स में ओनली वन कॉलम, यहां पर सिर्फ और सिर्फ एक कॉलम हो सकता है, यानी कि A is equal to A B C D इस तरीके से, है ना। अब यहां पर यार ऑब्वियस सी बात है कि रोज काफी सारे हो सकते हैं, तो एम क्रॉस वन, अगर मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन लिखेंगे तो A I J M cross one लिख सकते हैं। तो बेटा इसको हम क्या कहते हैं, दिस इज द कौन सा मैट्रिक्स, कॉलम मैट्रिक्स, ठीक है, क्लियर। आगे चलते हैं रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स हम किसको बोलते हैं, जहां पर number of rows does not is equal to number of column हो, ठीक। यहां पर एम जो है ये एन के बराबर नहीं होना चाहिए, तो बेटा ऐसे मैट्रिक्स को क्या बोलेंगे, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स बोलेंगे, ठीक।
अब इसके बाद यार यहां पर बात करते हैं सर स्क्वायर मैट्रिक्स की। स्क्वायर मैट्रिक्स हम किसको बोलेंगे? सारे के सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में फटाफट यार बताते रहो, स्क्वायर मैट्रिक्स हम किसको बोलेंगे। यार बेटा सारे के सारे बच्चे प्लीज आप कमेंट सेक्शन में इन्वॉल्व रहिए और मुझे बताते रहिए कि आखिरकार क्या क्या हो रहा है। यहां पर बेटा स्क्वायर मैट्रिक्स हम किसको बोलेंगे? जिसके नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम क्या हो भैया, बराबर हो, इसको हम बोलेंगे सर स्क्वायर मैट्रिक्स, ठीक। और यार स्क्वायर मैट्रिक्स की जो ये वाली डायगोनल है बेटा, इसको हम कहते हैं सर प्रिंसिपल डायगोनल। क्या बोलते हैं इसको? इसको हम कहते हैं सर प्रिंसिपल डायगोनल, ठीक है। और इसी को हम कहते हैं भैया लीडिंग डायगोनल, लीडिंग डायगोनल, और इसी को हम कहते हैं यार मेन डायगोनल, समझ रहे हो, मेन डायगोनल। और बेटा जो इसकी डेफिनेशन है ना वो है सर ए आई आई, समझ रहे हो, मतलब यहां पर जो भी पॉइंट होंगे ये ए आई आई लोकेशन के होंगे, यानी कि ये A one one, A two two, ये होगा ए थ्री थ्री, समझ रहे हो। तो यहां पर देखो आई आई का लोकेशन है, यानी ए आई जे का लोकेशन है, ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? हाँ या ना जल्दी से बता दो एक बार फटाफट। तो ये आई आई का लोकेशन है, this is the square matrix, और इसको हम कहते हैं प्रिंसिपल डायगोनल या लीडिंग डायगोनल। अब इसके बाद हम बात करते हैं बच्चों डायगोनल मैट्रिक्स को। तो डायगोनल मैट्रिक्स हम किसको कहते हैं? ये एक ऐसा स्क्वायर मैट्रिक्स, मैं एक एग्जांपल ही लिख दे रहा हूं यहां पर थ्री क्रॉस थ्री का, है ना। तो यार यहां से one two three A B C A B, अच्छा एक सेकंड, यहां पर देखो ये क्या है बेटा, डायगोनल मैट्रिक्स है। तो ए बी सी और ये हो गया सर जीरो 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 और यहां से हो गया जीरो जीरो। बेटा डायगोनल मैट्रिक्स हम ऐसे मैट्रिक्स को कहते हैं जिसके सिर्फ और सिर्फ डायगोनल पर एलिमेंट होते हैं और वो एलिमेंट कोई जरूरी नहीं है कि बराबर हो, है ना, ये मतलब स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए। तो यहां से हम क्या कह सकते हैं कि डायगोनल मैट्रिक्स एक स्क्वायर मैट्रिक्स होता है, ठीक। यहां पर सिर्फ और सिर्फ डायगोनल पर एलिमेंट होते हैं, बाकी सारे एलिमेंट हमारे जीरो होते हैं, मतलब बाकी सारा एकदम ही जीरो होगा। भैया ये पढ़ के काफी, काफी है तुम्हारा, जिस लेवल का तुम्हें पढ़ा रहा हूं ना, आराम से तुम तसल्ली से पढ़ो, उसके बाद तुम्हें समझ आ जाएगा। यहां से आ जाओ, स्केलर मैट्रिक्स हम किसको कहते हैं? स्केलर मैट्रिक्स जैसे मान लो बाबू यहां पर थ्री क्रॉस थ्री, बेसिकली ये डायगोनल मैट्रिक्स होता है जिसके सारे के सारे डायगोनल के एलिमेंट क्या है, बराबर है। यानी कि जैसे मान लो अगर ये ए है तो ये भी ए, ये भी ए, बाकी सारा क्या होना चाहिए, जीरो जीरो होना चाहिए, है ना। तो स्केलर मैट्रिक्स की डेफिनेशन यहां पर क्या है, this is the square matrix, और यहां पर जितने भी डायगोनल के एलिमेंट है ना, सारे के सारे एलिमेंट क्या होना चाहिए बेटा, बराबर होने चाहिए। यानी कि एक ऐसा डायगोनल मैट्रिक्स जिसके सारे के सारे डायगोनल के एलिमेंट बराबर है। तो जो स्केलर मैट्रिक्स है ये एक स्क्वायर मैट्रिक्स भी होता है और ये एक डायगोनल मैट्रिक्स भी होता है। समझ आ गया सभी को? हाँ या ना जल्दी से बताओ। ये पढ़ के भैया तुम निकाल दोगे, फोड़ दोगे, तुम पढ़ो तो सही <laughs> तुम पढ़ो तो सही, तुमको क्या लग रहा है टाइम पास कर रहे हैं यार, गला फाड़ फाड़ के।
ठीक है बेटा, सभी मेरे बच्चे देखो सेशन को जम के शेयर करो यार, यहाँ पे हजार बच्चे देखने चाहिए यार। देखो मोटिवेशन हमारी साइड से भी रहता है यार, आप लोग देखो सेशन को लाइक भी नहीं कर रहे हो, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं करा है, तो प्लीज यार आप सभी बच्चे सेशन को लाइक जरूर करो, समझ रहे हो यार। तुम्हारे लिए इतनी शिद्दत से मैं पढ़ा रहा हूँ, एटलीस्ट यार तुम्हें कुछ तो करना चाहिए, है ना। लेकिन स्टिल यहाँ पे टोटल पाँच सात सात बच्चे ऐसे जिन्होंने सेशन को शेयर करा है, तो प्लीज यार आप सभी बच्चे जरूर शेयर करो, अभी के अभी करो। और सेशन को जितने भी बच्चों ने लाइक नहीं करा बेटा जल्दी से फटाफट लाइक कर दो। यहां से आ जाओ जल्दी से, यूनिट मैट्रिक्स हम देखते हैं। यूनिट मैट्रिक्स हम किसको कहते हैं? यूनिट मैट्रिक्स देखो हम किसको कहते हैं। यूनिट मैट्रिक्स अगर मान लो हमारे पास कोई भी एक ऐसा मैट्रिक्स है जिसके सारे के सारे डायगोनल के एलिमेंट वन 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 है और बाकी सारे एलिमेंट कैसे हैं सर, जीरो है, ऐसे मैट्रिक्स को हम क्या बोलते हैं, यूनिट मैट्रिक्स कहते हैं। और बेटा यूनिट मैट्रिक्स का जो रिप्रेजेंटेशन है उसको हम I N से रिप्रेजेंट करते हैं, और यहां पर जो एन होता है इसको हम ऑर्डर ऑफ द मैट्रिक्स कहते हैं। ठीक, जैसे अगर ये थ्री क्रॉस थ्री का है तो इसको हम I three लिखेंगे, अगर मान लो हमें आई टू लिखना है तो वन जीरो जीरो वन, इस तरीके से हम लिख सकते हैं टू क्रॉस टू का आइडेंटिटी मैट्रिक्स। समझ आया सभी को? तो इसको हम यूनिट मैट्रिक्स या आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी हम इसको कहते हैं। तो यहां पर ये दोनों सेम ही हैं, तो कभी इसमें कंफ्यूज मत होना, ठीक है, क्लियर। आगे आ जाओ जल्दी से, नल मैट्रिक्स या जीरो मैट्रिक्स किसको बोलेंगे? कोई भी एक ऐसा मैट्रिक्स जो जिसके सारे के सारे एलिमेंट क्या हो, जीरो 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 है। यार ये कैसा मैट्रिक्स है? नल मैट्रिक्स है। मतलब नल मैट्रिक्स हमारा रेक्टेंगुलर भी हो सकता है और नल मैट्रिक्स हमारा स्क्वायर भी हो सकता है। समझ में आ रहा है? इसको रिप्रेजेंट करता है कैपिटल ओ से। I think सभी मेरे बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर है, कोई भी दिक्कत? अब जल्दी से आ जाओ यार equality of the two matrix पे। तो भैया इक्वलिटी ऑफ द दो मैट्रिक्स कब होता है? जैसे मान लो अगर हमारे पास कोई भी दो मैट्रिक्स है, A is equal to A I J M cross N का, B is equal to B I J, यहां पर पी क्रॉस क्यू का है, यहां से A and B are equal, if A and B are equal, ये कब इक्वल होंगे? जब यहां पर ये दो कंडीशन होल्ड करे। सबसे पहली चीज दोनों का ऑर्डर बराबर होना चाहिए, यानी कि m बराबर p हो एंड n बराबर q होना चाहिए। तो सबसे पहली कंडीशन क्या है? दोनों का ऑर्डर बराबर होना चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या है बाबू? करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हमारे बराबर होना चाहिए। कैसा? Corresponding elements should be equal, है ना, corresponding elements should be equal, corresponding element should be equal. ठीक है, क्लियर। तो ये दो कंडीशन होनी चाहिए बेटा। सर वन वन ऑन टू समझा दीजिए, जब समझा रहा था तो कहां पे था? <laughs> सबसे पहले वही समझाया, बहुत टाइम देके समझाया। ठीक है बेटा। सर यूनिट मैट्रिक्स एक ही रो होता है या कॉलम एक ही होता है? बेटा यूनिट मैट्रिक्स स्क्वायर मैट्रिक्स होता है ना, यूनिट मैट्रिक्स एक स्क्वायर मैट्रिक्स होता है बेटा, ठीक है। वन वन ऑन टू मैं आपको बहुत ही टाइम देके समझा चुका हूं बेटा, ठीक है, क्लियर है। तो इक्वलिटी ऑफ द दो मैट्रिक्स कब होता है, दो केसेज यहां पर होते हैं, दो कंडीशन होती है, मतलब दोनों का रो, दोनों का ऑर्डर बराबर होना चाहिए। दूसरी कंडीशन ये करस्पॉन्डिंग एलिमेंट हमारे क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। तो ये दो कंडीशन होती है। आगे आ जाओ, addition of the two matrix की बात करते हैं। जैसे मान लो अगर यहां पर हमारे पास दो मैट्रिक्स दे रखा है, A is equals to A I J M cross N का, और दूसरा मैट्रिक्स है भैया B is equals to B I J R cross S का। अब यहां पर दो matrix can be added, two matrix can be added. बेटा प्लीज आप सभी लोग ना एक एक चीज लिख लेना अपनी कॉपी में, एक एक चीज लिख लेना भैया, मतलब ये बहुत अच्छा आपको ना शॉर्ट नोट्स के जैसा आपका बहुत अच्छा काम करेगा बेटा, ये आप टाइम खराब मत करना। दो मैट्रिक्स ऐड करे जा सकता है कब, ए प्लस बी कब ऐड करा जा सकता है। यहां पर दो कंडीशन होती है इसकी। सबसे पहला ऑर्डर शुड बी इक्वल, सबसे पहला क्या होना चाहिए, ऑर्डर शुड बी इक्वल, है ना, ऑर्डर क्या होना चाहिए सर, इक्वल होने चाहिए। दूसरी कंडीशन क्या है भैया, दूसरी कंडीशन ये होनी चाहिए कि करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स बराबर, अ, जोड़े जाते हैं, है ना, add corresponding elements, add corresponding elements, समझ रहे हो। तो यार इस तरीके से हम दो मैट्रिक्स को जोड़ सकते हैं, क्लियर है। तो दो मैट्रिक्स के जुड़ने की भी बेटा कंडीशन होती है कि ऑर्डर बराबर होने चाहिए। अगर ऑर्डर बराबर होना चाहिए यानी कि एम बराबर आर होना चाहिए and N is equals to S होना चाहिए, तो ये चीज मतलब बराबर होनी चाहिए। और दूसरी कंडीशन ये है कि करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को हम जोड़ते हैं, ठीक है भैया, क्लियर है सभी को, हाँ या ना। आगे आते हैं यार, multiplication of the two matrix की बात करते हैं। तो बेटा अगर यहां पर हमारे सामने जैसे मान लो ए इज इक्वल्स टू एक मैट्रिक्स है A I J M cross N का, और दूसरा मैट्रिक्स है भैया बी आई जे, बेटा प्लीज कॉपी में जरूर लिखना आर क्रॉस एस का। तो यहां से A multiplication of two matrix, multiplication of two matrix, इसको हम डिफाइन कैसे कैसे करते हैं, इसको सर हम डिफाइन कर सकते हैं ए डॉट बी से या ए क्रॉस बी से, है ना, या ए बी भी हम लिख सकते हैं इस तरीके से, ठीक। लेकिन यहां पर कंडीशन होती है बेटा, यहां पर कंडीशन क्या होती है, या मैट्रिक्स के एडिशन सब्ट्रैक्शन इन सब चीजों में बेटा कंडीशन बहुत मायने रखती है। तो यहां पर कंडीशन क्या होती है, यहां पर कंडीशन यह होती है कि सर जो सबसे पहले वाले मैट्रिक्स का रो है, कॉलम है, दूसरे के रो के बराबर होना चाहिए। जैसे मान लो अगर हम यहां से ए बी लिख रहे हैं ना, तो ए बी बराबर ए आई जे, यहां से लिखेंगे एम क्रॉस एन इंटू यहां से क्या लिखेंगे भैया B I J, B I J R cross S लिखेंगे यहां पे, ठीक है।
ठीक है, तो यहाँ पे आर क्रॉस एस लिखेंगे। तो बेटा यहाँ पर हमारा क्या होना चाहिए, पहले वाले का जो नंबर ऑफ कॉलम है, पहले वाले का जो नंबर ऑफ कॉलम है ये दूसरे वाले के नंबर ऑफ रो के बराबर होना चाहिए, समझ रहे हो? तभी दो मैट्रिक्स को आप तभी आप दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज आप नहीं कर सकते बेटा। ठीक, तो इस चीज को यार जरूर सभी मेरे बच्चे अपनी कॉपी में नोट डाउन करना कि अगर कभी भी एक मैट्रिक्स का जो नंबर ऑफ रो कॉलम है दूसरे वाले के नंबर ऑफ रो के बराबर हो रहा है तब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते। अच्छा, ये मल्टीप्लाई आप कर कैसे पाते हो? मल्टीप्लाई होके जो हमारे पास यहां से जो मैट्रिक्स आता है ना, उस मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना होता है? जल्दी से फटाफट सारे बच्चे कमेंट सेक्शन बताना एक बार फटाफट, जल्दी से बेटा सारे बच्चे एक बार कमेंट सेक्शन बताओ कि अगर ये ऑर्डर एम क्रॉस एन है और इसका ऑर्डर अगर आर क्रॉस एस है तो अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पर इसका ऑर्डर क्या आएगा? जल्दी से सारे के सारे कमेंट सेक्शन बताओ फटाफट, इसका ऑर्डर कितना आएगा? आई थिंक यार सबको समझ आ रहा होगा कि सर ये एम क्रॉस एस आ जाएगा। कितना आएगा, कितना आ जाएगा? एम क्रॉस एस आ जाएगा बेटा, एम क्रॉस एस आ जाएगा। ठीक है, क्लियर। तो यहां से जब भी हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां से इसका ऑर्डर कितना आ जाएगा, एम क्रॉस एस आ जाएगा। चलो, तो यहां से आ, सभी मेरे बच्चे जल्दी से फटाफट आ जाओ। ठीक है, तो यार यहां से multiplication of the two matrix example से समझाएं। जब एग्जाम्पल से तुमको समझाते तब तो रास नहीं आता, तब कहते हो सर स्पीड बढ़ाओ <laughs> हमें रातों रात खत्म करना है सिलेबस, हमें एक घंटे के अंदर एक चैप्टर नहीं खत्म हुआ सर फांसी चढ़ा देंगे हम। हाँ, आप जल्दी से आ जाओ। Multiplication of a matrix by a scalar. बेटा सभी मेरे बच्चे एक यहां पर देखो, जैसे मान लो अगर हमारे पास कोई भी एक मैट्रिक्स है, लेट से ए बी सी वन टू थ्री और यहां से ई एफ जी है, ठीक है। और भैया अगर मान लो हमें लैम्डा ए लिखना हो तो लैम्डा ए कैसे लिखेंगे, हर एक एलिमेंट में लैम्डा से मल्टीप्लाई कर देते बेटा, lambda A lambda B lambda C lambda two lambda three lambda lambda E lambda F lambda G. ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? तो यार अगर हमें कभी भी किसी भी कांस्टेंट से किसी भी मैट्रिक्स में अगर हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो वो बेसिकली क्या होगा, हर एक नंबर में मल्टीप्लाई कर देते हैं बेटा उसको, ठीक। और यार यहां पर ऑर्डर तो हमारा सेम ही रहता है, आप सभी बच्चों को अच्छे से क्लियर है, ठीक है यार। अब यहां से सेम इसी का उल्टा, अब मान लो अगर हमें कॉमन निकालना है किसी भी मैट्रिक्स से तो कॉमन कैसे निकालते हैं? जैसे मान लो यहां पर हमारे पास एक मैट्रिक्स लिखता हूं two four six eight ten twelve है ना, एटीन ट्वेंटी थर्टी, ठीक, ये एटीन है, ये थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, ठीक। अब इसमें से मान लो अगर हमारे को कॉमन निकालना है तो बेटा मैट्रिक्स में जब कॉमन हम निकालते हैं ना तो वो हर एक नंबर में से कॉमन निकलेगा। तो आप सभी बच्चे ये चीज ध्यान रखना कि अगर हम यहां से दो कॉमन निकाल रहे हैं तो वो हर एक नंबर में से कॉमन निकलना चाहिए। अगर यहां से कॉमन निकलेगा वन, यहां से निकालोगे दो, यहां पर हो जाएगा तीन, फोर, फाइव, सिक्स, नाइन, टेन, फिफ्टीन, ठीक है। तो यहां से बेटा कभी कभी भी किसी भी मैट्रिक्स से अगर हम कॉमन निकालते हैं, <clears throat> जैसे मल्टीप्लाई आप करते हो तो हर नंबर में मल्टीप्लाई होता है, तो कॉमन भी आप जब निकालते हो तो हर नंबर में से आपका कॉमन निकलता है।
ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? हाँ या ना जल्दी से मुझे बता दो एक बार फटाफट। कोई भी डाउट यार किसी भी बच्चे को आई थिंक बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अगले पे आते हैं मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू मैट्रिक्स। अच्छा आ, ये हम लोग कर चुके हैं, इसको इसको हम लोग कर चुके हैं, ठीक है। तो यहां से आ जाओ जल्दी से, positive integral power of a matrix. बेटा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मान लो हमारे पास ए जो है एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, if A is a square matrix, है ना, देन भैया अगर कहीं पर ए स्क्वायर निकालना है तो आप ए को दो बार गुणा कर लो। अगर मान लो ए क्यूब निकालना है तो आप इसको ए को तीन बार मल्टीप्लाई कर सकते हो, या ए स्क्वायर इंटू ए लिख सकते हो, या ए इंटू ए स्क्वायर लिख सकते हो। अगर मान लो similarly a to the power n अगर इसी तरीके से निकालना है या a to the power four निकालना है तो आप यहां पर ए को चाहे चार बार ऐसे मल्टीप्लाई करो, चाहे a square into a square करो, चाहे ए क्यूब इंटू ए करो, चाहे ए इंटू ए क्यूब करो, या ठीक है, तो इस तरीके से आप कर सकते हो। मतलब आ, कैसे भी करके आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, लेकिन लेकिन कब, जब आपके पास एक ऐसा मैट्रिक्स हो sir, A should be square matrix. कैसा मैट्रिक्स होना चाहिए बेटा? स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए। आई थिंक सभी बच्चों को क्लियर है। तो सेम इसी तरीके से यार अगर हम a to the power n निकालना चाहें तो आराम से निकाल सकते हैं। ठीक है भैया, क्लियर है? ठीक है, कोई भी डाउट? लाइव क्लास नहीं ले रहे। यहां पर एक बच्चा कह रहा है सर लाइव क्लास नहीं ले रहे, आगे तुम खुद ही समझदार हो, है ना। हाँ ये तुमने सही बात बोली बेटा, <laughs> ये हमारा क्लोन ले रहा है <laughs> है ना। <laughs> यहाँ ये हमारी आत्मा ले रही है, हम नहीं ले रहे। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा था ना कि आत्मा अजर अमर है, है ना। हमारे हमारी हमारा शरीर कुछ नहीं है, हमारे शरीर के अंदर आत्मा है। ये मैं नहीं ले रहा हूं, मेरी आत्मा क्लास ले रही है। ठीक है बाबू, चलें आगे। <laughs> तो ये हो गया हमारे पास positive integral power of a matrix. ठीक, अब यहां पर जल्दी से आ जाओ फटाफट। <laughs> हाँ यहाँ पे यहाँ पे आ जाओ जल्दी से बेटा। रेस्ट हम करेंगे डिटर्मिनेंट के बाद, है ना, डिटर्मिनेंट के पहले नहीं। आ जाओ जल्दी से फटाफट। हाँ डर लगेगा तो क्या करोगे, भागोगे डर के आगे? <laughs> देखो बेटा ये जो लाइन लिखा रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है। इफ ए डॉट बी बराबर जीरो, अगर हमारे पास कहीं भी दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन जीरो है, इट डजंट मीन, यहां पर लिख लो, it doesn't mean, it doesn't mean that either A is equals to zero या B is equals to zero, है ना। अगर दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन अगर जीरो है तो इसका कतई मतलब नहीं है कि या तो ए जीरो होगा या तो बी जीरो होगा। ठीक है, ये आधी जनता इसमें गलती करती है, तो इस वजह से मैंने इसको लिखा है। ठीक है, चलें आगे।
<laughs> आई थिंक सभी बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर है। आ जाओ जल्दी से कुछ properties of the scalar multiplication देखते हैं। जैसे मान लो अगर हमारे पास कोई भी एक के कांस्टेंट है और ए और बी मैट्रिक्स है तो के इंटू ए प्लस बी क्या हो जाएगा, के ए प्लस के बी हो जाएगा, ठीक। अगर मान लो के और आई दोनों कांस्टेंट है, इसमें किसी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक बार के को ए के साथ, एक बार आई को ए के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हो, ठीक है बेटा, क्लियर। अच्छा, इसमें एक, एक स्टैंडर्ड और नोट डाउन कर लेना कि identity power to the power N, ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही होता है, यानी कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स को चाहे कितनी बार तुम गुणा कर दो वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा। या किसी भी मैट्रिक्स को अगर हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो बेसिकली सेम मैट्रिक्स आता है, ठीक। तो ये तीन प्रॉपर्टीज बेटा इसमें नोट डाउन कर लेना, ठीक है भैया। <laughs> आ जाओ जल्दी से फटाफट यार, देखो तुम लोग ना अच्छे से पढ़ो, एकदम मजा आ जाएगा तुम्हें, मैं सच में कह रहा हूँ। Properties of the addition of the matrix. एक बच्चा कह रहा है कि सर अगर, <laughs> अगर आप लाइव ले रहे हो तो लाइव क्लास में नाच के दिखाओ, ये, ये मुजरा बना रखा है क्लास को, है। <laughs> सर नाच के दिखाओ, ठुमका लगा के दिखाओ एक बार। सर अभी नहीं मजा आया सर, मतलब तुम अपने आप को ठाकुर साहब समझ रहे हो है ना, कि हम बैठे हैं स्क्रीन पे मूवी चल रही है, बसंती नाच एक बार गुंडों के सामने, है ना, बसंती समझ रखे हो तुम हमको, हैं? <laughs> नालायक। <laughs> आ जाओ जल्दी से। Properties of the addition of the two matrix, दो मैट्रिक्स के एडिशन की सारी की सारी प्रॉपर्टीज। सबसे पहली प्रॉपर्टी है कि भैया ए प्लस बी बराबर होता है बी प्लस ए के, यानी हम इसको क्या कह सकते हैं, दिस इज अ कॉम्यूटेटिव। ये एक ऐसी प्रॉपर्टी है, this is a commutative property, ठीक है, क्लियर। दूसरा, अगर मान लो कहीं पर A plus B plus C लिखा हुआ है तो ये लिख सकते हैं sir A plus B plus C, ये इसको क्या कहते हैं, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, है ना। <laughs> ये वही कह रहा हूं, मतलब सर आप ना, आप नाच के दिखाओ, <laughs> बसंती समझ रखा है तुमने। <laughs> बच्चा तुमसे मैं बा-, पंद्रह साल सीनियर हूं, तुमको पता है। <laughs> ठीक है, तो ये हो गई हमारे पास एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। अगली प्रॉपर्टी कौन सी है? <laughs> अगली प्रॉपर्टी कौन सी है? अगली प्रॉपर्टी ए प्लस बी बराबर अगर ए प्लस सी लिखा हुआ है तो बेटा यहां से हम ए को ए से काट सकते हैं, यानी कि बी बराबर हम सी लिख सकते हैं। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं कैंसिलेशन प्रॉपर्टी। क्या बोलते हैं? कैंसिलेशन प्रॉपर्टी बोलते हैं, ठीक है। तो कैंसिलेशन प्रॉपर्टी भी इसमें होल्ड करती है। अगला, ठीक है, अगर कहीं पर ए में अगर हम नल मैट्रिक्स जोड़ते हैं तो बेटा ये जीरो प्लस ए बराबर क्या आएगा, नल मैट्रिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो अगर ए में कभी भी नल मैट्रिक्स आप जोड़ोगे तो यही हमारे पास आ जाएगा, क्लियर। तो, अ, अच्छा, इसके अलावा ये सारा हो गया, और, और इसमें कोई बचा है क्या? आई थिंक कोई नहीं बचा है, है ना। <laughs> इतना बहुत है। <laughs> एक और लिख लो, ए, ए माइनस बी को आप कैसे लिखते हो, ए माइनस बी को, इसको आप लिख सकते हो ए प्लस माइनस बी, ठीक। तो ये छह प्रॉपर्टीज बेटा आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है, एकदम बेफिक्र रहो तुम, अभी सारी की सारी बेटा आएंगी। अब इसके अलावा properties of the multiplication of the two matrix की बात करते हैं। Properties of the multiplication of the two matrix, देखो A dot B does not is equals to B dot A, ये बेटा इन जनरली, इसको जरूर लिखना, इन जनरली है ना। देखो matrix multiplication in general not commutative होता है बेटा। जैसे मान लो आपके पास ना ये एक नंबर का सवाल पूछा जा सकता है बना के कि मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन क्या हमेशा कम्यूटेटिव होता है, क्या बोलोगे? नहीं, एकदम कतई गलत है, मतलब हमेशा कम्यूटेटिव नहीं होता। दूसरा बोले कि क्या मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन कभी कम्यूटेटिव नहीं हो सकता, तुम बोलोगे नहीं होता है, कभी कभार होता है। समझ आया? तो ये इन जनरल इस वजह से बेटा यहां पर लिख रखा है कि मतलब कभी कभार को ये कम्यूटेटिव होता भी है, कभी कभार को नहीं भी होता, ठीक। दूसरी प्रॉपर्टी है, अगर मान लो A dot B dot C लिखते हैं तो इसको हम एसोसिएटिव भी कर सकते हैं, A dot B dot C, तो ये जो है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी भी होती है बेटा ये, ठीक। तीसरी प्रॉपर्टी, अगर मान लो कहीं ए डॉट बी बराबर ए डॉट सी लिखा है तो इसका बिल्कुल मतलब ये बी बराबर सी नहीं होता बेटा, है ना। तो यहां पर cancellation law does not hold, यहां पर cancellation law does not hold, समझ आया? अब यहां पर एक आधा प्रॉपर्टी और लिख लेते हैं। जैसे मान लो अगर हमारे पास कोई भी कांस्टेंट है, है ना, जैसे मान लो यहां से A dot B plus C है, सारे के सारे मैट्रिक्स ही हैं, तो यहां पर आप ऑर्डर बदल नहीं सकते बेटा, A dot B plus A dot आप सी लिख लोगे, ठीक है, क्लियर, हाँ या ना। अगर मान लो यहां पर कोई एक लैम्डा है, यहां पर ए प्लस बी लिखा हुआ है, जहां पर लैम्डा कांस्टेंट है तो lambda A plus lambda B आप लिख सकते हो। तो इस तरीके से ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज को हम लिख सकते हैं, ठीक है, मतलब कोई जरूरी नहीं है। अब ये स-, देखो मेनली जो इंपॉर्टेंट है ना वो यही तीन है बेटा, है ना, जो आपसे सवाल पूछा जाता है यही तीन इंपॉर्टेंट है, बाकी सारा आप खुद ही जानते हो, बाकी सारों में ज्यादा अकल लगानी नहीं है, बस आराम से यही तीन तीन प्रॉपर्टीज को आपको ध्यान में रखना है, बस इतना बहुत है, ठीक है बाबू भैया। अब यार यहां पर हम आ जाते हैं सर ट्रांसपोज पे। सभी मेरे बच्चे जल्दी से एक बार फटाफट यार कमेंट सेक्शन में अग्नि जला के बता दो मजा आ रहा है कि नहीं, ठीक है, फटाफट सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में एक बार आग जला के बता दो मजा आ रहा है कि नहीं, ठीक है। आगे आ जाओ जल्दी से ट्रांसपोज में। सर इतना एनफ है एग्जाम के लिए जितना आप पढ़ा रहे हो? नहीं भैया इतना एनफ नहीं है, तुमको पढ़ना पड़ेगा पहले, है ना, तुम पढ़ोगे रिवाइज करोगे तब जाके एनफ बनेगा। अभी सबसे पहले तो तुम पढ़ो, कॉपी में लिखो, दिमाग लगाओ और उसके बाद रिवाइज करो, तब जाके एनफ बनेगा। समझ में आ रहा है? या तो <laughs> तुम अश्वत्थामा हो, जो बोल रहा हूं तुम्हारी आत्मा तक घुस जा रहा है एक ही बार में, फिर एनफ है, है ना। देखो मैं बहुत कड़वी सच्चाई बोल देता हूँ कई बार मुंह पे, तुमको पता नहीं है, जो बच्चे पहले से पढ़ते हैं उनको पता है, कई बार रोना आ जाता है, लेकिन बस तुम्हारा अंतिम दिन है, शुक्र मनाओ बच, बच्चा। आ जाओ जल्दी से ट्रांसपोज पे। ट्रांसपोज हम कैसे लिखते हैं? रो और कॉलम को इंटरचेंज कर देते हैं बेटा। जैसे मान लो अगर हमारे पास यहाँ पर एक मैट्रिक्स है A B C one two three E F G है ना, तो ये कितने कितने ऑर्डर का है sir? Three cross three three का है। तो अगर हम ए ट्रांसपोज लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं? जो यहाँ पर रो है ना इसको हम कॉलम बना देते हैं। तो यहाँ से क्या हो जाएगा? ए वन ई, जो दूसरा रो है इसको दूसरा कॉलम बी टू एफ, यहाँ से तीसरे रो को तीसरा कॉलम सी थ्री जी आ जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा सर थ्री क्रॉस थ्री। तो ये हो जाता है ट्रांसपोज, रो और कॉलम को हम इंटरचेंज कर देते हैं। बेटा यहां पर ना आपको कमेंट सेक्शन में देखो एक लिंक पिन कर रखा है, शाम को जो एमसीक्यू की क्लास होगी ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होगी, 20 नंबर का एमसीक्यू करेंगे हम लोग, है ना। तो शाम को हमारी क्लास 8 बजे होगी, तो सभी लोग जरूर बेटा रहना उस क्लास में। ए इज इक्वल टू देखो one two three A B C मान लो लिखा है। अब इसका ऑर्डर कितना है? इसका ऑर्डर है सर टू क्रॉस थ्री। तो अगर मान लो इसका ट्रांसपोज लिखें तो इसका ट्रांसपोज कैसे लिख सकते हैं? One two three A B C, ये लो। तो ये कितना हो गया? थ्री क्रॉस टू। यानी कहने का मतलब ये होता है ना कि यहां पर बेटा ऑर्डर हमारा चेंज हो जा रहा है। बिल्कुल पीडीएफ मिलेगी बेटा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, पीडीएफ आपको जरूर मिलेगी, है ना। सभी बच्चे यार टेलीग्राम ग्रुप बेटा जरूर ज्वाइन कर लेना, जितने बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो बेटा प्लीज आप जरूर ज्वाइन कर लो, है ना बाबू। यहां से देखो A is the this one, है ना। ए ट्रांसपोज आप कैसे बनाते हो? रो जो यहां पर पहला रो है आप इसको पहला कॉलम बना दोगे इसमें, तो इसको हम कहते हैं ट्रांसपोज। जो यहां पर दूसरा रो है दूसरा कॉलम बना दो। ये हो गई हमारी कहानी किसकी? ट्रांसपोज की कहानी हो गई, ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? हाँ या ना। अब यार इसके बाद हम लोग properties of the transpose matrix कहते हैं, आप करते हैं, ठीक है। सभी मेरे बच्चे यार जल्दी से एक बार फटाफट एक बार सेशन को शेयर करके आ जाओ फटाफट तुम लोग, है ना, जल्दी से यार जितने लोग देख रहे हो ना एक बार फटाफट सेशन को शेयर करो बेटा। यहाँ पर हमारे आ, हमारे बच्चे सारे के सारे होने चाहिए तभी मजा आएगा। प्रॉपर्टीज ऑफ द ट्रांसपोज, ठीक है। तो ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी, सबसे पहली प्रॉपर्टी ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज कितना होता है सर? ए होता है। दूसरी प्रॉपर्टी ए प्लस बी का ट्रांसपोज कितना होता है सर? ये होता है A transpose plus B transpose. अगर यहां पर माइनस है तो यहां पर आप माइनस लगा दोगे। तीसरी चीज है ए इंटू बी का ट्रांसपोज, ये भैया उल्टा हो जाता है, B transpose into A transpose. अगर मान लो यहीं पर मैं ए बी सी लिख देता हूं तो ये ये भी उल्टा C transpose B transpose into A transpose, ठीक है बेटा, क्लियर। और आई होप आप सभी लोगों ने पहले से कुछ पढ़ भी रखा होगा, तो मैं यहीं पर यह भी प्रॉपर्टी लिख देता हूं, डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर डिटर्मिनेंट ऑफ ए ट्रांसपोज भी होता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? हाँ या ना जल्दी से एक बार बता दो मुझे। तो ये सारी की सारी प्रॉपर्टीज किसकी है सर? ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी है। अब इसके बाद यार यहां पर सिमेट्रिक मैट्रिक्स हम पढ़ते हैं बेटा, तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स हम किसको कहते हैं सर? सिमेट्रिक मैट्रिक्स एक ऐसा मैट्रिक्स होता है कैसा, जिसका बी ट्रांसपोज बराबर बी के बराबर हो। यानी कि जैसे मान लो अगर हम यहां से बी बराबर लिख रहे हैं, यहां से मान लो For example A B C है ना, दिस इज अ बेसिकली एक ऐसा स्क्वायर मैट्रिक्स जिसका ट्रांसपोज क्या हो, ट्रांसपोज के बराबर हो। बेटा this is for class twelfth, ये cbse बोर्ड class 12th है ना। यहां पर जैसे मान लो आपके सामने वन है तो यहां पर वन हो, यहां पर टू है तो यहां पर टू हो, यहां पर थ्री है तो यहां पर थ्री हो। यानी यार कहने का मतलब ये है ना बेटा, जैसे ये रहा हमारे पास डायगोनल है ना, तो डायगोनल के दोनों साइड के एलिमेंट बराबर होने चाहिए, तो ऐसे मैट्रिक्स को हम सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहते हैं, समझ रहे हो। तो अगर डायगोनल के दोनों साइड के मैट्रिक्स, दोनों साइड के अगर एलिमेंट अगर बराबर है तो हम इसको क्या बोलेंगे, सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहते हैं। तो यार ऑब्वियस सी बात है कि अगर ये जैसे मान लो ये थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, अब अगर डायगोनल के दोनों साइड के एलिमेंट बराबर होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि जो बी का ट्रांसपोज होगा वो बी के बराबर ही हो जाएगा, तो बी ट्रांसपोज बराबर बी। तो ऐसे मैट्रिक्स को हम क्या बोलेंगे बेटा, सिमेट्रिक मैट्रिक्स। इसके बाद है यार skew symmetric matrix. Skew symmetric matrix में देखो हम कैसे बनाते हैं, जैसे b इज इक्वल टू, बेटा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की ना एक खास बात है, खास बात क्या है सभी बच्चे जरा कमेंट में एक बार लिख के बताओ, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की खास बात क्या है। सर प्लीज कोई बता दो कितने क्वेश्चन हो गए हैं। बेटा बहुत सवाल है, ये हमारा तीसरा चैप्टर चल रहा है और तीसरा भी खत्म होने वाला है, तुम एकदम बेफिक्र रहो, यहीं से पकड़ लो, आज बहुत सारे चैप्टर अभी करने हैं, ठीक है। सब समझ आ रहा है, बहुत बढ़िया, ग्रेट। हाँ तो अब जल्दी से मुझे एक बार बता दो फटाफट, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की एक खास बात है और वो खास बात क्या है, सारे के सारे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे। तो बेटा खास बात क्या है, खास बात यह है कि सबसे पहला तो ये स्क्वायर होना चाहिए, स्क्वायर तो सिमेट्रिक भी होता है, स्क्यू सिमेट्रिक भी होता है, लेकिन इसके जो डायगोनल के एलिमेंट है ना बाबू, ये सारे के सारे जीरो होते हैं, ये बहुत इसकी खास बात है, मतलब यही इसकी सबसे बड़ी पहचान है। तो सबसे बड़ी पहचान यह है कि इसके डायगोनल के एलिमेंट जीरो होने चाहिए। दूसरी सबसे बड़ी पहचान यह है कि मान लो अगर यहाँ वन लिखा है तो यहाँ पर माइनस वन, यहाँ पर मान लो दो है तो यहाँ माइनस टू, यहाँ पर मान लो तीन लिखा है तो यहाँ पर माइनस थ्री होना चाहिए। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जो डायगोनल के इधर उधर के नंबर है ना, ये दो के दोनों एक दूसरे के माइनस टाइम्स भी होने चाहिए। तो स्क्यू सिमेट्रिक की दो पहचान है। पहली पहचान स्क्वायर होना चाहिए, इस अगर वो स्क्वायर है तो फिर क्या देखोगे, डायगोनल के एलिमेंट देखो, क्या वो जीरो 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 है। अगर वो जीरो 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 है मोस्टली स्क्यू हो ही जाता है। अगर मान लो इनकेस नहीं है तो डायगोनल के ऊपर नीचे के एलिमेंट देखो, क्या वो दोनों एक दूसरे के माइनस टाइम्स है कि नहीं है, समझ आया। तो यहां से इसी वजह से हम क्या लिखते हैं कि B I J is equals to minus times B J I, समझ आ गया बेटा। तो और बी का ट्रांसपोज is equals to minus का बी, तो इस वजह से हम इसको ऐसे लिख देते हैं। अब यार यहां पर एक चीज लिखा है, सबसे पहले थ्योरम है कि कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स अगर एक रियल एलिमेंट रखता है तो बी प्लस बी का ट्रांसपोज एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता है, और बी माइनस बी ट्रांसपोज क्या होता है बेटा, एक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता है, ठीक है, क्लियर। तो इस थ्योरम को आपको ध्यान में रखना है कि अगर हमारे पास कोई भी एक स्क्वायर मैट्रिक्स है तो ये जो बी प्लस बी का ट्रांसपोज है ये कैसा होता है, this is a symmetric matrix. और जो बी माइनस बी का ट्रांसपोज है ये कैसा होता है, this is skew symmetric matrix.
अब जल्दी से मुझे एक बार को सभी बच्चे बताओगे कि आखिरकार इसकी प्रूफिंग आती है कि नहीं आपको। जल्दी से यार कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो मुझे, अगर नहीं आती तो मैं बता दूं, क्योंकि इसकी प्रूफिंग थोड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यार यहां से बेटा सबसे पहले आप देखो, अगर हम एक एक करके हम प्रूफ करते हैं, सबसे पहले हम यहां से ये प्रूफ करेंगे कि सर जो b का b प्लस b ट्रांसपोज है इज ए सिमेट्रिक मैट्रिक्स है ना। इसकी प्रूफिंग बहुत पूछी जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, है ना। यही मतलब बेसिकली ये प्रूफिंग तो क्या है, ये एक सवाल बना दिया जाता है कि prove that B plus B का transpose is a symmetric matrix, ऐसे सवाल बना देता है, या prove that B minus B का transpose is a skew symmetric matrix, ठीक है। तो बेटा यहां पर आप क्या करोगे, सबसे पहले हम इसको प्रूव कर रहे हैं कि बी प्लस बी का transpose is a symmetric matrix. तो यहां पर हम क्या करेंगे बाबू, लेट बी प्लस बी का ट्रांसपोज है ना, यहां से देखो कैसे लिखेंगे, बी प्लस बी ट्रांसपोज के पूरे का ट्रांसपोज करेंगे, है ना। तो अगर हम पूरे का ट्रांसपोज करेंगे तो कैसे करेंगे, ए प्लस बी का ट्रांसपोज लगाएंगे, तो ये हो जाएगा sir B transpose plus B transpose का ट्रांसपोज। हमने कैसे करा, यहां पर ये प्रॉपर्टी लगाई है, ए प्लस बी बराबर A transpose plus B transpose. सबसे पहले ये प्रॉपर्टी लगाई है ना। तो यहां पर ए की जगह पर B transpose plus B transpose का ट्रांसपोज। अब यहां से क्या हो जाएगा, बी ट्रांसपोज प्लस, अब बी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो इसकी जगह पर हम क्या ले सकते हैं, बी प्लस बी ट्रांसपोज, है ना। अब यहां से हमारे पास देखो कितना आ गया भैया, बी प्लस बी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज इज इक्वल्स टू कितना आ गया बेटा, दिस वन। तो अब यहां से आप क्या कह सकते हो कि किसी भी मैट्रिक्स का B plus B transpose is a symmetric matrix. यही तो होता है सिमेट्रिक मैट्रिक्स की डेफिनेशन कि अगर किसी भी मैट्रिक्स का अगर हम ट्रांसपोज लेते हैं और सेम मैट्रिक्स अगर लौट के आ जाए तो वो मैट्रिक्स कैसा होता है सर, इसको आ, कैसा होता है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता है, ठीक है बेटा। तो ये हमारी प्रूफिंग हो गई इस सवाल के एक हिस्से की। दूसरी प्रूफिंग है यहां पर कि सर जो b माइनस बी ट्रांसपोज है is a skew symmetric matrix. कैसा, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। तो अगर यार ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो हम क्या करेंगे, अगेन वही काम करेंगे कि b माइनस बी का ट्रांसपोज क्या करोगे बेटा, ट्रांसपोज ले लो इसका। तो let b minus B transpose का ट्रांसपोज, तो यहां पर again a minus A plus B के ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी लगाएंगे। तो बेटा यहां से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा b transpose minus B transpose का ट्रांसपोज। तो ये हो जाएगा हमारे पास देखो b transpose minus B transpose का ट्रांसपोज कितना हो जाता है भैया, बी होता है। तो यहां पर लिख देता हूं बी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज कितना होता है, बी होता है। तो यार यहां से हमारे पास देखो कितना आ गया बाबू, b माइनस बी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज इज इक्वल टू, यहां से आप माइनस को कॉमन ले लो तो ये आ गया b माइनस बी ट्रांसपोज, यही आ गया। तो यार यहां से बेटा हम बहुत आराम से आ, क्या कह सकते हैं, यहां से हम क्या कह सकते हैं, hence b minus B transpose is a skew symmetric matrix. समझ आया सभी को? हाँ या ना? ये कैसा मैट्रिक्स हो जाएगा sir? This is a skew symmetric matrix. I think यार सभी बच्चों को अच्छी तरीके से एकदम क्रिस्टल क्लियर है ना। तो हमने यहाँ पर करा क्या, हमने देखो यहाँ से ए, आ, सबसे पहला काम, अगर हमें मान लो कहीं पर सिमेट्रिक प्रूफ करना है या स्क्यू सिमेट्रिक प्रूफ करना है तो आप उस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज ले लो। अगर सेम मैट्रिक्स आ जाए, जैसे यहाँ पर हमने क्या करा, बी प्लस बी का ट्रांसपोज लिया, सेम मैट्रिक्स यही लौट के आ गया, तो ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। अगर यहाँ पर हमने ट्रांसपोज लिया, माइनस टाइम सेम मैट्रिक्स आ जाए, तो ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। ठीक है बेटा, सभी बच्चों को एकदम क्रिस्टल क्लियर है यार। अगर क्लियर है तो एक बार सारे के सारे एक बार कमेंट सेक्शन में येलो हार्ट और ओपी लगा के एक बार जल्दी से फायर इमोजी लगाओ यार फटाफट। ठीक है, अग्नि नहीं जल रही, जल्दी से बेटा, जल्दी से फटाफट। ठीक है भैया, आगे चलें, नेक्स्ट नेक्स्ट जल्दी से देख लो एक बार फटाफट। कह रहे हैं any square matrix can be express as the sum of skew symmetric matrix and the symmetric matrix. बेटा यहां पर अगर हमारे पास कोई भी अगर एक मैट्रिक्स है, उसको हम सिमेट्रिक मैट्रिक्स, देखो b प्लस बी का ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, this is a symmetric matrix, और b माइनस बी ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, this is a skew symmetric matrix. तो और यहां से b बराबर दिस वन। ठीक है बेटा, क्लियर है। तो किसी भी मैट्रिक्स को हम sum of the symmetric and sum of the skew symmetric matrix के फॉर्मेट में लिख सकते हैं। ठीक है बेटा, क्लियर है। तो यहां से देखो, अब सिंपल सा चीज है बेटा कि किसी भी मैट्रिक्स को हम कैसे लिख सकते हैं, देखो b प्लस है ना, जैसे अगर मान लो b बराबर लिखना है तो यहां से हाफ लगाओ, यहां से b plus b transpose plus b minus b transpose, ऐसे आप लिख सकते हो कि नहीं? क्यों? क्योंकि देखो यहां से ये ये कट जाएगा तो बचेगा टू बी, तो टू से टू कट जाएगा, आ जाएगा बी, है कि नहीं? तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो बेटा कि किसी भी मैट्रिक्स को आप यहां पर सिमेट्रिक मैट्रिक्स, अभी हमने प्रूव करा था कि b प्लस बी ट्रांसपोज क्या होता है सिमेट्रिक, और b माइनस बी ट्रांसपोज क्या होता है स्क्यू सिमेट्रिक। तो किसी भी मैट्रिक्स को हम sum of the symmetric and sum of the skew symmetric matrix हम लिख सकते हैं। ठीक है बेटा, क्लियर है, आगे चलते हैं। इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स, सभी मेरे बच्चे अच्छी तरीके से यहां पर इनवर्स की सबसे पहले तो हम डेफिनेशन लिख लेते हैं। लिखो if A and B are non singular matrix satisfying, satisfying the condition ए डॉट बी बराबर B dot A is equals to I, then A inverse is equals to B and B का इनवर्स क्या हो जाएगा सर, ए हो जाएगा। ठीक है भैया, क्लियर। तो ये इनवर्स मैट्रिक्स की डेफिनेशन होती है। ठीक है, ये इनवर्स मैट्रिक्स की डेफिनेशन होती है कि अगर ए और बी दो नॉन सिंगुलर स्क्वायर मैट्रिक्स है, है ना, नॉन सिंगुलर स्क्वायर भी लिख लो यहाँ पे, नॉन सिंगुलर स्क्वायर मैट्रिक्स है, कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं कौन सी, ए डॉट बी बराबर बी डॉट ए बराबर आई, तो ए का इनवर्स बी हो जाएगा, बी का इनवर्स क्या हो जाएगा बेटा, ए हो जाएगा। ठीक है यार, आई थिंक सभी मेरे बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर है। यार अब आ जाते हैं बच्चों यहाँ पर प्रॉपर्टीज ऑफ द इनवर्स पे। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी है कि ए इनवर्स का इनवर्स बराबर ए होता है। दूसरी प्रॉपर्टी ये है कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स का इनवर्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है। ठीक, तीसरी प्रॉपर्टी ये है कि ए इंटू ए इनवर्स बराबर आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है, बराबर ए इनवर्स इंटू ए लिख सकते हैं हम। ठीक, तो ये तीन property for the time being आप इसको लिख सकते हो अपनी कॉपी में। बाकी अभी इनवर्स मैट्रिक्स आपको आगे पढ़ाऊंगा। One one, one and two chapter हो गया, बिल्कुल बेटा वन एंड टू चैप्टर हो गया जिसको आपने मिस कर दिया। ठीक है, क्लियर। अब यार इन पर बेस्ड हम लोग सवाल करने वाले बच्चों, जल्दी से आ जाओ। सबसे पहला क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन करेंगे हम लोग इस पर। ठीक है, तो क्या हाल चाल है भाई सभी को? मैट्रिक्स का कितना नंबर है? मैट्रिक्स का पांच नंबर है बेटा। ठीक है। <laughs> तो यार एक बार सभी बच्चे सेशन को जबरदस्त तरीके से शेयर करो। तो मैट्रिक्स की पूजा होती है खत्म, अब हम करेंगे प्रसाद का वितरण। ठीक है, अब हम करेंगे प्रसाद का वितरण। मैंने तुम्हें क्या बोला, देखो अभी तीन घंटे हुए ना, हमने तीन चैप्टर निपटा दिए। तो बेटा हम एक अपनी अच्छी स्पीड में कर रहे हैं। तुमको क्या लग रहा है कि ये मैथ आधे आधे घंटे के चैप्टर है, हैं? <laughs> फिर क्या बोलोगे बाद में, शशांक सर सवाल मैच नहीं करे, तुमने पढ़ाया नहीं। जब ढंग से पढ़ाते हैं तो ढंग से पढ़ो, तुम ढंग से पढ़ाने वालों की इज्जत कहाँ करते हो यार, दिक्कत तो यही है, हमको पढ़ना ही नहीं है। <laughs> समझ रहे हो, जो ढंग से पढ़ाता है तुम इज्जत नहीं करते, दिक्कत तो यही है। अब एक एक अक्षर लिख लिख के पढ़ा रहा हूँ, चाहो तो अपनी कॉपी में नोट करो उसको, अच्छे से लिखो, बार बार रिवाइज करो, बाद में तुम ढूंढोगे पीडीएफ कहाँ है, पीडीएफ से तुम पढ़ लोगे, तीन सौ पेज की पीडीएफ है, पढ़ लोगे। अगर खुद की कॉपी में नहीं होगा कहाँ से रिवाइज करोगे लास्ट टाइम पे। मैं बहुत कड़वा बोल देता हूँ कई बार को, तुम्हें चुभ सकता है, लेकिन मैं हकीकत बोलता हूँ बाबू, समझो बात को, समझ में आया? हकीकत बोलने वाले इंसान ही हमेशा जेन्युइन होते हैं, आप ये बात समझो। तीन सौ पेज की पीडीएफ है, मुझे बताओ कि स्क्रॉल करके रिवाइज कर लोगे? दूंगा मैं, ऐसी बात नहीं है, मैं रख के क्या करूंगा उसको, दूंगा। लेकिन अगर खुद से लिखते, नोट्स बनता खुद का, कंसंट्रेशन बनता खुद का, फोकस बनता, अच्छे से अंदर इमेजिनेशन होती, मजा आता, है ना। <laughs> आज देखो कुछ बच्चे देखो इस सवाल का आंसर भी निकाल चुके हैं। यही चाहिए बेटा, यही चाहिए, यही चाहिए मुझे। हाँ आप जल्दी से मुझे बता दो एक बार फटाफट इसका आंसर कितना आ रहा है बेटा। तो यहाँ से ए हमारे पास देखो ये दे रखा है, तो ए स्क्वायर कितना हो जाएगा बाबू, थ्री फोर, और यहाँ से minus two minus two into three four minus two minus two. तो बेटा रो बाई कॉलम मल्टीप्लाई करेंगे ना, तो यहाँ से इसका रो उठाओ और यहाँ से कॉलम में मल्टीप्लाई करो, कितना आ जाएगा, ये लिख सकते हैं इसको नाइन माइनस एट। अब इसको इसमें मल्टीप्लाई करो तो थ्री टू जा माइनस सिक्स, और यहाँ से आ जाएगा कितना, minus two into minus two, ये हो जाएगा प्लस फोर। अब इसको उठाओ फोर इंटू थ्री, ये हो जाएगा ट्वेल्व माइनस एट, सही लिखा है ना, देख लेना। और यहाँ से हो जाएगा minus eight minus two into minus two कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस फोर, ठीक। तो यार यहाँ से नौ में से आठ घटाएंगे वन, छः में से चार घटाएंगे माइनस टू, बारह में से आठ घटा दो चार, यहाँ से आ गया माइनस का फोर। तो ए स्क्वायर तो हमारे पास ही आ गया, ठीक है, क्लियर। तो बेटा सभी लोग आंसर निकालो, है ना। तो यार यहाँ से A square is equals to K A minus two identity matrix है, है ना। गिवन that लिख लेना यहाँ पर, गिवन that. तो ए स्क्वायर की वैल्यू तो हमारे पास ही आ गई one four minus two minus four. बेटा सही लिखा है ना, एक बार कैलकुलेशन देख लो सभी लोग, सही लिखा है ना मैंने, एक बार कैलकुलेशन आप चेक कर लो। तो यहाँ से हो जाएगा के, और यहाँ पर ए मैट्रिक्स क्या है भैया, सवाल में दे रखा है आपको three four minus two minus two, है ना, minus two identity matrix one zero zero one, ठीक। तो बस अब इसको हमें सॉल्व करना है, सही लिखा है ना बेटा, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो बस अब यहां से आप इसको सॉल्व करो तो ये हो जाएगा थ्री के, और यहां से हो जाएगा माइनस टू के, सब में के मल्टीप्लाई होगा ना, क्योंकि किसी भी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते तो सारे एलिमेंट में होता है। तो यहां से हो जाएगा फोर के, ये हो जाएगा माइनस का टू के माइनस, इसमें करेंगे तो टू से मल्टीप्लाई कर दो, ये हो गया टू जीरो जीरो टू, ठीक। अब इसको दोबारा सॉल्व करो तो यहाँ से कितना हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट कर रहे हो ना, ये हो जाएगा थ्री के minus two minus two के माइनस जीरो, यहाँ से हो जाएगा फोर के माइनस जीरो, तो फोर के माइनस टू के माइनस माइनस टू, ठीक है भैया, क्लियर, बहुत बढ़िया, ग्रेट। तो बस अब दोनों को बेटा बराबर कर देते हैं, कहीं से भी कोई सा भी पकड़ लो आराम से, उसी को बराबर कर दो। तो यहां से वन को बराबर कर दे थ्री के माइनस टू के साथ में, है ना। तो यहां से वन को बराबर कर दो किसके साथ में, थ्री के माइनस टू के साथ में, तो के की वैल्यू आ जाएगी, कितनी आ गई, के की वैल्यू आ गई वन। तो यहां से हमारा आंसर कितना आ गया बेटा, के की value is equals to one, ठीक है भैया, क्लियर है सभी को, हाँ या ना। तो के की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, वन आ गया, बहुत बढ़िया, ग्रेट, एक्सीलेंट। और यार यहाँ पे बहुत सारे बच्चे सवाल को सॉल्व कर रहे हैं यार, बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है भैया, क्लियर है, कोई भी समस्या किसी को?
आई थिंक नहीं है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ठीक है बेटा, ये सवाल है हमारे सामने, है ना। देखो क्या कह रहा है, express the matrix as the sum of symmetric and skew symmetric matrix. इस टाइप के सवाल तुमसे पूछे जा सकते हैं। मतलब सवाल लेंथी है, लेकिन आपका अगर ऐसा सवाल बोला जाएगा तो ये पांच नंबर का क्वेश्चन है, समझ रहे हो। तो बेटा ये सवाल जो आएगा ना, ये फाइव मार्कर क्वेश्चन है कि आपको किसी भी मैट्रिक्स को sum of the symmetric and skew symmetric matrix में कन्वर्ट करना है। तो हम कैसे करते हैं, सिंस अ मैट्रिक्स, कैसे लिखोगे, अ मैट्रिक्स ए, इसको ए बोल देते हैं, can be expressed, can be expressed as sum of the symmetric, ऐसे लिखोगे ना, sum of the symmetric and skew symmetric matrix, and skew symmetric matrix. ठीक, कैसे, so that A is equal to one by two A plus A transpose plus A minus A transpose. ठीक है बेटा, क्लियर। तो बेसिकली हम इसमें करेंगे क्या, इसमें हम ये करेंगे कि A प्लस ए ट्रांसपोज निकालेंगे और A माइनस ए ट्रांसपोज निकालेंगे। बस इस तरीके से बना के हम लिख देंगे, हाफ ब्रैकेट में A plus A transpose plus A minus A transpose हम लिख देंगे। समझ में आया बेटा? तो यहां से हम क्या करेंगे सर, सबसे पहला काम A प्लस ए ट्रांसपोज हम लिखते हैं। तो यहां से A बराबर कितना दिया गया है, यहां पर लिखोगे गिवन दैट, यहां से लिखोगे given that A is equal to कितना दे रखा है भैया, this one three minus two minus four, three minus two minus five, minus one one two. ठीक, तो बेटा यहां से ए ट्रांसपोज कितना आ जाएगा, ए ट्रांसपोज है ना, तो बेटा यहां से ए ट्रांसपोज कैसे आएगा, three three minus one, three three minus one, minus two minus two one, ठीक, माइनस फोर माइनस फाइव टू, ये कितना आ गया सर, ए ट्रांसपोज आ गया। अब हमें कर, अब हमें निकालना क्या क्या है बच्चा, ए प्लस ए ट्रांसपोज और ए माइनस ए ट्रांसपोज हमें निकालना है। ठीक, तो बाबू यहां से ए प्लस ए ट्रांसपोज और ए माइनस ए ट्रांसपोज आप निकालो। तो यहां से सर सबसे पहला काम ए प्लस ए ट्रांसपोज हम निकालेंगे। अब इन दोनों मैट्रिक्स को हम जोड़ेंगे, तो कैसे जोड़ेंगे आप लिखोगे इसको बाकायदा, ठीक है। तो यहां से आप इसको एक लाइन लिख लेना यार अपनी मतलब एग्जामिनर को दिखाने के लिए, three three minus one minus two minus two, क्योंकि पांच नंबर का सवाल आएगा ये, माइनस फोर माइनस फाइव और ये हो गया टू, प्लस यहां से three minus two minus four, three minus two minus five, minus one one two. ठीक बेटा, क्योंकि सब्जेक्टिव पेपर है, आंसर रिप्रेजेंटेशन बहुत मैटर करता है, तो आपको एक एक चीजें लिखनी पड़ेगी, अदरवाइज तो मैं डायरेक्ट भी लिख देता, कोई दिक्कत नहीं है, आपको पता है। लेकिन अब ये सब्जेक्टिव पेपर है तो हमें लिखना पड़ेगा, समझ रहे हो। तो अगर मैं यहाँ से ए प्लस ए ट्रांसपोज लिखता हूँ तो ए प्लस ए ट्रांसपोज यहाँ से कितना आ जाएगा, थोड़ा सा मैं छोटा लिख रहा हूँ नीचे सो that पेज नहीं बदलना पड़े, तो तीन तीन हो जाएगा छः, तीन में से दो घटाओगे एक, माइनस वन माइनस फोर हो जाएगा माइनस का फाइव। बेटा प्लीज आप वेरीफाई करो, सारे के सारे बच्चे वेरीफाई करो मैं सही लिख रहा हूँ क्या। माइनस टू प्लस थ्री ये हो जाएगा one, minus two minus two हो जाएगा minus four, one minus five हो जाएगा minus four, minus four minus one हो जाएगा माइनस का फाइव, माइनस फाइव प्लस वन हो जाएगा माइनस फोर और टू प्लस टू आ जाएगा फोर। क्या यही आ रहा है? सभी बच्चे एक बार वेरीफाई करो, ठीक। तो तीन तीन छः, तीन में से दो घटाएंगे एक, minus one minus four minus five, minus two plus three one, minus four, I think सही है सब, है ना, माइनस फोर, ठीक है, आई थिंक बेटा सही है, ठीक है, क्लियर है सभी को, हाँ या ना। तो ए प्लस ए ट्रांसपोज हमने निकाल लिया। अब क्या करेंगे बेटा, अब हम सेम इसी तरीके से ए माइनस ए ट्रांसपोज को भी हम निकालेंगे, है ना। तो सेम इसी तरीके से हम ए माइनस ए ट्रांसपोज को भी निकालेंगे। तो सभी मेरे बच्चे जरा कैलकुलेट करो फटाफट। तो यहां से मैं कुछ इसको मिटा रहा हूं, है ना, ये आपके नोट्स में रहेगा तो एकदम बेफिक्र रहना, है ना। तो यहां से ए माइनस ए ट्रांसपोज हम निकालेंगे, ठीक है भैया। अब यहां से क्या कैलकुलेट करोगे, now A minus A transpose बराबर, अब ए तो यही रहा, three three minus one minus two minus two one minus four minus five two, minus A transpose ये रहा, इसको लिख देते हैं three three minus one minus two minus two one minus four minus five two, ठीक है भैया, क्लियर। तो बेटा यहां से A minus A transpose matrix अब आप निकालो, तो तीन में से तीन घटाएंगे तो आ गया जीरो, थ्री में से टू अगर घटा रहा है बेटा तो ये माइनस माइनस प्लस टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा five, minus one plus four तो कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, माइनस टू माइनस थ्री कितना हो गया, माइनस फाइव हो गया। या तो एक लाइन और लिख देता हूं तुम्हारे लिए। तो बेटा जब माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो अगर यहां पर प्लस लगाओगे तो ये माइनस हर जगह मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो तीन तीन minus one minus two minus two one minus four minus four two, यहां पर मैं प्लस का साइन लगा रहा हूं। अब इस माइनस को आप हर एलिमेंट में मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि माइनस वन हर जगह पर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये हो गया four minus three two five, ये हो गया वन माइनस वन माइनस का टू। इसी तरीके से कर लोगे ना, one minus one minus two, तो बस अब इन दोनों को ऐड कर दो, तो तीन में से तीन घटाओगे जीरो, तीन दो पाँच, चार में से एक घटाओगे तीन, बेटा क्रॉस चेक कर लेना, ये आ जाएगा zero five one six minus three five minus six, ये आ गया जीरो। यही आ रहा है क्या, देख लो एक बार फटाफट, ठीक। अच्छा एक चीज आपको और बताता हूं बेटा, आप ना इसको क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हो, देखो कि सही है कि नहीं ना, आप इसको अपने मर्जी से क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हो। देखो क्योंकि ए माइनस ए ट्रांसपोज कैसा मैट्रिक्स होगा, इसको सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगा, तो आप देख सकते हो कि इसके डायगोनल के एलिमेंट जीरो आ गए, यहाँ पर पांच माइनस पांच माइनस तीन तीन छह माइनस छह, यानी कि जो आया है सब सही है। समझ आया? तो ऐसे आप क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हो ड्यूरिंग द एग्जाम। यहां पर आप देखो सिक्स फोर माइनस फोर, ठीक, तो यहां पर भी आप डायगोनल के दोनों साइड के एलिमेंट आप देख लो, अगर से सही आ रहा है तो अच्छी बात है। तो बेटा, अ, one one minus five minus five minus four minus four, यानी कि ये भी हमारा सही मैट्रिक्स है। समझ में आया? तो दो का दोनों हमारा करेक्ट है।
ठीक है भैया, क्लियर है सभी को, हाँ या ना? तो बस अब हम इन दोनों को बेटा जोड़ देते हैं, है ना। तो बेसिकली अब कुछ करना नहीं है, अब हमें सिर्फ और सिर्फ हमें रिप्रेजेंट करना है, है ना, इस फॉर्मेट में कि अब यहां पर आप लिखोगे, क्या लिखोगे, hence we can represent, we can represent A is equals to one by two times A plus A transpose plus A minus A transpose. ठीक है बाबू, तो यहां से A is equal to one by two. अब यहां से आप बेटा सबसे पहले वो पीछे वाला मैट्रिक्स आप लिखोगे, है ना, तो यहां पर इनफैक्ट ये वाला ब्रैकेट लगा लेते हैं वन बाई टू। अब यहां से ये पीछे वाला मैट्रिक्स लिख लो प्लस ये वाला मैट्रिक्स लिख लो, बस यही हमारा रिप्रेजेंटेशन है। समझ में आया? यही हमारा बेटा आंसर है। ठीक, तो यही हमारा आंसर है, यही आपसे सवाल में बोलता है। तो ये पांच नंबर का सवाल आएगा, मतलब सवाल में अकल लगानी नहीं है, बिल्कुल भी सवाल में अकल नहीं लगाना। तो बस आपको करना है क्या है, ए प्लस ए ट्रांसपोज यहां लिखोगे, ए माइनस ए ट्रांसपोज यहां पर लिख लोगे, बस यही तुम्हारा रिप्रेजेंटेशन है। समझ आया? तो तुम्हारे पांच नंबर एकदम पक्के हो गया ना सबसे। किसी भी बच्चे को कोई भी दिक्कत I think नहीं है यार, सभी को कोई भी समस्या नहीं है। चलें आगे। तो बेटा जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो, प्लीज यार सेशन को जरूर शेयर करो, क्योंकि देखो मैं तुम्हारे लिए क्वालिटी पर फोकस कर रहा हूं, not the quantity. समझ रहे हो? मैं चाहता तो भगा होगा के कुछ भी कर सकता था यार, लेकिन तुम्हारे को एकदम बाकायदा मैं टाइम दे के आंसर रिप्रेजेंटेशन सिखा सिखा के मैं तुम्हें करा रहा हूं, समझ रहे हो? आ जाओ जल्दी से सवाल करते हैं। ये सवाल भी बेटा पीवाईक्यूज है, ये सवाल पहले से पूछा जा चुका है, है ना। ये क्वेश्चन भी अगर आएगा तो मतलब आप ऐसा समझ सकते हो कि ये भी हमारा कम से कम मतलब थ्री मार्कर क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, मतलब ये तीन नंबर का क्वेश्चन तो आएगा ही मिनिमम। तो बेटा यहां से आपको ए दे रखा है, आपको वेरीफाई करना है कि A plus A transpose is a symmetric matrix. तो भैया यहां पर क्या लिखोगे सर, गिवन that, यहां पर लिखोगे पेपर में सॉल्यूशन, गिवन that क्या दिया गया भैया, A is equals to one six five seven. तो बेटा ए ट्रांसपोज आप क्या लिख लोगे, ए ट्रांसपोज हो जाएगा वन फाइव सिक्स सेवन, है ना। यहां से जो पहला रो है ये कॉलम बन गया, जो दूसरा रो है ये दूसरा कॉलम बन गया। अब यहां से sir A plus A transpose हम निकालेंगे तो कैसे निकालोगे, one five six seven plus A transpose लिख लो वन फाइव सिक्स सेवन। तो बेटा यहां से ए प्लस ए ट्रांसपोज हमारे पास कितना आ गया, ये आ गया one plus one two five eleven eleven fourteen. ठीक है, क्लियर। तो यहां पर आप देख सकते हो कि डायगोनल के अलोंग दो के दोनों नंबर बराबर है, है ना। तो यहां से आप लिखोगे क्या, यहां पर लिखोगे since A, uh, since A plus A transpose is equals to two eleven eleven fourteen, so that A plus A का transpose is a symmetric matrix. ये कैसा मैट्रिक्स है? This is a symmetric matrix. बेटा तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा, आपको बाकायदा आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी, समझ रहे हो, बाकायदा आंसर राइटिंग करने, करनी पड़ेगी, ठीक। तो ये हमारा हो गया पहला वाला ऑप्शन का सुंदर सा आंसर, ठीक। अब यहां से यार दूसरे वाले ऑप्शन को भी चेक करो सेम इसी तरीके से। तो दूसरे में क्या निकालना है बाबू, ए माइनस ए ट्रांसपोज निकालना है। तो ए तो हमारे पास ये आ गया वन सिक्स फाइव सेवन माइनस, अब तुम्हें पता है देखो सब्जेक्टिव पेपर में ना फालतू की बखैती करनी पड़ती है, ऑब्जेक्टिव होता तो यही बस एक सेकंड में हम कर लेते हैं <laughs> समझ रहे हो, लेकिन अब सब्जेक्टिव है तो करनी पड़ेगी भाई, क्या कर सकते हैं। तो वन माइनस वन जीरो, पाँच में से छः घटाओगे माइनस वन, छः में से पाँच घटाओगे माइनस वन, छः में से पाँच घटाएंगे तो प्लस वन आएगा, सात में से सात घटाएंगे तो जीरो आ गया। तो यार यहाँ से ए माइनस ए ट्रांसपोज क्या आ गया, दिस वन। तो अब यहाँ पर डायगोनल के देखो एलिमेंट क्या है, जीरो है, डायगोनल के एलिमेंट जीरो, ये प्लस वन और ये माइनस वन। तो यहां से क्या लिखोगे, hence A minus A transpose is a skew symmetric matrix. समझ में आ गया बाबू भैया, हाँ या ना, जल्दी से बता दो फटाफट, एकदम क्रिस्टल क्लियर है बेटा सभी बच्चे यार। एक बार सर ए को एट, नहीं नहीं बाबू, नहीं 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 नहीं, इसमें तुम्हें पता है, इसमें ऐसे नहीं करना, इसमें ऐसे नहीं करना, ये तुम्हारे को इस मैट्रिक्स से वेरीफाई करना है, समझ रहे हो। इसमें ऐसे नहीं करना हमें कि ए प्लस ए ट्रांसपोज को सिमेट्रिक मैट्रिक्स हम ऐसे प्रूव कर रहे हैं कि इसका ट्रांसपोज लेके, ऐसे नहीं करना इसमें। इसमें तुम्हारे सामने एक मैट्रिक्स ये दे रखा है तो उसके हिसाब से तुम्हें करना है, समझ रहे हो। ठीक है भैया, क्लियर है सभी को, हाँ या ना जल्दी से बता दो बेटा एक बार फटाफट, कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को बेटा प्लीज, जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो यार एक बार सेशन को यार जम के शेयर करो बेटा, है ना। जितने भी लोग आप सभी लोग देख रहे हो एक बार सेशन को जम के शेयर करो यार। हमारे देखो थाउजेंड, थाउजेंड अपने बच्चे होने चाहिए हर हालत में यहाँ पे, है ना। इतना, इतना शेयर करो फटाफट, जल्दी से एक बार लग जाओ, है ना, एक मिनट का टाइम लो, आ जाओ जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन यार, ये सवाल जरा देखो बेटा, है ना। अब ये सवाल जो है ना, अब इस सवाल को अगर मैं तुम्हें ऑब्जेक्टिव मेथड से सिखाता तो तुम्हें कुछ और सिखाता। अब ये सब्जेक्टिव मेथड का सवाल है। अब सब्जेक्टिव मेथड में ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, अच्छा सवाल है, बकैती वाला सवाल है। अब अगर यही हम ऑब्जेक्टिव मेथड से करते तो दोनों साइड एक्स हम इस मैट्रिक्स के इनवर्स से मल्टीप्लाई करते थे, लेकिन अब ये है रहा सब्जेक्टिव सवाल, हमें दिखाना है बोर्ड को, हम कैसे दिखाएंगे, है ना, कैसे दिखाएंगे। यहां पर देखो इसका बेटा ऑर्डर कितना है, इसका ऑर्डर है हमारा टू क्रॉस थ्री का, ठीक। देखो सवाल करने का तरीका देखो, ये क्या है, टू क्रॉस थ्री है, ये कितना है भैया, ये भी सर टू क्रॉस थ्री है, ये भी कितना है, ये भी हमारा टू क्रॉस थ्री है, दो रो तीन कॉलम है। अब सबसे पहले तो एक्स को बताओ कि एक्स क्या होगा, सबसे पहले तो एक्स का ऑर्डर बताओ, देखो थोड़ा सा सोचना पड़ेगा बेटा, इसमें क्या है, जो आउटकम का मैट्रिक्स है ये टू क्रॉस थ्री आ रहा है, है ना। तो यहां से और ये टू क्रॉस थ्री है तो इसका जो नंबर ऑफ रो है ये कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। अरे टू आएगा कि नहीं? अब मुझे तुम कॉलम सोच के बताओ कि आखिरकार इसका कॉलम कितना हो जाए। अरे वाह, आंसर आ गया यार, क्या बात है। काफी सारे बच्चे यहां पर रिप्लाई भी कर रहे हैं, ग्रेट ग्रेट बेटा, एक्सेलेंट। यहां पर यश वैद्य, बहुत बढ़िया बेटा यश, ग्रेट एक्सेलेंट। और शिवम ने भी बताया, माइंड ब्लोइंग। बस दो बच्चे, आकांक्षा ग्रेट, तो बेटा अमीषा, तो जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो बेटा, सबसे पहला काम आपको यह पकड़ना पड़ेगा कि आखिरकार इसका ऑर्डर कितना है। तो I think सभी बच्चों को समझ आ गया कि बेटा इसका ऑर्डर कितना है, टू क्रॉस टू है। अब अगर ये टू क्रॉस टू है तो हम इसके ऑर्डर को मान लेते हैं कि ये रहा ए, ये रहा बी और ये रहा सी, ये रहा डी। अब इस सवाल में देखो पूरा मिला के हमें करनी है बकैती, है ना। अब यहां से इसको मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ में, फिर दोनों साइड हम कंपैरिजन करेंगे। तो करो जल्दी से फटाफट। तो यहां से ये हो गया A C B D into one two three four five six. देखो कितना गंदा क्वेश्चन है ना। <laughs> Minus seven minus eight minus nine two four six. मैं थोड़ा सा हिंट देके आपको छोड़ देता हूं, तो आराम से करना यार इसको। अब बेटा यहां से रो बाई कॉलम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ए प्लस फोर बी। अब इसको इसमें मल्टीप्लाई करो, कितना हो जाएगा, two A plus five B. अब इसको इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा, three A plus six B, है ना। अब सी डी को उठाओ तो ये हो जाएगा सी प्लस फोर डी। अब इसको इसमें उठाओ, two C plus five D. अब इसको इसमें करो, ये आ जाएगा कितना, three C plus six D बराबर। यहां से कितना भैया, minus seven two minus eight four minus nine six. प्रेम से बोलेंगे वाह वाह मजा आ रहा है कि नहीं, जल्दी से हाँ या ना यार, जल्दी से बता दो फटाफट। ठीक है बेटा, अब क्या करेंगे सर, दोनों साइड हम कंपैरिजन कर देंगे। क्या करेंगे, कंपैरिजन कर देंगे। तो यहां से बन जाएगी हमारे पास इक्वेशन, बनाओ। तो यहां से a प्लस फोर बी बराबर कितना है भैया, ये है सर माइनस का सेवन। तो a plus four B is equals to minus का seven, equation number one. Similarly two A plus five B बराबर कितना है बाबू, माइनस का एट है। तो two A plus five B is equals to minus का एट है, इक्वेशन नंबर टू। तुम्हें बोल रखा है ना कि सब करा दूंगा, देखो जितना मैं तुम्हें करा रहा हूं ना सब करते जाओ, मजा आ जाएगा। यहां से three A plus six B बराबर कितना है बेटा, सिक्स बी बराबर कितना है, माइनस का नाइन है ना। तो यार अब तीन इक्वेशन है, दो अननोन है, कोई सा भी बेटा दो सॉल्व करके आराम से आप ए और बी की वैल्यू को निकाल सकते हो, है ना। तो यहां से ए को निकाल लो, बी को निकाल लो, निकाल लोगे कि नहीं, हाँ या ना।
निकाल लोगे बेटा? फटाफट जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दो एक बार, निकाल लोगे कि नहीं? हाँ या ना। सिमिलरली यार c प्लस फोर डी बराबर कितना है बेटा? टू हो गया। तो यहाँ से c plus four d is equals to कितना है? टू है। Two c plus five d यहाँ से कितना हो जाएगा बाबू? फोर हो जाएगा। तो यहाँ से कितना हो गया? Two c plus five d is equals to कितना हो गया? फोर। तो बस अब इसी को सॉल्व कर लो आराम से, और यहाँ से three c plus six d is equal to कितना आ गया? सिक्स आ गया। तो यहाँ से आपको c की वैल्यू और d की वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। बस बेटा ए बी सी डी की वैल्यू को उठा के क्या करोगे, यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर देना, यही तुम्हारा आंसर आ जाएगा। तो अब जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो एक बार फटाफट, कर लोगे कि नहीं यार? किसी को कोई डाउट है इस सवाल में? आप जल्दी से मुझे बता दो कर लोगे कि नहीं। अगर कर पाओ तो मैं यहीं पे छोड़ देता हूं, अगले सवाल को करता है, नहीं कर पाओ तो भैया निकाल लेते हैं। ठीक है बेटा, एक बार जल्दी से मुझे बता दो फटाफट। ठीक है बाबू, तो अगर तुमसे हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं होता यहां पर देखो आंसर भी आ गया, क्या बात है, अलंकर भार्गव, क्या बात है बेटा। ए की वैल्यू वन और बी की वैल्यू टू आ रही है, अरे वाह क्या बात। हाँ तो ए, ए और बी की वैल्यू कितनी आ रही है बेटा? <laughs> ठीक है, तो कर लोगे ना, आई थिंक, आई थिंक कर लोगे, है ना, क्योंकि बेटा दो इक्वेशन को सॉल्व करना है, सिंपल सा काम। तो चलो एक को सॉल्व भी कर देता हूं मैं यहाँ पे। तो यहां से देखो क्या लिखा है, two a plus five b is equals to minus eight है ना। तो एक काम करो कि पहले वाले इक्वेशन में ना इसमें दो से गुणा कर दो बेटा, तो अब या, और उसके बाद घटा दो। तो इसमें अगर दो से मल्टीप्लाई करोगे two a plus eight b is equal to minus का फोर्टीन। अब दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो सब्ट्रैक्ट करोगे कट जाएगा, तो आठ में से पांच घटा दो, minus three b is equal to fourteen में से आठ घटा दो, कितना आएगा सिक्स। तो बी की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का टू। आई थिंक यही बोल रहा था ये बच्चा, बी की वैल्यू कितनी आ रही है, बी की वैल्यू माइनस टू आ रहा है। एक्सीलेंट बेटा, ग्रेट। तो बी की वैल्यू माइनस टू उठा के आप यहां पर किसी में सब्सटीट्यूट कर दो, तो a plus four b is equal to minus seven, तो यहां पर बी की वैल्यू माइनस टू पुट कर दो, तो a minus eight is equal to minus seven, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई बच्चा, वन आ गई। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। <laughs> ठीक है, टू क्रॉस टू कैसे आया बेटा, क्योंकि यहां पर ऑर्डर हमें देखना है। जो ये वाला मैट्रिक्स मल्टीप्लाइड है ये टू क्रॉस थ्री है, और जो हमारे पास मैट्रिक्स आ रहा है ये भी टू क्रॉस थ्री है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर ये टू क्रॉस थ्री है तो हमारे पास इसका जो नंबर ऑफ रो होगा वो क्या होना चाहिए, टू होना चाहिए। और अगर ये दोनों मैट्रिक्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो इसका जो नंबर ऑफ कॉलम है इसके नंबर ऑफ रो के बराबर होना चाहिए। तो यहां से क्या हो जाएगा, इसका ऑर्डर टू क्रॉस टू आ जाएगा, थोड़ा सा उल्टा। ठीक है, एक्सेलेंट। और यहां पर सी की वैल्यू कितनी आ रही है बेटा, सी की वैल्यू दो और डी की वैल्यू जीरो। सभी लोग बेटा क्रॉस चेक कर लो। एक बच्चा यहां पे कह रहा है कि सर सी की वैल्यू, सी की वैल्यू दो और डी की वैल्यू जीरो आ रही है, तो एक बार क्रॉस चेक कर लो सभी लोग, है ना। अरे वाह क्या बात है यार, ग्रेट ग्रेट ग्रेट, बस यही सपोर्ट चाहिए बेटा, one minus two two zero, excellent. ठीक, तो मैंने यहां पर देखो ए और बी की वैल्यू तो मैंने निकाल दिया है, बाकी और सी और डी की वैल्यू बेटा आप इसको निकालना है ना, बस इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके सी और डी की वैल्यू को आप निकाल लेना। ठीक है भैया, क्लियर है सभी को, कोई भी दिक्कत?
एक्सेलेंट। तो बेटा यहां से हमारे पास x सबकी वैल्यूज आ गई है, तो हम आराम से यहां पर x का जो मैट्रिक्स आएगा फाइनली, तो a की वैल्यू वन है, b की वैल्यू माइनस टू है, c की वैल्यू टू है और d की वैल्यू हमारी जीरो है। तो this is your final answer. समझ आ गया बेटा? तो ये आपका फाइनल आंसर आएगा ये, ठीक। तो सभी लोग इसको क्रॉस वेरीफाई कर लेना, यहां पर सारे बच्चे मैक्सिमम बता चुके हैं। सर एक बार फिर से, नहीं बेटा आप देखो तुम ना दोबारा पीछे करके भी देख सकते हो ना, हम अगर एक ही सवाल करेंगे ना बाबू तब फिर हम इसी पे पड़े रह जाएंगे। तो थोड़ा सा ना तुम कंसिस्टेंसी बनाओ, मतलब खाना वाना खाओ लेकिन सेशन आगे रख के खाओ, मतलब तभी काम बनेगा। अदरवाइज अगर हम एक ही सवाल को इतनी देर देर में करेंगे तो कैसे काम बनेगा, आप खुद ही सोचो। तो प्लीज थोड़ा सा कोऑपरेट करो आज के लिए, है ना, प्लीज बेटा थोड़ा सा कोऑपरेट करोगे तभी देखो मतलब सीन बन पाएगा, है ना। आ जाओ जल्दी से ये सवाल करते हैं, क्योंकि फिर हम एक ही सवाल करते रह जाएंगे, आप खुद ही सोचो ना, हमारे पास टाइम बहुत ज्यादा नहीं है बेटा। आ जाओ जल्दी से ये सवाल करते हैं बेटा। यहां पर f x is equal to this one, तो आपको ये शो करना है कि ये इसके बराबर होगा, ठीक है। तो भैया सबसे पहला काम एफ ऑफ एक्स तो देखो यहां पर लिख रखा है, तो यहां पर, यहां पर क्या लिखोगे, गिवन दैट, सॉल्यूशन करते हैं। तो सॉल्यूशन कैसे करेंगे सर, गिवन दैट, क्या, given that f of x is equals to, ये क्या है भैया, cos x sine x zero minus sine x cos x zero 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 one, ठीक। तो बेटा सेम इसी तरीके से एफ ऑफ वाई भी हम लिख सकते हैं, कुछ नहीं करेंगे, एक्स की जगह पर वाई पुट कर लेंगे, तो हो जाएगा cos y sine y zero minus sine y cos y zero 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 one, ठीक है, क्लियर। अब यहां से हम क्या निकालेंगे, f of x into f of y निकालेंगे। तो सभी बच्चे जल्दी से निकालो, f of x into f of y निकालेंगे। तो भैया इन दोनों मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन हमें निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, यहां से सर पहला वाला रो और पहले कॉलम से मल्टीप्लाई करो, तो बेटा कितना आएगा, cos x into cos y, cos x into cos y minus sine x into sine y, यही आ रहा है, minus sine x into sine y, देख लो एक बार, ठीक है, सही लिख रखा है यार, मुझे लग रहा है इसको दूसरे पेज में लिखना पड़ेगा, जगह ही नहीं बचा <laughs> इसको ना दूसरे पेज में ढंग से लिखता है, ठीक। तो यहां से जो हमारा f of x into f of y आ रहा है, तो पहली जगह पर क्या आया बेटा, cos x into cos y minus sine x into sine y आया है, ठीक है, क्लियर। अच्छा अब हम इसको इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, cos x into minus sine y minus sine, अब इसको बेटा इसमें मल्टीप्लाई करना है बेसिकली, थोड़ा सा ध्यान से आपको करना पड़ेगा ना।
ये ये मिट भी नहीं रहा। <laughs> हाँ तो ये क्या होगा, cos x into minus sine y minus sine x into cos y, तो cos x into minus sine y, इसको दूसरे पेज में लिखना बहुत लफड़ादार काम है। <laughs> Minus cos x into sine y, और यहां से क्या हो जाएगा ये cos x into minus sine y minus sine x into cos y. देखना यार ये कुछ गलत नहीं होना चाहिए बेटा, minus sine x into cos y, ये तुम्हारे लिए एक एक अक्षर लिख रहा हूं, नहीं तो डायरेक्ट आंसर लिख देता है यहीं पे। <laughs> अब इसको इसमें मल्टीप्लाई करो तो ये cos x into zero, zero into zero, तो जीरो इंटू जीरो, तो यहां पर हमारा कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा जीरो, ठीक। तो यहां पर बन गया हमारा जीरो, ठीक है भैया। <laughs> ये तुम्हारे लिए लिख रहा हूं इतना इधर उधर करके। हाँ अब जरा अब इसको मल्टीप्लाई करो, यहां से सेकंड वाला, यहां से सेकंड रो उठाओ, अब इसके पहले कॉलम में मल्टीप्लाई करो फिर से, है ना। तो यहां से क्या आएगा, sine x cos y plus cos x sine y, sine x into cos y, यार अब एग्जामिनर को लिखना पड़ेगा cos x into sine y, ठीक। इस तरीके से मल्टीप्लाई कर लोगे अब, हाँ या ना जल्दी से बता दो यार बेटा, फटाफट कर लोगे कि नहीं बताओ, मल्टीप्लाई कर लोगे इसको, नहीं कर पाओगे? <laughs> कर लेना यार। अब यहां से sine minus sine x sine y और ये हो जाएगा हमारे पास cos x cos y minus sine x sine y plus cos x into cos y, यही लिखा है। हाँ अब इसको फिर से मल्टीप्लाई करो, इसको इसमें करो तो zero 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 कितना आएगा ये, इसको इसमें मल्टीप्लाई करेंगे जीरो, इसको इसमें करेंगे जीरो, यहां पर जीरो है तो जीरो इंटू जीरो ये आ गया जीरो, ठीक है, बहुत बढ़िया, ग्रेट। देख रहे हो तुम्हारे लिए कितना लफड़ा झेल रहा हूं मैं, देखो। अब यहां से अब इसको मल्टीप्लाई करो, zero into zero zero zero, ये आ गया जीरो, ठीक, हाँ तो ये आ गया जीरो। फिर देखो इसको, अब इसको इसमें मल्टीप्लाई करो, जीरो जीरो वन इंटू जीरो, ये कितना आ गया, जीरो आ गया। अब जरा लास्ट में देखो एक बार, इसको अब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, zero into zero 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 one आ गया ये, तो ये कितना आ गया, वन आ गया, ठीक है भैया, क्लियर है। देखो कितना बड़ा मैट्रिक्स लिखा है, ठीक है। आगे चलें तो आई थिंक अब यहां से बेटा आप लिख सकते हो cos x into cos y minus sin x into sin y, ये कितना हो जाएगा, cos x plus y हो जाएगा। और यहां से अगर हम माइनस को कॉमन निकाल लेते हैं तो साइन, यहां से sin x into cos y cos x into sin y, तो ये हो जाएगा बेटा minus sine x plus y, और यहां पर आ गया सर जीरो, ठीक। Sine x cos y cos x sine y, ये कितना हो जाएगा साइन एक्स प्लस वाई, ठीक है। सेम इसी तरीके से यार यहाँ पर cos x cos y minus sine x sine y, तो ये कितना हो गया भैया कॉस एक्स प्लस वाई और ये आ गया जीरो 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 वन। अब जरा आप इसको देखो फटाफट, अब इसको आप देखो कि जब आप देखोगे ना इसको ये कैसा नजर आ रहा है। आई थिंक ये आप सभी बच्चों को नजर आ रहा होगा कि सर ये f of x plus y के जैसा है। मतलब अगर हम यहीं पर हर एक जगह पर अगर हम यहाँ पर x प्लस वाई अगर हम पुट कर दें तो हमारे पास यही आ जाएगा कि नहीं। देखो एक बार फटाफट, जो हमारे पास ये लास्ट में मैट्रिक्स आया है बेटा, हमारे पास देखो ये मैट्रिक्स में आपको जो एफ ऑफ एक्स दे रखा है, बस उसमें अगर आप एक्स की जगह पर एक्स प्लस, एक्स प्लस वाई आप देख लो, है ना, तो बेटा बस यहां पर देखो हर जगह पर सेम वही मैट्रिक्स बन रहा है ना। तो हम यहां से क्या कर सकते हैं, दिस वन इज द, तो ये हमारा क्या हो गया f of x into f of y is equal to this one. तो यहां से हम क्या कह सकते हैं, हेंस प्रूफ्ड। समझ आया? तो यहां से हम क्या लिखेंगे, हेंस प्रूव्ड। यही हमारे को प्रूफ करना था। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? <laughs> हाँ या ना जल्दी से मुझे बता दो एक बार फटाफट, कोई भी डाउट बेटा किसी भी बच्चे को। <laughs> ठीक है, चलें आगे, आगे चलते हैं यार। तो यहां पर देखो कुछ सवाल ये तुम्हारे लिए यहां पर दे रखे हैं, तो तुम इनको करना। आ जाओ, ये बेसिक सा सवाल करो जरा फटाफट, सारे के सारे एक्स वाई जेड डब्ल्यू की वैल्यू बताओ फटाफट बेटा। अब इसको बताना तुम्हारी जिम्मेदारी है ना, ये बताना अब तुम बताओगे इसको। फटाफट सारे के सारे बच्चे इस सवाल को करेंगे, ठीक है। और बच्चा तुम्हारी किस्मत रही ना, अभी तुमको पता नहीं है, सीबीटी जैसे पेपर पिछले बोर्ड के पेपरों में मैंने जितना कराया था ना सब आया था, और जितना कराया था सब आया था। मैं तुम्हें ऐसे नहीं कह रहा हूँ क्योंकि मैं छोड़ता ही नहीं कुछ कराने में, आएगा ये और कहाँ से आएगा <laughs> जब सब करा डालेंगे तो, समझ रहे हो। तो मैं इस वजह से तुम्हें कहता हूँ कि आएगा इसी में से, तो तुम प्लीज़ बेटा मतलब आप इस चीज़ को ज़रूर समझो, है ना, प्लीज़ आप सॉल्व करो। और यार बच्चों जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हैं बेटा, एक बार प्लीज़ अपने दोस्तों में सेशन को जरूर शेयर करो यार। देखो साढ़े तीन घंटे हो गए आपके सामने खड़ा हूँ, तीसरा चैप्टर खत्म होने वाला है, तो हमारी स्पीड तो देखो खराब नहीं है, है ना, और तुम्हारे सामने अभी कितनी देर खड़ा रहूँगा कोई पता नहीं है। तो प्लीज़ यार बेटा आप सभी लोग अपना सपोर्ट दिखाओ, है ना, और अपना प्यार दिखाओ। और यार अपने दोस्तों में एक बार जम के सेशन को शेयर करो। और तुम में से आधे लोगों ने सेशन में लाइक नहीं कर रखा है, तो प्लीज़ बेटा लाइक जरूर करो, है ना, क्योंकि वो सारी चीज़ें हमारे लिए बहुत मोटिवेशन होती हैं। तो प्लीज़ जितने भी लोग आप सभी लोग देख रहे हो, प्लीज़ बेटा एक बार शेयर जरूर कर लो। यहाँ से देखो क्या है, दो के दोनों मैट्रिक्स बराबर हैं, तो यहाँ से अगर दोनों बराबर है भैया तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे सर, यहां से लिखोगे since both matrix are the equal matrix, since both matrix are the equal matrix, दो के दोनों इक्वल मैट्रिक्स हैं, so that x minus y बराबर माइनस वन, जेड बराबर फोर, टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो, डब्ल्यू बराबर फाइव। तो बस अब आराम से बता दो मुझे एक्स वाई जेड बेटा सबकी वैल्यू बता दो, जो तुम बताओगे मैं वही लिख दूंगा। तो यहां से एक्स और जेड की वैल्यू तो पता ही है, डब्ल्यू की पता है, एक्स और वाई की निकाल लो, तो कैसे निकालोगे?
कैसे निकालोगे भैया, x माइनस वाई बराबर minus one, two x minus y बराबर जीरो, तो बस दोनों को सॉल्व कर लो, minus x is equals to minus one, x is equal to क्या होता है, वन होता है, ठीक। तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया बेटा, वन आ गया। सेम यहां से y की, अब x की वैल्यू को y में उठा के पुट कर दो, तो is equals to minus one, x की value one minus y is equals to minus one, तो y की वैल्यू कितनी आ गई बाबू, दो आ गई। तो यहां से लिख सकते हो आंसर, आंसर आप क्या लिखोगे, x is equal to one, y is equals to दो, z is equals to four और w इज इक्वल टू क्या लिखेंगे बेटा, फाइव लिखेंगे। ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है सभी को, हाँ या ना जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, कोई भी दिक्कत किसी भी बच्चे को। और हमें यहां से निकालना क्या है बेटा, x प्लस वाई की वैल्यू निकालनी है। तो x प्लस वाई की वैल्यू बहुत आराम से हम निकाल सकते हैं। यार ये आंसर नहीं है <laughs> x प्लस वाई की वैल्यू को आंसर में निकालना है, तो बेटा यहां से हम आगे x प्लस वाई की वैल्यू निकालेंगे, है ना। तो यहां से आ, क्या लिखोगे, नाउ, हाँ नाउ लिख लो, x plus y is equals to, x की वैल्यू है one plus two is equal to three. तो भैया यहां से जो आंसर है हमारा कितना आ गया sir, three is the right answer. ठीक है, क्लियर है सभी को, हाँ या ना जल्दी से बता दो, मजा आ रहा है? <laughs> हाँ, x प्लस वाई निकालना था, है ना, x प्लस, बेटा जो लिखा है सब सही लिखा है, है ना, जो जो भी लिखा है सब सही लिखा है, ठीक है। तो तुम आराम से इसको क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हो, जो भी लिखा है सब सही लिखा है। आ जाओ जल्दी से ये मैट्रिक्स निकालो फटाफट। अब बेटा आपको निकालना है, आपको निकालना है, सारे के सारे मेरे बच्चे फटाफट यार निकालो कि बस मुझे तुम रो और कॉलम बता दो, ए का कितना आ रहा है, बस मुझे लिख के बता दो जल्दी से, ठीक है। जल्दी से मुझे एक बार फटाफट सारे के सारे बच्चे यहां से बेटा ए की वैल्यू बताओ। तो यहां से देखो कैसे लिखोगे, आ, हम ये वाला जो मैट्रिक्स है ना इसको हम बेटा इधर लेके आ जाते हैं। तो यहां से ए इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, नाइन माइनस टू, ये हो जाएगा minus one one four three minus, ये कितना हो जाएगा sir, one zero two four minus one nine, ठीक। ये भी देखो cbse का पीवाईक्यू है बेटा। तो यहां से ए इज इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, nine minus two minus one one four three plus, अब यहां से ये माइनस को हर जगह पर मल्टीप्लाई कर दो, minus one minus two one zero minus four minus का नाइन। तो भैया यहां से ए मैट्रिक्स हमारे पास आ गया कितना, नौ में से एक घटा दो आठ, माइनस एक माइनस दो हो गया माइनस तीन, चार एक हो गया पाँच, माइनस टू माइनस थ्री, तीन में से नौ घटा दो कितना आ गया सर, माइनस का सिक्स आ गया, और यही हमारा आंसर है। प्रेम से बोलो वाह वाह, जल्दी से फटाफट सारे के सारे मेरे बच्चे अग्नि जला के एक बार बता दो, मजा आ रहा है कि नहीं, ठीक है। कितना आ रहा है बेटा, एट माइनस थ्री फाइव, यहां पर देखो बता रखा है बच्चों ने, एट माइनस थ्री फाइव और two minus three minus two minus three minus six, है ना, एकदम सही आ रखा है, ठीक है बेटा, क्लियर है, मजा आ रहा है ना सबको? कोई भी समस्या किसी भी बच्चे को आई थिंक नहीं होना चाहिए यार, हर बच्चे के लिए ये सेशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ जाओ जल्दी से ये सवाल करते हैं फटाफट।
ये सवाल तुम्हारी स्क्रीन पर रहा, ठीक है। सभी मेरे बच्चे इस सवाल को सॉल्व करिए। एक सेकंड, इसको डिलीट ही कर देते हैं। तुम्हें पता है ये पीपीटी 300 पेज की पीपीटी है, मतलब इसको बनाने में ना आज रात गुजर गई है। जो तुम कहते हो कि सर आप बार बार क्यों कहते हो कि लाइक कर दो, शेयर कर दो, एक मुझे बात बताओ, तुम एक छोटा सा कैमरा लेके मोबाइल के आगे फ़ोटो खींच के फेसबुक पे डालते हो, एक लाइक आता है तो अच्छा लगता है तुम्हें। सेम इसी तरीके से जब मेहनत करके अगर आप सभी लोग लाइक करते हो या चीज़ें पसंद करते हो, सुकून मिलता है। आपको पता नहीं है बेटा, जितनी मेहनत आप करते हो ना बोर्ड के पेपर में, उससे ज़्यादा मेहनत हम करते हैं। पैर दर्द होने लग जाते हैं, बीमार पड़ जाते हैं फैकल्टीज, आपको पता नहीं है, समझ रहे हो। ये कहना बहुत आसान काम होता है कि ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ एंड ऑल, लेकिन आपको पता नहीं अथाह मेहनत होती है। ये सब कंटेंट टाइपिंग, कंटेंट बनाना, आपको पढ़ाने के लिए ये चीज़ सोचना कि कितने कम टाइम में चीज़ें हो जाए, बहुत मेहनत होता है, समझ रहे हो। एक सेकंड का टाइम खुद के लिए नहीं होता, खुद के घर वालों के लिए नहीं होता, जब तक आपके चार दिन पेपर चलेंगे। और जब आप लोग कहते हो ना नीचे कि सर आप ये क्यों कहते हो कि शेयर कर दो, क्योंकि शेयर करते हो बच्चे ज़्यादा होते हैं, अच्छा लगता है, समझ रहे हो, इस वजह से बोलता है। <laughs> अदरवाइज कोई जन्नत नहीं मिल जाता, <laughs> उम्र नहीं बढ़ जाती, <laughs> बस अच्छा लगता है क्योंकि तुम लोग होते हो, कुछ बदमाश बच्चे होते हैं, कुछ अच्छे बच्चे होते हैं, कमेंट करते रहते हो प्यारे प्यारे से, हंसाते रहते हो, तो सेशन का पता नहीं लगता। अदरवाइज बस ऐसे ही बोरियत में चलता रहता है ना, तो तुम्हें पढ़ने में मज़ा आएगा ना मुझे पढ़ाने में मज़ा आएगा। जब तुम लोग रहते हो तो दोनों में मज़ा आता है, उतना ही क्वालिटी निकलती है, फिर थकान नहीं लगता, चाहे गला भले गिर जाए। <laughs> समझ रहे हो? तो ये चीज़ें होती है। <laughs> आयुष कह रहा है आपको पैसे मिलते हैं इसके लिए, हाँ इसी इसके लिए पैसे मिलते हैं, सही कह रहे हो, तुमको पढ़ाने के ही पैसे मिलते हैं बेटा, ये फैक्ट बात है इसमें। लेकिन इसके लिए नहीं कि तुम लाइक करते हो तो इसके हमारे एक रुपया जुड़ गया। <laughs> समझ में आ रहा है? आ जाओ, ये सवाल करो जल्दी से फटाफट। हाँ, तो यहां से एबीसी की बेटा वैल्यू बतानी है, क्या है ये, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है ना। तो यहां से आप कैसे लिखोगे, यहां पर हम सोल्यूशन लिखेंगे इसका बाकायदा। तो सोल्यूशन यहाँ बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, मतलब माइंड ब्लोइंग क्वेश्चन है, सभी बच्चे इस सवाल को बाबू जरूर सॉल्व करोगे। यहां पर लिखोगे since A is equals to zero two C A B one three minus one zero is a skew symmetric matrix, is a skew symmetric matrix, ठीक, so that बेटा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के जितने भी डायगोनल के एलिमेंट होते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं बाबू, जीरो होते हैं, जितने भी डायगोनल के एलिमेंट। तो सो दैट यहां से हमारी जो बी की वैल्यू है ये तो आ गई जीरो, ठीक। इसके अलावा जो आपस के एलिमेंट है वो एक दूसरे के माइनस टाइम्स होते हैं, तो यहां से ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस टू, और सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर, माइनस का थ्री। यही पूछ रखा है, तो ए बी सी की वैल्यू हमारा यही आ गया आंसर, ठीक। तो ये सवाल एक दो नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। आई होप अच्छी तरीके से क्लियर होगा बेटा। आ जाओ जल्दी से ये सवाल करता है, कह रहा है A is the this one then for what value of the A, A is an identity matrix. आपको अल्फा की वैल्यू बेसिकली बतानी है, ठीक है। तो यहां से आपको अल्फा की वो वैल्यू बतानी है सो दैट ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो जाए। एक नंबर का क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ। हेलो सर बस पास करा दो प्लीज। बेटा तुम्हारे को पास कराने के लिए यहां पे खड़ा हूं, समझ रहे हो? तुम्हारे को पास नहीं कराना होता तो क्यों खड़ा होता, ठीक। तो करो जल्दी से फटाफट। यहां पर क्या कह रहा है बाबू कि यहां पर अल्फा की क्या वैल्यू होगी ताकि इसकी क्या वैल्यू हो जाए, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो यहां पर आप क्या लिखोगे, given that, given that A is equals to identity matrix, तो ए क्या है भैया, cos alpha sine alpha minus sine alpha cos alpha is equals to identity matrix one zero zero one. तो यहां से क्या करोगे, cos alpha is equals to one, तो अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो डिग्री आ गई। कितनी आ गई, जीरो डिग्री। देख रहे हो विनोद, अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो डिग्री। समझ आया, अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो डिग्री, ठीक। हाँ, अब जल्दी से यहां पर आ जाओ फटाफट, find the value of the K. ये भी cbse का पीवाईक्यूज है, देख रहे हो तुम, मैंने बोल रखा है ना तुम्हारे को कि सारे सवाल तुम्हें करा दूंगा बेटा, कुछ नहीं छोड़ेंगे। इस वजह से मैं तुम्हें कहता हूं कि तुम्हारा पेपर फंसेगा मेरे सेशन से, ये तुम्हें ऐसे नहीं कहता बेटा। <laughs> ठीक है, या और कोई भी बच्चा बेटा सेशन में से कहीं भी आपको जाने की जरूरत नहीं है, समझ आ रहा है? हाँ या ना? चलो आ जाओ जल्दी से फटाफट। हाँ, यहां पर क्या कह रहे हैं बाबू, ये दोनों मैट्रिक्स का multiplication is equal to this one, तो आपको के की वैल्यू बतानी है। तो भैया रो बाई कॉलम जल्दी से फटाफट करो यहां से, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो थ्री प्लस फोर, तो ये आ जाएगा कितना, थ्री प्लस फोर। यहां पर करो वन प्लस टेन, यहां पर करो नाइन प्लस एट, यहां पर करो थ्री प्लस ट्वेंटी, ठीक है बाबू। यहां से कितना आ गया, ये आ गया सर सेवन के इलेवन ट्वेंटी थ्री, ठीक। तो ये कितना आ गया, सेवन इलेवन नौ आठ सत्रह twenty three is equals to seven eleven K twenty three. प्रेम से बोलो वाह वाह, जल्दी से के की वैल्यू कमेंट सेक्शन में सारे के सारे बच्चे रिप्लाई कर दो फटाफट। कितना आ गया, K is equal to seven ten is the right answer. मजा आ रहा है कि नहीं, बोलो फटाफट, हाँ या ना? मजा आ रहा है भैया? कोई भी समस्या किसी भी बच्चे को आई थिंक नहीं होनी चाहिए यार, ठीक है। प्रेम से बोलेंगे वाह वाह, ठीक है। कोई समस्या किसी भी बच्चे को आई थिंक नहीं है। चले आगे, हाँ या ना?
नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल ये कह रहा है if the matrix this one, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, माइंड ब्लोइंग सवाल है। कह रहा है if A is the this one is a skew symmetric matrix, find the value of the A and B. सारे के सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में आपका रिप्लाई आना चाहिए बेटा। देखो हम लोग ये वन शॉट जो कर रहे हैं ना बेटा, बहुत अलग तरीके से कर रहे हैं, ये आपको समझ नहीं आ रहा है। हम इसमें थियरी के साथ साथ सारे सवालों को कर करके सारे चैप्टर एक बार में कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हम हवा हवाई में कर रहे हैं, समझ रहे हो कि सिर्फ थियरी पढ़ रहे हैं सिर्फ या सवाल कर रहे हैं, हम लोग सब कुछ कर रहे हैं बेटा। एक एक चीज तुम्हारे को लिखा रहा हूं, चाहता तो सब प्रिंटेड होता है यहीं पे, लेकिन तुम्हारे यहां पे नहीं घुसता कुछ, समझ में आ रहा है? अब करो जल्दी से इसको फटाफट। ए और बेटा जल्दी से बताओ एक बार फटाफट। हाँ, यहां से ए और बी की वैल्यू बतानी है। तो बेटा यहां पर ये मैट्रिक्स क्या है सर, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है भैया, सारे डायगोनल के एलिमेंट जीरो हैं, तो ए की वैल्यू यहां से कितनी आ जाएगी सर, माइनस टू, बी की वैल्यू कितनी आ गई सर, प्लस थ्री आ गया। क्यों? क्योंकि ये दो के दोनों एक दूसरे के नेगेटिव टाइम्स हैं। ठीक, सभी बच्चों का आंसर आ गया, गजब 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 गजब। आ जाओ जल्दी से ये सवाल कर दो, cbse ट्वेंटी, cbse 2012 का जबरदस्त अच्छा सवाल, क्यूट सा सवाल, दो नंबर का क्वेश्चन। जल्दी से फटाफट सारे बच्चे बताओगे कि आखिरकार ये सर कितना आएगा, जल्दी से। बस यार मुझे आंसर चाहिए, सारे के सारे बच्चों का आंसर चाहिए बेटा मुझे कमेंट सेक्शन में। बस फटाफट आपको करना क्या है सर, कॉस थीटा से इन सब में मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, यहां से हो जाएगा sir cos theta sine theta, जल्दी से बेटा ये हो जाएगा sir minus cos theta sine theta, यहां पर हो जाएगा सर कॉस स्क्वायर थीटा, और यहां से प्लस साइन थीटा को सब में मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि किसी भी नंबर से जब हम मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई करते हैं वो मैट्रिक्स के हर नंबर में मल्टीप्लाई होता है, यही प्रॉपर्टी लगानी। तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, यहां पर हो जाएगा sir sine theta cos theta minus का, और जल्दी से प्रेम से बोलो वाह वाह, फटाफट आंसर बताओ यार जल्दी से। साइन स्क्वायर थीटा कितना आ गया भैया, कितना आ गया? हा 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 हा, मजा आ रहा है कि नहीं? हाँ या ना? ये हो जाएगा sir cos square theta plus sine square theta, दो नंबर का क्वेश्चन। यहां से हो जाएगा sir cos theta sine theta minus cos, देख रहे हो तुम सीयूईटी वाले बच्चों को लग रहा होगा कि सर आप क्या ही कर रहे हो आज, आज आपके हाथ में ये कहां से इतनी कंट्रोलिंग आई है स्टेप लिखने की, है ना। <laughs> Sine theta into cos theta, यहां से कितना आ जाएगा cos square theta plus sine square theta. ठीक है, तुमको नहीं लग रहा है, जो बच्चे पुराने होंगे उनको लग रहा हो सर आज आप इतना एक एक अक्षर कैसे लिख ले रहे हो, हमें पता ही नहीं था इतना लिख लेते हो आप। यहां से कितना आ रहा है, ये आ गया वन जीरो जीरो वन, कितना आ गया भैया? This is the identity matrix. कैसा मैट्रिक्स आ गया सर? आंसर आप क्या लिखेंगे? आंसर हम लिखेंगे sir identity matrix, I is equals to one zero zero one, this is the right answer. प्रेम से बोलो वाह वाह, जल्दी से फटाफट सारे के सारे बच्चे यार, जितने बच्चे देख रहे हो।
मजा आ रहा है? हाँ या ना? यही काम जब सीयूईटी में कराता हूँ, ऐसे ऐसे मल्टीप्लाई करो, ऐसे ऐसे मल्टीप्लाई करो, है ना, एक लाइन में आंसर लिखता है। अब देखो तुम बोर्ड में कितना सुंदर सुंदर बना के लिखा है, देखो तुम, है ना बेटा। आंसर राइटिंग टेक्निक आपको सिखा रहा हूं, सात हाथों हाथ कि आंसर राइटिंग लिख, लिखते कैसे हैं, समझ में आया? आपको आंसर राइटिंग लिखनी आनी चाहिए, अदरवाइज नंबर नहीं मिलेगा। ये जो तुम्हारी कॉपी है ना, ये देखो, ये जैसे तुम्हारी कॉपी है ना, ये मान लो तुम्हारी कॉपी है, ठीक है। अब तुम इसमें मान लो सुंदर सुंदर अपने अपने आंसर लिखोगे। अब ये कॉपी मान लो एज एग्जामिनर मेरे पास आ रही, तुम्हारे फिजिक्स का पेपर है जो गजेंद्र सर डिस्कस कर रहे थे। अब मान लो ये मेरे पास आई, अब मैं देखूंगा तो इसी सवाल में जो तुम्हारी राइटिंग है ना, इसी में तुम्हारा चेहरा नजर आएगा। ये जो गाते हैं ना कि चांद तारों में नजर आए चेहरा तेरा, अरे चांद तारों में नहीं नजर आता, <laughs> ये ये cbse की कॉपी में नजर आएगी बाबू कि तुम्हारा चेहरा क्या है। समझ आया? कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारे गाल में तिल है कि नहीं है, अगर कॉपी में तिल नहीं होगा ना, दिक्कत हो जाएगी। तो ये बात जरूर ध्यान रखना बेटा, समझ में आया? तो यही कॉपी ही तुम्हारी पहचान है, है ना, इसी में ही तुम्हारे को अच्छे से लिखना है, <laughs> है ना। तो ये चीज जरूर ध्यान में रखना, यही सबसे इंपॉर्टेंट है जो तुम लिखोगे ना इसमें सुंदर सुंदर सजा के, ऐसा सजा देना कि एग्जामिनर फिदा हो जाए, मतलब समझ रहे हो, मतलब बस देखते ही ना बस मन मोह लो उसका। अपनी कॉपी को ना तुम उर्वशी मेनका बना देना तुम, <laughs> है ना। मतलब एग्जामिनर का, एग्जामिनर देखे तो उसको ऐसा लगे यार आज ना दिन भर मैं यही देखूंगा आज। <laughs> समझ में आ रहा है तुमको? ये महसूस करो जो मैं तुम्हें कह रहा हूं, महसूस करो इस चीज को। <laughs> ठीक है, क्लियर है सर? आई कैसे बेटा? This is identity matrix, identity matrix है ना ये सेकंड ऑर्डर का। ठीक है, क्लियर है? <laughs> हाँ, तुम गाते हैं ना चांद तारों में नजर आए चेहरा तेरा, ये चांद तारों में नजर नहीं आना चाहिए, कॉपी में चेहरा नजर आना चाहिए, कितने सुंदर हो तुम। आ जाओ जल्दी से फटाफट अगले सवाल पे। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, ए इंटू ए ट्रांसपोज हमें निकालना है, जल्दी से भन्नाटा तरीके से निकालो फटाफट, एकदम जबरदस्त तरीके से बेटा। यहां से sir A into A transpose, तो यहां पर लिखोगे गिवन दैट, ये जरूर लिखो भैया, एग्जामिनर के ना मतलब एकदम एग्जामिनर के भेजे में घुसा दो तुम ये एक एक चीज। ए इज इक्वल टू क्या है sir? Cos theta sine theta minus sine theta cos theta. भैया ए ट्रांसपोज कितना हो जाएगा? रो कॉलम को चेंज करो जल्दी से, बस मुझे बेटा कमेंट सेक्शन में आंसर चाहिए, इस सवाल को मैं पूरा सॉल्व नहीं करने वाला हूं। साइन थीटा कॉस थीटा, ये भी सर टू क्रॉस टू का है, ये भी सर हमारे पास टू क्रॉस टू का है। तो अब जल्दी से मुझे साइन, जल्दी से मुझे एक बार फटाफट आंसर बता दो इसका कितना आ रहा है। ए इंटू ए ट्रांसपोज कितना आ जाएगा? ए इंटू ए ट्रांसपोज, तो ये हो जाएगा cos theta sine theta minus sine theta cos theta.
into यहां से कितना हो जाएगा बेटा cos theta minus sine theta sine theta cos theta. बस मुझे बेटा फाइनल आंसर बता दो यहां से कितना आ रहा है, A into A transpose is equals to कितना आ रहा है। रो बाई कॉलम मल्टीप्लाई करेंगे, यहां से सर पहला रो और यहां से सर पहला कॉलम, तो ये हो जाएगा cos square theta plus sine square theta one, इसको cos theta sine theta minus sine theta cos theta zero, sine theta cos theta this one zero, और ये आ गया सर वन। तो ये हमारा क्या हो गया, again sir this one is the identity matrix यानी कि आई टू। तो आंसर हम क्या लिखेंगे, आई टू बराबर वन जीरो जीरो वन, यही हमारा आंसर है। देखो कितना सुंदर आंसर लिखा है ना, ठीक है। पेपर में ना ये सब कर देना, एक आधा का ऐसे दिखा देना बेटा, मैथ्स में ना ये सब बहुत मैटर करता है। ये तुम ऐसा मत सोचना कि ये गंदा लग रहा है, नहीं, कॉपी में ना ऐसे दिखाना एग्जामिनर को कि यहां से ऐसे खींच के ऐसे ब्रैकेट करके यहां पर एक ब्रैकेट करना, इसको एक करके दिखाना, ऐसे नहीं कि सारा घोष पांच कर रहे हैं वहीं पे, है ना। <clears throat> तो एक को ऐसे करके दिखा देना कि हम रो बाई कॉलम मल्टीप्लाई कर रहे हैं एग्जामिनर को, ताकि ये बुद्धि में आ जाए उसके कि तुम्हारे को पता है रो बाई कॉलम। ठीक है, आई थिंक सभी को समझ आ गया है। तो ये सवाल देखो एकदम सेम पैटर्न का क्वेश्चन है, कर लोगे क्या इसको, छोड़ दूं तुम्हारे हवाले, हम्म कर दूं? स्टेप्स मैंने खाए, तुमको नहीं खाना, समझ में आ रहा है, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे बेटा कर चुके थे। ठीक है, क्लियर है सभी को, हाँ या ना? तो अब जल्दी से मुझे बता दो एक बार फटाफट, जल्दी से एक बार बताओ, इस सवाल को कर लोगे कि नहीं? ये सवाल यार तुम्हारा तीन नंबर में है, है ना, ये क्वेश्चन आपका तीन नंबर का बेटा क्वेश्चन आएगा जब भी आएगा, तो जल्दी से मुझे बता दो, कर लोगे इसको, कर लोगे? तो यहां से देखो क्या लिखा है, यहां से देखो गिवन that, तो ए बराबर this one, B I is equal to this one, तो यहां से सबसे पहला काम ए स्क्वायर हम निकालेंगे, तो सोल्यूशन ए स्क्वायर निकालो, कितना आ जाएगा minus three one two minus one into minus three one two minus one. तो बेटा इन दोनों को रो बाई कॉलम मल्टीप्लाई करो, इसको इसमें मल्टीप्लाई करो, थ्री थ्री जा नाइन प्लस टू, इसको इसमें मल्टीप्लाई करो माइनस सिक्स माइनस टू, अब इसको इसमें मल्टीप्लाई करो माइनस थ्री माइनस वन, अब इसको इसमें करो टू प्लस वन, ठीक। तो यार यहां से हमारे पास कितना हो गया, ग्यारह minus eight minus four two plus one three, तो ए स्क्वायर हमारे पास ये आ गया, ठीक। तो बस अब यहां से जल्दी से मुझे के की वैल्यू बता दो फटाफट, कितना आ रहा है <laughs> कितना आ रहा है बाबू भैया, जल्दी से बता दो यार फटाफट कितना आ रहा है। यहां से ए स्क्वायर ये आ गया, तो बेटा यहां से A square plus identity matrix कितना हो जाएगा, eleven minus eight minus four three, plus identity matrix, तो वन जीरो जीरो वन, ये कितना आ गया, इलेवन प्लस वन ये हो गया twelve, minus eight minus four, three plus one हो गया फोर, ठीक। तो भैया ए स्क्वायर प्लस आई ये हो गया। अब यहाँ से के ए लिख लेते हैं, तो के इंटू ए, ए कितना है minus three one two minus one, तो यहाँ से मल्टीप्लाई करोगे, ये आ गया माइनस थ्री के टू के के माइनस के। तो यहाँ से ए स्क्वायर, तीन नंबर का बेहतरीन सवाल, इज इक्वल्स टू के ए। तो ए स्क्वायर प्लस आई हमारे पास ये आ रखा है कितना, twelve minus four minus eight four is equal to K A हमारे पास ये आ रखा है। तो के की बेटा जल्दी से वैल्यू बता दो, जब मतलब अब मैं पीछे मुड़ूँ तो बस मुझे आंसर दिखना चाहिए यहाँ पे माइनस का के, ठीक। तो यहाँ से भैया हमारे पास के की वैल्यू बता दो जल्दी से फटाफट सारे के सारे बच्चे। अब ये दोनों मैट्रिक्स बराबर है तो minus three K is equals to twelve, तो यहाँ से के की वैल्यू कितनी आ गई, के की वैल्यू आ गई सर माइनस का फोर। यहाँ से आंसर आप कैसे लिखोगे, के की वैल्यू इज इक्वल्स टू माइनस का फोर। कोई भी बच्चा ये नहीं बोलेगा कि सर आप आंसर रिप्रेजेंटेशन नहीं सिखा रहे हो। एक एक चीजें बेटा मैंने आपको सिखाई, एक एक चीजें। सर ज्यादा नंबर काट लेगा पूरे दिन। <laughs> ठीक है, क्लियर है एकदम अच्छी तरीके से। कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को जबरदस्त तरीके से, कितना आ गया बेटा आंसर इज माइनस का फोर, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर देखो काफी सारे क्वेश्चन तुम्हारे लिए छोड़ रखे हैं, अब तुम कर लेना। देखो ये भी सवाल आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो बिल्कुल भी लापरवाही मत करना, ये सारे सवाल मैं तुम्हारे को मोस्ट एक्सपेक्टेड वाले में मैं करवा दूंगा, जो भी सवाल मैं छोड़ रहा हूँ। लेकिन स्टिल अगर तुम खुद से बना पाते हो बहुत अच्छी बात है। ये क्वेश्चन देखो खुद से कर लेना, है ना। ये भी सवाल देखो खुद से कर लेना, सब सिखा रखा है यार तुम्हारे को, ठीक है। ये भी क्वेश्चन खुद से कर लेना। ये जो भी सवाल बचे हुए हैं डोंट वरी बेटा, सारे क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा हंड्रेड, जो भी हम मोस्ट एक्सपेक्टेड वाले आगे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो यार यहाँ पे हम मैट्रिक्स को खत्म करते हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने यहाँ पे करवा दिया आपको, ठीक है बेटा। तो यहाँ पर हम मैट्रिक्स को खत्म करते हैं, तो सभी बच्चे जल्दी से फटाफट एक बार को आ जाओ, ठीक है। तो जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो, तो क्या हाल चाल है भैया, सभी को मजा आ रहा है, हाँ या ना? जल्दी से एक बार बता दो फटाफट, ठीक है बेटा, मजा आ रहा है सबको? हमारे देखो तीन चैप्टर खत्म हो चुके हैं। कितना बज रहा है अभी? बारह बज के इक्यावन मिनट है ना, नौ चार, मतलब चार घंटे में हमने तीन चैप्टर खत्म करे। मैट्रिक्स में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग गया। तो जल्दी से एक बार मुझे बता दो फटाफट, मजा आया कि नहीं? एक बार यार जल्दी से फटाफट एक बार येलो हार्ट और ओपी लगा दो, ठीक है। क्या हाल चाल है जल्दी से बता दो एक बार। तो अब इसके बाद हम शुरू करेंगे डिटर्मिनेंट, है ना, इसके बाद हम शुरू करेंगे डिटर्मिनेंट। मजा आ रहा है यार सबको? जल्दी से बता दो भैया एक बार, ठीक है, क्लियर है?
एकदम जबरदस्त तरीके से मजा आ रहा है। तो अभी देखो हम लोग तीन चैप्टर खत्म कर चुके हैं, अभी काफ़ी कुछ करना बाकी है, ठीक है। तो अब आगे आगाज करेंगे यार डिटर्मिनेंट का, ठीक है। और डिटर्मिनेंट में काफ़ी कुछ चीज़ें हमारे सिलेबस से डिलीटेड है, ठीक है। नहीं नहीं देखो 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 सुनो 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 सुनो, देखो मुद्दे की बात यह है कि हमें चार दिन में ना रगड़ के पढ़ना है, समझ रहे हो। और एक चैप्टर ये कंप्लीट कर लेता है, मतलब चार चैप्टर कम से कम हम कर लें, समझ रहे हो। मतलब चार चैप्टर के बाद ब्रेक शुभ माना जाता है, तुमको पता है ना, तीन शुभ नहीं होता। मम्मियाँ कहती है ना घर में कि तीन शुभ नहीं होता है ना, तो तीन शुभ नहीं होता है ना। तो मम्मी से बोलो कि खाना लाके वहीं पे दे दें, आराम से आगे मोबाइल रखो, बगल में कॉपी, और एक हाथ से खाना खाओ। तुमको पता है जब मैं आईआईटी की तैयारी करता था ना, ऐसे ही करता था, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वगैरह में बगल में टिफिन खोल के इधर से खाना खा रहे हैं और इधर से देख रहे हैं, इधर से पेज पलट पलट के पढ़ रहे हैं, तब जाके कुछ होता है ज़िंदगी में। जब तक त्याग नहीं करोगे ना तब तक नहीं होगा, समझ में आया? तो जब त्याग करोगे, जब तपस्या लगेगी भगवान को, तब जाके कुछ होगा, ठीक है। तो <laughs> हाँ, तो जल्दी से आ जाओ फटाफट। अब आगे वाले सवाल को करते हैं बेटा, डिटर्मिनेंट अब हम इसके आगे पढ़ेंगे। तो डिटर्मिनेंट में आ, सबसे पहले तो हमें देखते हैं कि आखिरकार इसका वेटेज क्या है। यार डिटर्मिनेंट का भी वेटेज बेटा पांच नंबर का है, है ना। आ, मतलब इसका वेटेज आप समझ सकते हो कि वही मैट्रिक्स के जैसा ही है, पाँच छः ऊपर नीचे, मान लो एक आधा अप एंड डाउन हुआ तो, है ना। अब इसमें सवाल किस हिसाब से बनेंगे, डिटर्मिनेंट से प्रॉपर्टीज हटा दिया इस बार, इस बार ना सिलेबस में प्रॉपर्टीज हटा दी, ठीक है। इस बार सिलेबस से प्रॉपर्टीज हटा दी, तो प्रॉपर्टीज हमारे को पढ़ना नहीं है, बाकी आपको सब कुछ पढ़ना है, समझ में आ रहा है बेटा। बाकी आपको सब कुछ आपको पढ़ना है, प्रॉपर्टीज आपके सिलेबस से हटा दिया है, ठीक है बेटा। क्लियर है सभी को? हाँ या ना? जल्दी से चलें आगे, ठीक है। तो यार अब इसके आगे अब चलते हैं बेटा, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट को अब हम लोग करते हैं। सबसे पहले डिटर्मिनेंट का इंट्रोडक्शन, अगेन टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट आप सभी बच्चों को आता है कि अगर मान लो कहीं पर दो क्रॉस टू का लिखा है तो A one B two minus B one A two लिख सकते हैं, ठीक। और थ्री क्रॉस थ्री का भी डिटर्मिनेंट आपको अच्छे से निकालना आता है कि हम कैसे निकालते हैं, आराम से आप सॉल्व कर लेते हो। तो इसके बारे में मैं बहुत ज़्यादा इन डेप्थ में जाने वाला नहीं हूँ, है ना, कि थ्री क्रॉस थ्री को हम सॉल्व कैसे करते हैं। इसके अलावा यार माइनॉर हम कैसे निकालते हैं, सभी मेरे बच्चे जल्दी से आप एक बार देखो कि माइनॉर किसी भी डिटर्मिनेंट का हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। यहां पर देखो लिखा है the minor of the given element of a determinant is determined obtained by the deleting the row and column in which the given element stand. यानी कहने का मतलब यह है कि अगर मान लो हमारे पास यहां से बाबू एक मैट्रिक्स एक डिटर्मिनेंट लिखते हैं, in case A is equals to A is equal to, जैसे मान लो यहां से जनरल लिख लेते हैं, A B C D E F one two three, ठीक। ये क्या है, this is the three cross three का डिटर्मिनेंट। तो अगर मान लो हमें एम वन वन लिखना है तो एम वन वन हम कैसे लिखते हैं, हम यहां पर फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ देते हैं, तो यहां पर जो डिटर्मिनेंट बनेगा उसको हम लिख लेंगे। यहां पर पहला रो छोड़ दो, पहला कॉलम छोड़ दो, यहां पर बचा क्या है, ई एफ, ई एफ और टू थ्री। तो हम आराम से ये टू क्रॉस टू के डिटर्मिनेंट को सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि थ्री ई माइनस का टू एफ, हम आराम से ऐसे करके सॉल्व कर लेंगे। समझ में आ रहा है बेटा? बस डिटर्मिनेंट के बाद हम लोग छोटा सा ब्रेक करेंगे, ठीक। अच्छा, जैसे मान लो अगर यही चीज हमें एम, अगर मान लो यही चीज हमें फॉर एग्जांपल एम थ्री टू मान लो निकालना है, मान लो एम थ्री टू निकालना है, तो अब इसमें आप क्या करोगे, वो डिटर्मिनेंट का फॉर्मेशन करोगे जिसमें आप तीसरा रो और दूसरा कॉलम आप छोड़ दोगे। अब यहां से कौन सा डिटर्मिनेंट बनेगा, यहां से डिटर्मिनेंट बनेगा ए डी, जो नंबर बचे बस लिख लो। यहां से बचा ए डी और यहां से आ गया सी और एफ, समझ आया? तो बस अब ये मल्टीप्लाई कर लो, ये कितना आ गया, ए एफ माइनस का डी सी आ गया, तो यही हमारा आंसर आ गया, ठीक है, क्लियर? ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को। सेम इसी तरीके से आप कोई सा भी माइनर बेटा निकाल सकते हो। जैसे मान लो अगर आपको एम टू वन निकालना है, जल्दी से एक बार कमेंट सेक्शन में एम टू वन बताओ फटाफट बेटा, एम टू वन कितना होगा? सारे के सारे बच्चे माइनर ऑफ टू वन कितना होगा, जल्दी से माइनर ऑफ टू वन, सारे के सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि माइनर ऑफ टू वन कितना होगा। देखो टू वन का मतलब यह है कि दूसरा रो छोड़ना है और पहला कॉलम छोड़ना है, मतलब इसको छोड़ के आप यहां पर डिटर्मिनेंट बना लोगे। क्या हो, क्या हो जाएगा, ये बी, ये हो गया टू, यहां से हो गया सी, ये हो गया थ्री, तो आराम से इसको सॉल्व कर लो, थ्री बी माइनस का टू सी, यही हमारा माइनर हो गया। ठीक है, क्लियर है? जल्दी से मुझे बता दो फटाफट, क्लियर है बेटा? किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट, किसी भी महानुभाव को कोई भी समस्या, I think यार बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए बेटा। ठीक है, आगे चलते हैं। ये हो गई बात माइनर की। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे बेटा को फैक्टर की बात है ना, को फैक्टर की कहानी। अब जरा यहां पर को फैक्टर देखो क्या होता है बाबू, C I J is equal to minus one to the power I plus J into M I J होता है। क्या होता है? I plus J into M I J. अब जैसे मान लो अगर मैं यहां पर एक मैट्रिक्स, एक, एक डिटर्मिनेंट लिखते हैं A B C one two three E F G, ठीक। तो सी वन वन इसको रिप्रेजेंट करते हैं सी वन वन या ए वन वन से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो सी वन वन बराबर आप क्या लिख सकते हो, या ए वन वन भी आप इसको लिखते हैं बेटा, कैपिटल ए वन वन, है ना। तो सी वन वन में क्या करते हो, minus one to the power I J ये रहा one plus one into M one one करते हैं, एम वन वन। तो अब एम वन वन निकालना तो आपको आता है, तो माइनस वन की पावर वन, तो ये आ जाएगा प्लस वन, और यहां से एम वन वन अगर आपको निकालना है तो पहला रो पहला कॉलम आप छोड़ दो, तो यहां से डिटर्मिनेंट क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा हमारे पास कितना, टू एफ थ्री जी। तो बेटा यहां से हम आराम से इस डिटर्मिनेंट को निकाल सकते हैं। ठीक है भैया, क्लियर है सभी बच्चों को? हाँ या ना जल्दी से बता दो।
किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट यार, जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हैं बेटा, सेशन को एक बार जबरदस्त तरीके से एक बार शेयर करके आ जाओ फटाफट, है ना, जल्दी से। तो यार यहां से हमारे पास ये डिटर्मिनेंट कितना आ गया भैया, डिटर्मिनेंट हमारे पास ये हो गया, ठीक। तो अब आराम से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अच्छा सभी बच्चे, आप में से कोई भी बच्चा बेटा सी सी थ्री टू जरा बताओ कितना आएगा, सी थ्री टू आपके सामने अगर ये डिटर्मिनेंट है, मैं देखना चाहता हूं कि इतने बच्चों को ये चीज आती है, तो सी थ्री टू जल्दी से मुझे निकाल के बताओ कितना आएगा, थ्री टू। यानी कि आप क्या करोगे, तीसरा रो दूसरा कॉलम आप छोड़ के अब मुझे सी थ्री टू आप बता दो कितना आएगा, जल्दी से जल्दी से बेटा, सी थ्री टू कितना आएगा सारे के सारे बच्चे। तो यहां पर कैसे लिखोगे sir, minus one to the power three plus two और एम थ्री टू, तो माइनस वन की पावर फाइव ये कितना आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा ना, और एम थ्री टू कितना आएगा, एम थ्री टू, तो ये आ जाएगा ए वन सी थ्री, इसकी वैल्यू निकाल लो आराम से, माइनस हो गया थ्री ए माइनस का सी, तो यही हमारा आंसर है। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? हाँ या ना जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, कोई भी समस्या किसी भी बच्चे को I think नहीं होगी। आगे चलता है यार, ठीक है। अब यार यहां पर बेटा एक छोटी सी प्रॉपर्टी है, है ना, एक छोटी सी प्रॉपर्टी है। अब इसको बहुत ही ज्यादा आपको बहुत ही अच्छी तरीके से, बहुत ही सिंपलिस्टिक तरीके से आपको समझाता हूं कि अगर हम किसी भी डिटर्मिनेंट के किसी भी एलिमेंट रो को उसी के कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करके जोड़ दें तो हमारे पास वैल्यू ऑफ the determinant आती है। क्या, दोबारा सुनना ध्यान से, अगर हम किसी भी रो के एलिमेंट को, जैसे ए वन को इसी के कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करें, ए वन को इसी के कोफैक्टर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, प्लस बी वन को इसी के कोफैक्टर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, प्लस स्मॉल सी वन को इसी के कोफैक्टर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो अगर हम इन तीनों को जोड़ेंगे तो हमारे पास वैल्यू ऑफ द डिटर्मिनेंट आएगा। दोबारा सुनो, एक बार फिर से सुनो, अगर हम किसी भी रो या किसी भी कॉलम के एलिमेंट को उसी के कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करके अगर हम जोड़ देते हैं तो हमारे पास वैल्यू ऑफ द डिटर्मिनेंट आता है। सेम इसी तरीके से जो A two B two C two है, अगर हम ए टू को इसी के कोफैक्टर से प्लस बी टू को इसी के कोफैक्टर से प्लस सी टू को इसी के कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करके अगर हम जोड़ेंगे तो हमारे पास वैल्यू ऑफ द डिटर्मिनेंट आएगा। सेम इसी तरीके से अगर बेटा यहां से हम थर्ड रो के एलिमेंट को इसी के कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करके जोड़ेंगे, जैसे ए थ्री इंटू इसी का कोफैक्टर, बी थ्री इंटू इसी का कोफैक्टर, सी थ्री इंटू इसी का कोफैक्टर, अगर हम मल्टीप्लाई करके जोड़ेंगे तो हमारे पास वैल्यू ऑफ द डिटर्मिनेंट आएगा। एकदम आराम समझो। सेम इसी तरीके से किसी भी कॉलम के एलिमेंट को इसी के कोफैक्टर के साथ अगर मल्टीप्लाई करके जोड़ेंगे तो हमारे पास वैल्यू ऑफ द डिटर्मिनेंट आएगा। कैसे, ए वन वन को इसके कोफैक्टर के साथ, ए टू को इसके कोफैक्टर के साथ, ए थ्री को इसके कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके जोड़ोगे तो ये बेटा सेम वही डिटर्मिनेंट आएगा।
सेम इसी तरीके से अगर हम किसी भी किसी भी कॉलम के एलिमेंट को अगर हम उसी के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके जोड़ते हैं तो बेटा हमारे पास क्या आता है sir, value of the determinant आता है। तो यहां से भी वैल्यू ऑफ द डिटर्मिनेंट, यहां से भी वैल्यू ऑफ द डिटर्मिनेंट आएगा। तो बेटा यहां से ना ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये एक नंबर का सवाल तुम्हारे पेपर में बनता है बेसिकली एमसीक्यू टाइप में, कि आपको एक ऐसे ही डिटर्मिनेंट दे देगा और ऐसे ही चार ऑप्शन दे देगा, बोलेगा इनमें से डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या है। तो आप ये चीज चेक करोगे कि कहां पर किसी भी रो या किसी भी कॉलम के एलिमेंट को उनके कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करा गया है, जहां पर करा जाएगा वही उसका आंसर होगा। समझ में आ गया सभी बच्चों को, हाँ या ना? अच्छा, अगर ये चीज समझ आ गया तो तुम्हारे को एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन यहां पर लिख रखी है, अगला कंसेप्ट आप समझो। If the sum of the product element any row column with the cofactor of other row or column is always equal to zero. यार कहने का मतलब यह है कि अगर हम किसी भी रो के एलिमेंट को किसी दूसरे रो के कोफैक्टर के साथ में मल्टीप्लाई करते हैं तो वैल्यू जीरो आती है। ध्यान से सुनो, मैंने दो चीजें बताई है। पहली चीज ये बताई है कि अगर किसी भी रो के एलिमेंट को उसी के कोफैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके जोड़ते हो तो वैल्यू ऑफ द डिटर्मिनेंट आता है। दूसरा फंडा मैंने यह बताया है कि अगर कहीं पर किसी भी रो या किसी भी कॉलम के एलिमेंट को किसी दूसरे रो या किसी दूसरे कॉलम के एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो वैल्यू हमारी क्या आती है सर, जीरो आती है। तो आई थिंक यार सभी बच्चों को यह चीज अच्छी तरीके से समझ आ गई होगी, ठीक है। तो this was the whole concept, ठीक है। ठीक है बेटा, एकदम क्लियर है सभी को, हाँ या ना जल्दी से एक बार मुझे बता दो फटाफट, कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को। इसके बाद हम लोग कर रहे होंगे कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी। तो यार कोई भी बच्चा देखो, अगर आप हिम्मत हारोगे ना बेटा तो लास्ट के टाइम पे आप बाजी नहीं मार पाओगे। तो यार आपको देखो टिके रहना है और आपको अच्छी तरीके से पढ़ना है, तभी जाके कुछ होने वाला भाई, है ना। अब आ जाओ जल्दी से, how to take common from the determinant. सबसे पहली बात तो ये है बेटा कि आखिरकार डिटर्मिनेंट में हम मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, फिर हम उसमें से कैसे कॉमन निकालते हैं, उसके बाद हम सीखेंगे। जैसे मान लो अगर हमारे पास यहाँ पर कोई एक डिटर्मिनेंट है, है ना, ए इज इक्वल टू, मान लो यहाँ पर एक डिटर्मिनेंट हम लिख देते हैं A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ठीक। ये थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट है। अब मान लो अगर हम इसमें किसी भी लैम्डा से मल्टीप्लाई करते बेटा, तो ये लैम्डा कहां पर मल्टीप्लाई होता है, किसी भी एक रो या किसी भी एक कॉलम में, यानी कि lambda A one one, lambda A two one, lambda A three one, ठीक, और बाकी सारा ऐसे ही रहेगा, यानी कि A one two, A two two, A three two.
A one three, A two three, A three three. यानी यार कहने का मतलब ये है कि अगर हम कभी भी किसी भी डिटर्मिनेंट में अगर हम किसी भी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हैं या किसी भी वेरिएबल से भी मल्टीप्लाई करते हैं, है ना, तो बेटा वो किसी ना किसी एक रो में या किसी ना किसी एक कॉलम में ही मल्टीप्लाई होता है, और वो चाहे किसी में भी हो सकता है, चाहे वो पहले कॉलम में, चाहे दूसरे कॉलम में, चाहे तीसरे में, चाहे पहले रो में, चाहे दूसरे रो में, चाहे तीसरे रो में। तो ये तरीका होता है। अब अगर मान लो इसी में से हमें कॉमन निकालना है, फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो ए इज इक्वल टू यहां पर दे दे दो चार छह दस बारह चौदह अट्ठारह बीस तीस, ठीक, ये मान लो ये डिटर्मिनेंट दे दिया। अब इसमें से मान लो आपको दो कॉमन निकालना है, तो A is equals to two मान लो कॉमन निकालना है। अब बेटा आप टू कहीं से भी कॉमन निकाल सकते हो, चाहे आप पहले पहले कॉलम में से निकाल लो, अगर पहले से निकालोगे वन टू थ्री आएगा यहाँ से, और यहाँ से तो सब सेम ही रहेगा, मतलब जहां से निकलेगा सिर्फ और सिर्फ एक रो या एक कॉलम से ही निकलेगा, तो आ जाएगा बारह अठारह तीस। ठीक है यार सभी को, हाँ यार क्लियर है बेटा सभी बच्चों को, जल्दी से एक बार देख लो। अच्छा सेम इसी तरीके से आप चाहो तो इस वाले कॉलम से निकाल लो, मैंने इसमें से निकाला, आप इसमें से निकाल सकते हो, वैल्यू सेम आएगी। आप चाहे इसमें से निकाल लो, चाहे इस रो में से निकाल लो, चाहे इस रो में से, चाहे इस रो में से। तो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि अगर हम किसी भी डिटर्मिनेंट में किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हैं बेटा, है ना, तो वो डिटर्मिनेंट में किसी भी एक सिंगल रो में या किसी भी एक सिंगल कॉलम में ही मल्टीप्लाई हो सकता है, बाकी सब में नहीं होता। ठीक है, जबकि वहीं मैट्रिक्स में क्या होता है, मैट्रिक्स में सारे एलिमेंट में मल्टीप्लाई होता है। तो ये डिफरेंस है दोनों में। तो प्लीज आप केयरफुली इस बात को सुनो ध्यान से, है ना। मैट्रिक्स में जब किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हर एक एलिमेंट में मल्टीप्लाई होता है, कॉमन निकलता है तो हर जगह से कॉमन निकलता है। लेकिन डिटर्मिनेंट में क्या है कि वो सिर्फ और सिर्फ या तो किसी एक कॉलम में मल्टीप्लाई होगा या किसी एक रो में मल्टीप्लाई होगा। तो जब हम कॉमन निकालते हैं तो निकलता भी ऐसे ही है, चाहे किसी एक कॉलम से निकलेगा चाहे किसी एक रो से निकलेगा। तो ये हमारा कंसेप्ट है। ठीक है भैया। अब यार यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज अभी आपको कराने जा रहा हूं बेटा, सभी मेरे बच्चे जरा ये प्रॉपर्टीज को नोट डाउन करना है ना। सबसे पहले ये आपके ऑप्शन में दिया जा सकता है कि determinant of A plus B ये does not is equals to determinant of A plus determinant of B होता है, ठीक, ये बराबर नहीं होता। दूसरा चीज determinant of A into B ये बराबर होता है भैया determinant of A into determinant of B के। एक बात आप ध्यान रखना बेटा, प्रॉपर्टीज ऑफ द डिटर्मिनेंट आपके सिलेबस में नहीं है, मैं दोबारा आपको रिकॉल करा रहा हूं क्योंकि तुम्हें इतना डेप्थ पता ही नहीं है ना चीजें। प्रॉपर्टीज ऑफ द डिटर्मिनेंट आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन जो प्रॉपर्टी मैं लिखा रहा हूं ये तुम्हारे सिलेबस में है, क्योंकि तुम्हारा जो सिलेबस है ना वो डिलीट करा गया है ऊपर ऊपर से, उन्होंने कुछ नहीं सोचा कि उसका काम कहां पर। सैंपल पेपर में जो मैं तुम्हें बताने जा रहा हूं इसी पर बेस्ड सैंपल पेपर में क्वेश्चन है, तो हम कैसे कह सकते हैं कि ये चीज डिलीटेड है? जो आपकी प्रॉपर्टी, वो प्रॉपर्टी है ना कि किसी भी रो और कॉलम जो ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, रो को कॉलम से चेंज करते हैं तो सेम आता है, किसी डिटर्मिनेंट की अगर एक रो जीरो है एक कॉलम जीरो है तो जीरो आता है, ये सब इन्होंने डिलीट कर रखा है। <laughs> मुझे एक बात बताओ यार, ये अगर बेसिक प्रॉपर्टी डिलीट कर दोगे फिर बचा क्या? ये इन्होंने वाहियातपंथी करी है, समझ रहे हो तुम? तो प्लीज ये जो छोटी प्रॉपर्टीज है ना, आप इन इनको बेटा जरूर पढ़ना है, ये मैं तुम्हें दोबारा कह रहा हूं।
ये इन्होंने जो डिलीट करा है ना, इन्होंने ऊपर ऊपर से बस मूड बना और बस काट दिया उसको, इनको पता भी नहीं है उसका एप्लीकेशन है कहां कहां पे, इन्होंने बस ऐसे ही डिलीट मारे और इस पर बेस्ड सैंपल पेपर में सवाल पूछे हैं। तो जो मैं तुम्हें करा रहा हूं तो प्लीज आप इसको अपनी कॉपी में लिखना, ये मत सोचना कि सर ये प्रॉपर्टीज ऑफ द डिटर्मिनेंट तो सिलेबस से डिलीटेड है, वो मुझे भी पता है बेटा, एक एक दिन मुझे cbse की हरकतें पता है। तो आपको जो मैं चीजें करा रहा हूं आप ये चीजें फॉलो करना, ये चीज आपके cbse के, अ, सैंपल पेपर में इसी पर बेस्ड एप्लीकेशन पूछा है सवाल। अगर मान लो यही चीज बाबू एबीसी हो जाए, ये हो जाएगा determinant of A into determinant of B into determinant of C, ठीक। अगला अगर मान लो यही A one into A two into ऐसे करके ए एन तक हो जाए, तो यहां से हम क्या लिखेंगे, determinant of A one into determinant of A two ऐसे करके डिटर्मिनेंट ऑफ ए एन तक, ठीक। बेटा अगर ये सारे नंबर बराबर हो जाए तो A into A into A into ऐसे करके ए तक is equal to determinant of A, ऐसे कर लेंगे ना डिटर्मिनेंट ऑफ ए। तो बेटा ये एन टाइम लिखा है और ये भी एन टाइम लिखा है, तो यहां से हमारे पास एक चीज निकल के आता है, यहां से एक चीज निकल के आता है कि determinant of A to the power N is equals to determinant of A to the power N. बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसको अपनी कॉपी में छाप लो, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है बेटा। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट। तो ये प्रॉपर्टी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आई थिंक सभी बच्चों का अच्छी तरीके से क्लियर होगा। ठीक है भैया, किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट जरा सा भी अगर है तो मुझे तुरंत बता दो। अब यहां पर ये जो प्रॉपर्टी है ना, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी बेटा, सभी बच्चे कृपया करके ध्यान दो। जैसे मान लो अगर मैं यहां पर एक डिटर्मिनेंट अगर मैं लेता हूं, for example A is equals to A B C D, ठीक, ये ले लिया, या डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स के ए, तो यहां पर ए मैट्रिक्स ले लेते हैं ए बी सी डी, ठीक। अब बेटा डिटर्मिनेंट ऑफ, आ, सबसे पहले के ए लिखते हैं, तो यहां से के ए क्या हो जाएगा, के ए, के बी, के सी और के डी हो जाएगा, ठीक। तो बेटा यहां से हमारे पास डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आएगा, ये आ जाएगा ए डी माइनस का बी सी, और अगर हम यहां से डिटर्मिनेंट ऑफ के ए लिखते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास के स्क्वायर ए डी माइनस का बी सी। आप देखो करके यही आ रहा है। तो बेटा यहां से हम क्या लिख सकते हैं, determinant of K into A is equal to K square into determinant of A लिख सकते हैं कि नहीं, हाँ या ना, जल्दी से यहां पर देख लो। और इसका ऑर्डर क्या है सर, इसका ऑर्डर है टू क्रॉस टू। तो बेटा यहां से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी निकल के आती है, सबसे ज्यादा most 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 important property जो आपके सिलेबस के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। यहां पर लिखो, if we have a matrix of n cross n order, है ना, अगर हमारे पास कोई भी एक मैट्रिक्स है, if we have a matrix A of n cross n order, then determinant of K A बराबर K to the power N into determinant of A होता है। ठीक है बेटा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। यहां पर हम क्या लिखेंगे, यहां पर हम लिखेंगे where N is the order of the matrix. N क्या है? ऑर्डर ऑफ द मैट्रिक्स है। ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? हाँ या ना जल्दी से बता दो फटाफट। किसी भी बच्चे को कोई भी दिक्कत? बेटा यहां पर हमने क्या करा है, ए हमारे पास एक मैट्रिक्स है, तो यहां पे आगे भी लिख सकते हो let we have, let we have A is equal to this one. तो यहां से डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या हो जाएगा, ए डी माइनस का बी सी, और अगर यहां से करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, डिटर्मिनेंट ऑफ के ए, के ए इंटू के डी माइनस के सी इंटू के बी। तो के स्क्वायर बेसिकली हमारा बाहर आ जाएगा, तो डिटर्मिनेंट ऑफ के ए बराबर के square into determinant of A आ गया। ठीक है बेटा, कोई भी दिक्कत किसी भी बच्चे को हाँ या ना जल्दी से एक बार बता दो फटाफट। कोई समस्या आई थिंक नहीं होगी यार। ये सब सवाल cbse में पूछे जा चुके हैं, सभी मेरे बच्चे फटाफट बेटा इन सारे सवालों को करो, जल्दी से करो, एकदम फटाफट, है ना, जल्दी से सभी लोग लग जाओ, अब तुम्हारी बारी है, जल्दी से लग जाओ, अब तुम्हारी बारी है। यहां पर क्या लिखा है देखो, डिटर्मिनेंट ऑफ थ्री ए की वैल्यू बतानी है। बेटा सवाल मैं कह रहा हूं इसी में से उठ के आ जाएगा, इसी में से उठा के। सर ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, बिल्कुल बेटा ऑर्डर कुछ भी हो सकता है। अभी देखो, अभी ये कंसेप्ट तुम्हारा धुआं धुआं हो जाएगा, एकदम बेफिक्र रहो तुम। यहां से देखो क्या लिखा है भैया, डिटर्मिनेंट ऑफ थ्री ए, ये क्या हो जाएगा बाबू, three to the power N into determinant of A. यहां पर एन क्या होता है सर, ऑर्डर होता है। यहां पर ऑर्डर क्या, क्या दे रखा है, थ्री, तो ये हो गया three to the power three determinant of A is equals to twenty seven determinant of A आ गया। दिस इज योर आंसर। कितना आ गया, twenty seven determinant of the A. प्रेम से बोलो वाह वाह, जल्दी से अग्नि जला के फटाफट, मजा आ रहा है कि नहीं? अगर मजा आ रहा है तो अगला सवाल करो। हाँ ये सवाल करो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सभी मेरे बच्चे इस सवाल को सॉल्व करेंगे। बेटा इसी पैटर्न के क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट तुम्हारे पेपर में क्लियर है, जल्दी से करो इस सवाल को। A and B are the matrices of order three such that, हा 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 हा, चलो करो जल्दी से इसको फटाफट, <laughs> है ना, करो इसको, मजा आ रहा है यार। देखो तुम लोग ना जस्ट एकदम बहुत प्यार से पढ़ रहे हो और बहुत अच्छा भी लग रहा है, सीरियसली मैं कह रहा हूँ बहुत अच्छा लग रहा है। बस, अ, जितने भी लोग आप सभी लोग देख रहे हो यार, शेयर करते रहो, है ना, बच्चे रहने चाहिए तभी मजा आएगा। और आज तुम्हें पूरा पढ़ा के जाएंगे, तुम टेंशन मत लो बेटा। ऑब्वियस सी बात है कि जब भी अगर हम बात करते हैं डिटर्मिनेंट की, वहां पर ऑर्डर सेम ही रहेगा, समझ में आ रहा है, वहां पर ऑर्डर सेम ही रहेगा। आज जल्दी से इसको करते हैं। यहां पर क्या करा है, डिटर्मिनेंट ऑफ थ्री ए बी, तो बेटा यहां पर ए बी तो एक मैट्रिक्स है, थ्री क्या है, एक कांस्टेंट है। तो यहां पर सबसे पहला काम हम ये वाली प्रॉपर्टी लगाते हैं कि डिटर्मिनेंट ऑफ के ए बराबर के to the power N into determinant of A. तो यहां पर क्या हो जाएगा, three to the power order three है ना, तो three determinant of A B. अब ये हो गया नाइन डिटर्मिनेंट ऑफ ए। अब यहां पर डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी की प्रॉपर्टी लगा देते हैं, ये क्या होता है, determinant of A into determinant of B. यहां पर ये हो जाएगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए, बस वैल्यू पुट कर दो, कितना आया, कितना हो गया भैया, माइनस का twenty seven is the right answer. कितना आ गया, माइनस का twenty seven is the right answer. ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को?
अच्छा ऑर्डर थ्री है ना, तो थ्री थ्री जा तो ट्वेंटी सेवन, एट्टी वन आएगा बेटा, एट्टी वन आएगा है ना, हाँ ये माइनस एट्टी वन आएगा। तो यहाँ पर इसको सही कर देता हूँ, ये आ जाएगा twenty seven determinant of A into determinant of B, ये आ जाएगा माइनस का twenty seven into three is equals to minus का एट्टी वन, तो minus eighty one is the right answer. ठीक है बेटा, B part will be the right answer. ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बच्चा, बिल्कुल बी पार्ट। ठीक है, चलें आगे, आगे, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है, आगे ये है <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, आगे एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स। ठीक, एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स, भैया जरा एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स की बात करते हैं फटाफट, सभी बच्चे देखेंगे। बेटा एडजॉइंट क्या होता है सर? को फैक्टर का ट्रांसपोज होता है। क्या करोगे, किसी भी मैट्रिक्स का को फैक्टर निकालोगे, उसका ट्रांसपोज ले लोगे, यही क्या होता है, यही एडजॉइंट होता है। क्या होता है? यही एडजॉइंट होता है बेटा। ठीक, तो एडजॉइंट ऑफ ए क्या होगा, को फैक्टर का ट्रांसपोज। तो अगर हमारे पास ये मैट्रिक्स है, हम क्या करेंगे, इसका को फैक्टर निकाल के इसका ट्रांसपोज ले लेंगे, तो यही हमारा होता है एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स। अब यार इसके बाद बात करते हैं, अगर मान लो एडजॉइंट हमारे पास दो क्रॉस दो का मैट्रिक्स है, तो इसकी एक टेक्निक होती है। अगर मान लो कभी पेपर में आ जाए तो इसकी एक छोटी सी शॉर्ट ट्रिक है। तो अगर मान लो यहां पर ए बी सी डी लिखा हुआ है और एडजॉइंट अगर लिखना है तो तुम करते क्या हो सर, इन दोनों को हम स्वैप कर देते हैं, यानी कि डी यहां पर हो जाएगा, ए यहां पर हो जाएगा, और इन दोनों को माइनस टाइम करके यहीं पर लिख दो। जैसे मान लो अगर कहीं पर तुम्हारे पास ऐसा लिखा है वन टू थ्री फोर है ना, तो कैसे लिखते हो एडजॉइंट? डायरेक्ट तरीका, इसको यहां पर ले जाओ, इसको यहां पर, तो ये हो गया फोर वन, इसको यहां पर, इसको यहां पर, आ, नहीं यहां पर स्वैप नहीं करना, ये माइनस टू माइनस थ्री, बस साइन चेंज कर दो, तो ये डायरेक्ट आप लिख सकते हो इस तरीके से। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट। तो अगर हमें कभी भी अगर एडजॉइंट ऑफ ए लिखना है टू क्रॉस टू के मैट्रिक्स का, तो दिस इज द डायरेक्ट तरीका, आप आराम से लिख सकते हो। अब बेटा एडजॉइंट की एक प्यारी सी प्रॉपर्टी होती है कि A into adjoint of A बराबर adjoint of A into A is equal to determinant of A into I. ठीक है बेटा, क्लियर? तो ये एक बहुत ही प्यारी सी प्रॉपर्टी होती है, सभी बच्चे इसको नोट डाउन कर सकते हो कि A into adjoint of A बराबर adjoint of A into A is equal to determinant of A into I. ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? हाँ या ना? आगे चलते हैं यार, नेक्स्ट जल्दी से आ जाओ, एडजॉइंट ऑफ द मैट्रिक्स इसका निकालना है, सभी लोग बता दो फटाफट कितना आ रहा है। ये कितने नंबर का आएगा? ये आएगा तुम्हारे पेपर में बाबू टोटल मिला के पांच नंबर का, समझ रहे हो? तो बहुत कठिन नहीं आने वाला, आएगा बहुत आसान ही है ना। करो इसको जल्दी से फटाफट। हाँ, यहां से इसका एडजॉइंट निकालना है, दो नंबर का, एक नंबर का क्वेश्चन जल्दी से बताओ फटाफट, जल्दी से बेटा, सारे के सारे ऑप्शन बताओगे कौन सा पार्ट आ रहा है।
जल्दी से सभी बच्चे इसका आंसर बताएंगे कितना कौन सा पार्ट आ रहा है। अभी अभी आपको बताया था ना, इन दोनों को इंटरचेंज कर दो तो यहां से हो जाएगा एस, ये हो गया पी, बस इनका साइन बदल दो, माइनस क्यू माइनस आर, ये लो सवाल खत्म। ठीक है, क्लियर है? तो I think यार सभी बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर होगा। अब आ जाओ जल्दी से properties of the adjoint of a matrix पढ़ते हैं कि एडजॉइंट की कुछ प्रॉपर्टीज हैं उसको भी पढ़ते हैं। यार एडजॉइंट ऑफ ए बी क्या होता है भैया? Adjoint of B into adjoint of A. जैसे ट्रांसपोज में होता था ना, transpose of A into B, transpose of B into transpose of A होता था ना, सेम उसी तरीके से एडजॉइंट ऑफ ए बी क्या होगा? Adjoint of B into adjoint of A. Adjoint of A का ट्रांसपोज, एडजॉइंट ऑफ ए का transpose, determinant of adjoint of A is equal to determinant of A to the power n minus one. ये प्रॉपर्टी बड़ी इंपॉर्टेंट है, है ना। आपको मैं इसको समझाता हूं बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। तो सभी बच्चे इसको, इस प्रॉपर्टी को ऐसे लिख लो, determinant of adjoint of adjoint of adjoint of A बराबर, और यहां पर जो एडजॉइंट लिखा है ना ये आर टाइम्स लिखा है, ठीक। यहां पर जो एडजॉइंट लिखा है ये आर टाइम लिखा है, तो adjoint of adjoint of adjoint of ऐसे करके r time is equal to determinant of A to the power n minus one to the power r, where n is the order of the matrix, where n is the order of the, ठीक है भैया, क्लियर है। तो बेटा आपको ये वाला फॉर्मूला ध्यान में रखना है कि अगर डिटर्मिनेंट के अंदर adjoint of adjoint of adjoint of ये एन टाइम लिखा हुआ है तो इसकी वैल्यू होती है sir determinant of A to the power n minus one to the power r. R क्या है, ये कितनी बार लिखा हुआ है, एन, एन क्या है, ऑर्डर है, और ये क्या है, आप सभी बच्चों को अच्छे से समझ आ गया होगा। ठीक है, आ जाओ जल्दी से सवाल करते हैं। A is a singular matrix. बेटा सिंगुलर मैट्रिक्स यहीं पर आपको बता देता हूं कि सिंगुलर मैट्रिक्स हम किसको कहते हैं। सिंगुलर मैट्रिक्स, सिंगुलर मैट्रिक्स ऐसे मैट्रिक्स को कहते हैं जिसका डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या हो भैया, जीरो हो। ठीक, और बेटा नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स हम किसको कहते हैं, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स, ऑब्वियस सी बात है कि जिसका determinant of A does not is equals to zero हो। ठीक है, क्लियर है बेटा। Singular matrix, non singular matrix दो के दोनों स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए ही वैलिड होते हैं ना, for any square matrix, for any, यार ऑब्वियस सी बात है <clears throat> कि बेटा अगर हमें स्क्वायर मैट्रिक्स अगर होगा तभी तो आप डिटर्मिनेंट निकाल पाओगे, है कि नहीं। तो अगर कहीं पर भी बात होती है डिटर्मिनेंट निकालने की, वहां पर हमेशा बात होती है किसकी, स्क्वायर मैट्रिक्स की, क्योंकि अगर मैट्रिक्स स्क्वायर ही नहीं होगा तो आप डिटर्मिनेंट कहां से निकालोगे, खुद ही सोचो, है कि नहीं। अगर मैट्रिक्स स्क्वायर ही नहीं होगा तो डिटर्मिनेंट कहां से निकालोगे। हम्म, चलो इसका आंसर बताओ जल्दी से फटाफट।
Fifty fifty percent. ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? हाँ या ना जल्दी से एक बार बता दो फटाफट। ठीक है, हाँ तो अब इसका आंसर बताओ। कह रहा है ए जो है सिंगुलर मैट्रिक्स है, तो A into adjoint of A, तो बेटा A into adjoint of A बराबर होता है क्या, determinant of A into I, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए हो जाएगा जीरो। ठीक, तो A into adjoint of A क्या हो गया सर, ये हो गया हमारे पास जीरो। क्यों? क्योंकि एक ऐसा मैट्रिक्स है, A is a singular matrix है ना। तो यहां पर आप क्या लिखोगे, since A is a singular matrix, since A is a singular, तो यहां से डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या हो जाएगा जीरो, इस वजह से A into adjoint of A क्या हो गया सर, जीरो आ गया। तो यहां से क्या हो जाएगा बेटा, null matrix is the right answer. ठीक है, क्लियर है सभी को? हाँ या ना? <laughs> तुमको समझ आ गया, पानी है। आ जाओ अगला सवाल करो जल्दी से फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से बेटा, सारे के सारे बच्चे सॉल्व करेंगे। यहां से क्या लिखा है, ए जो है थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, such that A into adjoint of A is equal to two I. तो यहां से आपको बताना है determinant of adjoint of A. जल्दी से बेटा, determinant of adjoint of A आपको बताना है। यहां पर एन की वैल्यू क्या है भैया, थ्री क्रॉस थ्री है, तो एन की वैल्यू कितनी है, थ्री है। बेटा determinant of adjoint of A क्या हो जाएगा, is equal to determinant of A to the power N minus one to the power R होता है ना। तो यहां पर आर की वैल्यू कितनी है वन, एन की वैल्यू कितनी है थ्री। यहां से determinant of A to the power three minus one to the power one, determinant of A square. अब यहां से डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या है, since A into adjoint of A is equals to two I is equal to determinant of A into I. तो भैया डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना हो गया सर, टू आ गया। प्रेम से बोलो वाह वाह, जल्दी से फाइनल आंसर बता दो यार सारे के सारे। तो two square is equal to कितना आ गया sir, four is the right answer. कौन सा आ गया, फोर is the right answer. ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? हाँ या ना जल्दी से बता दो, मजा आ रहा है कि नहीं यार? ठीक है भैया, हमारा चौथा चैप्टर कंप्लीट होने वाला है, समझ रहे हो? नौ तीन बारह, नौ चार, साढ़े चार घंटे में चार चैप्टर यार, और तो क्या लोगे, क्या स्पीड चाहिए बताओ। और वो भी बाकायदा इतने सवालों के साथ में, पूरे के पूरे हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताओगे बेटा, सभी बच्चे अगला सवाल बताओगे जल्दी से। मैं कह रहा हूं तुम्हारी किस्मत अगर अच्छी रही ना, इन्हीं सवालों में से आ जाएंगे। आपको इतनी प्रैक्टिस मैं क्लास में करा रहा हूं वन शॉट के साथ में, समझ रहे हो? तो बच्चा इसके बाहर से नहीं आना, <laughs> मैं सीरियसली कह रहा हूं। और अगर मैं कह रहा हूं कुछ बचेगा ना, सवालों की प्रैक्टिस तो अभी बाकी है भाई, समझ रहे हो? आ जाओ, अब ये सवाल तुम्हारे हवाले, जल्दी से देखता हूं मैं कितने बच्चे कर पाते हो। सेम पैटर्न का क्वेश्चन है, सेम पैटर्न का बेटा, जल्दी से सारे के सारे मेरे बच्चे फटाफट इसको बताओ कितना आ रहा है इसको। तो यहां पर देखो, हम प्रॉपर्टी से जानते हैं, वी नो दैट, क्या हम जानते हैं, वी नो दैट, क्या जानते हैं भैया? कुछ नहीं जानते सर, <laughs> आज अंतिम दिन है। A into adjoint of A बराबर adjoint of A into A is equals to determinant of A into I होता है, यही हम जानते हैं। भैया कंपैरिजन कर दो ना यार, इससे इससे कंपैरिजन कर दो, तो ये कितना लिखा है, ये टेन आई लिखा है, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू कितनी हो गई सर, टेन हो गई कि नहीं? हाँ या ना यार, जल्दी बोलो फटाफट। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू टेन आ गई, बिल्कुल सर टेन आ गया। हमें वैल्यू किसकी चाहिए, एडजॉइंट ऑफ ए की। Determinant of adjoint of A is equal to determinant of A to the power n minus one to the power r. यहां पर आर की वैल्यू क्या है, जितनी बार एडजॉइंट लिखा हुआ है। एन की वैल्यू क्या है, जितनी जो इसका ऑर्डर है। तो यहां से determinant of A to the power n है three minus one to the power one, तो determinant of A to the power square, यही आ गया ना यार। बस डिटर्मिनेंट की वैल्यू पुट कर दो, आंसर आ जाएगा फटाफट सारे के सारे। तो बेटा यहां से ठीक है, ठीक है, धन्यवाद भैया साहिल जी। तो यहां से यार कितना आ गया, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू पुट करो फटाफट यार सारे के सारे। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी भैया, दस, तो आ जाएगा ten square is equals to hundred, तो hundred is the right answer. प्रेम से बोलो वाह वाह जल्दी से, हाँ या ना, मजा आ रहा है कि नहीं यार, फटाफट। पीडीएफ कहाँ मिलेगी बेटा, पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर लो, जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो टेलीग्राम ग्रुप भैया ज्वाइन कर लीजिए सभी लोग, सीवीटी अड्डा का, ठीक है, सीवीटी अड्डा का। साहिल, साहिल टेलीग्राम ग्रुप पिन करना, हाँ ठीक है, क्योंकि नोट्स वहीं पे जाएगा ना। हाँ तो बेटा टेलीग्राम ग्रुप जो है पिन हो रहा है अभी, आपको क्या कहते हैं, अभी आराम से ना बस उसको ज्वाइन कर लेना सारे के सारे, ये सारा नोट्स वहीं पे जाएगा, एकदम बेफिक्र रहो तुम, ठीक है। तो वहीं पे ये पीडीएफ मिलेगी, एकदम बेफिक्र रहो, ठीक है भैया, क्लियर। आ जाओ यार अगले सवाल को जल्दी से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, सारे बच्चे इस सवाल को सॉल्व करेंगे फटाफट जल्दी से। मैं देखना चाहता हूं कितनी जनता इस सवाल को कर पाती है, कितनी देर तक क्लास चलेगी बताओ प्लीज। भैया तुम रिचार्ज कर लो बाबू, जब तक सिलेबस नहीं खत्म हो जाएगा तब तक चलेगी क्लास। आज हम मर वर जाएंगे यहीं पे <laughs> लेकिन आज ना हम बहुत पढ़ के जाएंगे बेटा, मतलब मैं कह रहा हूं आज ना जब तक तुम्हारा साथ रहेगा, मैं सीरियसली कह रहा हूं बेटा, अथाह पढ़ा दूंगा यार। तुम लोग ना बेटा सेशन को प्लीज यार शेयर करो यार, यहाँ पे देखो थाउजेंड बच्चे देखने चाहिए यार, और यहाँ पे तुम लोग ना सेशन को शेयर नहीं कर रहे हो, बहुत गलत काम कर रहे हो, समझ रहे हो। आ जाओ जल्दी से फटाफट, इसको इसको निकालो बेटा, सारे के सारे मेरे बच्चे इस सवाल को सॉल्व करेंगे। तो यहां पर क्या लिखा है भैया, determinant of adjoint of adjoint of A. हाँ ये होता क्या है, ये होगा सर डिटर्मिनेंट ऑफ ए। यहां पर बेटा एडजॉइंट कितनी बार लिखा है सर, दो बार लिखा है, तो यहां पर आर की वैल्यू कितनी है, दो। यहां पर सर एन की वैल्यू कितनी है, एन की वैल्यू है सर तीन। तो यहां पर determinant of A to the power n minus one to the power r, तो यहां से determinant of A to the power n मतलब यानी कि three minus one to the power r यानी कि दो। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू कितनी है, दो है ना। तो ये बस वैल्यू पुट कर दो, two to the power two to the power two <laughs> ये क्या आ रहा है <laughs> सही लिखा है क्या, two to the power four is equals to कितना आ रहा है भैया, sixteen is the right answer. कितना आ रहा है, सिक्सटीन। प्रेम से बोलो वाह वाह जल्दी से फटाफट सारे के सारे, कितना आ रहा है, सिक्सटीन।
सभी मेरे बच्चों को हो, होली की बहुत ही सारी शुभकामनाएं। भगवान करे कि तुम्हारी अगली होली किसी कॉलेज में मने, अच्छे कॉलेज में, जहां पर कपड़ा फाड़ होली खेलो तुम। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? हाँ या ना जल्दी से बता दो फटाफट, कोई भी दिक्कत किसी भी बच्चे को। ठीक है, अब जरा एक सवाल तुम सबसे अंतिम क्वेश्चन ये बता दो, इस ये कितना आएगा? <clears throat> अगर तुम्हें समझ आ गया है ये सवाल का आंसर सभी मेरे बच्चे दोगे। बेटा बहुत डिटेल्ड वन शॉट तुम्हें करा रहा हूं, बहुत ज्यादा डिटेल्ड, मैं सच में कह रहा हूं। ये अगर अदरवाइज कंसेप्ट भगा भगा के कराना होता ना, अब तक निपट चुका होता ही है, समझ रहे हो? देखो हमें एक घंटे में भी पढ़ाना आता है, चार घंटे में भी आता है, बारह घंटे में भी आता है, समझ रहे हो बच्चा? तो तुम क्वालिटी के साथ में पढ़ो, क्योंकि तुम्हारा पेपर है, जिंदगी है उस चीज पे, समझ रहे हो? धोखाधड़ी वाला काम नहीं करना बिल्कुल ही, कि बस एक घंटे में पूरा खत्म। ये करेंगे सबसे अंतिम वाले दिन, जिस दिन तुम्हारा पेपर होगा ना सुबह चार बजे, फिर उस दिन देखना तुम्हें मजा आएगा, पूरा रिवाइज करके जाओगे तुम। लेकिन अभी धोखाधड़ी वाला काम बिल्कुल नहीं करना, अभी अच्छे से पढ़ लो, टाइम है, है ना। हाँ जल्दी से इस सवाल को करो बेटा, कितना आ रहा है फटाफट सारे के सारे मेरे बच्चे बताएंगे। Determinant of adjoint of A, ये क्या होगा बेटा? Is equal to determinant of A to the power N minus one to the power R. यहां पर आर की वैल्यू कितनी है बाबू? वन, और एन की वैल्यू कितनी है? थ्री क्रॉस थ्री है, तो एन की वैल्यू हो गई थ्री। तो ये हो गया determinant of A to the power three minus one to the power one, कितना आ गया? डिटर्मिनेंट ऑफ ए दे रखा है क्या, इसको निकाल लो यहां से, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आ जाएगा? Minus two into minus eight आ गया, minus eight to the power two, यानी कितना आ रहा है? सिक्सटी फोर। कितना आ गया? Sixty four. Sixty four is the right answer. ठीक है बेटा, क्लियर है सभी बच्चों को? हाँ या ना जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, कोई भी डाउट। नेक्स्ट चलते हैं। ठीक है बेटा, एक प्यारी सी प्रॉपर्टी होती है कि determinant of skew symmetric matrix of odd order is equals to zero. इस पर बेस्ड आपके सैंपल पेपर में सवाल भी है। Determinant of odd order skew symmetric matrix is equal to zero. कितना? जीरो। समझ आया? Determinant of odd order skew symmetric matrix is equals to zero. ध्यान रखना कि ऑड ऑर्डर की बात कर रहे हैं बेटा, ऑड ऑर्डर की। ठीक है बेटा, क्लियर है? क्लियर है सर, मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूं, सही है क्या? बिल्कुल बेटा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ही आपके नंबर दिलाएंगे। आज हम लोग यार शाम को बेटा आपको देखो कमेंट सेक्शन में आपको देखो लिंक पिंड है क्लास ट्वेल्थ का, है ना। आज शाम को हम लोग करेंगे, करने वाले 200-300 एमसीक्यूज, है ना, रात में। तो प्लीज यार सभी बच्चे जरूर बेटा एक्टिव रहना, है ना, जरूर एक्टिव रहना। 200-300 एमसीक्यूज हम करने वाले हैं आज रात में।
बीस नंबर का सवाल वहां से कंफर्म करेंगे। और अभी तो समझ लो कि तुम्हारा अभी बहुत कुछ करा दे रहा हूं यार, मतलब आराम से निपट जाएगा, तुम बेफिक्र रहो। आ जाओ जल्दी से सवाल करो फटाफट। The matrix is a singular matrix in the value of the B is, आपको बी की वैल्यू बतानी है, फटाफट जल्दी से बताओ बी की वैल्यू बेटा। अगर ये मैट्रिक्स सिंगुलर मैट्रिक्स है तो आपको बी की वैल्यू बतानी है। तो भैया सिंपल सा काम क्या करोगे sir, determinant of A is equal to zero. तो बस इसका डिटर्मिनेंट आप जीरो करो और बी की वैल्यू फाइंड आउट करके बता दो कितना आ रहा है। सारे के सारे बच्चे बेटा जल्दी से एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ कितना आ रहा है, ठीक है, जल्दी से भैया सारे बच्चे। सर तीन <laughs> हाँ अब जल्दी से मुझे इसको बताओ फटाफट। हाँ सबसे पहले तो मुझे यहां पे बी की वैल्यू बताओ जल्दी से। <clears throat> बेटा यहां पर यह दे रखा है कि ये सिंगुलर मैट्रिक्स है। अगर कोई भी मैट्रिक्स सिंगुलर मैट्रिक्स होता है तो उसका डिटर्मिनेंट क्या होता है बेटा, जीरो होता है। समझ आया? तो आपको यहां पर इस मैट्रिक्स को, इस मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनेंट है उसको जीरो करना है। तो यहां पर हमें आर से कोई लेना देना नहीं है, समझ आया? <laughs> तो यहां पर आपको बी की वैल्यू बतानी है। क्या करोगे सर, डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर जीरो, तो यहां से हमारी बी की वैल्यू आ जाएगी। तो फटाफट इसको सॉल्व करो। तो यहां से हो जाएगा, ये देखो फाइव, ये हो गया कितना, minus four B plus twelve minus का टेन, ये हो जाएगा minus two B plus six plus three four minus का फोर बराबर जीरो, यही आ रहा है, ठीक है। तो बेटा यहां से बी की वैल्यू कितनी आ रही है, बी की वैल्यू कितनी आ रही है, यहां से बी की वैल्यू कितनी आ रही है, आई थिंक बी की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो। अब इसको सॉल्व कर लेना यार, बी की वैल्यू आई थिंक जीरो आनी चाहिए, ठीक है, शायद जीरो ही आएगा, ठीक है। तो कितना आ रहा है, जीरो। चलो बहुत बढ़िया बात है, ग्रेट, एक्सीलेंट। आगे चलते हैं। बी की वैल्यू कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है या कि, कितना आ रहा है? तुम लोगों को सॉल्व किया, सॉल्व किया क्या तुमने, कितना आ रहा है? कुछ नहीं आ रहा है। अब रुको, तुम मेरे से ही सॉल्व कराओगे। अब इसको सॉल्व करते हैं, minus twenty B plus sixty plus twenty B minus sixty बराबर जीरो, है ना। यानी कि यहां से क्या आ रहा है, यानी कि यहां से जीरो बराबर जीरो आ रहा है। तो बेटा अगर जीरो बराबर जीरो आ रहा है तो यहां पर आप क्या पुट करोगे, बी कोई भी रियल नंबर हो सकता है। क्या लिखोगे, B can be any real number. समझ आया? <laughs> अरे कुछ नहीं बचा नहीं, यहां पर बी की आप कोई सी भी वैल्यू पुट करोगे, ठीक है भैया, क्योंकि दोनों साइड क्या आ रहा है सर, जीरो बराबर जीरो आ रहा है। तो अगर जीरो बराबर जीरो आ रहा है यानी कि यहां पर बी की कोई सी भी रियल वैल्यू हो सकती है, क्योंकि अगर आप यहां पर बी की दुनिया में कोई वैल्यू डाल दो तो इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू हमेशा ही जीरो आनी है, ठीक है। आई थिंक सभी को समझ आ गया। तो यहां पर बी की वैल्यू कोई सा भी रियल नंबर हमारा हो सकता है। बहुत बढ़िया, ग्रेट।
बेटा यहाँ पर इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स मैंने आपको बता ही दिया है, है ना, कि यहाँ पर, अ, अ, इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स अगर ए बी बराबर B A is equal to identity matrix है तो ये बेसिकली इनवर्स मैट्रिक्स होता है। आपको इसकी प्रॉपर्टीज भी लिखा दी है। एक बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी यहाँ पर बची हुई है जो जिस पर बेस्ड आपका एक नंबर का सवाल एमसीक्यू में बनता है। मैंने सारी प्रॉपर्टी लिखा दी है, एक प्रॉपर्टी में डिटर्मिनेंट का यूज आता है, मैं उसको बताता हूं। मैंने आपको लिखाया है A into A inverse is equals to कितना होता है बेटा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अब हम दोनों साइड को हम लेते हैं डिटर्मिनेंट, तो determinant of A into A inverse is equal to determinant of identity matrix. अब ये अलग अलग हो जाएगा, तो determinant of A into determinant of A inverse is equal to determinant of identity matrix कितना होता है, वन होता है। ठीक है, क्लियर। तो बेटा यहां से डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स बराबर कितना आ गया, ये आ गया one upon determinant of the A. Most important formula, बहुत इंपॉर्टेंट। ठीक, तो बेटा इस चीज को आप नोट डाउन कर लो कि determinant of A, determinant of A inverse होता है one upon determinant of A. ये ऑब्जेक्टिव सवाल में आपसे पूछा जा सकता है, आपके सैंपल पेपर में सेम यही सवाल दे रखा है। ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? हंड्रेड परसेंट डेटा यूज्ड। बेटा तुम लोग आज रिचार्ज कर लो, आज बहुत पढ़ेंगे, समझ रहे हो। आज की जो पढ़ाई है ना, तुम्हारे पंद्रह बीस रुपए डेटा से कई गुना ज्यादा बेहतर है, मैं सच में कह रहा हूं आपको। मतलब, अ, ये ऐसा कंटेंट, ऐसा रिविजनरी कंटेंट ये जा रहा है ना, यू कांट इमेजिन बेटा, सच में कह रहा हूं। मतलब डेटा वाटा रिचार्ज कर लो तुम। <laughs> ठीक है, क्लियर है सभी को? कोई भी समस्या बेटा किसी भी बच्चे को आई थिंक बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ठीक, तो ये property most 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 important है, इसको लगा लेना, अ, पूछा जा सकता है। अब यार बेटा लास्ट में यहां पर हम बात करते हैं sir area of the triangle की। अगर हमारे पास कहीं पर भी तीन कोऑर्डिनेट है, X one Y one, X two Y two और एक्स थ्री वाई थ्री, तो बेटा एरिया ऑफ द ट्रायंगल क्या हो जाएगा, half X one X two X three Y one Y two Y three one one one. ठीक, तो एरिया ऑफ द ट्रायंगल ये हो जाएगा। ठीक है बेटा, क्लियर है। तो यहां से हमारे पास एरिया ऑफ द ट्रायंगल ये आ जाएगा, सारे के सारे एक्स को एक साथ लिखो, सारे के सारे वाई को लिखो एक साथ, वन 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 दिस वन, तो ये आ जाएगा एरिया ऑफ द ट्रायंगल। अच्छा, अगर मान लो, अ, तीन कोलिनियर पॉइंट की बात करते हैं तो एरिया ऑफ द ट्रायंगल हमारा जीरो हो जाता है, एक्स वन वाई वन, दूसरा पॉइंट यहां पर मान लो एक्स टू वाई टू है, तीसरा पॉइंट यहां पर मान लो एक्स थ्री वाई थ्री है। तो अगर ये ए बी सी कोलिनियर है, अगर ए बी सी अगर कोलिनियर है तो बेटा यहां पर क्या हो जाएगा, area of the triangle is equals to zero, मतलब यही एरिया के फॉर्मूले को क्या कर दोगे, बराबर जीरो कर दोगे। सेम यही चीज अगर इक्वेशन ऑफ द लाइन निकालनी है तो फॉर्मूला क्या होता है, एक्स, ब-, बस उसमें यह ध्यान रखना कि उसमें X one X two X three होता है, तो इसमें X X one X two Y Y one Y two one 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 बराबर जीरो। वही एरिया ऑफ द ट्रायंगल के हिसाब से इसको करते हैं। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? जल्दी से एक बार देख लो फटाफट। हमने क्या करा, X X one X two Y Y one, Y two one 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 बराबर जीरो। तो ये होता है किसका, इक्वेशन ऑफ द लाइन का, by the डिटर्मिनेंट मेथड। कई बार को सवाल में ना बोर्ड में ऐसा लिख देता है कि find the equation of the line by the determinant method. तो अगर ऐसा कुछ लिख देगा तो वहां पर फंस जाओगे। तो ये फॉर्मूला ध्यान रखना, बोर्ड में ऐसा सवाल पूछ लेता है, सीधा सीधा लिख देता है कि find the equation of the line passing through this point and this point by the determinant method, ऐसा आ रखा है, एनसीईआरटी में दिया गया है, समझ में आया? तो इस टाइप का सवाल आपसे पूछा जा सकता है। इसका फॉर्मूला है determinant of x x one x two y y one y two one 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 बराबर जीरो। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? अब यार यहां पर बेटा पूरा का पूरा डिटर्मिनेंट होता है खत्म। इसके बाद आगे की कहानी शुरू होती है सोल्यूशन ऑफ द इक्वेशंस पे, तो जिसपे हमें बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना। हालांकि सोल्यूशन ऑफ द इक्वेशन हमारे सिलेबस में दो टाइप से हैं, एक आ, आ, मतलब सोल्यूशन ऑफ द इक्वेशन होता दो टाइप से है, एक डिटर्मिनेंट मेथड, एक मैट्रिक्स मेथड। तो डिटर्मिनेंट मेथड हमारे सिलेबस में नहीं है, उसके बारे में हम नहीं पढ़ने वाले। मैट्रिक्स मेथड हमारे सिलेबस में है तो उसका एक ओवरव्यू ले लेते हैं, ठीक है। तो मैट्रिक्स मेथड हमारे सिलेबस में है, उसका एक ओवरव्यू ले लेते हैं। सबसे पहले बेसिकली आपको ना इक्वेशंस को लिखना आना चाहिए, बस दैट्स ऑल। जैसे मान लो अगर हमारे पास यहाँ पर आ, कुछ इक्वेशन है बेटा, A one x plus B one y plus C one z बराबर D one, A two x plus B two y plus C two z बराबर D two, A three x plus B three y plus C three z बराबर डी थ्री, ठीक। ये तीन अगर इक्वेशन है तो बेटा इनको हम यहाँ पर हम तीन मैट्रिक्स का फॉर्मेशन करते हैं। एक मैट्रिक्स करते हैं ए बराबर कॉफिशिएंट्स का मैट्रिक्स, यानी कि A one A two A three, B one B two B three, C one C two C three. ये होता है किसका मैट्रिक्स, कॉफिशिएंट्स का मैट्रिक्स है ना। सिमिलरली यार यहां से एक मैट्रिक्स का फॉर्मेशन करते हैं एक्स का, ये होता है sir small x y z, और एक मैट्रिक्स होता है D matrix that is equals to D one D two D three. तो ये तीन मैट्रिक्स का हम फॉर्मेशन करते हैं। तो ये तीनों मैट्रिक्स का फॉर्मेशन करने के बाद जो ये सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस लिखी हुई है, इसको हम लिख सकते हैं capital A x is equals to capital D, लिख सकते हैं कि नहीं? ठीक, इसको कैपिटल डी लिख लो। यहां से क्या लिख सकते हैं बेटा, capital A x is equal to capital D. तो बेसिकली हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए एक्स वाई जेड। तो हम क्या करते हैं, दोनों side pre multiplied by A inverse, pre multiply by A inverse. तो अगर दोनों साइड ए इनवर्स से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा, A inverse into A into x is equal to A inverse into D. तो ए इनवर्स ए हो जाएगा identity matrix, identity matrix into x is equal to x is equal to A inverse into D. तो बेटा बस इतना ही आपको जानने की जरूरत है कि capital X is equal to A inverse into D होता है, ठीक, capital X is equal to A inverse into D होता है, ठीक है। तो अगर ये बेसिकली कई जगहों पर जो आपके सिलेबस में पूछा जाता है जनरली वो ऐसे ही पूछा जाता है कि आपको एक सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन लिख देगा कि आप इसको ऐसे फॉर्मुलेशन करो, find the value of the capital X. तो बेसिकली आपको करना क्या है, ए इनवर्स इंटू डी आप निकाल लेना है। अब डी कहां से आएगा, this one D one D two D three, A inverse कहां से आएगा, जैसे हम इनवर्स निकालते हैं, ठीक। अच्छा आई थिंक मैंने इनवर्स आपको यहाँ पे मैं भूल गया कराना है ना, एक सेकंड एक सेकंड, यहाँ पर मैंने शायद आपको इनवर्स मैंने शायद आई थिंक स्किप कर दिया है, एक सेकंड मैं उसको करा देता हूँ सबसे पहले, ठीक। हाँ तो ये इनवर्स में मैंने ये कराया, लेकिन ये फॉर्मूला, एक फॉर्मूला बेटा मैं भूल गया हूँ इनवर्स को निकालने का, है ना। तो यहाँ से इनवर्स का एक फॉर्मूला है, वी नो दैट, क्या हम जानते हैं क्या, A into adjoint of A बराबर adjoint of A into A is equals to determinant of A into I, यही हम जानते हैं। तो बेटा हमें निकालना है ए इनवर्स, ठीक। तो यहाँ से हम कोई सा भी एक ले लेते हैं, A into adjoint of A is equal to determinant of A into I, ठीक। अब यहाँ से जरा ध्यान से सुनना, अब हम एक काम करते हैं ना, दोनों साइड हम, अब यहाँ पर देखो डिटर्मिनेंट ऑफ ए, यहाँ पर नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, यहाँ पर since A is non singular, क्योंकि इनवर्स एग्जिस्ट ही तभी करता है जब ए जो है नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होगा, तो इस वजह से डिटर्मिनेंट ऑफ ए जो है ये does not is equal to zero होगा, बिल्कुल सही बात है। अब हम एक काम करते हैं, अगर ये नॉन जीरो है तो इसे हम डिवाइड कर देते हैं, तो ये हो जाएगा A into adjoint of A upon determinant of A is equals to identity matrix, यही हो जाएगा। हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए सर ए इनवर्स। हम कैसे निकालेंगे, दोनों साइड ए इनवर्स से हम प्री मल्टीप्लाई कर देते हैं, pre multiply by A inverse both side, दोनों साइड हम ए इनवर्स से प्री मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक। तो बेटा अगर हम यहां पर करेंगे तो ये हो जाएगा A inverse into A into adjoint of A upon determinant of A is equals to A inverse into identity matrix. अब यार ए इनवर्स इंटू ए हो जाएगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए, और sorry identity matrix into adjoint of A upon determinant of A is equal to A inverse आ जाएगा। तो बेटा एडजॉइंट ऑफ ए एक मैट्रिक्स है, किसी भी मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम मैट्रिक्स आ जाएगा। तो यहां से ए इनवर्स की, ए इनवर्स कितना आ गया, adjoint of A upon determinant of A आ गया। तो इस तरीके से हमारा ये फॉर्मूला आ जाता है क्या, A inverse is equal to adjoint of A upon determinant of the A. बिल्कुल बेटा ये डेरिवेशन लिख लो, एक्चुअली ये डेरिवेशन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट इन द सेंस कि आपके लिए ना ये स्टेप्स बेटा थोड़ा इंपॉर्टेंट है, मतलब आपको ना ये करना आना चाहिए कि अगर हम ए इनवर्स से प्री मल्टीप्लाई कर रहे हैं इधर भी और इधर भी तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनता है। यहाँ पर ए इनवर्स है तो ए इनवर्स को अगर आइडेंटिटी मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई करते हैं तो वही मैट्रिक्स आ जाता है। ये छोटी छोटी ना बेसिक बेसिक चीजें आपको करनी आनी चाहिए बस, ठीक है। सभी को क्रिस्टल क्लियर है बेटा, देख लो एक बार फटाफट, हाँ या ना। तो ये डेरिवेशन अपनी कॉपी में लिख लो, इंपॉर्टेंट है।
ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को? आई थिंक सभी बच्चों को एकदम क्रिस्टल क्लियर है। तो यहां पर हम आ जाते हैं, सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन हम लोग कर चुके हैं, अब जल्दी से आ जाओ फटाफट, ठीक है। तो बेटा अब इसमें कुछ सवाल आपके पीछे हैं जो कि आपको होमवर्क करना है, है ना, जरूर आपको होमवर्क करना है। अब यहाँ से ए बी का इनवर्स, तो सबसे पहला काम आप ए निकालोगे, बी निकालोगे, फिर उसका इनवर्स निकालोगे, फिर बी इनवर्स और ए इनवर्स निकालोगे, मल्टीप्लाई करके आप चेक करना है, ठीक है। तो अब इसको आपको ही करना है, ये सवाल होमवर्क कर लेना, ठीक है, आफ्टर द सेशन। अब यहां पर देखो कह रहे हैं A is the matrix, verify that this one, hence find the A inverse. तो सेम यही तरीका है कि अगर आपको ए इनवर्स निकालना है तो सबसे पहला काम आप ए क्यूब निकालोगे, क्यों ये देखो एक स्क्वायर मैट्रिक्स है ना थ्री क्रॉस थ्री का, तो ए क्यूब बराबर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर इंटू ए हो जाएगा। तो सबसे पहला काम इसको स्क्वायर करके ए में मल्टीप्लाई करके, ठीक है। तो बहरहाल ये सब सवाल आपको मैं मोस्ट एक्सपेक्टेड वाली सीरीज में एकदम बाकायदा सॉल्व करके करा दूंगा, लेकिन स्टिल आप सभी लोग एक बार को खुद से ट्राई करना, ठीक है, एक बार को खुद से ट्राई करना बेटा, ठीक। सबसे पहले तो आपको ए क्यूब निकालना है, फिर आ, मतलब सबसे पहले आप यहां से ए स्क्वायर निकालोगे, उसके बाद ए क्यूब बराबर ए स्क्वायर इंटू ए करोगे, उसके बाद आप देखोगे कि क्या ये जीरो हो रहा है कि नहीं। ये सवाल का एक पार्ट है, समझ आया। उसके बाद आपको ए इनवर्स निकालना है, तो ए इनवर्स करने के लिए हमें क्या करना है, ए इनवर्स निकालने के लिए यहां से हमारे को इनवर्स निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो आप सभी लोग इसको घर से ट्राई करना सभी बच्चे, ठीक है, ट्राई करोगे सभी लोग। तो कैलकुलेशन थोड़ी सी लंबी है, इस वजह से मैं थोड़ा सा अवॉइड कर रहा हूँ, आई थिंक कर लोगे तुम लोग। और इनकेस अगर नहीं होता नीचे कमेंट सेक्शन बता के जाना, मोस्ट एक्सपेक्टेड वाले सीरीज में इस सवाल को मैं करा दूंगा, डोंट वरी। लेकिन स्टिल अभी अपने आप से बेटा एक बार को ट्राई करना, ठीक है। तो सबसे पहला काम इस सवाल को ट्राई करो आप, ए इनवर्स अगर एग्जिस्ट करता है तो यहां से लैम्डा की क्या वैल्यू होगी। सभी मेरे बच्चे जरा इस सवाल को सॉल्व करो, ठीक है। <laughs> कैली हैमिल्टन थ्योरम बेटा सिलेबस में नहीं है, कैली हैमिल्टन थ्योरम बोर्ड के सिलेबस में है ही नहीं, वो तो जेई का कंसेप्ट है, मैं तुम लोगों को करा देता हूँ, तो बोर्ड में तो उसका नाम भी नहीं लेना, तुम लोग पकड़ गए है ना, चलो बहुत अच्छी बात है बेटा। इनवर्स कट नहीं है, इनवर्स कट नहीं है। एक बात बताओ, तुम्हारे सैंपल पेपर में इनवर्स का ही सवाल पूछ रखा है, इनवर्स कहां से कट हो जाएगा? <laughs> इनवर्स कहां से कट हो जाएगा? हाँ आ जाओ जल्दी से सवाल करते हैं। अगर यहां पर कह रहे हैं बेटा अगर ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है तो यहां से डिटर्मिनेंट, यहां से then A should be A should be non singular, ठीक। अगर ये देखो यहां पर क्या कह रहा है कि अगर ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा तो ए क्या होगा, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होगा, है कि नहीं। तो बेटा अगर ए नॉन सिंगुलर होगा तो determinant of A does not is equals to zero होगा। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए इसका निकाल लो, तो यहां से डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या हो जाएगा, two six minus five minus lambda zero minus five minus three one minus two does not is equals to zero, ठीक। तो यहां से बेटा जल्दी से बता दो कौन सा पार्ट आ रहा है, सभी मेरे बच्चे जल्दी से यहां से सॉल्व करके बता दो कितना आ रहा है। छह में से पांच घटाएंगे एक, तो ये आ गया टू, है ना, और यहां से हो जाएगा प्लस फाइव लैम्डा, और यहां से हो जाएगा plus three does not is equals to zero. तो लैम्डा कितना आ गया बाबू, lambda does not does not is equals to minus का वन आ गया। कितना आ रहा है, माइनस वन आ रहा है लैम्डा, कितना आ रहा है, कुछ डाउट लग रहा है मुझे कैलकुलेशन में, सही है क्या? लैम्डा कितना आ रहा है बेटा, नन ऑफ दीज आ रहा है। लैम्डा की वैल्यू कितनी आ रही है, तुम लोग निकाल ही नहीं रहे हो, है ना। लैम्डा की वैल्यू कितनी आ रही है, फटाफट कैलकुलेट करो। ये हो गया टू थ्री जा six minus five minus lambda, ये हो जाएगा zero minus five minus three zero, ये जीरो माइनस टू है, जीरो माइनस टू। तुम लोग कैलकुलेट ही नहीं कर रहे हो। तो छः में से पाँच घटाएंगे, ये हो गया दो, और यहाँ से हो गया प्लस फाइव लैम्डा, और यहाँ से हमारे पास हो जाएगा टू थ्री जा six does not is equal to zero. कितना आ रहा है लैम्डा की value, I think none of these आएगा, है ना। Zero into three zero minus five, और यहाँ से आ जाएगा minus three one minus two zero minus two, ठीक है। तो यहां से बेटा lambda does not is equal to क्या होना चाहिए, lambda does not is equal to minus का एट बाई फाइव आ रहा है, है ना, माइनस एट बाई फाइव, बिल्कुल माइनस एट बाई फाइव आएगा बेटा। Lambda does not is equals to minus eight by five आएगा, ठीक है, क्लियर है। तो इसको कर लेना। चलें आगे भैया, कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को जल्दी से बता दो एक बार फटाफट। अब ये सवाल देखो, मतलब ना ये सब सवाल थोड़े से लेंथी सवाल है, इस वजह से मैं आपको अवॉइड कर रहा हूँ सो that आप टाइम खराब ना हो। कह रहा है फाइंड एडजॉइंट ऑफ ए, पहले तो आप एडजॉइंट ऑफ ए निकालो, उसके बाद वेरीफाई करो A into adjoint of A is equal to, ये पांच नंबर का क्वेश्चन आएगा तो इसको ट्राई कर लेना है ना। तो सबसे पहला काम यहाँ से एडजॉइंट ऑफ ए निकालोगे, तो एडजॉइंट ऑफ ए निकाल के उसके बाद A into adjoint of A निकालोगे, उसके बाद adjoint of A into A निकालोगे, उसके बाद determinant of A into I निकालोगे। ये देखना कि तीन का तीनों बराबर आ रहा है क्या, ये आपको तीनों देखने पड़ेंगे, ये समझ में आया। तो ये <laughs> इसको सॉल्व करना ये <laughs> ठीक है। तो ये कह रहा है वेरीफाई दैट, तो भैया इसको वेरीफाई करना है, तो पाना पांच नंबर का सवाल ये है, ठीक है। अब जिन बच्चों को अगर इंटरेस्ट है वो लोग करना इसको, ठीक है, जिसको नहीं है कोई बात नहीं भाई, छोड़ देना।
ठीक है, सवाल बहुत आसान है, है ना, बहुत ही हलवा सवाल है, तो आई थिंक आप कर पाओगे इसको, कुछ करना नहीं है। सबसे पहला काम एडजॉइंट ऑफ ए निकालो, फिर ए में मल्टीप्लाई करो, ए आपका ये रहा है, एडजॉइंट ऑफ ए से मल्टीप्लाई करो, उसके बाद determinant of A into I निकाल लो। तो इस तरीके से आप इस सवाल को कर सकते हो बेटा, ठीक है, क्लियर। तो यार अब आगे हम लोग अगला चैप्टर यहाँ से कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। तो बाकी जिन बच्चों को अगर इंटरेस्ट है ये सारे सवाल आप आराम से आगे के करना, ठीक। अब इसके बाद हम लोग करेंगे कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी, और यार आपका पाँच मिनट का आपका ब्रेक है, ठीक है। तो पाँच मिनट आप सभी लोग खा पी लो, बहुत ही ज़्यादा तुम लोग हेक्टिक हो रखे हो, तो जल्दी से सभी मेरे बच्चे फटाफट यार आपका टाइम चालू होता है अब, ठीक। और इसके बाद करेंगे बेटा कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी, ठीक है। तो एक बार को रिफ्रेश होके जल्दी से सभी लोग बेटा प्लीज़ जल्दी आना है ना, प्लीज़ जल्दी आना, क्योंकि देखो आ, देखो मैं खुद ही तुम्हें बिना खाए पिए पढ़ा रहा हूँ, तो यार तुम भी देखो थोड़ा सा साथ दो तभी मज़ा आएगा, है ना। तो बेटा जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो यार पाँच मिनट का तुम्हारे को ब्रेक दे रहे हैं, ठीक है। तो पाँच मिनट में अच्छे से खा पी के जो करना है, है ना, प्लीज़ यार जल्दी आ जाना, ठीक है, पाँच से सात मिनट में। तो मैं आपका वेट कर रहा हूँ, तो अभी टाइमर चला देता है, तो पाँच से सात मिनट में जल्दी आ जाना, ठीक है। आ जाओगे ना? हाँ नहीं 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 तो, तो हाँ कितना बज रहा है अभी, एक पचास ना, तो बस जल्दी आ जाना, ठीक है, बहुत ही जल्दी आ जाना, क्योंकि continuity differentiability application of derivative एक से एक सवाल है अभी, ठीक है। तो प्लीज़ बेटा कोई भी बच्चा देखो सेशन को मिस तो बिल्कुल ही नहीं करना, लाइव पढ़ो आप लोग, है ना, और अपने दोस्तों में एक बार को जरूर यार सेशन को शेयर करना, जरूर शेयर करके आना, ठीक है। आ, क्योंकि कहता है ना <laughs> देखो लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती यार। जब नन्ही चींटी दाना लेकर जब दीवालों पर चढ़ती है ना, चढ़ते दीवालों पर एक हज़ार बार गिरती है, पर मेहनत उसकी कभी बर्बाद नहीं जाती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं जाती। तो बेटा ये हमारा एंड टाइम है, और इसी टाइम पे अगर आप महेंद्र सिंह धोनी की तरह अगर टिके रह गए ना, तो तुम बस एकदम कैप्टन कूल बन जाओ तुम अभी के टाइम पे, एकदम जितने कूल होके पढ़ाई करोगे एकदम उतने ही ज़्यादा निकल जाओगे, ठीक है। तो जितने भी बच्चों को अगर ब्रेक चाहिए आप सभी लोग जाओ और जल्दी से यार पाँच सात मिनट के अंदर बहुत ही जल्दी से आ जाना, ठीक है। तो अभी मैं ये टाइमर चला दे रहा हूँ, तो तुम्हारे सामने छः मिनट का टाइमर है, इसके बाद पाँच मिनट का टाइमर है, तो सभी लोग जिनको भी अगर जाना है तो जल्दी से आके आ जाना, ठीक है बेटा। तो प्लीज़ बेटा जल्दी करना है ना, जल्दी करना, सो दैट आज हम लोग इसको निपटा ही दे पूरा का पूरा, बिना निपटाए आज सेशन खत्म नहीं करेंगे। तो प्लीज़ बेटा है ना, सभी लोग जरूर आना, और यार अपने दोस्तों में बेटा एक बार को सेशन को जरूर शेयर करके आना, ठीक है, जरूर शेयर करके आना।
हाँ जी बच्चों, तो कैसी चल रही है आप लोगों की मैथ्स की तैयारी? अनीता मैम आई है, हमने शशांक सर को भगा दिया, बहुत बच्चों को पढ़ा पढ़ा के हालत ख़राब कर दी है ना।
जी हाँ जी, तो कैसी चल रही है बच्चों मैथ्स की प्रिपरेशन, कैसी चल रही है आप लोगों की? आई होप कि सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी, एकदम जबरदस्त तरीके से। और सर जिस हिसाब से लगे हुए हैं उस हिसाब से तो देख के लग रहा है कि बच्चे अब की बार तो मैथ्स से फोड़ने वाले हैं। क्या कहते हो?
बिल्कुल बिल्कुल, एकदम ज़बरदस्त रिजल्ट लाओगे, मुझे भी पूरा उम्मीद है। और हर फैकल्टी ने, हर टीचर ने पूरी जान लगा दी आपके बोर्ड एग्जाम्स में। तो भाई मुझे मतलब ये चीज़ लगती है कि मैम जब बच्चा पढ़ने लगता है ना तो उसको ना ये नहीं सोचना चाहिए क्या होगा, क्या रिजल्ट आएगा। जब वो पढ़ता है ना तो एक्चुअल में वो पढ़ता है और तब रिजल्ट आता है, जब वो रिजल्ट के बारे में नहीं सोचता,
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल सर,
है ना। तो <clears throat> बच्चों हाँ जी, बहुत मस्त चल रही है आपके तरफ, क्या बात है।
बहुत मस्त, सब अच्छा है, आपकी कृपा है।
अरे भाई है,
<laughs> ओके
क्या बात है। गुड आफ्टरनून भाई, सभी को गुड आफ्टरनून। बहुत मस्त चल रही है। ओके ओके,
देखो बच्चों, आपके साथ टीचर्स भी लगे हुए हैं, फैकल्टीज भी लगी हुई हैं, इसलिए दोनों की मेहनत जो है वो ज़रूर रंग लेकर आएगी, क्योंकि कहते हैं ना कि मेहनत कभी भी फेल नहीं होती है सर, हमेशा रंग लेकर आती है।
बिल्कुल।
और आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा अगर आप इसी तरीके से मेहनत करते रहे। बस थोड़े से दिन की बात है, फिर तो मौज ही मौज है, फिर तो आराम मौज करेंगे।
और क्या,
क्लियर? हाँ जी, याशी।
ये देखो आपस में लगे पड़े हैं ये तो।
<laughs>
यही तो बच्चे हैं जो मतलब जीवन में पढ़ाई के अलावा बहुत कुछ करते हैं।
अच्छा, बच्चे जानते भी हैं, अमन सर, अनीता मैम, क्या बात है।
हाँ अरे हम फेमस हो गए थे मैम जब से आपने क्या कहते हैं वो गायब किया था।
अच्छा।
<laughs> आपने बंदा गायब कर दिया था, है ना बच्चों।
<laughs> मैंने क्या गायब किया था? ये देखो,
कॉमर्स, कॉमर्स वाले कितने बच्चे हैं यहाँ पे, एक बार बता दो जरा।
पंगा, पंगा मत लिया करो ना ह्यूमैनिटीज से, पंगा लेते हो फिर हार जाते हैं।
ये देखो फिर, फिर शुरू, फिर शुरू हो गई मैम।
हाँ तो और क्या, क्यों लेते हो पंगे?
हाँ कॉमर्स वाले कितने बच्चे हैं बेटा, फिर तो वो जानते होंगे कॉमर्स वाले जितने भी बच्चे हैं हमारे, क्योंकि वैसे साइंस, साइंस वाले बच्चे क्या कहते हैं ज़्यादा होते हैं, क्योंकि साइंस वाले के पास नॉर्मली मैथ्स होती है। कॉमर्स में बच्चों के पास मैथ्स ऑप्शनल होती है, ले भी सकते हैं नहीं भी ले सकते हैं।
मैथ्स सर आर्ट्स वालों के पास भी होती है मैथ्स ऑप्शनल।
हाँ आर्ट्स वालों के पास भी ऑप्शनल होती है। तो मैम ऑप्शन में क्या ही बच्चे करते हैं, हमें भी पता है। जो चीज़ ऑप्शनल हो जाए उसका क्या होता है।
बुरा मत मानना, नहीं बुरा नहीं मानेंगे, होली है, बोल दो।
हाँ बेटा होली है, पहले सीरियस बुरा मत मानना।
<laughs>
क्या हो गया बेटा, हैप्पी होली।
बिल्कुल
<laughs> हाँ जी, तो हाँ देखा देखा पता चलेगा किस बंदे का।
सभी को, आप लोगों को भी। अच्छा गायब किया था सर, हाँ।
हाँ देखा, सबको पता है आपकी पहुंच कहाँ तक पहुंच चुकी है।
<laughs>
हाँ जी आयुष कुमार, हाँ कॉमर्स है भाई।
क्या बात, नो वन, ठीक है। दिव्यांशु सर को गायब किया था मैंने।
<laughs> ठीक है, तो बच्चों मैं खुद डर के रहता हूँ, मैं क्या बताऊँ मेरे साथ, मेरे ऊपर क्या बीतती है जब मैं ऑफिस आता हूँ। मेरे अंदर एक कहर है मेरे मन में, ठीक है, और ये चीज़ें दिन ब दिन क्या कहते हैं मेरे अंदर तक बसती चली जा रही हैं।
बस नहीं चाहिए सर, आपको डरना चाहिए आर्ट से।
<laughs> देखा देखा देखा, मैं तो सच्चाई उगलवा रहा था बेटा, देखा।
अनीता मैम ब्रांड एम्बेसडर।
अरे वो तो हैं, और आपको पता नहीं अनीता मैम किसकी ब्रांड एम्बेसडर है। <laughs> देखा बेटा, कोड वर्ड थे, मैं वो बोल नहीं सकता। <laughs> ठीक है, तो बस हाँ, कब तक क्लास चलेगी जल्दी बताओ बेटा। अभी आपके प्यारे शशांक सर चार घंटे पौने पाँच घंटे लगभग पढ़ा रहे हैं, तो उनको थोड़ा सा ब्रेक चाहिए था, पानी वानी पीने गए हैं, तो बस है ना, इंसान को इतना मौका दो कि वो अपने मतलब काम को करता रहे।
पानी वानी पीने गए बच्चे, जब तक वापस आ जाएंगे।
मैनेजमेंट के अंदर एक बहुत प्यारी चीज़ सिखाई जाती है जो प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में है, जो कॉमर्स वाले उनको पता होगा, एक होती है फटीग स्टडी, यानी हर एम्प्लॉय को क्या होता है, एक रेस्ट का इंटरवल दिया जाता है कि कितनी बार और कितना रेस्ट मिलना चाहिए ताकि उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती रहे, ठीक है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये भले ही कॉमर्स वाली बात हो, कॉमर्स में पढ़ाया जाता है, लेकिन ये सब पे अप्लाई होता है, चाहे वो आर्ट्स से हो, साइंस से हो, कॉमर्स से हो, हर इंसान पे अप्लाई होता है, ठीक है। तो सेम वही है कि अब जो ब्रेक सर ने थोड़ा सा लिया है दो चार मिनट का, तो उसमें उनकी एफिशिएंसी और बढ़ जाएगी और वो आपको और अच्छे तरीके से और पढ़ाएंगे, ठीक है।
अच्छा, कितने बच्चे कॉन्फिडेंटली बोल रहे हैं, बोल सकते हैं कि हम यस इस बार हम जो है अपने बोर्ड एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, इवन 95% अबव हम ला सकते हैं। तो कितने बच्चों को ये अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है कि हम 95% अबव स्कोर कर सकते हैं? तो एक बार मुझे थम्स अप शो कर दो सारे बच्चे एक बार, जिनको लगता है कि उनके 95% से आगे भी आ सकते हैं।
बिल्कुल। वैसे शशांक सर जिस तरह से पढ़ा रहे हैं मैथ, तो उनको उस टारगेट के करीब लेके आ ही जाएगी।
ठीक है,
ओके, देखो बच्चों का प्यार बरस रहा है, thank you भाई, thank you.
क्या बात है, बहुत बढ़िया।
हाँ क्या बात है, आपकी इंस्टा आईडी दे दो भाई। हे भगवान, बच्चे ढूंढ ढूंढ के पहुंच गए, नाम नाम देखते हैं और पहुंच जाते हैं।
अच्छा
बेटा इंस्टा आईडी क्या मतलब ज़्यादा मतलब फिर ना क्या बताऊँ। <laughs> ठीक है, दिल से ढूंढो तो सब मिलता है।
हाँ सही बात है। और
ओके,
जिस चीज को पाने में आ, मतलब एक चाहत होती है ना, वो कहते हैं ना कि पूरी कायनात
किसी शिद्दत, किसी चीज़ को शिद्दत से चाहो तो पूरी पूरी कायनात उससे मिलाने की कोशिश करती है।
से चाहो तो कायनात, हाँ बिल्कुल। तो आपको भी 90% अबव ला सकते हो अगर आपके अंदर चाहत है, अगर वो शिद्दत है कि आप 95% स्कोर कर सकते हो, उससे भी अबव कर सकते हो, तो डेफिनेटली you will get.
विधान जैन बोल रहे थे कि सर मेरी राइटिंग स्पीड बहुत कम है, तो बेटा मैं आपको एक बहुत सिंपल सा एक चीज़ बताता हूँ।
हम्म
देखो ऐसा कुछ नहीं, हाथ में मोटर फिट हो जाएगी तो हम तेज़ लिखने लग जाएंगे। इंसान का हाथ है और एक लिमिटेशन होती है हर चीज़ की, ठीक है। तो मेरा ये मानना है कि क्या ऐसा कोई ट्रिक है जिससे आपकी हैंड राइटिंग तेज़ हो जाए, एग्जाम में आप जल्दी लिख पाओ? तो बेटा बहुत सिंपल सी चीज़ ये है, मैंने मैम बच्चों को बताया भी था कुछ पिछले सेशन के अंदर कि माइंड से ना सारी चीज़ें ऐसे हाथ में आती हैं, तो जितना आपके माइंड में अच्छी तरह क्लैरिटी के साथ फीडेड होगी इन्फॉर्मेशन,
हम्म जी
आप उतनी तेज लिख पाओगे। आप सोचो आपको क्लियर ही नहीं है तो आपको बहुत सोचना पड़ रहा है तो ऑटोमेटिक आपका हाथ रुक जाएगा तब तक।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो अगर आपको अपनी राइटिंग स्पीड अपने एग्जाम में बढ़ानी है तो आपको क्या करना है, आपको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए।
बिल्कुल, और सर लिखने से भी तो ये पता चलता है ना कि जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना स्पीड इनकी इंक्रीज होगी, राइट?
एग्जैक्टली। तो जितना पहली चीज़ तो ये होगी आपके कॉन्सेप्ट कितना कितनी तेज लिख पाते हो एक अलग मैटर है।
जी।
जब आता ही नहीं होगा तो हाथ तो रुक ही जाएगा ना मैम।
हाँ बिल्कुल सही बात है।
तो पहला पॉइंट ये है कि आपका कॉन्सेप्ट बहुत ज़बरदस्त सॉलिड क्लियर होने चाहिए। दूसरा ये है कि आप लिख लिख कर प्रैक्टिस करते रहो। ये दो चीज़ें हैं और दो चीज़ें इनफ है मेरे हिसाब से।
बिल्कुल सर,
ठीक है, बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि तपस्या करके वरदान मांगोगे भोले बाबा है ना, कोई आकर के आपको वरदान दे देगा तथास्तु बेटा तेरे अब बीस हाथ हो जाएंगे लिख तू सबसे, है ना, ऐसा कुछ नहीं होता। ठीक है।
अच्छा सर, ऐसा होता है कि जो हमें आंसर आता है ना वो फटाफट से अपने हाथ, अपने आप ही हाथ ऑटोमेटिकली जो है तेज चलने लगते हैं, फटाफट फटाफट।
और जब मैम आपको मतलब कोई भी इंसान अगर एग्जाम दे रहा है ना, उसको तभी फील होगा कि यार मैं कितना स्लो लिख रहा हूँ, जब उसको वो क्वेश्चन आता नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ,
जब उसको आता ही है तो वो सोच ही नहीं रहा, वो तो फटाफट लिखा जा रहा है।
फटाफट लिखे जा रहा है, सही बात है।
ठीक है,
तो कंसेप्ट पर अपनी कमांड रखो, क्लियरेंस रखो हर कंसेप्ट को, और फिर फटाफट से अपनी आपकी स्पीड अपने आप इंक्रीज हो जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल यही चीज़ है। और बेटा इन जनरल, क्योंकि देखो हम मैथ्स के फैकल्टीज तो नहीं है, मैं अकाउंट पढ़ाता हूँ, बिजनेस पढ़ा लेता हूँ, मैम तो खैर पूरी आर्ट्स उनके अंदर समाई हुई है, तो मैम आर्ट्स के सब्जेक्ट पढ़ाती हैं। तो इन जनरल अगर आपको कोई भी चीज़ पूछनी है, कोई गाइडेंस लेनी है, तो ऑफकोर्स आप पूछ सकते हैं, हम आपको पूरा अच्छी तरह गाइड करेंगे। जब तक शशांक सर हमें क्या कहते हैं स्टूडियो से नहीं कह देते कि चलो मैम बहुत हो गया, सर बहुत हो गया, आप जाओ, <laughs> ठीक है, तब तक हम आपके साथ हैं। और ऐसे ही क्या कहते हैं ह्यूमैनिटीज़ अड्डा 24/7 पे मैम लगी हुई हैं, आपके बोर्ड एग्जाम्स की पूरी तैयारी करा रही है। मैं कॉमर्स adda247 पे आपके लिए पूरी तैयारी कर रहा हूँ, जितने भी कॉमर्स के बच्चे हैं बेटा वहाँ पर आकर के जुड़ जाइए। और उनको वैसे भी बहुत सारी चीज़ें मिल रही है, और जब एग्जाम आएगा तो भाई हम तो एकदम तबाही मचा देंगे कॉन्सेप्ट की, बहुत मज़े से पढ़ेंगे।
तो सर अभी मैथ्स के बाद फिर बायो आएगा, और फिर ऐसे अगर मैं ह्यूमैनिटीज की बात कहूँ तो पहले पॉलिटिकल आएगा, फिर उसके बाद हिस्ट्री आएगी, तो दोनों ही सब्जेक्ट मैं पढ़ाने वाली हूँ, तो रेगुलर सेशंस को अटेंड कीजिएगा, ठीक है। तो जैसे साइंस में कॉमर्स में बच्चे धमाल कर रहे हैं, तो सेम मुझे भी, मैं भी अपने बच्चों से, अपनी स्ट्रीम के बच्चों से एक्सपेक्ट करती हूँ कि बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, ऐसी मुझे पूरी पूरी उम्मीद है अपने स्टूडेंट्स।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और मैम यही यही बच्चे हैं जो एक मतलब हमसे, हम तो बस एक ज़रिया हैं जो हम पढ़ा लेते हैं थोड़ा बहुत, ये बच्चे हैं जो इस कम्युनिटी को, इस पूरे क्या कहते हैं सैलाब को लेकर आते हैं, इतने सारे बच्चे इकट्ठे हो पाते हैं।
क्या कहते हो? बिल्कुल। बिल्कुल सर।
कब हो पाता है? जब आप लोग सपोर्ट करते हैं, ठीक है।
जी जी।
यही चीज़ आपकी बहुत ज़्यादा खास है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हम लोगों के लिए, क्योंकि एक टीचर क्या कर सकता है, वो पढ़ा सकता है, चाहे हम देखो एक छोटी सी जगह पे खड़े होकर पढ़ा रहे हैं।
अच्छा, कुछ बच्चे पूछ रहे हैं sir, sorry to interrupt you, तो फिजिकल एजुकेशन की क्लास बच्चे ह्यूमैनिटीज अड्डा 24/7 चैनल पर आज शाम को 4 बजे होगी, ठीक है।
हाँ जी, हाँ जी, बताइए
तो जिन बच्चों का ह्यूमैनिटीज अड्डा ट्वेंटी सॉरी जिन बच्चों का फिजिकल एजुकेशन का एग्जाम है तो वो ह्यूमैनिटीज चैनल पर चले जाएंगे, तो वहां पर सर फिजिकल एजुकेशन की क्लास आज से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, रिवीजन स्टार्ट कर देंगे, तो आप वहां पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं।
कौन पढ़ा रहे हैं मैम?
राघवेंद्र सर पढ़ा रहे हैं फिजिकल,
क्या बात है, राघवेंद्र सर फिजिकल एजुकेशन पढ़ाएंगे और मैम वो भी ज़बरदस्त पढ़ाते हैं, और
बहुत बहुत बढ़िया सर। पिछले बार जो उन्होंने रिजल्ट दिया था फिजिकल एजुकेशन का, माइंड ब्लोइंग था सर, सुपर्ब था।
उनका पढ़ाने का तरीका भी बहुत एकदम नेचुरल है, बहुत सॉलिड है, मज़ा आ जाता है उनकी।
बिल्कुल सर,
कभी उनके साइड बैठ करके अगर सुन लो ना उनसे बातें तो वही मज़ा आने लगता है कि पढ़ाते कितना अच्छा होंगे वो।
जी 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 बिल्कुल।
हाँ जी, पेंटिंग की थ्योरी में क्या आता है बेटा? Painting I think ma'am painting भी फिजिकल एजुकेशन में आता है, कहीं और आएगा ये?
नहीं सर, वो तो आर्ट्स में आता है पेंटिंग में, है ना?
हाँ, तो फिर वही बच्चे इसके बारे में भी पूछ रहे हैं। तो बेटा ये चीज़ें आई थिंक मैम बताएंगी या मैम मैम के चैनल पे यानी ह्यूमैनिटीज़ अड्डा के चैनल पे कोई भी टीचर आएगा वहाँ पे आपको पूरी गाइडेंस मिल जाएगी। तो प्लीज़ वहाँ जा कर के ज़रूर एक बार चीज़ों को एक बार चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा हेल्पफुल चीज़ें हैं, ठीक है। और मैथ्स से रिलेटेड बेटा कोई है बच्चा जो कुछ कहना चाहता है कि भाई मैथ्स को, क्योंकि मुझे जहाँ तक पता है मैं जब पढ़ता था या फिर मैंने पढ़ाया भी इतने टाइम तक, जिन बच्चों का मैथ्स थी एकदम हालत ख़राब हो जाती है उनकी, क्योंकि मैथ्स है भगवान एकदम मर ही जाएंगे पढ़ते पढ़ते। तो कोई ऐसा बच्चा जो ज़्यादा परेशान है तो प्लीज़ एक बार बात कर सकता है, क्योंकि बात करने से मैम थोड़ा मन हल्का होता है और कई बार हमें सॉल्यूशन नहीं मिलते तो बच्चों को क्या कहते हैं बात करने से पता चल जाता है।
बिल्कुल सर,
और अपने फैकल्टीज से बात करो, अलग अलग जो आपके सीनियर्स हैं उनसे बात करो, वो बहुत सारी चीज़ें गाइड कर पाते हैं, ठीक है।
बिल्कुल सर। तो आपको कोई भी डाउट होता है ना, किसी टाइप का कोई भी एग्जाम को लेकर टेंशन है, तो बच्चे अपने मेंटोर के साथ में उसको डिस्कस कर लिया करो, सो that कि आपकी प्रॉब्लम को वही लोग सॉल्यूशन दे सकते हैं उसका अच्छी तरीके से, किस तरह की डिफिकल्टीज आप फेस कर रहे हो, तो बात कर लेनी चाहिए। तो मन में रखोगे उतना ज्यादा उलझने पैदा होगी, तो इससे बेटर है कि आप उसको क्लियर कर लो, ठीक है ना?
अकाउंटेंसी हिंदी मीडियम बेटा आप कह रहे हो, देखो बेटा अगर अग-, हम अकाउंटेंसी हिंदी मीडियम के बारे में बात करते हैं तो, अ, फिलहाल एक चीज़ बहुत सिंपल सी है, मैंने हिंदी मीडियम से अकाउंटेंसी पढ़ी थी, बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता होगा और नॉर्मली हिंदी में अकाउंटेंसी कोई पढ़ता नहीं है, ठीक है। तो मेरा ये कहना है कि जब आप हिंदी मीडियम से भी पढ़ते हो तो आप सॉल्व जब करते हो सवाल को तो इंग्लिश में ही आपको लिखना पड़ता है, चाहे आप हिंदी मीडियम से क्यों ना हो, मैंने भी ऐसा ही किया था।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप अगर क्लास मेरी ले रहे हैं और वो हिंदी मीडियम में नहीं भी हैं तो भी बेटा आपको ऐसा तो है नहीं मैं इंग्लिश ही सिर्फ बोलता हूँ, हिंदी बाई लैंग्वेज हम पढ़ाते हैं, ठीक है, मद्रासी कन्नड़ा ये सारी लैंग्वेज यूज़ नहीं होती, नॉर्मल हिंदी इंग्लिश में बात होती है, तो आपको समझ में आ जाएगा किस तरह से सवाल सॉल्व करना है, तो वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो शशांक सर आ चुके हैं, हमारे प्यारे शशांक सर, ज़बरदस्त तरीके से।
मैदान।
धन्यवाद अमन सर, अनीता मैम।
हाँ जी,
<laughs> इनको ब्रेक चाहिए था और एक बहुत ही मोटिवेटेड <laughs> ब्रेक आप लोगों को मिल गया <laughs> हमारे अमन सर और अनीता मैम के साथ साथ।
So all the very
Thank you so much sir, बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे लंबे सेशन में देखो कितने काम देते हैं ना ये लोग, है ना। <laughs> तो जल्दी से आ जाओ बेटा फटाफट सभी मेरे बच्चे, ठीक है ठीक है। तो आ, जल्दी से आ जाओ बेटा सभी लोग दोबारा यार एक बार फिर से जोश और शोर के साथ में हम सभी लोग एक बार दोबारा सेशन को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। अब तुम भावनाओं से जरा बाहर निकलो और एक बार फटाफट आ जाओ बेटा। एक बार सभी मेरे बच्चे एक बार सेशन को अपने दोस्तों में जबरदस्त तरीके से यार एक बार शेयर करो दोबारा, ठीक है बेटा। दोबारा एक बार को सेशन को शेयर करो, जबरदस्त तरीके से पढ़ेंगे एक बार फिर से, ठीक है। कॉपी कलम निकाल लो, आपको आई थिंक एनफ टाइम दे दिया है मैंने। अब तो मेरी आवाज भी देख रहे होगे कि काफी फिर से निकल आई है, क्योंकि मैंने भी सोच के देखो मैंने इतनी देर में खाना पीना सब खा लिया है, तो यार तुम भी खा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो आज तुम्हारे नाम है यार, है ना। तो बेटा जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो जल्दी से आ जाओ बेटा, है ना, फटाफट।
ठीक है, तो डर लग रहा है? अरे यार डरने की क्या बात है, जब शशांक सर यहाँ पे जिंदा खड़े हैं तो तुमको क्या डरने की बात है बताओ। <laughs> हाँ, कोई भी दिक्कत अगर किसी भी बच्चे को है तो आप अभी पूछ सकते हो, एक आधा मिनट और आपको वेट कर रहा हूँ। तो बेटा जल्दी से सभी लोग फटाफट आ जाओ, है ना। कोई भी बच्चा यार डरना वरना नहीं है, ठीक है। सभी बच्चे जम के एक बार सेशन को शेयर करो और अपने दोस्तों को बुला लो बेटा, है ना। अभी अभी तुम्हें सुबह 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 बताया था ना कि क्या कहते हैं, यही वो टाइम है जब तुम्हें अपनी दोस्ती में साथ देना चाहिए यार। तो अपने दोस्तों को ज़बरदस्त तरीके से बुलाओ और साथ में मिलकर पढ़ाई करो, है ना। और उसके बाद हम लोग ये दो चैप्टर <laughs> ये दो चैप्टर अभी आ, क्या कहते हैं हमारी बुक वन के अभी बचे हुए हैं, that is the continuity differentiability और इसके अलावा एप्लीकेशन ऑफ द डेरिवेटिव। तो धीमे धीमे सेशन की शुरुआत करते हैं। सभी मेरे बच्चे यार एक बार जम के बेटा सेशन को शेयर करो यार। यहाँ पे देखो हजार बच्चे दिखने चाहिए हर हालत में। उसके बाद सेशन की शुरुआत करते हैं हम लोग, ठीक है। और जिन भी बच्चों ने सेशन को लाइक नहीं करा यार प्लीज बेटा जरूर करो। कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी को भी तहस नहस कर देते हैं यार, कुछ नहीं है, बोनस का चैप्टर है एक नंबर का। मतलब मैं तुम्हें कह रहा हूं डायरेक्ट तरीका बताऊंगा और तुम डायरेक्ट इस चैप्टर को लूट लोगे। मैं सच में कह रहा हूं बेटा, ये लूटने वाला चैप्टर है, इसमें अकल लगानी ही नहीं है इस चैप्टर में। समझ में आया? कंसिस्टेंट इक्वेशन उन इक्वेशंस को कहते हैं बेटा जिनका सोल्यूशन निकलता है। जैसे अगर किसी भी इक्वेशन, जैसे मान लो कोई भी इक्वेशन है जिसका कोई कम से कम एक सोल्यूशन एग्जिस्ट करे, उसको कहते हैं कंसिस्टेंट सोल्यूशन। और अगर किसी भी इक्वेशन का कोई सोल्यूशन नहीं निकले तो उसको कहते हैं इनकंसिस्टेंट सोल्यूशन। समझ में आया? जैसे मान लो फॉर एग्जांपल अगर आपके सामने यहां पर जैसे जैसे यहां पर मान लो दो इक्वेशन आपको लिखता हूं, x plus y is equal to one, दूसरी इक्वेशन है x minus y is equal to two. तो इन दोनों को सॉल्व करोगे तो two x is equal to three, तो x की वैल्यू कितनी आ गई three by two. Similarly y की भी वैल्यू कुछ आएगी, यानी कि कम से कम एटलीस्ट एक सोल्यूशन होना जरूरी है। तो उसको कहते हैं बेटा एटलीस्ट वन सोल्यूशन, है ना। मतलब अगर हमारे सामने एटलीस्ट वन सोल्यूशन है तो इसको हम कहते हैं कंसिस्टेंट सोल्यूशन, कंसिस्टेंट सोल्यूशन, ठीक। और अगर नो सोल्यूशन है, मतलब अगर इनका एक्स और वाई कुछ भी नहीं निकले तो उसको हम कहते हैं इनकंसिस्टेंट सोल्यूशन। अगर नो सोल्यूशन है तो उसको हम कहते हैं इनकंसिस्टेंट सोल्यूशन, ठीक है। क्लियर है सभी बच्चों को? हाँ या ना जल्दी से एक बार देख लो फटाफट। बेटा इस बार हंड्रेड परसेंटेज हमें स्कोर करना है, समझ रहे हो। इस बार हम ये नाइन्टी की लड़ाई नहीं कर रहे हैं, हम हंड्रेड परसेंट की लड़ाई कर रहे हैं अभी। अदरवाइज बेटा अब तक खत्म भी हो गया होता ये। लेकिन आप समझ लो कि आ, मतलब सिर्फ और सिर्फ आपको एक क्वालिटेटिव कंटेंट मिले और एकदम एक एक कंसेप्ट पर हम फोकस कर सके, इस वजह से हम बहुत ही आराम आराम से आपको चीज़ें करा रहे हैं, सो that आप अच्छे से कर सको। अब यार आ, हम लोग आ जाते हैं हमारा चैप्टर नंबर फाइव, ठीक है। हमारा भैया chapter number five continuity and differentiability. यार अच्छा खासा वेटेज है इसका चैप्टर नंबर फाइव का, ठीक है बच्चों। इसका जो वेटेज है लगभग आपके पेपर में आठ से नौ मार्क्स का है, मतलब अकेले का, मतलब आठ से नौ नंबर का वेटेज है। इस चैप्टर को तीन पार्टों में कैटेगराइज करा गया है। एक तो है कॉन्टिन्यूटी, एक है डिफरेंशिएबिलिटी, मैं ना तुम्हें इतना तोड़ के बता दूंगा ना, और एक है डिफरेंशिएशन, तुम्हारा <laughs> काम ही आसान हो जाएगा बेटा। इसमें जो, इसमें जो कॉन्टिन्यूटी है, कॉन्टिन्यूटी से इससे तुम्हारा एक नंबर का सवाल एमसीक्यू में पूछा जा सकता है। बाकी जो दो नंबर और तीन नंबर के क्वेश्चन बनते हैं वो डिफरेंशिएशन से बनते हैं, टू और थ्री मार्कर क्वेश्चन। समझ में आया? तो कॉन्टिन्यूटी से तुम्हारा एक नंबर का सवाल और इससे तुम्हारा, अ, दो तीन नंबर के सवाल, और डिफरेंशिएबिलिटी यार तुम्हारे सिलेबस में बहुत ज्यादा नहीं पूछा जा सकता, तो तुम इसको इग्नोर कर सकते हो, कोई बात नहीं है। समझ में आ रहा है बेटा? तो सभी मेरे बच्चे यार जम के सेशन को शेयर कर दो एक बार, सभी बच्चे आ जाओ फटाफट दोबारा ट्रैक पे। उसके बाद हम लोग करते हैं chapter number five continuity and differentiability. तो बेटा this is the over overview. तो यहां पे जो सबसे ज्यादा हमें फोकस करने की जरूरत होती है वो बेसिकली कहां पर होती है सर? डिफरेंशिएशन पर होती है। कॉन्टिन्यूटी में एक सेट पैटर्न का क्वेश्चन है कि आपको कुछ डिस्क्रीट फंक्शन दे देगा, find the value of the unknown, बस यही नौटंकी आपके बोर्ड में भी पूछी जाती है। तो बस आप इतना कर लो, कॉन्टिन्यूटी का एक नंबर का सवाल कहीं नहीं जाने वाला। डिफरेंशिएशन के जो सवाल होते हैं थोड़े से अच्छे सवाल बन सकते हैं इसमें, तो दो और तीन नंबर के क्वेश्चन इसमें बनते हैं, ठीक है। तो केस बेस की संभावना इसमें कमी होती है। अब यार सबसे पहले मीनिंग ऑफ द कॉन्टिन्यूटी, कि आखिरकार कॉन्टिन्यूटी का मीनिंग क्या है बेटा, कि कॉन्टिन्यूटी का मतलब क्या है। देखो कॉन्टिन्यूटी का मतलब यह है कि कोई भी फंक्शन कहीं पर टूटे नहीं। कॉन्टिन्यूटी का मतलब यह है कि कोई भी फंक्शन कहीं पर टूटे नहीं, समझ आया? नॉट ब्रेक्ड। कॉन्टिन्यूटी का मतलब यह है function should not break, function should not breaked, मतलब फंक्शन जो है वो कहीं पर ब्रेक नहीं होना चाहिए, इसको कहते हैं कंटिन्यू, कॉन्टिन्यूअस फंक्शन। और मान लो अगर यही फंक्शन ऐसा कुछ हो, ये ब्रेक हो जाए, तो इसको हम कहते हैं डिसकंटिन्यूअस फंक्शन, डिसकंटिन्यूअस फंक्शन। समझ आया? तो ये इसके नाम से ही तुम्हारे को दिख रहा होगा कि कॉन्टिन्यूटी मतलब जो चलता जाए, डिसकंटिन्यू, डिसकंटिन्यूटी यानी कि जो टूट जाए, ठीक बेटा। प्लीज यार सभी बच्चे देखो सेशन को यार जम के शेयर करो, यहाँ पे जो भी हमारे बच्चे हैं सारे के सारे यहाँ पे होने चाहिए हर हालत में। अब इसके अलावा डिफरेंशिएबिलिटी का मतलब क्या है सर? डिफरेंशिएबिलिटी का मतलब दो है बेटा। डिफरेंशिएबिलिटी का मतलब ये है कि फंक्शन ना स्मूथ होना चाहिए। डिफरेंशिएबिलिटी का मतलब एक तो फंक्शन स्मूथ हो एंड स्मूथ के साथ साथ में देखो एक तो स्मूथ हो एंड नॉट ब्रेक्ड, है ना, और ये ब्रेक ना हो, मतलब ये दो चीजें होती है किसके लिए? डिफरेंशिएबिलिटी के लिए। किसके लिए? डिफरेंशिएबिलिटी के लिए, कि वो फंक्शन क्या होना चाहिए सर, ये फंक्शन स्मूथ होना चाहिए और ये ब्रेक नहीं होना चाहिए। तो अगर कोई भी फंक्शन स्मूथ नहीं है, यानी कि कोई भी फंक्शन जैसे मान लो शार्प टर्न आ जाए इसमें, तो भी आप ये फंक्शन हमारा नॉन डिफरेंशिएबल होगा, या फंक्शन अगर कहीं ब्रेक हो जाए तो भी ये फंक्शन हमारा नॉन डिफरेंशिएबल होगा, समझ रहे हो? तो नॉन डिफरेंशिएबल जो फंक्शन की डिफरेंशिएबिलिटी है वो दो चीजों पर डिपेंड करती है कि फंक्शन में कहीं पर भी शार्प टर्न नहीं आना चाहिए और फंक्शन में कहीं ब्रेक नहीं आना चाहिए। तो दो चीजें होनी चाहिए बेटा, ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर सभी बच्चों को। हमारे लाइक हैं 2055 <laughs> है ना, क्या खतरनाक चीज है ना। अच्छा आप मुझे एक चीज सोच के बताओ कि अगर हमारे पास जैसे मान लो कोई भी एक फंक्शन है, है ना, कोई भी एक फंक्शन है जो कि डिफरेंशिएबल फंक्शन है, ये हमेशा कॉन्टिन्यूअस होगा कि नहीं? कोई भी एक ऐसा फंक्शन है जो हमेशा डिफरेंशिएबल है, ये हमेशा कॉन्टिन्यूअस होगा कि नहीं? जल्दी से मुझे बता दो एक बार फटाफट, सोच के बताना। If a function is differentiable, जल्दी से सोच के बताओ, if a function is differentiable, अगर यार ये डिफरेंशिएबल है यानी कि ये ग्राफ कहीं टूटेगा नहीं, है ना, ये ग्राफ कहीं टूटेगा नहीं और कहीं शार्प टर्न नहीं आएगा, तो बेटा ऑब्वियस सी बात है कि अगर कोई भी फंक्शन डिफरेंशिएबल है इट विल बी कॉन्टिन्यूअस। बता सकते हैं ना, इट विल बी कॉन्टिन्यूअस, हम कह सकते हैं कि नहीं? बोलो हाँ या ना फटाफट सारे के सारे बच्चे। क्यों बेटा? क्योंकि अगर कोई भी फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो वो, वो 100% वो स्मूथ ही होगा और कहीं टूटेगा नहीं, तो ऑब्वियस सी बात है कि वो कॉन्टिन्यूअस ही होगा, है कि नहीं? और दूसरा, अगर कोई भी फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, if a function is discontinuous, अगर कोई भी फंक्शन हमारा डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है तो वो नॉन डिफरेंशिएबल होगा कि नहीं? बस मुझे सोच के बताओ कि अगर कोई भी फंक्शन है जो डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है ना, जैसे मान लो अगर ये है, ये फंक्शन ऐसा है, मतलब यानी कि ये ग्राफ टूट रहा है, तो यार ऑब्वियस सी बात है कि ये नॉन डिफरेंशिएबल तो हो ही जाएगा बेटा। अगर कोई भी फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, it will be non differentiable, it will be non differentiable. समझ आया? तो ये दो लाइनें बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार को आपसे पेपर में पूछा जाता है, ठीक है, क्लियर है? <laughs> थैंक यू, थैंक यू बेटा अजय, थैंक यू। ठीक है, तो यार ये दो चीजें आपसे पूछी जाती है कि अगर कोई भी फंक्शन हमारे पास डिफरेंशिएबल है तो ये कॉन्टिन्यूअस होगा, कोई भी फंक्शन अगर डिसकंटिन्यूअस है मतलब अगर वो ग्राफ टूट जाए तो वो नॉन डिफरेंशिएबल होगा। बस मुझे इतनी सी बात बताओ एकदम अच्छी तरीके से, छोटा सा कंसेप्ट समझ आया कि नहीं, क्योंकि बच्चे जनरली बहुत कंफ्यूज होते हैं यार इस चीज में। ये छोटा सा कंसेप्ट आपको समझ आया कि नहीं, हाँ या ना, जल्दी से एक बार बता दो फटाफट, एकदम क्रिस्टल क्लियर है बेटा, जल्दी से बता दो, ठीक है, एकदम अच्छे तरीके से। अब बच्चों इसके बाद हम बात करते हैं continuity and differentiability of some basic function. Basic function यानी कि आपको यह बताना है कि इनमें से कौन-कौन सा फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, कौन-कौन सा डिफरेंशिएबल, अब तुम बताओगे मुझे, ठीक है। देखो तुम्हें ग्राफ से कोई लेना देना नहीं है, मुझे मालूम है कि ग्राफ आधे इस बोर्ड वाले बच्चों को नहीं आता होगा, लेकिन तुम्हें यह बताना है कि ये ग्राफ कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है, ठीक है। वैसे अगर आपको बताऊं तो y is equal to x square का ग्राफ है। अब आप मुझे बताओगे ये रहा क्वेश्चन नंबर 1, ये कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है और डिफरेंशिएबल है कि नहीं है, ठीक है। दोनों चीजें बतानी है, दोनों चीजें आपको बतानी है, सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करोगे। यहां पर मैं एक और ग्राफ छाप रहा हूं, ये graph by the way y is equals to e to the power x का है, तो ये कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है, डिफरेंशिएबल है कि नहीं है, दूसरा सवाल, ठीक है। एक सवाल और बना देता हूं यहीं पे, चलो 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 जल्दी से बेटा, बस तुम्हारे को ग्राफ देख के ये बताना है कि ये कॉन्टिन्यूअस है या नहीं है।
और ये एक ग्राफ बना रहा हूं, ठीक है, आई थिंक इससे तो सभी लोग फेमिलियर होंगे। ये y is equals to mod x का ग्राफ है। अब ये रहा हमारा तीसरा क्वेश्चन। अब आपको सारे सवालों के जवाब देने हैं कि नंबर डाल के देना तभी मुझे समझ आएगा, नंबर डाल के देना मुझे, है ना, नंबर डाल के। तो क्या बेटा ये पहला वाला ग्राफ ये कॉन्टिन्यूअस है क्या? क्या ये कॉन्टिन्यूअस है? यार ऑब्वियस सी बात है कि कॉन्टिन्यूअस है, कहीं टूटा नहीं है तो कॉन्टिन्यूअस है। क्या ये डिफरेंशिएबल है? आई थिंक सबको समझ आ रहा होगा कि सर इसमें तो हर जगह पर स्मूथ ही है तो ये डिफरेंशिएबल है, है कि नहीं? तो डिफरेंशिएबल होगा ये। बेटा सभी मेरे बच्चे जिनको भी अगर ये पीडीएफ चाहिए होगी तो प्लीज बेटा आप सभी लोग ना CUET Adda का जो टेलीग्राम चैनल है आप उसको जरूर ज्वाइन कर लेना, है ना, आपको पीडीएफ वहीं पर मिलेगी बेटा। अच्छा, y is equal to e to the power x का जल्दी से मुझे बता दो फटाफट, क्या ये कॉन्टिन्यूअस है? क्या ये कॉन्टिन्यूअस है? अरे हाँ या ना यार, है, है ना? हाँ। क्या ये डिफरेंशिएबल है? क्या ये डिफरेंशिएबल है? डिफरेंशिएबल मतलब कहीं पर शार्प टर्न नहीं आना चाहिए। अरे है या ना? <laughs> बोलो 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 जल्दी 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 जल्दी, क्या ये है? हाँ है। चलो अच्छा तीसरे वाले पे आ जाओ जल्दी से, तीसरे वाले पे। अरे हेलो हाय करने वाले नालायकों जरा इधर देख लेते, तुम्हारा कल्याण हो जाता। फिर कल जाके सेंटर पे बोलोगे कैमरे के आगे कि मैं तो फेल हो गया, कंपार्टमेंट देखना मुझे। हाँ इसको जरा बताओ, ये क्या कॉन्टिन्यूअस है बेटा? क्या ये कॉन्टिन्यूअस है? आई थिंक सारे बच्चों को दिख रहा होगा कि सर ये कॉन्टिन्यूअस है। क्या ये डिफरेंशिएबल है? क्या ये डिफरेंशिएबल है? मैं हर जगह की बात कर रहा हूं बेटा। क्या ये डिफरेंशिएबल है? ये differentiable x is equal to zero पर नहीं है, ये x is equal to zero पर नहीं है, है ना। तो अगर मैं अगर कभी अगर मैं बोलना चाहूं कि मतलब यानी कि ये भैया डिफरेंशिएबल है for all x belongs to real number, बस इसमें से हम जीरो को घटा सकते हैं। मैं ऐसा कह सकता हूं कि नहीं? हाँ या ना? ऐसा कह सकता हूं ना कि भैया ये तो हर जगह डिफरेंशिएबल है, अच्छी बात है, लेकिन बस कहां पर नहीं है, जीरो पर नहीं है। कह सकते हैं ना? बिल्कुल कह सकते हैं सर, एक्सीलेंट, ग्रेट। अब जरा कुछ फंक्शन क्या और बताओ, अभी थोड़ी और प्रैक्टिस करनी है इसकी तभी पक्के बनोगे, ठीक है। थोड़े से कुछ फंक्शन का आपको और बताना बेटा, ठीक है। अब जरा यहां पर देखो, मैं एक ग्राफ छाप रहा हूं तुम्हारे आंखों के आगे, मुझे इसको बताओ कि क्या ये, सबसे पहले तो मुझे यही बताना कि ये ग्राफ है किस चीज का। <laughs> ये ग्राफ है किस चीज का? जीरो, ये हो गया पाई, ये हो गया टू पाई, ऐसे करके minus pi minus two pi. मुझे बताओ ये कॉन्टिन्यूअस है क्या? ये पांचवा आई थिंक फोर्थ एग्जाम्पल है। चलो करो करो जल्दी से, ठीक। क्या ये कॉन्टिन्यूअस है? ठीक है बेटा। अगला पांचवा एग्जाम्पल, अगला पांचवा एग्जाम्पल यहां पर जरा देखो फटाफट, है ना। सबसे आ, इसका भी जरा मुझे बताओ क्या ये है जीरो पाई बाई टू, है ना, थ्री पाई बाई टू माइनस का पाई बाई टू, इस तरीके से, ठीक है, क्लियर। तो ये किसका ग्राफ है बाबू, y is equal to sine x का ग्राफ है। किसका, y is equal to sine x का ग्राफ है, ठीक है, क्लियर। क्या ये कॉन्टिन्यूअस है, क्या ये कॉन्टिन्यूअस है? आई थिंक सबको दिख रहा होगा कि सर ये तो कॉन्टिन्यूअस है, कहां पर टूट रहा है, कॉन्टिन्यूअस है ही। क्या ये डिफरेंशिएबल है भैया? सभी मेरे बच्चे बस इतना देख के बता दो, क्या ये स्मूथ है कि नहीं हर जगह पर? आई थिंक सबको दिख रहा होगा कि सर ये तो स्मूथ है, बिल्कुल डिफरेंशिएबल है। ये वाला ग्राफ किस चीज का है बाबू, ये वाला ग्राफ किस चीज का है? जल्दी से सारे के सारे कमेंट सेक्शन में बताओगे किस चीज का ग्राफ है, कॉस एक्स का। अरे वाह वाह वाह, हाँ अब जल्दी से मुझे बताओ क्या ये कॉन्टिन्यूअस है, क्या क्या ये ग्राफ कॉन्टिन्यूअस है? आई थिंक सबको दिख रहा होगा कि सर कॉन्टिन्यूअस है। क्या ये डिफरेंशिएबल है? जल्दी से बता दो भैया, क्या ये डिफरेंशिएबल है? डिफरेंशिएबल लगा दूं कि नहीं, हाँ या ना? ये सब तुमसे ऑब्जेक्टिव सवालों में एक एक नंबर में पूछे जा सकते हैं, जो तुम्हारे को छाप के दिखा रहा हूं, दिखा के, ठीक है। बहुत बढ़िया, तुम बहुत अच्छा समझ रहे हो, जरा कुछ और समझो एक बार फटाफट, है ना। तो यहां पर देखो एक ग्राफ मैं और बड़ा सुंदर सा छाप छाप रहा हूं, देखता हूं कि कितने बच्चे इसको पकड़ पाते हैं, और जो बच्चे नहीं पकड़ पाते कोई बात नहीं है, है ना, आ, कोई समस्या वाली बात नहीं है बेटा। ये हो गया जीरो, ये हो गया पाई, ये हो गया टू पाई, थ्री पाई, ये हो गया minus pi, minus two pi. आप सबसे पहले तो बताना कि ये ग्राफ है किस चीज का, उसके बाद बताना कि ये कॉन्टिन्यूअस है क्या, डिफरेंशिएबल है क्या, ये चीज बताना है, ठीक। उसके बाद सातवां सवाल, यहां पर मैं एक चीज लिख रहा हूं, यहां पर एक ग्राफ और बना रहा हूं मैं, है ना, कोई सा भी एक पैराबोला बना रहा हूं, कोई सा भी एक जनरल पैराबोला है ये, ठीक। तो बस अब मुझे इतने फंक्शन के तुम बता दो। सबसे पहले तो क्या ये ग्राफ कॉन्टिन्यूअस है भैया, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, जल्दी से। हाँ बेटा, तो ये किस चीज का ग्राफ है? <laughs> Y is equals to mod sine x का, माइंड ब्लोइंग। किसका ग्राफ है? Y is equal to mod sine. हालांकि ये तुमसे कोई लेना देना नहीं है जो बोर्ड वाले बच्चे। क्या ये ग्राफ बेटा कॉन्टिन्यूअस है? क्या ये ग्राफ कॉन्टिन्यूअस है? अरे हाँ ना यार, जल्दी से। <laughs> कॉन्टिन्यूअस है, बिल्कुल है। क्या ये डिफरेंशिएबल है? क्या ये बेटा डिफरेंशिएबल है? डिफरेंशिएबल है क्या ये? क्या ये ग्राफ, क्या ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है? जल्दी से बता दो।
अरे नहीं है बाबू, देखो ना ये हर जगह पर शार्प टर्न है, देखो ये नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन है, समझ आया? दिस इज नॉन डिफरेंशिएबल। कहां कहां पर? X is equal to zero, pi, two pi, यानी हम ऐसे कह सकते हैं कि x is equal to n pi पर, जहां पर n belongs to integer हो। लिख सकते हैं ना आराम से, सभी बच्चे जल्दी से बता दो। अच्छा ये क्या है? दिस इज अ पैराबोला, है ना। ये किसका ग्राफ है? ये मान लो किसी भी फंक्शन का ग्राफ है, है ना, ये पैराबोला है। तो बस मुझे एक चीज, बस इतनी सी बात बता दो कि कोई भी पैराबोला ये कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है? कोई भी पैराबोला ये कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है? अरे बता दो यार, बता दो। <laughs> क्या ये कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है बेटा? ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है? कोई भी पैराबोला ये कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है यार? आई थिंक सभी बच्चों को दिख रहा होगा सर कॉन्टिन्यूअस है। अच्छा ये मुझे बताओ ये डिफरेंशिएबल है कि नहीं है? क्या ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है? आई थिंक सबको दिख रहा होगा भैया कि ये सर डिफरेंशिएबल भी है, हर एक जगह पर डिफरेंशिएबल है। ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है सभी को, कोई भी समस्या आई थिंक नहीं है तुम्हें। बहुत बढ़िया तुम समझो बेटा, बहुत अल्टीमेट तुमने समझा है। और बस ना अब तुम समझ लो कि हाँ, अब जरा यहां पर आओ, देखो कुछ पॉइंट लिख रखे हैं, है ना, कुछ पॉइंट लिख रखे हैं। सारे के सारे कांस्टेंट फंक्शन कॉन्टिन्यूअस फंक्शन होते हैं। कांस्टेंट फंक्शन यानी कि जैसे मान लो यहां पर मैं एक ग्राफ ऐसे ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है, y इज इक्वल टू मान लो ये टू है, तो ये कांस्टेंट है, तो इसके ये कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं? बिल्कुल है। सारे के सारे पॉलिनोमियल फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है? अभी अभी हमने देखा था सारे के सारे बेटा पॉलिनोमियल फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है? ठीक है बेटा, सारे के सारे पॉलिनोमियल फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है? बिल्कुल है। सारे के सारे आइडेंटिटी फंक्शन भी कॉन्टिन्यूअस है, सारे के सारे लॉगरिथमिक एंड एक्सपोनेंशियल फंक्शन भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। ठीक है, तो एक्सपोनेंशियल फंक्शन तो मैंने तुम्हारे को बता दिया, लॉगरिथमिक फंक्शन जान दो, ग्राफ नहीं बताएंगे उसका छोड़ दो। ठीक है, तो लॉगरिथमिक फंक्शन भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन होता है। ठीक है, तो इतनी बातें बेटा आपको ध्यान में रखनी है। ठीक, अब यहां पर आ जाते हैं जल्दी से फटाफट सभी मेरे बच्चे कि कॉन्टिन्यूटी एट अ पॉइंट की बात, जिसको आपको करना है, जिसको आपको सीखना है, समझ में आया? कॉन्टिन्यूटी एट अ पॉइंट। सभी बच्चे जरा यहां पर ध्यान से देखो, कह रहे हैं continuity discontinuity of a function at a point, है ना भैया। F x is said to be continuous at a point A in the domain, कब? जब लिमिट एक्सटेंडिंग टू आपको ये चीज ध्यान रखनी है बेटा, जब limit x tending to a minus f of x बराबर एफ ऑफ ए बराबर limit x tending to a plus f of x के बराबर है। ठीक है, क्लियर? एक नालायक कह रहा है गुरुजी कहानी सुना दो, फिर थोड़ी देर बाद बोलोगे गुरुजी मुजरा सुना दो, <laughs> मुजरा कर दो, गुरुजी नाच दो, तो गुरुजी, गुरुजी बसंती समझ रखा है तुमने, है ना। तो यहाँ से x tending to a minus x tending to a f of a, ठीक है बेटा। तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे कि sir this function is continuous function at x is equals to a पर। कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को हाँ या ना जल्दी से एक बार बता दो भैया फटाफट, कोई भी दिक्कत नहीं है सर। बेटा यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज लिख रखी है कि अगर हमारे पास दो फंक्शन है, है ना, अगर दो फंक्शन है एफ एंड जी आर दो continuous function of a point, ठीक है। अगर बेटा दो के दोनों फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है तो दोनों का एडिशन भी क्या होगा सर, कॉन्टिन्यूअस फंक्शन होगा। ठीक, देखो अगर हमारे पास दो फंक्शन है ना एफ और जी, दो के दोनों कॉन्टिन्यूअस है at x is equal to a पर, तो अगर दोनों को जोड़ोगे तो भी ये भी कॉन्टिन्यूअस होगा, कहां पर, x is equal to a पर। एफ माइनस जी भी क्या होगा, कॉन्टिन्यूअस होगा at x is equal to a पर। ठीक, तीसरा एफ इंटू जी भी क्या होगा बेटा, कॉन्टिन्यूअस होगा at x is equal to a पर। चौथा एफ बाई जी भी कॉन्टिन्यूअस होगा, सिर्फ और सिर्फ बेटा क्या होना चाहिए, g of a does not is equal to zero होना चाहिए, मतलब जी ए जो है ये आपका जीरो कभी भी नहीं होना चाहिए। अच्छा, सी इंटू एफ यानी अगर कोई कांस्टेंट है, अगर आप किसी भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन में किसी कांस्टेंट से अगर आप मल्टीप्लाई करते हो तो वो भी क्या होता है, वो भी कॉन्टिन्यूअस होता है। और मॉड अगर ले लो किसी भी फंक्शन का तो वो भी क्या होगा बेटा, कॉन्टिन्यूअस होगा। ठीक है, क्लियर। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो y is equals to sin x minus cos x, जल्दी से मुझे बताओ ये कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं है। फटाफट सारे के सारे बच्चे बेटा, जल्दी से जल्दी से फटाफट सारे के सारे बच्चे। हाँ तो जल्दी से सभी मेरे बच्चे बताओ कि y is equal to sin x minus cos x, क्या ये कॉन्टिन्यूअस है, हाँ या ना? आई थिंक यार सबको दिख रहा होगा कि सर ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। क्यों? क्योंकि sin x भी हमारा कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, cos x भी सर हमारा कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, तो दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन को अगर हम घटाएंगे तो जो आएगा सर <clears throat> ये भी क्या होगा सर, कॉन्टिन्यूअस फंक्शन होगा। ठीक है बेटा, क्लियर है। अच्छा <clears throat> अभी जैसे मान लो आपसे कोई बोले कि sir y is equal to mod sin x, क्या ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, क्या बोलोगे? Y is equal to mod sin x, क्या ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, हाँ या ना? देखो यहां पर लास्ट वाला स्टैंडर्ड देखो, किसी भी फंक-, किसी भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन का मॉड हमेशा क्या होता है, कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, क्योंकि sin x कैसा होता है, हमेशा ही कॉन्टिन्यूअस फंक्शन, तो अगर हम इसका मॉड ले लेंगे तो ये भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन आ जाएगा।
ठीक है, क्लियर है? <clears throat> हाँ या ना? <laughs> एक बच्चा कह रहे सर एक गाना सुना दीजिए। बच्चा <laughs> मेरी भी एक फरमाइश है, तू पढ़ लेना एक बार। <laughs> हाँ <laughs> मेरी फरमाइश मान ले, मैं तेरी मान लेता हूँ आराम से। <laughs> है ना? <laughs> सर एक गाना सुना दीजिए, हाँ मतलब सर ये कर दीजिए। <laughs> ठीक है, एकदम क्लियर है। अच्छा आप तो मुझे ओरली बता दो जरा फटाफट। <laughs> ये पता है तुम लोग ये सब हरकतें करते हो ना, तो चलो मतलब क्लास में ना ठीक है एक फन बना रहता है, अच्छा लगता है। <laughs> नहीं तो पढ़ते पढ़ते बोर हो जाए यार, कितना दिमाग गर्म हो जाए पढ़ाई में। तो ये ऐसी चीज है, पढ़ाई दिमाग गर्म हो जाए खतरनाक वाला। <laughs> है ना? <laughs> हाँ अब जरा मुझे एक चीज बताओ, यहां पर ये फंक्शन क्या कॉन्टिन्यूअस है क्या? y is equals to, y is equal to sine square x plus cos square x, क्या ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है? जल्दी बोलो, क्या ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है? हाँ या ना? क्या ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है? जल्दी से बेटा सारे के सारे। अगला y is equal to x square plus two x plus three, क्या ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है? हाँ या ना? जल्दी से मुझे बता दो फटाफट, जल्दी से। क्या ये बेटा कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है? आई थिंक सबको समझ आ रहा होगा कि सर ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, क्योंकि साइन एक्स कॉन्टिन्यूअस, उसका स्क्वायर कॉन्टिन्यूअस, कॉस स्क्वायर भी कॉन्टिन्यूअस, तो ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन हो जाएगा। Y is equal to ये क्या है बेटा? दिस इज अ पैराबोला। ये क्या है भैया? पॉलिनोमियल है ना। कोई भी पॉलिनोमियल हमेशा ही कॉन्टिन्यूअस होती है, समझ आ गया बाबू? पॉलिनोमियल ऑलवेज कॉन्टिन्यूअस, ठीक। तो आज के बाद तुम ये चीज नहीं भुलाना, ठीक है। तो पॉलिनोमियल क्या होती है सर? हमेशा कॉन्टिन्यूअस होता है। सर क्लास कब तक है? जब तक हम खत्म नहीं कर लेंगे। <laughs> तुमको नहीं लग रहा आज हम पागल हो रखे हैं, आज तुम्हारा खत्म करा के छोड़ेंगे, समझ रहे हो? ठीक है। तो यार ये कॉन्टिन्यूटी की बात बेटा यहां तक है, तो कॉन्टिन्यूटी का एक आधा दो सवाल हम लोग कर लेते हैं सबसे पहले, उसके बाद हम लोग आगे मूव ऑन करेंगे, ठीक है। तो सभी लोग जरा कॉन्टिन्यूटी का सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, सभी मेरे बच्चे जल्दी से आ जाओ, फटाफट इस सवाल को करो। For what value of the k the function f x is equal to this one is continuous at x is equal to zero. जल्दी से यहां पर भैया k की किस वैल्यू के लिए ये फंक्शन यहां पर कॉन्टिन्यूअस है? cbse 2017 का सवाल है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जल्दी से बेटा सभी मेरे बच्चे क्वेश्चन सॉल्व करो। तो बेटा यहां पर क्या दे रखा है? For what value of the k, है ना, यहां पर लिखोगे सोल्यूशन, कैसे लिखोगे solution? If a function, if a function is continuous then Limit x tending to zero f of x is equals to f of zero. तो बेटा यहां से लिमिट एक्स टेंडिंग टू जीरो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सर हमारे पास sine five x upon three x plus cos x, ठीक यही हो जाएगा ना, is equal to f of zero की वैल्यू कितनी है भैया, के है, इसकी वैल्यू हो गई सर के। तो बेटा यहां पर आप सभी बच्चों को बता रखा है कि ये कितना हो जाएगा, limit x tending to zero one by three, यहां पर हो जाएगा भैया sine five x upon x आ जाएगा प्लस कॉस एक्स आ जाएगा इज इक्वल्स टू कितना, के, ठीक। तो अब जल्दी से सभी मेरे बच्चे फटाफट बता दो कितना आ गया, काफी सारे बच्चों का आ भी गया, क्या बात है यार। तो बेटा लिमिट इसको हम अलग अलग कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा limit x tending to zero one by three, या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं one by three limit x tending to zero sine five x by x plus limit x tending to zero cos x. तो के की वैल्यू हमारी ये हो गई। तो भैया वन बाई थ्री बेटा sine five x by x की वैल्यू कितनी हो गई सर, फाइव प्लस कॉस जीरो की वैल्यू आ गई सर वन, कितना आ गया भैया five by three plus one. तो बेटा यहाँ से के की वैल्यू कितनी आ गई, eight by three is the right answer. कितना, eight by three is the right answer. ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को, हाँ या ना जल्दी से एक बार देख लो, eight by three is the right answer. आगे चलते हैं, x tending to zero plus f of x की वैल्यू कितनी दे रखा है भैया, थ्री दे रखा है। ये देखो जीरो प्लस में इसकी वैल्यू कितनी है, थ्री है, ठीक। अब यहां से limit x tending to zero minus f of x की वैल्यू कितना दे रखा है बेटा, के अपॉन मॉड एक्स दे रखा है। कितना दे रखा है, के अपॉन मॉड एक्स दे रखा है। अब तुम मुझे सोच के बताओ कि यहां पर के क्या होना चाहिए ताकि इसकी वैल्यू थ्री के बराबर आ जाए, मतलब सोच समझ के बताओ, समझ रहे हो। अब जरा सभी मेरे बच्चे बेटा प्लीज स्पैम मत करो, अच्छे से पढ़ो। अब यहां पे बेटा के, आपको के की ऐसी वैल्यू बतानी है सो that कि इसकी वैल्यू थ्री आ जाए। जल्दी से सारे के सारे बच्चे बताओ बेटा, ठीक है भैया प्लीज यार स्पैम मत करो, नहीं ब्लॉक कर दूंगा बेटा अभी, है ना, प्लीज। ये जो यूट्यूब चैनल के नाम से आप स्पैमिंग कर रहे हो बेटा, प्लीज डोंट डू दैट, है ना, मैं भगा देता हूँ कई बार को ब्लॉक व्लॉक मार के, तो प्लीज यार मत करो ऐसे। अगर आपकी बात मेरी पहुंच रही है आप तक तो प्लीज बेटा मत करो, है ना, बच्चे पढ़ रहे हैं, पढ़ने दो अच्छे से। हाँ तो अब जल्दी से सभी मेरे बच्चे जल्दी से बेटा यहां पर आपको के की बेसिकली आपको वैल्यू बतानी है कि के की वैल्यू यहां पर क्या हो जाए।
यहां पर k की वैल्यू हम क्या पुट करें ताकि limit x tending to zero minus पर इसकी वैल्यू क्या हो जाए, थ्री आ जाए। हाँ, अब मुझे बताओ k की वैल्यू क्या होनी चाहिए? <laughs> सोच के बताओ, सोच समझ के बताना। देखो अगर जी एक्स हमारा जीरो माइनस को टेंड कर रहा है तो बेटा मॉड एक्स की वैल्यू हमारी क्या होगी, माइनस एक्स होगी, यही होगी कि नहीं, हाँ या ना। इसकी वैल्यू क्या होगी, माइनस एक्स होगी। तो बाबू अगर k की वैल्यू अगर हम यहां से तीन चाहते हैं तो k की वैल्यू हम माइनस थ्री एक्स पुट करेंगे कि नहीं, सोच के देखो ना, एकदम सोच के देखो फटाफट। अगर x tending to zero minus कर रहे हैं यानी कि मॉड x की वैल्यू माइनस एक्स होनी, माइनस एक्स होगी, ये कहां पर होगी, डिनोमिनेटर में, समझ रहे हो। और न्यूमरेटर में क्या होना चाहिए, न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में क्या ऐसा हो कि इसका आंसर हमारा थ्री आ जाए। तो ऑब्वियस सी बात है कि माइनस थ्री एक्स होना चाहिए। अगर k बराबर माइनस थ्री एक्स होगा तो minus x minus x cut जाएगा, बचेगा थ्री, आराम से हमारा आंसर आ जाएगा, है कि नहीं। तो बेटा यहां पर आप k की वैल्यू को इस तरीके से भी आप निकाल सकते हो, ठीक है। क्लियर है सभी बच्चों को, हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, कोई भी समस्या, ठीक है। I think सभी बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर होगा, ठीक। तो अगेन हम लोग आते हैं दोबारा फिर से डिफरेंशिएशन पर, ठीक है। अब डिफरेंशिएशन जल्दी से आ जाओ फटाफट, डिफरेंशिएशन के कुछ बेसिक फॉर्मूलाज। हाँ, अब यहां पर भैया डिफरेंशिएशन के फॉर्मूलाज सर हम एक भी कर सकते हैं बेटा। अगर आप वन करोगे ना तो limit x tending to zero one by x आपका वन नहीं, आपका थ्री नहीं आएगा, समझ में आया बाबू। तो अगर आप, अगर आप वहां पर तीन भी पुट करोगे ना तो three by x limit x tending to zero तीन नहीं आएगा बेटा, वो इनफाइनाइट आएगा। तो ऊपर आपको कोई ना कोई आपको एक्स रखना पड़ेगा तो ताकि वो एक्स नीचे वाले से कट जाए, क्योंकि अगर कटेगा नहीं तो फिर कहां से तीन बनेगा, आप खुद ही सोचो इस चीज को, ठीक है बेटा। क्लियर है सभी को, हाँ या ना, जल्दी से देख लो। अब यहां पर आ जाओ जल्दी से डिफरेंशिएशन के कुछ बेसिक फॉर्मूलाज। बेटा सभी बच्चे आप सभी लोग मुझे लिख के बताओगे, d by d x x to the power n is equal to, जल्दी से d by d x e to the e to the power x is equal to, जल्दी से बेटा सारे के सारे बच्चे रिवाइज करो फटाफट। मैं यहां पर लिख रहा हूं, तुम कमेंट सेक्शन में सारा का सारा मुझे बताओगे, मुझे कुछ नहीं पता इन सबके फॉर्मूलाज, तुम ही बताओगे। डी बाई डी एक्स, ठीक है, फटाफट रिकॉल करो, मैं यहां पर लिख रहा हूं, तुम लिखो a to the power a x is equal to d by d x log x is equals to, ठीक, जल्दी से फटाफट लिखो इनके answer, d by d x sine x is equal to d by d x cos x is equal to d by d x tan x is equal to d by d x cot x is equal to d by d x sec x is equals to d by d x cosec x is equal to, जल्दी से बेटा सभी बच्चे मेरे कमेंट सेक्शन में आंसर बताओगे। हाँ, d by d x x to the power n, ये हो जाएगा n x to the power n minus one. बहुत बढ़िया, ग्रेट, एक्सीलेंट। हाँ सबका बहुत बढ़िया। E to the power x का e to the power x, a to the power x का a to the power x, log a, log x का वन बाई एक्स, ठीक, साइन एक्स का कॉस एक्स, कॉस एक्स का minus sine x, tan x का sec square x, cot x का minus cosec square x, sec x का sec x into tan x, इसका minus cot x into cosec x. ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को ये सारे के सारे फॉर्मूलाज फिनिश्ड। ठीक है भैया, क्लियर। आगे चलता है, आई थिंक सभी मेरे बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर होगा। ठीक, आगे कुछ फॉर्मूलाज लिखो यार। जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हैं बेटा, प्लीज यार सेशन को आप लोग शेयर कर दो। देखो बहुत सारे बच्चों ने बिल्कुल भी किसी ने भी नहीं करा, इतनी देर से यार सेशन ले रहे हैं, तो प्लीज यार आप सभी लोग बेटा जरूर अपना सपोर्ट दिखाओ यार, एक मोटिवेशन रहता है। तो आ जाओ जल्दी से फटाफट, d by d x sine inverse x, inverse का करते हैं d by d x cos inverse x, d by d x tan inverse x, d by d x cot inverse x, d by d x sec inverse x, d by d x cosec inverse x. सभी मेरे बच्चे अपनी कॉपी में फटाफट सारे फॉर्मूलाज लिखो, ठीक है। चलो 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 करो जल्दी से फटाफट। हाँ, d by d x sine inverse x one upon under root of one minus x square, d by d x cos inverse, बस इसी फॉर्मूले में माइनस आ जाएगा, d by d x tan inverse one upon one plus x square, d by d x cot inverse tan वाले में माइनस आ जाएगा one plus x square, sec inverse x one upon x root of x square minus one. यहाँ पर ध्यान रखना कॉसेक में सेम यही रहेगा, बस माइनस आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन। भैया कोई भी दिक्कत किसी भी बच्चे को, इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दें। अच्छा ठीक है बेटा, ठीक है ठीक है ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है भैया सभी बच्चों को। हाँ या ना जल्दी से एक बार देख के बता दो फटाफट, कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को जल्दी से एक बार देख लो। नोट डाउन हो गया बेटा सबका? नोट डाउन हो गया? हम्म, अच्छा एक चीज और है, यहां पर कुछ फॉर्मूलाज और है बेटा, d by d x root x का कर लो, ये one upon two root x होता है, d by d x one upon x का लिख लो, ये minus one upon x square होता है, ठीक। तो ये छोटे मोटे डेफिनेशंस बेटा याद रहना चाहिए आपको, है ना, ये छोटे मोटे ये सब याद रहने चाहिए आपको, ठीक है, क्लियर है। I think सभी बच्चों को एकदम क्रिस्टल क्लियर है, कोई भी समस्या वाली बात नहीं है। तो ये हो गए सारे के सारे डिफरेंशिएशन के रूल बेटा। अब आगे हम चलते हैं डिफरेंशिएशन के प्रोडक्ट रूल, है ना। तो प्रोडक्ट रूल में क्या कहते हैं कि अगर मान लो कहीं पर भी दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन लिखा हुआ है तो हम इनका प्रोडक्ट रूल कैसे करते हैं, एक फंक्शन को एज इट इज रखेंगे, दूसरे का डिफरेंशिएशन करेंगे, प्लस दूसरे वाले को एज इट इज रखेंगे, पहले वाले का डिफरेंशिएशन कर लेंगे। तो इस तरीके से हम आराम से कर सकते हैं, इसको कहते हैं प्रोडक्ट रूल। यानी फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज रखेंगे, दूसरे का डिफरेंशिएशन प्लस दूसरे को एज इट इज रखेंगे, पहले का डिफरेंशिएशन, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं, जैसे मान लो d by d x of tan x into sine x की अगर हम बात करते हैं, तो बेटा tan x को एज इट इज रखो, d by d x of sine x तो हो जाएगा cos x plus sine x को एज इट इज रखेंगे तो d by d x tan x कितना हो जाएगा भैया, सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा। तो बेटा यही हमारा क्या हो गया सर, यही हमारा आंसर आ गया, ठीक है बेटा, क्लियर। देखो अगर तुम लोगों का सपोर्ट रहेगा तो सपोर्ट रहेगा तो यार जेन्युइनली करेंगे, समझ रहे हो, लेकिन बेटा आप सभी लोग दिखा नहीं रहे हो, सबसे बड़ी बुरी बात तो यही है। यहां पर क्वोशेंट रूल में देखो अगर हमारे पास u और v दो फंक्शन है तो अगर differentiation of u by v करते बेटा, इसको कहते हैं क्वोशेंट रूल। तो क्वोशेंट रूल के अकॉर्डिंग जो नीचे वाला फंक्शन है इसको नीचे होल स्क्वायर कर दो, और ऊपर आपको क्या लिखना है, उ, आ, सबसे पहले नीचे वाले फंक्शन को एज इट इज रखो, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन करो, माइनस ऊपर वाला फंक्शन एज इट इज रखो, नीचे वाले का डिफरेंशिएशन करो। तो इस तरीके से हम यहाँ पर क्या करते हैं बेटा, प्रोडक्ट रूल हम यहाँ पे, सॉरी क्वोशेंट रूल हम यहाँ पर लगा लेते हैं, जो कि आई थिंक सभी बच्चों को अच्छे तरीके से पता ही होगा अभी इस लेवल पे। तो इसके अलावा यार बात करते हैं बच्चों चेन रूल का। इसके अलावा बात करते हैं चेन रूल का। जैसे मान लो अगर हमारे पास y is equal to f of g x अगर लिखा हुआ है तो चेन रूल में कहां से शुरुआत करते हैं डिफरेंशिएट करना, बाहर वाले फंक्शन से शुरू करते हैं। यानी अगर मान लो हमें dy by D x अगर लिखना है तो हम कहां से शुरू करेंगे, बाहर से, यानी कि f dash of g x, उसके बाद किसका करेंगे, अंदर वाले फंक्शन का, यानी कि जी डैश एक्स। समझ आ रहा है? मतलब जब भी अगर हमें डिफरेंशिएशन करना होता है तो हमेशा हम बाहर वाले फंक्शन से शुरू करके अंदर की साइड में जाते हैं। जैसे मान लो अगर कहीं पर अगर आपको करना है y is equal to sine of l n x मान लो लिखना है, ठीक, साइन ऑफ एल एन एक्स, तो अगर मान लो dy by d x अगर आपको लिखना है तो कैसे लिखोगे, पहले आप साइन का करोगे तो साइन का क्या हो जाएगा, कॉस, जो इसके अंदर लिखा है उसको ऐसे लिख लो एज इट इज इनटू, अब अब किसका करोगे, एल एन एक्स का, तो ये हो जाएगा वन बाई एक्स। फिर किसका करोगे, एक्स का, तो एक्स का डी एक्स के रिस्पेक्ट में तो वन ही आएगा, जिसको हम लिखते नहीं है। समझ आया बेटा? तो हमारा आंसर ये हो जाएगा।
ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है। अच्छा, अगर मान लो इसी एग्जाम्पल को आ, हम और करते हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो y is equal to L N sine x मान लो लिखते हैं एल एन साइन एक्स, तो कैसे लिखोगे? तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, dy by d x is equal to, तो एल एन का हो जाएगा वन बाई एक्स, तो यानी वन बाई साइन एक्स। अब हम साइन एक्स का करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस एक्स। अब हम ठीक, तो हमारे पास यही बेटा हमारा आंसर आ गया, कितना हो गया ये कॉट एक्स आ गया। ठीक है, क्रिस्टल क्लियर सभी को, हाँ या ना? जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, कोई भी दिक्कत किसी भी बच्चे को I think नहीं होनी चाहिए, एकदम क्रिस्टल क्लियर है भैया, कोई भी समस्या? <laughs> अरे बच्चा पढ़ ले, चार दिन बाद पेपर है लल्ला, नहीं एक दिन आएगा ना यही एक दो महीने में <laughs> जिस दिन सी जिस दिन cbse का रिजल्ट भी निकलता है सुबह नौ बजे, और मम्मी पापा सबसे फेंक के रखते हैं अपना छोरा पढ़ने वाला है, और जब नहीं आएगा ना नंबर, फिर तू देखियो पापा का रूप कैसा आता है उस दिन, समझ रहे हो? पढ़ लो। <laughs> ये बात नहीं कर रही, वो बात नहीं कर रही, तुमको लग रहा है कि तुम्हारी दुनिया लुट गई है ना, तुम तो खर्चा चला रहे हो सबका जो बात नहीं कर रही तुमसे। पढ़ लो। Differentiation of use of log, बेटा यूज ऑफ लॉग कितनी जगहों पर करते हैं? दो जगह पर करते हैं। अगर सबसे पहली जगह अगर कहीं पर भी हमारा function y is equals to f of x to the power g of x के फॉर्मेट में है तो यहां पर हम लॉग का यूज करते हैं। ठीक है, क्लियर। दूसरा दूसरा दूसरी जगह कहां पर यूज करते हैं, y is equals to, जहां पर काफी सारे फंक्शन अगर मल्टीप्लाइड हो एक साथ में, f one x into f two x into f three x, मतलब काफी सारे फंक्शन अगर एक साथ में अगर मल्टीप्लाइड हैं तो ये दो केसेज में बेटा हम किसका यूज करते हैं, किसका यूज करते हैं, यूज ऑफ लॉग। बात समझ आया? तो ये दो केसेज में हम लॉगरिथम फंक्शन का यूज करते हैं। I think सभी बच्चों को अच्छी तरीके से एकदम क्रिस्टल क्लियर है। तो लॉग, अच्छा लॉग का यूज करने का फायदा क्या है? लॉग का यूज करने का फायदा है, क्या फायदा है? <laughs> क्योंकि लॉग की प्रॉपर्टी में फायदा है। जैसे देखो अगर कहीं पर भी log log x into y लिखा है, ये हो जाता है भैया log x plus log y. ये लॉग की प्रॉपर्टी तुम्हारे को काम की चीज है, समझ में आया? दूसरी चीज, कहीं पर मान लो लॉग एक्स बाई वाई लिखा है, ये हो जाएगा log x minus log y, तो लॉगरिथम की ये खास बात है। तीसरा, कहीं पर भी लॉग ए मान लो x to the power y लिखा है, ये हो जाएगा y इंटू लॉग एक्स हो जाएगा। ठीक, अगला लॉग, सही है, हम्म, मान लो x बेस y लिखा है तो log y upon log x हो जाएगा। ठीक, log one by x minus log x हो जाएगा। ठीक <laughs> ठीक है बेटा, क्लियर है? हाँ और बताओ। तो बस इतनी मेन प्रॉपर्टीज है, इतना इतना जान लो, इतना बहुत है। ठीक है भैया, क्लियर है सभी बच्चों को? हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट। तो ये सारी लॉगरिथम प्रॉपर्टीज बेटा आपको अपनी कॉपी में छाप लेना है, ठीक है।
अपनी कॉपी में यार ये सारी की सारी लॉगरिथम की प्रॉपर्टीज को नोट डाउन कर लेना है जल्दी से बेटा। ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट। ठीक है, हो गया बेटा सभी को, जल्दी से एक बार बताओ मुझे फटाफट, एकदम क्रिस्टल क्लियर है सभी को। तो ये दो जगहों पर हम लॉगरिथम का यूज करते हैं, आई थिंक सभी बच्चों को अच्छी तरीके से क्लियर होगा। ठीक है, अब इसके बाद आ जाते हैं differentiation of the parametric format. तो बेटा पैरामेट्रिक फॉर्मेट में क्या है कि अगर मान लो x is equal to five t का फंडा है, y is equal to psi t का है, और अगर आपको निकालना है sir d y by d x है ना, तो dy by d x को हम कैसे लिख सकते हैं sir, d y upon d t upon d x upon d t. समझ आया? तो बेसिकली इसमें कुछ नहीं करना बेटा, इसमें सिंपल सा काम हमें ये करना है, है ना। अ, इसमें देखो, अ, क्या कहते हैं, क्लास एंड कर दे। <laughs> अच्छा <laughs> क्लास एंड कर दे इतनी जल्दी, ए, यही पढ़ाई करोगे तुम? <laughs> तुम बस यही पढ़ाई करोगे है ना, <laughs> क्लास एंड कर दे <laughs> और बाकी तो तुम पढ़ लोगे। <laughs> बाकी तो तुम पढ़ लोगे है ना सर, क्लास एंड कर दो, अब बाकी हम पढ़ लेंगे खुद से। तो बेटा साल भर क्यों नहीं पढ़ा था? <laughs> अरे लल्ला मैं तुमको क्या बताऊं ना। हाँ तो ये वाले का इसमें किसी को डाउट है बेटा? ये पिछले वाले फंडे में किसी को डाउट है इस वाले यूज ऑफ लॉगरिथम में? आ जाओ इसका एक आधा एग्जांपल देखते हैं हम लोग, है ना। जैसे मान लो y is equals to x to the power x लिखा हुआ है, यानी कि एक फंक्शन की पावर दूसरा फंक्शन लिखा हुआ है, ठीक है। हाँ यहां पर एक फंक्शन की पावर देखो दूसरा फंक्शन लिखा हुआ है, डोंट वरी, अब थोड़े से सवालों को और बढ़ा देता हूं मैं, है ना, एकदम बेफिक्र रहो। Y is equal to x to the power x लिखा हुआ है, तो यहां से क्या करेंगे बाबू, टेकिंग लॉग बोथ साइड। क्या करेंगे, टेकिंग लॉग बोथ साइड, है ना, दोनों साइड हम लॉग ले लेंगे। तो यहां से क्या हो जाएगा, log y is equal to log x to the power x। तो ये हो जाएगा देखो log y is equal to x log x हो जाएगा। अब हम दोनों साइड डिफरेंशिएट करते हैं, तो यहां पर log y का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, one upon y d y upon d x, और x log x का यहां पर मल्टीप्लीकेशन रूल लगाओ, तो x को अगर हम एज इट इज रखेंगे, log x का derivative one by x plus log x को एज इट इज रखेंगे, x का डेरिवेटिव आ जाएगा वन, तो ये कट गया। तो यहाँ से d y by d x is equal to कितना आ गया भैया, ये आ गया sir y into one plus log x आ गया, ठीक है, क्लियर।
यही आ रहा है। तो यहां से हमारे पास dy by d x is equals to कितना आ गया, जल्दी से y की वैल्यू कितनी है बाबू, x to the power x है, तो x to the power x one plus log x आ गया। तो बेटा यही हमारा क्या हो गया सर, यही हमारा आंसर हो गया। देख लो एक बार फटाफट, कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को, हाँ या ना, जल्दी से देख लो बेटा फटाफट, सभी मेरे बच्चे सॉल्व करो, है ना। अब मैं तुम्हारे को इसके काफी सारे एग्जाम्पल अभी मैं करवाता हूं, डोंट वरी, अभी क्लियर हो जाएगा अगर किसी का कुछ भी रह गया है तो। ठीक है बेटा, हो गया सबका, बहुत बढ़िया, ग्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, y is equals to sin x to the power cos x plus cos x to the power sin x। मान लो अगर ऐसा कुछ दे देता है, ठीक, तो यहां से find dy by dx, find dy by dx की वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक, ये करना है बेटा, करो जल्दी से फटाफट लग जाओ। यहां पर ऐसे केसेज में हम क्या करेंगे, ऐसे केसेज में हम इस सवाल को दो हिस्सों में बांट लेंगे। तो y is equals to y one plus y two कर लेंगे बेटा, है ना। तो इस सवाल को हमने क्या करा, दो पार्टों में हमने डिवाइड कर लिया, कैसे, y one plus y two में। तो यहां से y one is equals to कितना आ गया, sin x to the power cos x, ठीक। अब यहां से क्या करेंगे, taking log both side, taking log both side, ठीक। तो भैया दोनों साइड हम लॉग ले लेते हैं, तो यहां से क्या हो जाएगा, log y one is equal to log sin x to the power cos x हो जाएगा। बेटा ये तीन नंबर का सवाल आपके पेपर में आ सकता है। तो यहां से one upon y one d y one upon d x is equal to ये आ जाएगा cos x into log sin x। अब दोनों साइड, एक सेकंड, ये log y one is equal to रहेगा, तो बेटा इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा one upon y one d y by d x, d y one upon d x is equal to, अब यहां पर मल्टीप्लीकेशन रूल लगाओ तो cos x को एज इट इज रखते हैं, अपॉन साइन एक्स हो जाएगा log x का, तो log x का derivative one upon sine x, अब साइन एक्स का क्या हो जाएगा, cos x हो गया, ठीक, प्लस यहां पर आप किसका करेंगे बेटा, log sin x को एज इट इज रखेंगे, cos x का डेरिवेटिव कितना हो जाएगा, माइनस का sin x हो गया, ठीक है, क्लियर, हाँ या ना? <laughs> क्या करा दे, हाइड्रोलिसिस की रिएक्शन रिवाइज करा दे। <laughs> तुम्हारी इस डिमांड पे तो ना d y one upon d x is equal to कितना आएगा, यहां से देखो हो जाएगा वाई वन, है ना, तो बेटा ये कितना हो गया, cos square x upon sine x minus sine x into log sine x, ठीक, तो भैया यहाँ से हमारे पास d y one upon d x कितना आ गया भैया, दिस वन, ये हमारे पास आ गया। ठीक, सिमिलरली बेटा इसी तरीके से हम क्या करेंगे, इसी तरीके से इसको वाई टू मान लेते हैं, तो यहाँ से वाई टू की वाई टू आप निकाल लोगे, cos x to the power sine x, ठीक, तो डी वाई टू दोनों साइड लॉग ले लो, तो log y two is equal to, एक स्टेप उड़ा के लिख दे रहा हूँ, sine x into log cos x लिख सकते हैं ना, तो one upon y two d y two upon d x is equal to कितना आएगा, साइन एक्स, साइन एक्स को आप क्या करोगे, यहाँ से साइन एक्स को एज इट इज रखो, लॉग कॉस एक्स का हो जाएगा वन अपॉन साइन एक्स और कॉस एक्स का हो जाएगा माइनस का sine x plus log cos x को as it is, sine x का हो जाएगा कॉस एक्स। ठीक, तो बेटा यहाँ से d y two upon d x कितना आ गया, ये आ जाएगा वाई टू, और यहाँ से साइन एक्स से साइन एक्स ये वन अपॉन कॉस एक्स रहेगा, ये वन अपॉन कॉस एक्स। ठीक, तो यहाँ से हो जाएगा minus sine square x upon cos x, और यहाँ से हो गया भैया plus cos x into log cos x. ठीक है बेटा, तो यहाँ से हमारे पास वाई टू देखो हमारे पास ये आ गया। ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है, हाँ या ना? कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को बिल्कुल भी नहीं है। तो बेटा यहाँ से हमारे पास d y two upon d x two आ गया, डी एक्स आ गया। ठीक, तो बेसिकली हमें निकालना क्या है, वाई बराबर y one plus y two हमारे पास दिया गया है, तो यहाँ से आप क्या लिखोगे, since y is equals to y one plus y two, तो अगर हम दोनों साइड डिफ्रेंशिएट कर दे तो d y by d x कितना हो जाएगा, d y one upon d x plus d y two upon d x. बस यहाँ पर दोनों की वैल्यू पुट कर दो। ठीक है, पुट करके आराम से आंसर लिख लोगे कि नहीं? थोड़ा सा लेंथी सा दिख रहा होगा तो एक बार जल्दी से मुझे बता दो, पुट करके आंसर लिख लोगे? ठीक है बेटा, पुट करके आंसर लिख लोगे? कह रहे हैं sir about the improvement paper, मतलब क्या बताऊं मैं ना, मतलब पढ़ा अभी रहा हूं करंट के लिए, इंप्रूवमेंट पेपर पहले ही पूछना शुरू। <clears throat> यही मतलब जब तुम्हारा इंप्रूवमेंट पेपर आएगा ना तब भी तुम यही हरकत करोगे, पता है। अब जरा पैरामेट्रिक फॉर्मेट पे आते हैं बेटा, एक आधा सवाल इसके भी करते हैं, उसके बाद अभी आगे चलेंगे। ठीक है, तो यार डिफरेंशिएशन भी हमारा कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी भी खत्म होने वाला है बहुत ही जल्दी, थोड़ा देर पेशेंस बना के रखो। तो बेटा x is equal to phi t, y is equal to sine psi t, तो यहाँ से d y by d x कितना होता है, d y by d x is equal to, इसको लिख सकते हैं d y upon d t upon d x upon d t लिखेंगे।
ठीक है, तो यार dy by D x की वैल्यू हमारी ये हो जाएगी। तो बेसिकली सिंपल सा काम हम ये करेंगे, तो यार dy by D T, तो dy by D T अगर हमें लिखना है तो dy by D T क्या हो जाएगा, बराबर साई डैश टी अपॉन यहाँ से हो जाएगा हमारा फाई डैश टी। तो dy by D x हमारा यही हो जाएगा, हाँ या ना? जल्दी से देख लो एक बार फटाफट, क्रिस्टल क्लियर है बेटा, कोई भी दिक्कत नहीं है ना? तो अगर हमें कहीं पर भी पैरामेट्रिक फॉर्मेट लिखना है तो dy by d x is equal to psi dash t upon phi dash t लिख सकते हैं। मतलब y का डिफ्रेंसिएशन कर लो t के रिस्पेक्ट में, इसका डिफ्रेंसिएशन कर लो t के रिस्पेक्ट में, बस वही हमारा आंसर आ जाएगा। चलो आ जाओ जल्दी से एक एग्जांपल करते हैं इसका भी फटाफट। एग्जांपल लिखो, x is equals to a t square, y is equals to two a t, find dy by d x, find dy by d x at t is equals to two पर। जल्दी से यार सारे के सारे बच्चे बताओ, find dy by d x की वैल्यू इस पर, जल्दी से बताओ। हाँ कैसे करेंगे, तो बेटा dy by D x की वैल्यू यहां से सोल्यूशन लिखेंगे, तो dy by D x की वैल्यू क्या हो जाएगी, dy upon d t upon d x upon d t, ठीक। तो यहां पर हम क्या करेंगे बाबू, यहां से हम dy by D T सबसे पहले निकालेंगे। तो यहां से dy by D T जल्दी से फटाफट निकालो, तो ये हो जाएगा कितना, 280 का t के रिस्पेक्ट में, तो ये हो गया 2a। Similarly dx by D T निकाल लो तो ये हो जाएगा 2at। तो यहां से dy by D x की value dy upon d t upon d x by d t, तो ये कितना आ गया two a upon two a t. तो ये हो गया कैंसिल, ये आ गया वन अपॉन टी। लास्ट में बेटा इसमें टी की वैल्यू पुट कर दोगे तो one by two is the right answer. कितना आ गया जल्दी से बता दो एक बार फटाफट, वन बाई टू आ रहा है, ठीक है बेटा, कितना आ रहा है वन बाई टू ना। कोई भी समस्या यार किसी भी बच्चे को, आई थिंक सबको दिख रहा होगा, ठीक है, कोई कोई दिक्कत आई थिंक सभी बच्चों का यार आ, समझ आ रहा है, है ना। बहुत बढ़िया, ग्रेट, एक्सीलेंट, ठीक है, यही आ रहा है ना। तो dy by D x की वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई टू आ गया, एक्सीलेंट। तो इस तरीके से इसमें हम करेंगे। आ जाओ जल्दी से फटाफट differentiation of a function with respect to the other function, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है बेटा। और यार रात के 9 बजे आज हम लोग एमसीक्यू का सेशन करने वाले हैं, बहुत ही भयंकर सेशन बेटा, तो प्लीज सभी मेरे बच्चे रात के 9 बजे जरूर रहना है ना।
आ जाओ जल्दी से फटाफट। हाँ यहां पर लिखो differentiation of, differentiation of f of x with respect to g of x is equal to देखो जिसका डिफरेंशिएशन करना है इसका डिफरेंशिएशन आप ऊपर कर लो, जिसके रिस्पेक्ट में कर रहे हो इसका डिफरेंशिएशन आप नीचे कर लो। समझ आया? सिंपल सा तरीका। जैसे मान लो अगर कहीं पर भी डिफरेंशिएशन ऑफ एफ एक्स कर रहे हो with respect to the g x, तो जिसका डिफरेंशिएशन आप कर रहे हो उसको ऊपर लिखो, जिसके रिस्पेक्ट में कर रहे हो उसको नीचे कर लो, दैट्स ऑल, सवाल खत्म। ठीक, जैसे मान लो अगर कहीं पर अगर आप कर रहे हो differentiation of, differentiation of sine x with respect to, ये सब सवाल आ रखे तुम्हारे पेपर में यार, कॉस एक्स, तो बेटा यहां से अगर साइन एक्स का डिफरेंशिएशन करना है कॉस एक्स के रिस्पेक्ट में, तो dy by D x क्या हो जाएगा, dy by D x. देखो साइन एक्स का डेरिवेशन का डिफरेंशिएशन करना है तो साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, कॉस एक्स, और कॉस एक्स का क्या हो जाएगा, माइनस का साइन एक्स। तो बस यही हमारा आंसर आ गया, कितना, माइनस का कॉट एक्स। तो हमारा आंसर कितना आ गया सर, माइनस का cot x is the right answer. ठीक है बेटा, क्लियर है सभी बच्चों को, हाँ या ना? बेटा जो ये आपकी मेहनत है ना, मैं सच में कह रहा हूँ, आप सोच के देखो कि आप पिछले कितनी देर से मतलब आप टिके हुए हो, कितनी देर से मैं टिका हुआ हूँ, है ना, मतलब तीन बजने वाले हैं, आप सोच के देखो छह घंटे हो गए मुझे खड़े खड़े <laughs> और बस ये सिर्फ और सिर्फ यार तुम लोगों के प्यार की वजह से बेटा। अब इनफाइनाइट सीरीज के सवाल को सॉल्व करने का आपको एक तरीका बताता हूं। जैसे मान लो बेटा अगर y is equals to x to the power x to the power x to the power x to the power ऐसे करके ये इनफाइनाइट तक है ना, इस टाइप का सवाल बेसिकली बनाया जाता है। तो ऐसे सवालों को हम करते कैसे हैं, ऐसे सवालों को देखो करने का तरीका क्या है, मैं आपको इसको तरीके के मेथड से समझाता हूं। यहां पर भैया अगर कहीं पर भी हमारे सामने y is equal to x to the power x to the power ऐसे करके इनफाइनाइट तक, ये एक मतलब पैटर्न है बेसिकली, है ना, ये एक पैटर्न है, ठीक है। तो अगर कहीं पर ऐसा पैटर्न दिख रहा है बाबू, तो आप इसमें से एक एक्स को कम भी तो कर सकते हो, बिल्कुल सर कर सकते हैं। तो अगर y बराबर x to the power ये है, तो हम इसको y is equal to x to the power y लिख सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं बाबू, क्यों लिख सकते हैं? इस वजह से लिख सकते हैं क्योंकि जैसे ये पूरा y है, ऐसे अगर आप एक लेवल नीचे तक समझो, है ना, तो बेटा यहां पर x to the power y लिख सकते हैं, इसकी जगह पर भी y लिख सकते हैं। हमने इसमें से एक बाहर निकाल लिया, ये ऊपर इनफाइनाइट तक है, तो हमने इसमें से एक बाहर निकाल लिया, तो ये y, y is equal to x to the power y, तो हम क्या करते हैं दोनों साइड लॉग ले लेते हैं, तो log y is equal to y log x हो जाएगा ना। तो बस अब दोनों साइड डिफरेंशिएट कर दो, तो one upon y d y upon d x is equal to, अब इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा y by x plus log x को एज इट इज रहने देते हैं, और y का हो जाएगा कितना, dy by D x. ठीक है बेटा, हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है sir dy by D x. तो जल्दी से फटाफट यहाँ से dy by D x बताओ कितना आ रहा है। तो यहाँ से dy by D x को हम ले लेते हैं कॉमन, यहाँ से आ जाएगा वन अपॉन वाई माइनस का log x is equal to ये आ जाएगा y बाई एक्स। ठीक, तो यहाँ से dy by D x हमारा कितना हो जाएगा, dy by d x is equal to y by x upon one upon y minus का लॉग एक्स। तो बेटा इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो dy by D x कितना आ जाएगा, वाई स्क्वायर। अब इसको तुम सॉल्व करना, एक आधा लाइन और लिख के मैं एक दो लाइन उड़ा दे रहा हूँ। ठीक, तो यार मैंने उड़ा के ये लिखा हुआ है, एक दो स्टेप मैंने उड़ा दिया बेटा, तो प्लीज आप सभी बच्चे खुद से ट्राई करो इसको। जब आप y को ऊपर नीचे ऊपर लेके जाओगे तो ये y स्क्वायर हो जाएगा, x नीचे आ जाएगा और यहाँ से one minus y log x बन जाएगा। ठीक है, क्लियर? एकदम जल्दी से मुझे बता दो यार एक बार फटाफट, जितने भी बच्चे टिके हुए। यार तुमको सेशन हेल्पफुल लग रहा है कि नहीं बताओ, मतलब ऐसा ऐसा तो नहीं लग रहा कि यार टाइम पास कर रहे हैं, हाँ मतलब ऐसा कुछ लग रहा है कि सर क्या ही फालतू का टाइम खराब कर रहे हो? देखो अगर ऐसा कुछ लग रहा हो तो यार फिर तो गड़बड़ है मामला, है ना। और अगर ऐसा कुछ नहीं लग रहा है, ठीक है यार, अच्छे काम करने में थोड़ा दर्द मिलता है, है कि नहीं? तो अगर हम दर्द से भागने लग जाएंगे तो कैसे काम बनेगा? हम्म, तो थोड़ा सा तो देखो ये चलता रहता है, है ना बेटा, मतलब जब तक हम दर्द झेलेंगे नहीं ना तब तक मामला सेट नहीं बनेगा। आ जाओ एक सवाल करो जल्दी से फटाफट। ठीक है यार, मैं ये चाह रहा हूँ ना, देखो तुम लोगों को ना बेटा क्वालिटी के साथ में आपको चीज़ें मिले तो ज़्यादा बेहतर है यार। मतलब चाहे तो एक घंटे में ख़त्म कर दो, चाहे तो यार इसी चीज़ में पढ़ाते रहो। Root of x plus root of x plus root of x ऐसे करके ये इनफाइनाइट टाइम तक, क्योंकि देखो इसको ना हमें जल्दी खत्म करना पड़ेगा। जल्दी खत्म करने का इन द सेंस कि एक दो दिन में पूरा चैप्टर खत्म करना पड़ेगा, क्योंकि पीवाईक्यूज करनी है, पूरे एनसीईआरटी के सवाल करना है, सैंपल पेपर करना है, बेटा बहुत कुछ करना है। तो अगर हम एक दिन में, अगर हम देखो तुम पढ़ना नहीं चाह रहे हो फिर भी पढ़ा रहा हूँ, लेकिन फिर भी तुम पढ़ रहे हो <laughs> अगर यही तुम खुद से रिलैक्स होकर बैठ जाते फिर तो मामला ही खराब हो जाता है कि नहीं? तो यही बेटा जबरदस्ती हमें सिलेक्शन दिलाएगा, यही जबरदस्ती। अब आ जाओ जल्दी से फटाफट। <clears throat> तुम्हें पता है एक बहुत बड़े इंसान ने मुझे समझाया था कि आ, क्या कहते हैं, जब तक हम अगर अपने रिलैक्स जोन में काम करते हैं ना, जैसे मान लो तुम्हें तीन घंटे पढ़ने की आदत है और तुम तीन घंटे पढ़ रहे हो तो तुम कभी ग्रो नहीं कर रहे हो। अगर तुम तीन से तीन घंटे एक मिनट पढ़ रहे हो या तीन से तीन घंटे दस मिनट पढ़ रहे हो, अगर तुम जबरदस्ती कर रहे हो ना तो तुम ग्रो कर रहे हो। तो ये जो मैं तुम्हारे साथ में जो जबरदस्ती करवा रहा हूँ ना बाबू, तुम्हारा पढ़ने का मन नहीं है, तुम थक चुके हो, तुम्हारी हालत बहुत बुरी है, लेकिन अगर मैं इसी चीज़ को समझ के मैं सेशन बंद कर दूं और तुम पढ़ाना छोड़ दो, फिर तो तुम्हारा चार दिन में एनसीईआरटी नहीं खत्म होगा, है कि नहीं? तो फिर तो सेशन की तैयारी हो ही नहीं पाएगी ना, फिर पेपर की तैयारी हो ही नहीं पाएगी। तो यही वो ज़बरदस्ती है। तुम्हें पता है कई बार को अच्छे कामों के लिए ना एक टीचर, एक माँ बाप बहुत ज़बरदस्ती करते हैं अपने बच्चों के साथ में।
जब बच्चा पैदा होता है ना, सबसे पहले उसको रुलाया जाता है मार मार के, मार मार के नहीं मतलब पीठ पे सहला के। कई बार को बच्चों का रोना भी अच्छी बात है, जिसमें माँ बाप खुश होते हैं, जिसमें गुरु खुश होते हैं। तो ये जो टॉर्चर है ना, ये टॉर्चर तुम्हारी ज़िंदगी बनाने के लिए टॉर्चर है, ये नेगेटिव टॉर्चर नहीं है बेटा। तो ये जो चीज़ है ना, कई बार को हमें ये सब चीज़ें करनी पड़ती है कि अगर आपके हिसाब से हम चलने लग गए फिर तो तुम बर्बाद कर दोगे खुद को, है ना। तो इसी वजह से माँ बाप, एक टीचर आपके बारे में हमेशा अच्छा सोचेगा। तो इस वजह से आज हम निपटाते हैं, जितना टारगेट हमने रखा है पूरा करते हैं। आज एकदम बिहाइंड द पुश मार के करते हैं, मतलब ना देखो तुम भी पुश कर रहे हो, मैं भी कर रहा हूं, मैं भी साढ़े छह घंटे से खड़ा हूं, तुम भी तुम भी पढ़ रहे हो, तो दर्द तो दोनों को है, लेकिन मिलके करेंगे, क्योंकि मिलके फोड़ना है बेटा इस बार, मतलब हल्के में नहीं खेलना हमें, समझ में आ रहा है। तो यहां से जल्दी से करो इसको फटाफट। अगेन बाबू इसमें हम क्या करेंगे, सभी मेरे बच्चे ध्यान से देखो कैसे क्या करेंगे dy by D x निकालने के लिए। Sir y is equals to under root of, यहां पर हो जाएगा x प्लस, इसकी जगह पर क्या पुट कर लेंगे y। तो बस अब चाहे दोनों साइड स्क्वायरिंग करके कर लो, चाहे जैसे कर लो। तो बेटा दोनों साइड स्क्वायरिंग ही कर देते हैं, y square is equal to x plus y, तो यहां से हो जाएगा two y d y upon d x is equals to x का डेरिवेटिव वन, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा d y by d x. ठीक है, क्लियर। तो बस यहां से d y by d x को आप कॉमन ले लो, तो d y by d x यहां से आ जाएगा टू आई माइनस का one is equals to one. तो भैया यहाँ से d y by d x हमारे पास कितना आ गया, one upon two i minus का वन। तो बेटा यही हमारा आंसर आ गया। ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट, यही हमारा आंसर आ गया। हाँ, जब तक <laughs> एकदम सही लाइन में, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, है ना। हाँ, एक से एक्सीलेंट। <laughs> ठीक है बेटा, एकदम क्रिस्टल क्लियर है सभी को, कोई भी डाउट इसमें आई थिंक किसी को भी नहीं होना चाहिए। ठीक है भैया, चलें आगे। तो अब इसमें देखो कुछ सवाल हैं तुम्हारे लिए, है ना, इनको, इन सभी सवालों को ट्राई करना आप सभी लोग। यहां से आ जाओ जल्दी से, ये सवाल देखो, d y by d x at t is equal to two pi by three when x is equal to this one, cbse 2017 का क्वेश्चन है। सभी मेरे बच्चे इस सवाल को सॉल्व करेंगे बेटा। तो यहां से डी वाई बाई, यहां से d y by d x निकालना है, तो यहां से सोल्यूशन करो। D y by d x होगा क्या बेटा, ये हो जाएगा sir d y upon d t upon d x upon d t, यही हो जाएगा ना। तो बस अब यहां से सॉल्व करते हैं, तो d y upon d t यहां से कितना हो जाएगा बाबू, ट्वेल्व, वन का तो जीरो, माइनस कॉस टी का हो जाएगा प्लस साइन टी। तो d y upon d t हमारे पास कितना हो गया, ये हो गया ट्वेल्व साइन टी। ठीक, similarly d x upon d t निकालते हैं, तो d x upon d t कितना आ जाएगा, टेन, टी का derivative one minus cos t, यही हो जाएगा। देख लो एक बार फटाफट, कोई भी दिक्कत बेटा पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा, है ना, पीडीएफ आपको सारा का सारा टेलीग्राम पे मिलेगा, आफ्टर द सेशन आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हो। तो बेटा यहाँ से dy upon D x कितना आ जाएगा, यहाँ से dy upon D x, तो dy upon D T ये हो गया हमारे पास 12 sine t upon d x upon d t कितना हो जाएगा 10, 1 माइनस का कॉस टी, और बेटा यहाँ पर टी इज इक्वल टू कितना भैया टू पाई बाई थ्री है, ठीक। तो बस हमें इसको सॉल्व करना है बेटा, 12 sine two pi by three upon ये हो गया 10 1 minus cos two pi by three. तो बस अब वैल्यूज निकाल लो आराम से, सारी की सारी वैल्यू को पुट करके आंसर निकाल दो फटाफट। कितना आ रहा है बेटा, सारे के सारे बच्चे जल्दी से आंसर बता दो मुझे। बेटा sine two pi by three की वैल्यू निकालनी है, ये क्या हो जाएगा sine pi minus pi by three that is equal to sine pi by three, यानी कि आ गया sir one by two, pi by three यानी सिक्सटी डिग्री है ना, तो हो जाएगा रूट थ्री बाई टू। कितना हो गया रूट थ्री बाई टू, ठीक। सेम इसी तरीके से बेटा cos two pi by three निकालो, तो cos two pi by three क्या हो जाएगा, कॉस यहां से हो जाएगा sir pi minus pi by three that is equals to minus cos pi by three यानी कि sixty degree that is equals to minus का वन बाई टू। तो बस अब सारी वैल्यूज यहां पर पुट करके आराम से सारी वैल्यू को सॉल्व कर लो बेटा। तो करके मुझे आंसर बता दो जल्दी से फटाफट। तो यहां से आ जाएगा twelve into sine two pi by three की वैल्यू कितनी हो गई सर रूट थ्री बाई टू, तो ये हो गया root three by two upon ये हो गया ten one minus cos two pi by three, तो ये बेटा हो जाएगा माइनस वन बाई टू, तो ये हो गया sir one plus one by two है ना। तो बस अब इसको सॉल्व कर लो आराम से, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा देखो ट्वेल्व रूट थ्री अपॉन, यार मैं एक आधा स्टेप उड़ा रहा हूं तो प्लीज आप सभी लोग लिखना बेटा, दस टेन इंटू थ्री है ना, तो थ्री फोर जा दिस वन, टू टू जा दिस वन, टू फाइव जा दिस वन, तो ये कितना आ रहा है two root three by five आ रहा है, टू रूट थ्री बाई फाइव कितना आ रहा है बेटा two root three by five, I think two root three by five आना चाहिए। हम्म, नहीं कुछ इसमें गलत करा है, एक सेकंड मैं देख लेता हूँ। टू से टू कट जाएगा, नीचे बचेगा ten into three, three four जा दिस वन, बेटा I think two root three by five आना चाहिए, ठीक है, I think two root three by five आना चाहिए बेटा। एक आधा, एक आधा सवाल आप एक आधा लाइनें और लिख के देखो, शायद यही आना चाहिए जहां तक मुझे लग रहा है, टू रूट थ्री बाई फाइव आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि टू से टू कट जाएगा, नीचे बचेगा थ्री इंटू टेन थर्टी, ठीक है, यही आ रहा है। कोई भी दिक्कत किसी भी बच्चे को? <laughs> ठीक है, कोई भी समस्या बेटा जल्दी से मुझे बता दो फटाफट, कोई भी डाउट। यही आ रहा ना टू रूट थ्री बाई फाइव, हाँ तो यही आ, यही आ रहा होगा आई थिंक। ठीक है, क्लियर है बेटा, बहुत बढ़िया, ग्रेट, एक्सीलेंट। तो बहुत बढ़िया। हाँ आगे, आगे वाले सवाल पे आ जाओ जल्दी से। यहाँ पे देखो ये सवाल बहुत अच्छा है, सभी मेरे बच्चे इस सवाल को करो जल्दी से। ठीक है, सभी लोग बेटा इस सवाल को सॉल्व करो। सी, आ, मतलब आ, पूछा जा चुका है। हाँ जल्दी से करो बेटा। एक चीज बताता हूँ, देखो मैथ में ना आ, वो जो पिछला वाला क्वेश्चन उसमें कोई दिक्कत है? अच्छा टेन प्लस फाइव है, एक सेकंड में देख लेता हूँ बेटा, देख लेता हूँ। ये टेन प्लस फाइव नहीं है बेटा, यहाँ पर वन है, ये ये टेन प्लस फाइव नहीं है, ये वन है बाबू, ये वन है, ये टेन प्लस फाइव नहीं है। ठीक है, हाँ तो अब आ जाओ जल्दी से सवाल करते हैं बेटा। यहां पर हमें निकालना क्या है, यहां से हमें d two y by d x square निकालना है। <laughs> अरे तुम डेटा पैक वैक रिचार्ज कर लो अब। हाँ तो यहां से d two y by d x निकालने के लिए d y by d x सबसे पहले निकालेंगे, तो ये हो जाएगा कितना, d y upon d theta upon d x upon d theta, यही हो जाएगा ना बेटा। तो यहां से हम सोल्यूशन करेंगे, तो d y upon d theta upon d x upon d theta. तो बेटा यहां से d y upon d theta कितना होगा, तो वाई हमारे पास ये है, तो ये कितना हो जाएगा b cos theta. Similarly d x upon d theta कितना हो जाएगा, डी एक्स अपॉन, तो यहां से ये हो जाएगा कितना, माइनस का ए साइन थीटा। ठीक, तो भैया यहां से हमारा d y by d x कितना आ जाएगा, यहां से हम लिख सकते हैं sir d y by d x is equal to d y upon d theta upon d x upon d theta. तो बेटा d y upon d theta कितना आ जाएगा, b cos theta upon minus का ए साइन थीटा। तो ये कितना आ गया सर, माइनस का b by a cot theta आ गया। कितना आ गया, माइनस का b by a cot theta बेटा, यही आ गया ना। देख लो एक बार फटाफट, कोई भी समस्या किसी भी बच्चे को। तो यहां से sir d y by d x हमारे पास कितना आ गया, ये आ गया sir minus b by a cot theta. ठीक, अब हमें निकालना क्या, हमें निकालना d two y by d x square. ठीक, तो बेटा यहां से d two y by d x square हमें ये निकालना है, तो ये क्या हो जाएगा, d upon d x d y upon d x, यही हो जाएगा, हाँ या ना, d by d x d y upon d x, क्योंकि किसी भी डबल डेरिवेटिव को हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो यहां से हमारा क्या हो जाएगा, d by d x d y upon d x की वैल्यू ये उठा के सब्सटीट्यूट कर दो, इसकी वैल्यू बेटा यहां पर उठा के सब्स्टिट्यूट कर दो, minus b by a cot theta हो जाएगा ना ये, ठीक है बेटा। तो यहां से हमारे पास कितना हो गया ये माइनस का b by a d by d x, और सॉरी हाँ डी बाई डी एक्स, ये हो जाएगा सर कॉट थीटा, ठीक। अब यहां पर बेटा आपको ध्यान देना है, अब यहां पर ना आपको ध्यान देना है, सभी मेरे बच्चे जरा ध्यान से सुनो। ये तो हो गया बाबू कांस्टेंट, अब यहां पर कॉट थीटा है ये, सभी बच्चे थोड़ा सा यहां पर सतर्क हो जाया करना है ना। अब यहां पर जरा तुम इसका डिफरेंशिएशन देखो, minus b by a d by d x cot theta, ठीक है। तो मैं इसको यहां पर लिखता हूं, ठीक। तो यहां से देखो हमारे पास कितना हो रहा है बेटा, d two y by d x square is equal to, ये हो जाएगा माइनस का बी बाई ए, है ना। तो d by d x cot theta, तो कॉट थीटा का डेरिवेटिव ये हो जाएगा सर कॉसेक स्क्वायर थीटा, यानी कि माइनस का, तो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, है ना, into d theta upon d x आएगा, कितना, d theta upon d x. यहां पर बेटा हमें चेन रूल लगाना पड़ेगा। यहां पर चेन रूल कैसे लगाओगे, पहले हम कॉट का करेंगे तो कॉट का कर लेंगे तो ये हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर थीटा, उसके बाद हम किसका करेंगे, थीटा का एक्स के रिस्पेक्ट में, तो कितना हो जाएगा d, d theta upon d x हो जाएगा बेटा, ठीक। अब d theta upon d x कहां पर है, d theta upon d x हम यहां से निकालेंगे, कहां से, यहां से, समझ में आ रहा है, तो क्योंकि dx अपॉन डी थीटा यहां पे है तो बेटा यहां से dx अपॉन डी थीटा कितना हो जाएगा, dx अपॉन डी थीटा ये हो जाएगा minus one upon a sine theta, समझ आया। तो इसकी वैल्यू आप d theta upon d x की वैल्यू यहां पर आप पुट करोगे बेटा, ठीक है। तो यहां से d two y by d x square की वैल्यू यहां से कैलकुलेट कर लो, तो यहां से आ जाएगा प्लस का b by a cosec square theta, है ना, into d theta upon d x की वैल्यू हो जाएगी बेटा माइनस का वन बाई ए, और ये हो जाएगा सर साइन थीटा, ठीक है। क्लियर है सभी को, हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो फटाफट कितना आ रहा है। अब तुम सही बता रहे हो <laughs> अब, अब बेटा तुमने सही बताया। वाई डबल डैश कितना आ गया बच्चा, यहां से आ गया sir b by a square, और ये आ गया हमारे पास कॉसेक क्यूब थीटा। हा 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 हा, प्रेम से बोलो वाह वाह, अग्नि जला के जल्दी से मुझे बता दो फटाफट, फायर इमोजी जल्दी से, मजा आया कि नहीं यार? ठीक है बेटा, समझ आया सभी को? बहुत सारे बच्चों ने सही रिप्लाई करा था, बहुत सारे बच्चों ने गलती करा था। आई थिंक यार सबको समझ आ गया होगा अच्छी तरीके से, कोई भी डाउट? ठीक है बेटा, एक्सीलेंट एक्सीलेंट एक्सीलेंट, ठीक है, ग्रेट, मजा आ रहा है ना सबको यार? मजा आ रहा है तो तुम लोग दिखा क्यों नहीं रहे हो? एक बार जल्दी से फटाफट येलो हार्ट और ओपी लगाओ जल्दी से, ठीक है। एकदम क्रिस्टल क्लियर है ना, कोई भी दिक्कत किसी भी जरा सा भी सवाल में? बेटा इस सवाल पे आते हैं, तुम्हारी किस्मत अच्छी रही ना तो यही सवाल लौट के आ जाएगा, ठीक है। बाउंस हो तो भी पढ़ो। यहां पर देखो क्या लिखा, find the relation in A and B, अगर ये फंक्शन जो है कॉन्टिन्यूअस है, ठीक। तो यहां पर बच्चा अगर ये फंक्शन अगर हमारा कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है तो हम यहां पर कैसे क्या करेंगे बोलो सर। अगर ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, है ना, if f of x is, मेरे पहले सभी बच्चे आंसर निकाल के बताओगे, continuous at x is equals to one पर, देन क्या limit x tending to one minus f of x is equal to limit x tending to one plus f of x is equals to f of one आ जाएगा। हाँ या ना, यही आ जाएगा बेटा, कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं है। तो वन माइनस के लिए बेटा क्या हो जाएगा, वन माइनस के लिए ये वाला फंक्शन हो जाएगा। तो यहां से क्या लिखेंगे sir, limit x tending to one minus a x square plus b बराबर limit x tending to one plus one से बड़े के लिए क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस वन हो जाएगा बराबर एफ ऑफ वन क्या हो जाएगा बेटा, two, two x plus one है ना। तो इसमें हम टू एक्स की वैल्यू को वन पुट कर देते हैं, तो two into one plus one, ठीक, यानी कि थ्री हो जाएगा। कितना आ रहा है? <laughs> तो यहां पर वन पुट कर दो तो ये कितना आ गया, ए प्लस बी बराबर ये आ गया कितना, two plus one is equals to three. तो बच्चा यहां से ए और बी में रिलेशन क्या आ गया, ए प्लस बी बराबर थ्री आ गया। तो यही हमारा आंसर आ गया। ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है सभी को। <laughs> ठीक है, तो यही रिलेशन आपसे पूछ रखा था बेटा। जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हो, प्लीज यार आप सभी लोग सेशन को लाइक जरूर कर दो, है ना, और एक बार यार सेशन को शेयर भी कर दो बच्चा। ठीक है, एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है, किसी भी बच्चे को कोई भी जरा सा भी डाउट अगर है तो बताओ। ठीक, अब जरा ये सवाल देखो फटाफट, यहां पर क्या कह रहा है भैया, cos x to the power y is equal to cos y to the power x, find the dy by dx, है ना। देखो कहते हैं ना <laughs> हम दोनों के बीच में कैसा रिलेशन है, सिमेट्रिक रिलेशन है, है ना। हम पढ़ा रहे हैं तुम पढ़ रहे हो, तुम पढ़ रहे हो तो हम पढ़ा रहे हैं। <laughs> कैसा रिलेशन है, सिमेट्रिक रिलेशन। ठीक, क्या करेंगे बच्चा, दोनों साइड लॉग ले लेंगे, टेकिंग लॉग। कल मैंने आपको बताया था ना कि तुम्हारा तहस नहस कर देंगे, बोला था ना कल। देखो एक दिन में एक चैप्टर पढ़ के ना जिंदगी में कभी सिलेबस नहीं खत्म हो सकता, रगड़ के पढ़ो एकदम, अपने आप को पुश करके धक्का मार के। मैं तो कह रहा हूं बेटा खुद से पढ़ोगे तो भी इतना तुम सवाल नहीं कर पाओगे, इतना रिवाइज नहीं कर पाओगे एक दिन में। टेकिंग लॉग बोथ साइड। और अभी तो तुम देखना रात के नौ बजे ना, आज तुम्हारे को तीन सौ एमसीक्यू नहीं कराए, चाहे रात के बारह बज जाए, तीन सौ एमसीक्यू से कम आज नहीं करेंगे पूरे के पूरे चैप्टर के। तो जिन बच्चों ने पहले से पढ़ रखा है, जिन्होंने नहीं पढ़ रखा है ना, आज रात में आग लगाएंगे, चाहे बारह बजे, चाहे एक बजे, चाहे दो बजे, चाहे चार बजे, समझ रहे हो। बस तुम, बस तुम्हारा साथ चाहिए यार, बाकी सब ना, बाकी सब छोड़ दो तुम मेरे ऊपर। दोनों साइड लॉग ले लो, तो यहां पर क्या हो जाएगा, log cos x to the power y is equal to log, यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, cos y to the power x हो जाएगा। ठीक, हाँ, तो ये कितना हो जाएगा, y into log x log cos x is equal to x into log cos y, यही हो जाएगा। बस हम दोनों साइड क्या करते हैं बेटा, डिफरेंशिएट करते हैं, तो डिफरेंशिएट कर दो। यहां पर हम लगाएंगे सर मल्टीप्लीकेशन रूल, तो मल्टीप्लीकेशन रूल जल्दी से फटाफट लगाओ। तो पहले y का ही कर लेते हैं, तो हो जाएगा sir dy by d x into log cos x तो एज इट इज रहेगा, प्लस अब हम लॉग कॉस एक्स का करते हैं तो ये हो जाएगा one upon cos x, cos x का हो जाएगा माइनस साइन एक्स बराबर, यहाँ पर एक्स का करेंगे तो वन आ जाएगा, इंटू लॉग कॉस वाई करते हैं, प्लस एक्स को as it is log cos y का one upon cos y, cos y का लिखेंगे माइनस साइन वाई, फिर वाई का करेंगे तो d y by d x. ठीक है बेटा, चेन रूल, ठीक है, क्लियर है। यहां पर हो गया सर चेन रूल। तो बस अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो यहां से dy by D x का कॉफिशिएंट कितना बन रहा है, हम्म, मजा आ रहा है ना सबको यार, मजा आ रहा है भैया। तो यहां से डी, यहां से देखो हो जाएगा dy by D x, ये हो गया हमारे पास log x, log cos x कितना हो गया लॉग कॉस एक्स, और ये हो गया बेटा कितना माइनस का y tan x is equal to, ये हो गया देखो लॉग कॉस वाई, और यहां से कितना हो गया minus x tan x into d y by d x, यही लिखेंगे ना, देख लो एक बार फटाफट। तो बस अब सब कुछ यार एक साइड में ले लेते हैं। तो बेटा यहां से d y by d x is equals to, अगर मैं डायरेक्ट लिख देता हूं ना तो, तो आराम से आ जाएगा y into tan x plus log log cos y, बेटा मैच करवा लेना, अपॉन यहां से हो जाएगा log cos x plus x into tan x, यही आंसर आ रहा है ना, एक बार देख लो फटाफट। कोई भी दिक्कत किसी भी बच्चे को जरा सा भी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में फटाफट बता दो। मजा आ रहा है भैया, एकदम क्लियर है बेटा सभी बच्चों को? यार तुम ब्रेक को मारो गोली, कहते हैं ना high pain is equal to high gain, तुम लोगों ने देखा नहीं है, लिखा रहता है जिम वगैरह में high pain is equal to high gain. हम्म, क्यों लिखा होता है? इसी वजह से लिखा होता है। <laughs> जब तक दर्द नहीं तब तक, कहता है ना कि जो इंसान सफलता के चरम शिखर पर होता है उसको पता नहीं होता लोगों को कि उसने कितने दर्दों को पाला होगा, किसी को ये नहीं पता होता कि कितने पैरों के छाले भी उसके पैरों में कितने छाले हैं, समझ रहे हो? तो आज हम लोग मिलके फोड़ेंगे, तुम टेंशन मत लो। गलत है, कहाँ पे गलत है? यही आ रहा है ना बेटा आंसर, देख लो एक बार फटाफट, यही आ रहा है। कोई भी समस्या तो dy by d x is equal to यही आ जाएगा, क्योंकि आप इसको इधर लेके आओगे तो वाई टेन एक्स इधर आ जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, इसको इधर लेके जाओगे तो ये भी दो का दोनों प्लस ही आएगा बेटा।
ठीक है बेटा, क्लियर? हाँ क्या कह रहे हो बाबू? नहीं वाई होगा, कहां पर वाई होगा बताओ, कहां पर, कहां पर, कहीं पर है क्या कुछ, कोई दिक्कत है बताओ, कहां पर दिक्कत है? तो यहां से हो गया वाई लॉग, यह हो गया y log cos x is equal to x log cos y। तो पहले y क्या करा तो dy by d x log cos x as it is plus y को एज इट इज रखेंगे, cos x का हो जाएगा one by cos x into minus sine x is equal to x का वन आ जाएगा log cos y plus x को एज इट इज रखेंगे, cos y का हो जाएगा one upon cos y, cos y का minus sine y d y by d x. अच्छा x tan y नहीं बेटा, अच्छा हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये tan y होगा, बिल्कुल सही बात है बेटा, अभी समझ आया मुझे। हाँ ये y है ना ये, तो ये x tan y होगा, बिल्कुल सही बात है बेटा, एक्सेलेंट ग्रेट, बहुत बढ़िया। तो ये जो है बेटा यहाँ पर y है, ठीक है, तो इसको, इसको थोड़ा सा इसको सही कर लो, ये जो है tan y है, है ना, माइंड ब्लोइंग। तो ये कितना हो जाएगा, x tan y आ जाएगा माइनस का, तो ये tan y आ जाएगा, बहुत बढ़िया ग्रेट। ठीक है अभी सही है बाबू सब कुछ? हाँ अभी, अभी आई थिंक सही है ना, अभी सही है, हाँ अभी एकदम क्लियर है, बहुत बढ़िया ग्रेट। तो अभी, अभी एकदम सब सही है, एक बार देख लो फटाफट, आई थिंक सब सही है, ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर है। चलो बहुत अच्छी बात है, ग्रेट बेटा, एक्सीलेंट, ठीक, बस ऐसे ही चाहिए यार। ठीक, तो आ जाओ जल्दी से, अभी ये वाला सवाल आप लोग घर से ट्राई करना, ठीक है बेटा, cbse का ही क्वेश्चन है। अब इसमें कुछ क्वेश्चन हैं आपको घर से ट्राई करना है, ठीक है, अभी ये सवाल भी आप घर से ट्राई करना, और अदरवाइज अगर आपका कोई डाउट आता है तो मैं मोस्ट एक्सपेक्टेड के, अ, सीरीज में आपको करवा दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। तो ये कॉन्टिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी की पूरी की पूरी कहानी थी, ठीक है। अब यार बात आती है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव की। अब मुझे तुम्हारा जोश मुझे दिखना चाहिए, एक एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव और करेंगे, ठीक है, उसके बाद बाकी चीज़ें अपन पार्ट टू में कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मुझे लग रहा है कि तुम लोग अभी काफ़ी ज़्यादा थक गए हो। लेकिन आज एक किताब तो हम पूरा ख़त्म कर लेते हैं, ठीक है, ताकि कल जब हम जुटें तो कल दूसरा ही किताब हमारे पास रहे, ठीक है। तो आज एक बुक तो बेटा हम पूरा निपटा लेते हैं, ठीक है। Application of derivative, application of derivative का जो वेटेज है हमारे चा-, हमारे सिलेबस में बहुत ज़्यादा तो नहीं है, चार नंबर का, अ, चार नंबर से लेके आठ नंबर, मतलब आठ तो बहुत ज़्यादा है, चार से पाँच नंबर। ये बड़ी सैड रियलिटी है कि हमारे सिलेबस में ना इस बार के हिसाब से जो दो, 2023 का जो है, ये इसके हिसाब से हमारे सिलेबस में केस बेस्ड स्टडी का सवाल पूछ रखा है इन्होंने, ठीक है। तो अब जल्दी से मुझे बता दो, हाउ इज द जोश, सारे के सारे फटाफट। <laughs> क्या बोलते हो, शुरुआत करनी चाहिए कि नहीं, हाँ या ना, जल्दी से। अच्छा एक चीज और मुझे बताओ, कितने लोगों के घर पे आज होली है, कितनों के घर पे कल होली है? पहले तो मुझे एक बात बताओ, मतलब कितनों के घर पे आज होली है, कितनों के घर पे कल होली है। कल तुम लोग इंटीग्रल से लेके, क्योंकि अगर आज छुड़वा रहे हो तो कल करना पड़ेगा ना, कल इंटीग्रल से लेके एलपीपी पूरा का पूरा कराऊंगा एक सेशन में। मुझे ये बता दो कि कल टाइमिंग हमें क्या रखना चाहिए, ठीक है। तो बहरहाल इसकी मैं पोलिंग करवाता हूं, ठीक है। तो तब तक तुम लोग, अ, यहां पर पोल में पार्टिसिपेट करना, ठीक है। एक पोल लगाना कल का सेशन कब करें, एक पोल लगाना कल का सेशन कब करें, एक बजे, बारह बजे या सुबह?
नंबर वन रैंक कर दिया, देख लो आप, दिखा दिखा दिखा।
हाँ, कल होली है ना, मतलब बारह बजे, मतलब सुबह इसी टाइम नौ बजे से या दोपहर के एक बजे से,
नंबर वन रैंक कर हाँ सही है।
ठीक है। तो यार यहाँ पर देखो एक पोल लगा रहे हैं बेटा अभी, तो तुम लोग ना, आ, तुम लोग क्या कहते हैं, प्लीज आप सभी लोग उस पोल में रिस्पॉन्ड करना। <laughs> एक चीज और है, कल बिल्कुल मैं बख्शूंगा नहीं, आज तुम लोग मतलब करवा रहे हो, अदरवाइज मैं तो सोच के आया था रात के दस ग्यारह बारह बजे तक का प्लान, ठीक है। ये देखो अड्डा की साइड से देखो ये भी आ गया कि सर ये खाओ यार, ये, ये पूरी मैराथन के लिए आया है, तुमको पता है रात के एक बजे तक। <laughs> ये, ये बारह घंटे का प्रोग्राम है ये, तुम ना, तुम चीटिंग करवा रहे हो। देखो अड्डा ने ये भेजा है और तुम लोग पहले ही छुड़वा रहे हो यार। <laughs> तुम लोग सेशन पहले ही छुड़वा रहे हो, बारह बजे तक का, बारह बजे तक का प्लान था ये। <laughs> इतना सारा खा के मैं करूंगा क्या फिर? हम्म, अच्छा। <laughs> मैं वही कह रहा हूं, तुम लोग जम के एक बार सेशन शेयर मारो, जम के शेयर मारो, फटाफट जम के शेयर मारो, देखते कब तक कर पाते हैं। यार आज ना मैं रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट का प्लान करके आया था, बारह घंटे का पूरा का पूरा। ये इतना बड़ा फ्रूट का डब्बा आया है तुम्हारे लिए कि सर करवाओ। <clears throat> ठीक है, आ जाओ जल्दी से बेटा, चलते हैं एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के ऊपर, है ना। शुरुआत करते हैं भैया एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का फटाफट।
हाँ, तो सबसे पहला चीज है इसमें एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में, आ, इतनी हैवी पीपीटी है कि बोर्ड भी हैंग मार रहा है। <laughs> ये इसकी भी हालत खराब है आज इतना ऑपरेट करने में। अभी तक हम लोग 206 नंबर पीपीटी पे है, पता है, 206वें पेज पे। यहां पर आ जाओ जल्दी से, देखो यहां पर पोल बेटा मैंने लगा दिया है, पोल लग गया है, देखो टीम ने लगा दिया है, तो प्लीज बेटा आप सभी लोग इसमें वोट जरूर करना है ना कि कब करना है। देखो increasing and strictly increasing in an interval, है ना, स्ट्रिक्टली स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग किसको कहते हैं, इंक्रीजिंग किसको कहते हैं किसी भी इंटरवल में, है ना। तो सबसे पहली चीज, अ, सबसे पहली चीज हमें इन सारी चीजों को बेटा समझना है कि आखिरकार करते कैसे हैं, और उसके बाद हम लोग अच्छी तरीके से समझेंगे। देखो अगर हमें कहीं पर भी इंक्रीजिंग फंक्शन की टेस्टिंग करनी है तो बेटा हम टेस्टिंग कैसे करते हैं, सभी मेरे बच्चे जरा ध्यान दो। यहां पर जैसे मान लो अगर हम एक पॉइंट लेते हैं एक्स वन और यहां पर एक पॉइंट लेते हैं एक्स टू, दो के दोनों पास पास में लेते हैं ना, पास पास में, तो यहां से ये हो गया एक्स वन, है ना, और यहां से ये हो गया हमारा एक्स टू, ठीक। तो बेटा अगर हमारे पास कोई भी फंक्शन है y is equals to f of x, ये अगर हमारे पास एक फंक्शन है, ठीक है, और अगर ये इंक्रीजिंग फंक्शन है तो आप देख सकते हो कि सर f ऑफ जो x2 है और जो यहां पर f ऑफ x1 है, अब मुझे एक चीज सोच के बताना कि सर यहां पर जो f ऑफ अगर हम x2 को बढ़ा रहे हैं, देखो जैसे जैसे अगर आप इस साइड में आते हो राइट साइड में तो आपका x बढ़ता जाता है। <clears throat> तो जैसे जैसे अगर आपका x बढ़ रहा है यानी कि x2 जो है ये बड़ा है किससे, x1 से, तो f ऑफ x2 यानी कि जो इसकी हाइट है ये बड़ा हो रहा है किससे, f ऑफ x1 से। तो अगर ये कंडीशन है बेटा तो हम इसको क्या बोलेंगे sir, this is strictly increasing function. क्या बोलेंगे, this is strictly increasing function. एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है सभी को, हाँ या ना, ठीक। तो बेसिकली बेटा हमें टेस्टिंग करनी है। हमें टेस्टिंग कैसे करनी है, टेस्टिंग हमें ऐसे करनी है कि दो पॉइंट ले लो, अगर x बढ़ रहा है तो फंक्शन की वैल्यू अगर बढ़ रही है तो ये हो जाएगा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन। समझ में आ गया, हाँ या ना? बेटा सबको मैं बता तो रहा हूं सारे के सारे पास हो जाओगे, बस तुम एकदम ना सेशन एकदम तुम बस देखते रहो, सिर्फ सिर्फ देखते रहो। यहां पर देखो मैंने डेफिनेशन में लिख दिया है कि अगर x1 x2 से छोटा है और f of x1 f of x2 से छोटा है तो यहां पर fx is called strictly increasing function in the domain D। ठीक है भैया, क्लियर। नीचे डेफिनेशन आपका मेंशन्ड है। आगे चलते हैं भैया, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन में देखते हैं। जैसे मान लो अगर यहां पर x1 है और यहां पर x2 है तो बेटा स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग में क्या करेंगे, यहां पर हम इनकी हाइट देखेंगे, ठीक। तो यार यहां पर आप देख सकते हो कि सर जैसे जैसे अगर हम x को बढ़ा रहे हैं, मतलब यानी कि x2 जैसे जैसे बढ़ रहा है तो बेटा f ऑफ x की हाइट क्या हो रही है, घट रही है। यानी f ऑफ x1 हमारा ये हो गया, f ऑफ x2 हमारा ये हो गया। तो जैसे जैसे हम x को बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे f ऑफ x की हाइट क्या हो रही है, घट रही है, यानी f of x2 is less than f of x1। तो अगर केस ऐसा होता है तो हम क्या बोलेंगे sir, this is strictly decreasing function. क्या बोलेंगे, this is strictly decreasing function.
ठीक है बेटा, क्लियर है सभी को। यहां पर नीचे देखो डेफिनेशन लिख दिया है कि अगर x1 x2 से छोटा है एफ ऑफ x1, अगर बड़ा है एफ ऑफ x2 से, अगर x1 x2 d में है तो f, f x is called strictly decreasing function. अब यहां पर यार कुछ बच्चों का एक डाउट आता है कि सर आखिरकार इंक्रीजिंग किसको कहते हैं, डिक्रीजिंग किसको कहते हैं और स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग में अंतर क्या है। तो बेटा सभी मेरे बच्चे अच्छी तरीके से समझना है ना कि आखिरकार हम इंक्रीजिंग किसको कहते हैं एंड स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग किसको कहते हैं। ठीक, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग किसको कहते हैं बेटा सभी मेरे बच्चे अच्छी तरीके से ये कंसेप्ट को जरा सीखो तुम, है ना, क्योंकि आधी जनता का यहीं पर डाउट रहता है, तो प्लीज आप सीखना बेटा। तो जल्दी से जिन बच्चों को मालूम है वो कमेंट सेक्शन में एक बार लिख के मुझे बताओ, क्योंकि बहुत बार मैंने बता रखा है। ठीक, अब जरा देखो, एक तरीका तो ये है कि जैसे तुम घर की छत की सीढ़ी पर चलते हो ना, जैसे घर, जैसे तुम्हारे छत की सीढ़ी होती है, छत की सीढ़ी पर कैसे चढ़ते हो, थोड़ी दूर चढ़ते हो, फिर उसके बाद थोड़ा सा आगे पैदल चलते हो, फिर ऊपर चढ़ते हो, फिर आगे पैदल चलते हो, फिर ऊपर चढ़ते हो, ऐसे करके जाते हो ना। तो <clears throat> ये जैसे घर की सीढ़ी है, मतलब ऐसे देखो ये, अब इसमें हो क्या रहा है, इसमें हो ये रहा है कि ये अल्टीमेटली बढ़ ही रहा है। इसमें क्या हो रहा है बेटा, इसमें अल्टीमेटली तुम ऊपर ही तो जा रहे हो। जैसे घर की सीढ़ी है ना, मतलब ऊपर जा रहे हो, फिर थोड़ा सा पैदल चल रहे हो, फिर ऊपर जा रहे हो, फिर पैदल चल रहे हो, मतलब अल्टीमेटली तुम ऊपर ही जा रहे हो। तो इसको हम कहते हैं इंक्रीजिंग फंक्शन। इसको क्या बोलते हैं, इंक्रीजिंग फंक्शन। समझ आया सभी को? और बेटा अगर यही, अगर इस तरीके का चढ़ना हो, मतलब तुमको रिलैक्स नहीं मिले, मतलब तुमको रिलैक्स नहीं मिले, मतलब बस ना ये जिसको कहते हैं खड़ी चढ़ाई, मान लो माउंटेन एवरेस्ट पे तुम चढ़ रहे हो यूं स्लोप पे, तो तुमको कहीं पर भी रुकने की जगह नहीं है, मतलब बैठने की जगह नहीं है, है ना। तो इसको हम कहते हैं स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन। ठीक है, मतलब यार कहने का ये है ना, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग का मतलब तुम ऐसा समझ लो कि उसका नेचर बदल नहीं रहा है, मतलब अगर वो बढ़ रहा है ना तो रुक बिल्कुल नहीं रहा है, <laughs> वो बढ़ रहा है तो भागते जा रहा है, ऊपर भागते जा रहा है। तो इसको बोलते हैं स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन, मतलब उसका नेचर बिल्कुल ही चेंज नहीं हो रहा है, मतलब ये बढ़ रहा है तो ये बढ़ते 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 मतलब आग लगा दे रहा है मार्केट में। <laughs> ठीक है, क्लियर। अच्छा, सेम इसी तरीके से बेटा decreasing function and strictly decreasing, decreasing and strictly decreasing function.
अब यहाँ पर भी मैं दो, यहाँ पर भी दो ग्राफ बनाता है। हाँ, तो अब आई थिंक तुम्हें स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग और डिक्रीजिंग में तो बेटा अंतर अच्छे से समझ आ ही गया होगा। स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग का, डिक्रीजिंग का मतलब क्या है? डिक्रीजिंग का मतलब ये है कि ये ऐसे घट रहा है, देखो ऐसे, जैसे छत की सीढ़ी उतरती है, मतलब ऐसे उतर रहे हो फिर ऐसे नीचे जा रहे हो फिर उतर रहे हो, है ना, तो इस तरीके से। तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम कहते हैं सर डिक्रीजिंग फंक्शन। क्या बोलते हैं? डिक्रीजिंग फंक्शन। ठीक है, क्लियर। अच्छा, इसमें क्या है? इसमें मतलब एकाएक ऐसे नी, नीचे आ रहे हो, मतलब इसमें बिल्कुल भी रुकने का टाइम नहीं है तुम्हारे को, तो इसको क्या बोलेंगे? स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। इसको क्या बोलेंगे भैया? स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन बोलेंगे। ठीक है, एकदम अच्छी तरीके से क्रिस्टल क्लियर है बेटा सभी को। <laughs> हाँ, तो हमारा तो मतलब तुम समझ लो कि बस आग लगा रहे हैं आज मार्केट में, है ना। तो ये क्या हो गया बेटा? डिक्रीजिंग एंड स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। अच्छा, अब इसमें एक चीज और है, जैसे हमने इंक्रीजिंग में पढ़ा था ना, इंक्रीजिंग में हमने क्या पढ़ा था? इंक्रीजिंग में हमने ये पढ़ा था कि अगर यहां पर हम दो पॉइंट लेते हैं, जैसे मान लो यहां पर x1 और x2, ठीक, और अगर इन दोनों पॉइंट्स में बच्चा अगर ऐसा रिलेशन होता है, कैसा रिलेशन कि सर अगर x2 हमारा x1 से बड़ा है, x2 अगर हमारा x1 से बड़ा है तो f ऑफ x2 जो है छोटा होगा किससे? F ऑफ x1 से। तो हम इसको कहते हैं स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। ठीक, लेकिन अगर हम डिक्रीजिंग की बात करते हैं और इसमें अगर हम दो पॉइंट लेते हैं, ये मान लो x1 ले लिया और यहां से मान लो x2 ले लिया, तो यहां पर जो कंडीशन बनती है, है ना, वो यहां पर बेटा x हमारे बराबर भी हो सकते हैं, यानी कि if x1 is greater than और equals to x2 then f of x2 should be greater than और equals to f of x1। समझ आ रहा है? मतलब अगर हमारा एक सेकंड, यहां पर कुछ उल्टा लिख दिया मैंने शायद, है ना, यहां पर x2 बड़ा है ना, तो हाँ, तो इसको उल्टा लिख दिया क्योंकि इफ यहां पर x2 बड़ा है then f of x1 की हाइट यहां से बड़ी होगी या किससे? F ऑफ x2 से। ठीक है बेटा, क्लियर। तो कहने का मतलब यह है कि जब हम डिक्रीजिंग फंक्शन की बात करते हैं तो यहां पर इक्वलिटी का साइन लगता है। तो सेम इसी तरीके से अगर हम यहां पर इंक्रीजिंग फंक्शन की बात करते हैं तो यहां पर भी हमारा if x1 is greater than और इक्वल्स टू x2 तो f of x1 is greater than और इक्वल्स टू f of x2 होगा। ठीक, और यहां पर x1 is greater than x2 तो f of x one is greater than f of x two होगा। तो बेटा जहां पर बात आती है सर स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग की, वहां पर हम इक्वलिटी नहीं लगाते, और जहां पर सिर्फ और सिर्फ इंक्रीजिंग की बात आती है यहां पर हम इक्वलिटी लगाते हैं। तो प्लीज आप सभी मेरे बच्चे अच्छी तरीके से इसको एकदम ध्यान रखना, ठीक है, increasing, strictly increasing, decreasing, strictly decreasing के केस को। अब यार यहां पर बात करते हैं बच्चों मोनोटोनिक फंक्शन। मोनोटोनिक फंक्शन हम किसको कहते हैं? कोई भी फंक्शन या वो या तो लगातार इंक्रीजिंग हो या तो लगातार डिक्रीजिंग हो, तो दोनों कैटेगरी के फंक्शन को हम क्या कहते हैं सर? मोनोटोनिक फंक्शन कहते हैं। समझ में आया? कहने का मतलब यह है कि जैसे आ, मतलब उसमें नेचर बेटा सेम होना चाहिए, है ना। आ, नहीं पोल है बेटा, पोल है, बच्चे दे भी रहे, पोल गायब नहीं हुआ, ठीक है। मोनोटोनिक फंक्शन का मतलब यह है कि बेटा कोई भी फंक्शन वो या तो लगातार इंक्रीजिंग हो, लगातार डिक्रीजिंग है, यानी कि दोनों टाइप के फंक्शन को हम मोनोटोनिक फंक्शन कहते हैं। समझ में आ रहा है सभी बच्चों को, हाँ या ना? तो बेटा मोनोटोनिक फंक्शन कोई भी ऐसा फंक्शन जो या तो लगातार इंक्रीजिंग फंक्शन हो इन द डोमेन, या तो लगातार डिक्रीजिंग फंक्शन हो, दोनों टाइप के फंक्शन को हम क्या बोलेंगे? मोनोटोनिक फंक्शन हम बोलेंगे। ठीक है भैया, एकदम क्रिस्टल क्लियर है। अच्छा, तो मोनोटोनिक का एग्जाम्पल आपको बताता हूं। जैसे मान लो for example y is equal to e to the power x, तो e to the power x का ग्राफ कैसे बनाओगे? कुछ इस तरीके से आप बनाते हो, ठीक। तो यहां से आप देख सकते हो कि सर ये कैसा है, ये लगातार बढ़ रहा है ना, तो ये मोनोटोनिक फंक्शन है। सेम इसी तरीके से y is equal to e to the power minus x, यहां पर भी बनाओगे, ये कैसा हो रहा है, घट रहा है, तो यहां पर इसका ग्राफ आप ऐसा बनाओगे, ये टच नहीं करना चाहिए ना, तो ये कैसा है, this is monotonic decreasing function. तो ये क्या हो जाएगा बेटा, मोनोटोनिक इंक्रीजिंग फंक्शन, और ये क्या है, मोनोटोनिक, मोनोटोनिक डिक्रीजिंग फंक्शन। सभी बच्चों को अच्छी तरीके से एकदम क्लियर है, हाँ या ना? अरे इस बार पेपर फोड़ेंगे बच्चा, पेपर फोड़ेंगे, इस बार पेपर फोड़ेंगे, तुम बेफिक्र रहो, ठीक है। मजा आ रहा है ना सबको? यार तुम फायर इमोजी येलो हार्ट टोपी लगाते रहा करो यार थोड़ी थोड़ी देर में, है ना, मतलब थोड़ा एनर्जी मिलता है मुझको, ठीक है। आगे चले, आगे आ जाओ, ठीक है। अब यहां पर बेटा फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्टिंग करेंगे of the increasing and decreasing function. देखो अब जरा यहां पर सभी बच्चे गौर करना, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, सभी मेरे बच्चे प्लीज बेटा इस पर आप फोकस करना, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ना। कृपया करके सभी मेरे बच्चों की निगाहें बोर्ड पर होनी चाहिए। और इस बार हम जो समझने वाले हैं, है ना, बरखुरदार <laughs> बहुत ही जबरदस्त चीज हम समझने वाला है। मान लो यहां पर एक पॉइंट है एक्स नॉट, ठीक, और हमें यह चेक करना है कि ये इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है, हमें ये चीज को चेक करना है। यहां पर बेटा किसी भी चीज आ, मतलब कहते हैं ना यार कि dy by D x है क्या, dy by D x है rate of change. Rate of change यानी कि किसी भी चीज के बढ़ने का या घटने का चेंज है dy by D x, ठीक है, बात बराबर, एकदम सर बराबर। तो कहने का मतलब यह है कि जिंदगी में कोई भी चीज बढ़ रही है या घट रही है, किस रेट से बढ़ रही है, हमें यह मैटर करता है, समझ रहे हो। तो अगर हमें किसी भी फंक्शन का ये नेचर देखना है कि ये फंक्शन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है, तो हम उसके रेट ऑफ चेंज से देखेंगे। कोई भी चीज है, अगर हमें उसका बढ़ना या घटना देखना है तो हम रेट ऑफ चेंज से ही देखेंगे। तो अगर फंक्शन भी घट रहा है या बढ़ रहा है तो हम रेट ऑफ चेंज से देखेंगे। और रेट ऑफ चेंज होता क्या है, dy by D x. तो ये बात सभी मेरे बच्चे ध्यान रखना कि जिंदगी में अगर कभी भी किसी भी फंक्शन का इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग नेचर अगर समझना है तो आप क्या करोगे, एफ डैश एक्स का साइन देखोगे। एफ डैश एक्स यानी कि dy by D x का साइन देखोगे, dy by D x यानी कि स्लोप का साइन देखोगे, बराबर, एकदम बराबर। अब जरा यहां पर हम हर एक पॉइंट पर स्लोप ड्रॉ करेंगे। सभी बच्चों की निगाहें बोर्ड पर होनी चाहिए, एकदम एक बार समझ लो, जिंदगी में मैं कह रहा हूं पेपर दोगे आंखों के आगे चलेगा ये, सुनना ध्यान से। अगर हम हर एक पॉइंट पर इस पर स्लोप ड्रॉ करते हैं, हर एक पॉइंट पर यहां पर ड्रॉ करेंगे तो स्लोप की डायरेक्शन कुछ इस तरीके से आएगी। मैं यहां पर स्लोप ड्रॉ कर रहा हूं, यहां पर स्लोप ड्रॉ करेंगे तो ऐसे जाएगा, यहां पर स्लोप ड्रॉ करेंगे तो ऐसे जाएगा, देखो यहां पर स्लोप ड्रॉ करेंगे तो ऐसे जाएगा, यहां पर स्लोप ड्रॉ करेंगे तो ऐसे जाएगा। तो अगर यहां पर हम हर एक पॉइंट पर अगर हम स्लोप ड्रॉ कर रहे हैं तो बेसिकली बेटा स्लोप की डायरेक्शन क्या हो रही है भैया, यहां पर थीटा क्या हो रहा है sir, theta less than 90 degree हो रहा है कि नहीं भैया, थीटा लेस देन 90 डिग्री हो रहा है, हाँ या ना यार, जल्दी से बोल दो फटाफट। यहां से थीटा लेस देन 90 डिग्री हो रहा है कि नहीं बेटा हर एक पॉइंट पर, अरे हाँ या ना जल्दी से। हर एक पॉइंट पर यहां पर जब हम स्लोप ड्रॉ कर रहे हैं तो हर एक जगह पर थीटा हमारा लेस देन 90 डिग्री हो रहा है। और अगर थीटा लेस देन 90 डिग्री हो रहा है भैया, tan थीटा पॉजिटिव हो जाएगा कि नहीं? अगर tan थीटा पॉजिटिव हो जाएगा, tan थीटा होता क्या है सर, स्लोप होता है, स्लोप पॉजिटिव हो जाएगा कि नहीं? स्लोप क्या होता है सर, एफ डैश एक्स होता है, तो एफ डैश एक्स हमारा पॉजिटिव हो जाएगा कि नहीं? प्रेम से बोलो वाह वाह। कहने का मतलब क्या हुआ, कहने का मतलब ये हुआ अगर कोई फंक्शन लगातार बढ़ता जा रहा है तो अगर हम उस पर स्लोप ड्रॉ करते हैं किसी भी पॉइंट पर, किसी भी पॉइंट के आगे पीछे कहीं पर भी, तो स्लोप हर जगह पर पॉजिटिव आएगा। मजा आया कि नहीं, बोलो हाँ या ना। देखो कह ये रहा है कि अगर हम यहां पर कोई भी एक पॉइंट लेते हैं x is equal to x naught, अगर इसके पहले भी स्लोप का साइन अगर पॉजिटिव है इसके बाद भी अगर स्लोप का साइन अगर पॉजिटिव है, हम क्या बोलेंगे sir? This function is the strictly increasing function. क्या बोलेंगे? This is strictly increasing function. प्रेम से बोलो वाह वाह, समझ आए कि नहीं? हाँ या ना? क्या बोलेंगे भैया? This is strictly increasing function. <laughs> ठीक है बेटा, क्लियर है? हाँ या ना? जल्दी से बताओ। कोई भी समस्या किसी भी बच्चे को I think नहीं होगी। ठीक, तो अगर कोई भी फंक्शन लगातार बढ़ रहा है तो थीटा हर जगह क्या होता है सर? 90 डिग्री होता है। इसका जो मतलब हर जगह लेस देन 90 डिग्री से छोटा होता है, तो स्लोप पॉजिटिव हो जाएगा, तो एफ डैश एक्स हमारा ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। अब जरा अगेन डिक्रीजिंग फंक्शन का केस देखते हैं। सबकी निगाहें बोर्ड पर होनी चाहिए, ठीक। अब जरा इसकी टेस्टिंग करते हैं, अब इसकी टेस्टिंग करेंगे, अभी देखना तुम्हें मजा आ जाएगा। कैसे करेंगे? दोबारा यार स्लोप ड्रॉ करेंगे, हर एक पॉइंट पर स्लोप ड्रॉ करेंगे। यहां पर ड्रॉ करो स्लोप, ऐसे आएगा, हा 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 हा, करो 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 करो, देखो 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 कितना मजा आ रहा है, देखो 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 देखो, सबकी निगाहें इधर, ये देखो सुंदर सुंदर स्लोप, ये देखो। <laughs> मजा आ रहा है? <laughs> मजा नहीं है तो भी बोलो हाँ मजा आ रहा है <laughs> क्योंकि तुम्हारी जिंदगी की, तुम्हारे जिंदगी बनाने का ये सेशन है। अच्छा, अगर बेटा हम हर जगह पर स्लोप अगर हम ड्रॉ कर रहे हैं तो यहां पर स्लोप हो क्या रहा है? यहां पर थीटा हमारा ग्रेटर देन 90 डिग्री हो रहा है कि नहीं? हर जगह पर कहीं पर भी अगर आप देखो थीटा ग्रेटर देन 90 डिग्री हो रहा है, कहीं पर तुम देखो थीटा ग्रेटर देन 90 डिग्री हो रहा है कि नहीं? तो बेटा अगर थीटा ग्रेटर देन 90 डिग्री है तो भैया यहां से हमारा tan थीटा क्या हो जाएगा? लेस देन जीरो हो जाएगा। और अगर tan theta less than zero हो जाएगा तो यहां से बाबू स्लोप क्या हो जाएगा? लेस देन जीरो। और स्लोप को हम क्या कहते हैं? एफ डैश एक्स कहते हैं। एफ डैश एक्स हमारा लेस देन जीरो हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है, यानी कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब यह है कि अगर हमारे पास यहां पर कोई भी एक ऐसा point x is equals to x naught है, इसके पहले भी स्लोप अगर नेगेटिव है, बाद में भी स्लोप अगर नेगेटिव है, तो हम क्या बोलेंगे? X is equal to x naught पर यह फंक्शन क्या है? स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है। तो यहां पर क्या बोलेंगे? Y is equals to f of x is strictly decreasing function. कैसा फंक्शन? Strictly decreasing function. ठीक है बेटा, I hope सभी बच्चों को एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है। कोई भी समस्या किसी भी बच्चे को बिल-, बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए यार। आगे चलता है, ठीक। अब ये केस है sir neither increasing nor decreasing का, तो यहां पर यार दो केस हो सकते हैं। जैसे ठीक है, ये नीदर इंक्रीजिंग नॉर डिक्रीजिंग का केस अभी आपको आगे बताता हूं। तो यहां पर एक नोट लिख लो, है ना, यहां पर एक नोट बना के, बहुत इंपॉर्टेंट नोट है, यहां पर लिखो to check whether a function is increasing or decreasing, we always see, we always see the sign of, sign of f dash x, यानी हमें स्लोप का साइन देखना होता है। समझ आया? हमें किसका साइन देखना है सर? स्लोप का साइन देखना होता है। ठीक है भैया, क्लियर है सभी को? बता दो हाँ या ना यार जल्दी से। कोई भी डाउट नहीं है? देखो मैक्सिमम एक घंटे सेशन और चल पाएगा। एक बात मुझे बताओ, क्लियर है कि नहीं कंसेप्ट? यार कंसेप्चुअल क्लियरिटी है कि नहीं? मतलब क्लियरिटी है ना? आ जाओ जल्दी से। अगर मान लो यहाँ पर बेटा x is equal to x naught हम लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पर एक्स नॉट के पहले अगर स्लोप पॉजिटिव आता है, बाद में भी अगर स्लोप पॉजिटिव आता है, तो हम क्या बोलेंगे? This is strictly increasing function. मैं इंक्रीजिंग का साइन ऐसे लगा दे रहा हूँ, आप लोग समझ जाना। This is strictly increasing function, ठीक। अगर यहाँ पर x is equal to x naught है, इसके पहले अगर स्लोप नेगेटिव है, इसके बाद भी अगर स्लोप नेगेटिव है, हम क्या बोलेंगे? This is strictly decreasing function, ठीक। और अगर यहाँ पर इसके पहले स्लोप अगर पॉजिटिव है, बाद में अगर स्लोप नेगेटिव है, हम क्या बोलेंगे? Neither increasing nor decreasing function, ठीक। सिमिलरली अगर मान लो यहाँ पर स्लोप पहले नेगेटिव है, बाद में अगर स्लोप पॉजिटिव है, तो इसको भी हम क्या बोलेंगे? Neither increasing nor decreasing function. ठीक है बेटा, क्लियर है? कोई भी दिक्कत, कोई भी समस्या किसी भी बच्चे को आई थिंक नहीं होगी यार, बिल्कुल भी। आगे चलते हैं बेटा, आ, इसको कहते हैं पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। जैसे मान लो अगर यहाँ पर हम y is equal to x cube का ग्राफ अगर हम ड्रॉ करते हैं, जैसे मान लो this is y is equal to x cube है ना बेटा, यहाँ पर y is equal to x cube में क्या हो रहा है, सभी मेरे बच्चे जरा ध्यान से देखना है ना, सभी बच्चे एक बार ध्यान से सुनो। ये क्या है? This is sir x is equal to zero, ये क्या है? X is equal to zero है ना बेटा। पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन के पॉइंट को हम ऐसे करते हैं, सभी मेरे बच्चे जरा ध्यान से सुनो, कि अगर ये फंक्शन इंक्रीजिंग फंक्शन है लेकिन किसी भी पॉइंट पर स्लोप बीच में जीरो हो जाए, है ना, जैसे अगर आप इसका एफ डैश एक्स निकालो, f dash x is equal to क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, तो भैया इसका एफ डैश जीरो कितना हो जाएगा, जीरो। यानी कहने का मतलब क्या है कि इसका ओरिजिन पर स्लोप क्या हो रहा है सर, जीरो हो रहा है।
तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन ऐसे पॉइंट को हम कहते हैं जहां पर हमारा जो कि या तो इंक्रीजिंग हो या तो डिक्रीजिंग हो, लेकिन बीच में कोई एक ऐसा पॉइंट हो जिस पर स्लोप क्या हो सर, जीरो हो। ऐसे पॉइंट को हम कहते हैं पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। ऐसे तो for the point of inflection आप निकालोगे कैसे, एफ डैश एक्स को आप जीरो कर दोगे, ठीक है बेटा, क्लियर। लेकिन कंसेप्चुअली पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन को हम कैसे समझते हैं कि सर अगर हमारे पास कोई भी कर्व ऐसा हो या कोई भी फंक्शन ऐसा हो जो दिखने में या तो इंक्रीजिंग हो या तो डिक्रीजिंग हो, लेकिन बीच में कोई एक ऐसा पॉइंट ऐसा हो जहां पर अगर हम कर्व का स्लोप ड्रॉ करें और वो जीरो आ जाए, जैसे ये y is equal to x cube का है, तो अगर आप यहां पर स्लोप ड्रॉ करोगे तो बेसिकली इसका स्लोप क्या हो जाएगा सर, जीरो हो जाएगा। तो ऐसे पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, ठीक है, ऐसे पॉइंट को हम क्या बोलेंगे सर, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन बोलेंगे। और अगर कहीं पर पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन निकालना है तो एफ डैश एक्स को हम क्या कर देंगे सर, जीरो कर देंगे, ठीक है बेटा। बस आधे घंटे में खत्म हो जाएगा, प्लीज बेटा आप सभी लोग थोड़ा सा पेशेंस बनाओ, है ना, आधे घंटे में खत्म हो जाएगा, एकदम बेफिक्र रहो यार, ठीक है। अभी आधा घंटा और लगेगा बेटा, आधे घंटे में सब खत्म हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक। अब यहां पर इसका एप्लीकेशन, अब हाँ सब सबसे मेन बात है बेटा कि एप्लीकेशन आप सभी बच्चे यहां पर ध्यान से सुनो कि आखिरकार इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का एप्लीकेशन क्या है। एप्लीकेशन देखना बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है कि अगर हमारे पास कोई भी एक फंक्शन है y is equal to f of x, बेटा मैंने आज आपको रिलेशन एंड फंक्शन में हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग आपको बताई थी। क्या बताई थी? हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग। किस चीज के लिए बताई थी हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग, याद है? हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग आपको बताई थी to check the one one function, to check the one one function के लिए हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग आपको बताई थी, ठीक। तो बेटा यहां से एक चीज आपको निकल के आता, देखो अगर कोई भी फंक्शन लगातार इंक्रीजिंग है और अगर हम अगर हम हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग करते हैं तो बेटा ये इस कर्व को सिर्फ और सिर्फ एक जगह पर काटेगी, समझ में आया? तो ये फंक्शन क्या हो जाएगा सर, वन वन फंक्शन हो जाएगा, वन वन फंक्शन हो जाएगा। तो ये इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का बहुत ही क्लासिकल यूज है। सिमिलरली मान लो अगर कोई भी फंक्शन इंक्रीजिंग फंक्शन है तो अगर हम हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये इस कर्व को एक जगह पर काटेगा, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा, वन वन फंक्शन हमारा हो जाएगा, समझ में आया? तो कई जगहों पर बेटा वन वन फंक्शन की टेस्टिंग करने के लिए हमें ऐसे कर्व का इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन टेस्ट करना पड़ता है। मतलब अगर मैं जैसे मान लो अगर मैं आपको दे देता हूं कि y is equal to sine x plus x square, अब तुम इसको बताओ कि क्या है, ये वन वन है कि नहीं है, तो तुम्हें इसको निकालने के लिए इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का कंसेप्ट आपको यूज करना पड़ेगा। आपको यह देखना पड़ेगा कि क्या ये इंक्रीजिंग फंक्शन है या डिक्रीजिंग फंक्शन है। अगर वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है तो आप क्या बोल दोगे कि सर ये this is the one one function. तो इस टाइप के सवाल बेटा आपके सिलेबस में बनाए जा सकते हैं, समझ आया? अब जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल यहां पे आपसे एक क्वेश्चन मैं आपको एक सवाल दे रहा हूं, y is equals to x plus sine x, है ना, this is one one और not, this is वन वन और नॉट, ठीक। तो सभी मेरे बच्चे जरा बताओ एक बार फटाफट कि ये वन वन है कि नहीं है, जरा टेस्ट करो इसको कि वन वन है कि नहीं है, क्योंकि यहां पर अब तुम्हारे सारे फंडे फेल है, है ना, क्योंकि यहां पर तुम्हारे सामने ना तो कोई मैपिंग दी गई है, यहां पे ना तो तुम्हारे सामने मतलब कोई मतलब कुछ नहीं दिया गया तुम्हारे को। यहां पर तुम्हारा एनालिटिकल मेथड भी फेल है, जो आप एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू करते हो ये भी फेल है। हाँ बेटा, एमसीक्यू का सेशन नौ बजे से, एमसीक्यू का सेशन नौ बजे से। तो ऐसे केसेज में हम क्या करेंगे, वन वन चेक करने के लिए क्या करेंगे, हम ये चेक करेंगे कि ये फंक्शन क्या स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है। बेटा सेशन आपका रात के नौ बजे होगा, है ना, तो प्लीज आप नौ बजे बेटा एक्टिव रहना सभी बच्चे, है ना। तो यहां पर हम देखो, यहां पे हम सोल्यूशन लिखेंगे, सोल्यूशन टू चेक, एग्जामिनर को बताएंगे to check the one one function we must, we must check whether fx is increasing और डिक्रीजिंग, कि ये इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है, ठीक, एकदम क्लियर है बेटा। तो अब हम क्या करेंगे, यहां से हम सर इसका dy by dx निकालेंगे, तो यहां से dy by dx कितना हो जाएगा, वन प्लस कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक। अब हमें ये देखना है कि वन प्लस कॉस एक्स, अ, मतलब क्या है, ये पॉजिटिव आ रहा है या नेगेटिव आ रहा है। तो बेटा यहां से कॉस एक्स हमारा कहां से कहां तक लाई करेगा सर, माइनस वन से वन तक। तो वन प्लस कॉस एक्स कहां से कहां लाई करेगा, हर साइड वन जोड़ देते हैं तो one minus one zero, one plus one हो जाएगा टू। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि ये जीरो से लेके दो के बीच में लाई करता है, यानी कि ये ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो हो गया, ठीक। तो यहां से हम क्या प्रेडिक्ट करेंगे, यहां से हम ये प्रेडिक्ट करेंगे कि f dash x is greater than और इक्वल टू जीरो, यानी कि एफ एक्स कैसा फंक्शन हो गया, f x is increasing function. कैसा फंक्शन हो गया, इंक्रीजिंग फंक्शन हो गया, ठीक है बेटा, क्लियर। और अगर ये इंक्रीजिंग फंक्शन हो गया, अगर ये इंक्रीजिंग फंक्शन हो गया तो यहां से हम क्या बोलेंगे, तो f x is one one function. समझ आया? तो इसकी टेस्टिंग हम इस तरीके से करेंगे। आई होप यार सभी बच्चों को अच्छी तरीके से एकदम क्रिस्टल क्लियर होगा। कोई भी डाउट यार किसी भी बच्चे को जल्दी से एक बार देख के मुझे बता दो फटाफट। ठीक है भैया, एकदम क्रिस्टल क्लियर है सभी को, हाँ या ना?
अच्छा एक चीज और है बेटा, एक चीज, एक चीज, एक बहुत ही सिली सी मिस्टेक है, एक छोटी सी चीज है, है ना, प्लीज आप एक बार यहाँ पे ध्यान दो सभी लोग। एक छोटी सी चीज है कि एफ एक्स हमारा क्या हो रहा है, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो हो रहा है, है ना। यहाँ पर क्यों? क्योंकि हमारा कॉस एक्स कहाँ से कहाँ तक है, माइनस वन से वन है, तो वन प्लस कॉस एक्स कहाँ से कहाँ तक है, हर जगह वन जोड़ोगे तो ये जीरो से लेके दो तक आ जाएगा। ये कहाँ, एक बार प्लीज बेटा सब सभी बच्चे ध्यान दो, ये जीरो से लेके दो तक आ जाएगा। तो यानी कि एफ डैश एक्स हमारा ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा, तो एफ एक्स हमारा कैसा फंक्शन है, इंक्रीजिंग फंक्शन हो जाएगा। तो अगर हमारा function f x increasing function होगा तो एफ एक्स होगा कैसे, कुछ इस तरीके से होगा, ठीक। लेकिन ऐसे केसेज में अगर आप हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग करोगे तो आई थिंक सभी बच्चों को समझ आ रहा होगा कि सर यहां पर एक से ज्यादा पॉइंट ऐसे होंगे जिस पर ये बराबर आ जाएगा, समझ रहे हो। तो ये फंक्शन हमारा वन वन नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ये इंक्रीजिंग फंक्शन है और वन वन होने के लिए स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन होना चाहिए। समझ में आ रहा है बेटा? तो वन वन फंक्शन अगर आपको चेक करना है, सभी बच्चे बहुत ही बेसिक बात है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही डीप बात है, तो प्लीज सभी बच्चे यहां पर ध्यान से सुनो बेटा। एफ एक्स कैसा फंक्शन है, this is increasing function. F x कैसा फंक्शन है, ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन है। तो अगर कोई भी फंक्शन इंक्रीजिंग होता है तो होता क्या है कि जैसे मान लो बढ़ रहा है, फिर कांस्टेंट, फिर बढ़ रहा है, फिर कांस्टेंट, समझ रहे हो, तो इस तरीके से बढ़ता है। तो जहां पर ये कांस्टेंट है और अगर तुम इसी पर हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्टिंग करते हो तो ऑब्वियस सी बात है बेटा कि उसके मल्टीपल वैल्यूज आ जाएंगी, समझ रहे हो। तो ये फंक्शन हमारा वन वन फंक्शन नहीं हो सकता, कौन सा, जो इंक्रीजिंग फंक्शन है। लेकिन अगर यही स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन होता तो हम इसको डेफिनेटली बोलते हैं कि this is a one one function. ठीक है बेटा, क्लियर है सभी लोगों को? हाँ या ना जल्दी से मुझे बताओ फटाफट। तो this is increasing function, so that this is not a one one function, है ना, not a one one function. क्यों? क्योंकि यार ये इंक्रीजिंग फंक्शन है, है ना। और अगर यही स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन होता तो हम क्या बोलते कि sir this is one one function. समझ में आ गया बेटा? आई थिंक सभी बच्चों को अच्छे तरीके से क्लियर होगा। चलो आ जाओ, जिन बच्चों को समझना है यार अच्छी बात है। अब मैक्सिमा मिनिमा है, आधे घंटे का काम हो रहा है, बस पंद्रह बीस मिनट मैक्सिमम। तो प्लीज आप थोड़ा सा बेटा अच्छी तरीके से समझ लो इसको भी। अगर मान लो यहां पर एक पॉइंट ए है और ये पॉइंट ए प्लस एच है और ये पॉइंट अगर ए माइनस एच है और एच हमारा बेटा बहुत ही छोटा है, है ना, बहुत ही ज्यादा छोटा, तो आप देख सकते हो कि सर जो एफ ऑफ ए की वैल्यू है इसके नेबरहुड के वैल्यू से सबसे ज्यादा छोटी है, f of a minus h, है ना। तो अगर कहीं पर भी कोई भी फंक्शन की वैल्यू उसके पड़ोसियों की वैल्यू से छोटी है तो वो मैक्सिमा है, इसको लोकल मैक्सिमा कहते हैं। जैसे कहते नहीं है कि जैसे मान लो तुम्हारा मोहल्ला है, ठीक है, तो तुम्हारे मोहल्ले में <laughs> मान लो तुम सबसे अमीर हो, ठीक है, चाचा विधायक है, तो ऐसा थोड़े ना कि तुम पूरे इंडिया में सबसे अमीर हो, मतलब लोकल में तुम अमीर हो, मतलब जो तुम्हारे पड़ोसी हैं उनके रिस्पेक्ट में तुम अमीर हो, है कि नहीं। अब जैसे जैसे मान लो यूपी में मान लो मायावती है, ठीक है, अब मायावती जी अमीर है <laughs> लेकिन ये थोड़ी ना कि सबसे अमीर है, उनसे अमीर हो सकता है कि भाई योगी जी हो, है कि नहीं, मतलब लोकल अमीर है। तो सेम यही चीज, इसको कहते हैं लोकल मैक्सिमा। लोकल मैक्सिमा का मतलब यह है कि अगर दो पड़ोसियों वाले पॉइंट ले लो, मतलब लोकल मैक्सिमा का मतलब यह है कि इस पॉइंट पर सबसे बड़ी वैल्यू, मतलब लोकल में, मतलब इनके पड़ोसियों के रिस्पेक्ट में सबसे सबसे बड़ा, समझ में आया? जैसे <laughs> जैसे क्या कहते हैं कि तुम लोग जब घर में मान लो तुम कोई अपने स्कूल के टॉपर हो, ठीक है, तुम गांव देहात से कहीं से हो, छोटे स्कूल से, और वहाँ पे तुम लगातार बचपन से टॉप मारते हो, फिर पता लगा तुम बाहर निकले पढ़ाई करने के लिए, अब तुम्हारे तुम कहीं एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे हो। होता है ना कई बार को, जब गांव देहात में कई बच्चे पढ़ते हैं तो वो वहाँ के टॉपर होते हैं, लोकल में टॉपर होते हैं, मतलब अपने स्कूल में, स्कूल में यानी कि अपने स्कूल के छोटे से जो बच्चों का ग्रुप है उसमें टॉप करता है। जब वही बच्चे आगे जाते हैं कोई कंपटीशन देने, मान लो आईआईटी का या नीट का या किसी भी चीज़ का, सीयूईटी का, फिर वहाँ पे पता लग रहा है एक से एक आ रहा है ग्लोबल लेवल पे, है ना। तो तुम लोकल टॉपर हो। लोकल टॉपर यानी कि जो तुम्हारे आसपास में दो चार बच्चे हैं या बीस पच्चीस बच्चे हैं, उनके रिस्पेक्ट में तुम्हारा नंबर सबसे ज़्यादा है, तो तुम्हारा ये लोकल मैक्सिमा है। बात समझ में आ रहा है? तो लोकल मैक्सिमा हम इसको कहते हैं। लोकल मैक्सिमा यानी कि किसी भी पॉइंट की वैल्यू इसके पड़ोसियों के रिस्पेक्ट में अगर सबसे ज़्यादा है तो इसको हम क्या बोलेंगे, this is the local maxima. मतलब बीच वाली वैल्यू बड़ी होगी तो हाँ बेटा ठीक है, एकदम अच्छी तरीके से I think clear होगा, ठीक। तो यहां से अगर एक वैल्यू है ए प्लस एच और ये वैल्यू है ए माइनस एच, तो बेटा ऑब्वियस सी बात है कि एफ ऑफ ए की जो वैल्यू है ये इसके पड़ोसियों की वैल्यू से ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए, यानी एफ ऑफ ए की वैल्यू ए माइनस एच से भी बड़ी, ए प्लस एच से भी बड़ी होनी चाहिए, ठीक। सिमिलरली यार लोकल मिनिमा की हम बात करते हैं, ठीक है, तो सेम इसी तरीके से लोकल मिनिमा की बात करते हैं। जैसे मान लो ये पॉइंट ए है, ये ए प्लस एच है और ए माइनस एच है, ठीक है। अब मान लो कोई गरीब बंदा है, है ना, अपने अपने मोहल्ले का मान लो कोई गरीब है, अब वो गरीब किसके रिस्पेक्ट में है, हो सकता है कि बहुत अमीर जगह पे रहता हो, बगल में टाटा बगल में अंबानी, मतलब इस हिसाब से तो हम भी चले जाएं, गरीब ही हो जाएंगे, है कि नहीं। मतलब अब एक साइड, अब तुम इमेजिन करके देखो कि अगर तुम्हारे एक साइड अडानी बैठा हो, है ना, एक साइड अंबानी बैठा हो, एक साइड बिल गेट्स बैठा हो, तो तुम अपने आप को अमीर समझ सकते हो? नहीं समझ सकते ना। <laughs> तो तुम वहां पे लोकल गरीब हो जाओगे, हो जाओगे कि नहीं बताओ। <laughs> अब मान लो ये अडानी बैठा है, ये मान लो अंबानी बैठा है, और ये बैठे तुम, तो तुम लोकल गरीब हो गए कि नहीं? <laughs> अब लेकिन ऐसा नहीं है कि तुम सबसे गरीब हो गए भारत में, तुमसे भी गरीब गरीब लोग हैं, लेकिन तुम लोकल गरीब हो गए।
इमेजिन करके देखो, सेम यही पॉइंट के बीच में खेला है <laughs> कि अगर एक पॉइंट ए प्लस एच है, एक पॉइंट ए माइनस एच है, अगर इस पर वैल्यू इसके पड़ोसियों की वैल्यू से छोटी है तो इसको हम लोकल मिनिमा बोल देंगे। सीन वही है कि तुमको बैठा दे, एक साइड में तुम्हारे अंबानी बैठा, दूसरे साइड में अडानी बैठा, बीच में तुम बैठे हो। <laughs> इमेजिन करके देखो तुम्हें कैसा लगेगा। मतलब ये रेंज रोवर लेके चल रहा है, ये रोल्स रॉयल्स लेके चल रहा है, और तुम बीच में साइकिल पे गए हो। मान लो चलो ठीक है साइकिल से चलो, आ, मैं कह रहा हूँ बुलेट से भी गए हो, तो तुम तुम्हें कैसा लगेगा? लोकल मिनिमा नहीं फील होगा तुम्हें? हैं? नहीं फील होगा लोकल मिनिमा? फील होगा ना। मतलब इमेजिन करो फटाफट, हो गया सबको। तो यहां से इस वाले पॉइंट पर जो वैल्यू है f of a, f of a जो है सबसे छोटी होगी किसके रिस्पेक्ट में, f of a plus h से और f of a minus h से। एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है, हाँ या ना जल्दी से मुझे बताओ। तो यहां पर बेटा एफ ऑफ ए की वैल्यू इसके पड़ोसियों की वैल्यू से अगर छोटी है, यानी कि f of a minus h से भी और f of a plus h से भी, तो ये क्या हो जाएगा, लोकल मिनिमम। लेकिन ये क्या है, <laughs> ये लोकल है, ऐसा थोड़ी ना कि मतलब एक तरफ अडानी एक तरफ अंबानी है तो हम यार पूरी दुनिया में सबसे ही गरीब है। मतलब एब्सोल्यूट गरीब हम नहीं है, मतलब ग्लोबल गरीब हम नहीं है, वो कुछ लोगों के रिस्पेक्ट में गरीब है, है ना, गजब बेइज्जती है यार। <laughs> ठीक है, हाँ तो यहां पर आ जाओ, जैसे देखो y is equal to क्या है, मॉड x है, तो ये बेटा यहां पर क्या है, x is equal to zero पर लोकल मिनिमा, ये क्या है, this is the local minima. ठीक, क्लियर है सभी को? <laughs> मजा आ रहा ना? हाँ, अब जरा यहां पर आ जाओ, क्रिटिकल पॉइंट। <laughs> अब यहां पर आ जाओ जरा क्रिटिकल पॉइंट। देखो क्रिटिकल पॉइंट हम किसको कहते हैं, क्रिटिकल पॉइंट का मतलब देखो, क्रिटिकल मतलब ये होता है ना, तुमको बताता हूं क्रिटिकल मतलब तुम <laughs> देखो अब इसका गणित से लेना देना नहीं है, बस मैं तुमको रिलेट करवा रहा हूं। क्रिटिकल मतलब कहते हैं ना यार वो ना बड़े क्रिटिकल सिचुएशन में, क्रिटिकल मतलब कि मतलब सबसे गंदी सिचुएशन में, या तो सबसे गंदी सिचुएशन में या तो सबसे अच्छी सिचुएशन में, समझ रहे हो? क्रिटिकल पॉइंट का मतलब है सबसे या तो मैक्सिमा हो या तो मिनिमा हो, मतलब ऐसे वो पॉइंट सारे के सारे जहां पर एफ डैश एक्स क्या हो सर, जीरो हो। बात समझ आया? तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर भैया एफ डैश एक्स क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। ठीक, यहां पर एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है बेटा, तो वो सारे के सारे पॉइंट जहां पर एफ डैश एक्स बराबर क्या हो सर, जीरो हो, यहां पर भी एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अच्छा, और वो भी पॉइंट हम लेंगे जहां पर f dash x does not exist होगा, यहां पर आप फाइंड आउट नहीं कर पाओ। यहां पर देखो शार्प टर्न है ना, तो यहां पर f dash x does not exist होगा।
तो एफ डैश एक्स जहां पर जीरो है और जहां पर f dash x does not exist है, तो दो के दोनों पॉइंट्स को बेटा हम क्रिटिकल पॉइंट में काउंट करते हैं। एकदम अच्छी तरीके से सभी बच्चों को एकदम क्रिस्टल क्लियर है ना। तो एफ डैश एक्स अगर जीरो है और एफ डैश एक्स अगर डज नॉट एग्जिस्ट है बेटा, तो दो के दोनों टाइप के फंक्शन को हम क्रिटिकल पॉइंट कहते हैं, ठीक। अच्छा, स्टेशनरी पॉइंट हम किसको कहते हैं? स्टेशनरी पॉइंट। स्टेशनरी पॉइंट का मतलब ये है, जैसे मान लो ये कलम है, ठीक है, अब इसको मैं ऐसे फेंक दिया तो ये कलम ना अपने एक मैक्सिमम हाइट पर गई, जैसे देखो ये देख रहे हो, तो यहां से ये एक अपने मैक्सिमम हाइट पर गई, वहां से ये नीचे आई। तो अब एक चीज सोचना, मतलब जैसे मान लो ये एक पार्टिकल है, ठीक है, मैं इसको ऐसे फेंक रहा हूं, तो ये एक टाइम पर ऊपर गई, वहां पर ये रुकी एक बार को, उसके बाद ये नीचे आई। तो स्टेशनरी पॉइंट का मतलब ये होता है कि किसी भी फंक्शन का ग्राफ या कोई भी ऐसा फंक्शन जो कि यहां पर क्या हो, जिसका यहां पर एफ डैश एक्स बराबर क्या हो, जीरो हो, यहां पर और यहां पर, तो इन दोनों पॉइंट को हम क्या बोलेंगे भैया, स्टेशनरी पॉइंट बोलेंगे। मतलब स्टेशनरी पॉइंट पर क्या होता है बेटा, एफ डैश एक्स बराबर क्या होगा, जीरो होगा, ठीक। ये भी स्टेशनरी पॉइंट है, ये भी स्टेशनरी पॉइंट है। और तुम इसको ना एक पार्टिकल की बेटा मोमेंट से आप समझ सकते हो ना, कि जैसे मान लो ये ये है ना, मतलब ये ऊपर गया, यहां पर भी एक पॉइंट ऐसा आया जहां पर इसकी इसकी मतलब वेलोसिटी जीरो हुई, एक सेकंड के लिए रुका, फिर ये नीचे आया तो नीचे आएगा तो रुकेगा ही। मतलब एक बार मैक्सिमा पर इसका रेट ऑफ चेंज जीरो हुआ, एक बार जब ये नीचे आ गया तो यहां पर भी इसका रेट ऑफ चेंज जीरो हो गया। तो कहने का मतलब ये है कि अगर स्टेशनरी पॉइंट उन पॉइंट्स को कहते हैं जहां पर एफ डैश एक्स क्या हो, जीरो हो, चाहे वो सबसे मैक्सिमा वाला पॉइंट हो, चाहे वो सबसे मिनिमा वाला पॉइंट हो। ठीक है बेटा, क्लियर है सभी बच्चों को? हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो। तो बेटा स्टेशनरी पॉइंट पर क्या होता है sir, dy by d x zero होता है, यानी किसी भी पार्टिकल का जो रेट ऑफ चेंज है वो बेसिकली जीरो होता है। अब इसके अलावा यार एक्सट्रीम और यहां पर देखो एक्सट्रीमा किसको कहते हैं, एक्सट्रीमा या लोकल एक्सट्रीमा। देखो एक्सट्रीमा का मतलब यह है या तो सबसे बड़ा या तो सबसे छोटा, समझ में आ रहा है, मतलब जो है ना तगड़े वाला है, मतलब तुम एक्सट्रीम लेवल के डाकू हो <laughs> यानी कि जब डाका डालते हो ना अंबानी के घर में डालते हो, मतलब सबसे नंबर एक वाले डाकू। <laughs> अब ये क्या है, ये घिनौनी हरकत है ना, मतलब तुम सबसे लो लेवल के हो तुम, समझ में आ रहा है। अब जैसे दाऊद इब्राहिम है, अच्छाई के मामले में सबसे घिनौना है, मतलब सबसे गया गुजरा आदमी। अब वो अलग बात है यार, Video देख के पता लगा मेरे को ही किडनैप कर रहा पहले <laughs> उसको Video शेयर मत करना तुम, ठीक है, तुम्हारी जिम्मेदारी है, क्योंकि अगर मैं हो जाऊंगा ना तो फिर तुम्हारा ही सेशन खराब होगा, कल का सेशन नहीं हो पाएगा। <laughs> अगर अगर आज रात को सेशन नहीं हुआ तुम समझ जाना मैं उठ चुका हूँ <laughs> बाकी करेंगे अगली साल। <laughs> अब सुनो ध्यान से, एक्सट्रीमा का मतलब क्या है, कोई भी चीज सबसे अपने एक्सट्रीम लेवल पे हो, यानी कि चाहे वो सबसे मैक्सिमम पोजीशन पे हो, चाहे वो सबसे मिनिमम पोजीशन पे हो। बात समझ आ रहा है, मतलब दोनों ही एक्सट्रीम पोजीशन, या तो तुम पढ़ने में बहुत अच्छे हो या तो तुम महागधे हो <laughs> दो के दोनों को एक्सट्रीम पोजीशन कहते हैं। एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है, हाँ या ना, जल्दी से बताओ। तो बेटा एक्सट्रीमा का मतलब क्या होता है, कोई भी ऐसा पॉइंट जहां पर सर एफ डैश एक्स का हो जीरो हो, समझ आ रहा है, इसको कहते हैं हम एक्सट्रीमा।
मतलब वो सारे के सारे पॉइंट जहां पर हमारा एफ डैश एक्स क्या हो बेटा, जीरो हो। ठीक है, एकदम क्रिस्टल क्लियर। तो एक्सट्रीमा का मतलब यह है वो सारे के सारे पॉइंट जहां पर एफ डैश एक्स जीरो हो, मतलब कहीं पर या तो सबसे मैक्सिमा हो या तो सबसे मिनिमा हो। I think सभी बच्चों को अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। एक चीज और है यार, जहां पर f dash x does not define है, ये चीजें हमारी एक्सट्रीमा में काउंट हम नहीं करते। ठीक है, क्लियर। अच्छा, लोकल एक्सट्रीमा का मतलब कि तुम लोकल में सबसे मैक्सिमा हो लो, या लोकल में सबसे मिनिमा हो। बात समझ में आ रहा है, क्लियर है सभी को? हाँ या ना, जल्दी से मुझे बताओ। तो लोकल एक्सट्रीमा का मतलब है बाबू लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा। ठीक। अच्छा, यहां पर देखो एक कंडीशन लिख रखी है, the necessary condition of point x is equal to a is the extreme point जहां पर एफ डैश ए बराबर क्या हो, जीरो, लेकिन यहां पर एफ डैश ए क्या होना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एफ डैश एक्स जो है एग्जिस्ट ना करे। ठीक है, क्लियर है सभी को? हाँ या ना, जल्दी से मुझे बताओ फटाफट। एक बच्चा कह रहा है सर आप हंसते बहुत हो। बेटा इसको हंसना नहीं कहते, इसको कहते हैं इंजॉय कर करके पढ़ाना। समझ में आ रहा है? जिस इंसान को अपने काम से प्यार होता है ना, वो इंसान अपने काम के टाइम पे भी हंसता है। तो तुम भी पढ़ रहे हो, हंसो, समझ में आ रहा है, रोना नहीं है तुम्हें। आ जाओ जल्दी से, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। सभी मेरे बच्चे कृपया करके बोर्ड पर ध्यान दें। X is equal to x naught ये रहा। अगर भैया हम हर जगह पर स्लोप ड्रॉ करेंगे तो यहां पर स्लोप क्या हो रहा है सर, पॉजिटिव, यहां पर स्लोप क्या हो रहा है जीरो, यहां पर स्लोप क्या हो रहा है सर नेगेटिव, यहां पर स्लोप क्या हो रहा है नेगेटिव, यहां पर स्लोप क्या हो रहा है नेगेटिव। ठीक, तो यार इसका कहने का मतलब यह है कि अगर हम कहीं पर भी, अगर हम साइन ऑफ एफ डैश अगर हम देखें, sine of f dash x, x is equals to x naught पर, यार यहां पर तो जीरो है, इसके पहले अगर स्लोप पॉजिटिव है, इसके बाद अगर स्लोप नेगेटिव है, यानी कि x is equal to x naught क्या होगा सर, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा। ठीक है, क्लियर है? जल्दी से मुझे बता दो फटाफट, हाँ या ना। आगे चलता है, मिनिमा की टेस्टिंग करते हैं। मिनिमा की टेस्टिंग है ना बेटा, बस पंद्रह मिनट और मिनिमा की टेस्टिंग करते हैं। यहां पर स्लोप नेगेटिव, यहां पर स्लोप नेगेटिव, यहां पर देखो स्लोप जीरो, यहां पर स्लोप देखो पॉजिटिव। ठीक है यार, मैं जो तुमको पढ़ाता हूं ना बच्चा, मैं खुद इतना महसूस करके पढ़ाता हूं जिसकी हद नहीं है, समझ रहे हो? मैं मैथ पढ़ाता नहीं, मैथ में जीता हूं, लेकिन अगर तुम तक ना वो चीज़ नहीं पहुंच रही है तो फिर समझ लो कि अब एक टाइम का ही कंस्ट्रेंट है, नहीं तो तुम्हारी आत्मा में मैं घुसेड़ देता ये सब तो मतलब कुछ है ही नहीं यार, ये सब तो इतना रियल लाइफ से रिलेटेड है ना बेटा, जिसकी हद नहीं है। अब यहां पे अगर आप sine of f dash x अगर आप देखो, यहां पर क्या हो रहा है, पहले स्लोप नेगेटिव, बाद में स्लोप हमारा पॉजिटिव। तो पहले स्लोप नेगेटिव, बाद में अगर स्लोप हमारा पॉजिटिव है तो हम क्या बोलेंगे, this point is point of minima. एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है, हाँ या ना? अब यहां पर आ, कुछ केसेस दे, अच्छा नीदर मैक्सिमा नॉर मिनिमा का केस यहां पर क्या है, अगर आप यहां पर स्लोप अगर ड्रॉ करते हो हर एक पॉइंट पर, तो यहां पर स्लोप क्या हो रहा है बेटा, हर जगह पर देखो स्लोप पॉजिटिव ही आएगा, तो ये नीदर मैक्सिमा नॉर मिनिमा। यहां पर स्लोप ड्रॉ करोगे तो हर जगह पर स्लोप नेगेटिव ही आएगा, तो this is neither maxima nor minima. ठीक है, क्लियर है सभी को, हाँ या ना, जल्दी से मुझे बता दो फटाफट।
ठीक है यार, देखो तुम्हारी साइड से मुझे एनर्जी नहीं दिख रही, देखो बहुत गंदी आदत है यार। मैं सुबह देखो सा, सात घंटे हो चुके हैं अभी, समझ रहे हो, चार चार तीन सात घंटे हो चुके हैं, लेकिन तुम्हारी साइड से देखो एनर्जी नहीं दिख रही मुझे, बिल्कुल भी एनर्जी नहीं दिख रही है ना। तो यहां से आ जाओ जल्दी से फटाफट, यहां से नोट करते हैं। तो यहां पे अगेन लिखो, whenever, whenever we have to see maxima और minima, we should see, we should check sign of f dash x, not f of x। बात समझ आया? तो भैया अगर ये x नॉट है, अगर इसके पहले स्लोप अगर पॉजिटिव है, बाद में अगर स्लोप नेगेटिव है, तो यहाँ पे x is equal to x naught क्या हो जाएगा सर, मैक्सिमा। अगर इसके पहले स्लोप नेगेटिव है, बाद में अगर स्लोप पॉजिटिव है, ये पॉइंट क्या हो जाएगा सर, मिनिमा। ठीक, अगर इसके पहले भी स्लोप पॉजिटिव है, बाद में भी स्लोप पॉजिटिव है, तो नीदर मैक्सिमा नॉर मिनिमा। इसके पहले स्लोप नेगेटिव है, बाद में भी स्लोप नेगेटिव है, नीदर मैक्सिमा नॉर मिनिमा। ठीक है बाबू भैया, हाँ या ना जल्दी से बता दो एक बार फटाफट यार। क्लियर है सभी को? कोई भी समस्या? आगे चलता है। ये हो गई कहानी खत्म। इसके बाद यार सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्टिंग, सभी मेरे बच्चे जल्दी से एक बार देख लो फटाफट। तो बेटा सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्टिंग में भी एज यूजुअल हम क्या करते हैं, सबसे पहला काम find critical point, find critical points, critical point निकालेंगे। दूसरा काम क्या करेंगे, d two y by d x square निकालते हैं। अगर इसका sign d two y by d x square का साइन कहीं पर अगर नेगेटिव है किसी भी पॉइंट पर, तो ये हो जाएगा सर मिनिमा। और अगर इसका साइन पॉजिटिव है, d two y by d x square का साइन अगर पॉजिटिव है, तो ये क्या हो जाएगा सर, मिनिमा, ओ सॉरी मिनिमा हो जाएगा। हाँ ठीक है, क्लियर। तो बेटा डबल ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्टिंग क्या होता है कि अगर इसका साइन, किसका, डबल डेरिवेटिव का साइन अगर नेगेटिव है तो ये मैक्सिमा हो जाएगा, अगर डबल डेरिवेटिव का साइन अगर पॉजिटिव है तो ये मिनिमा हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है सभी बच्चों को? हाँ या ना जल्दी से एक बार देख लो फटाफट। आगे चलते हैं भैया। तो ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्टिंग है मैक्सिमा और मिनिमा की। ठीक है, अब यार यहां पर बात करते हैं बच्चों एब्सोल्यूट मैक्सिमा एब्सोल्यूट मिनिमा की। जैसे मान लो अगर यहां से हमारे पास क्लोज्ड इंटरवल ए से लेके बी है और यहां पर कोई हमारे पास C D, this one is the C और डी, ठीक। अगर हमारे पास कोई भी एक फंक्शन है, ये डिफाइंड है x belongs to closed interval a से लेके बी के बीच में, कहां पर, क्लोज्ड इंटरवल ए से लेके बी के बीच में। तो बेटा यहां पर हमें चेक करने के लिए ग्लोबल मैक्सिमा या मिनिमा देखने के लिए, ग्लोबल मैक्सिमा या मिनिमा देखने के लिए हम कहां कहां पर वैल्यू चेक करते हैं, check the values Check the values at x is equals to A पर, x is equal to B पर, एंड सारे के सारे क्रिटिकल पॉइंट पर, एंड सारे के सारे क्रिटिकल पॉइंट्स पर। समझ आया? तो सबसे पहला काम क्या करोगे आप, एफ डैश एक्स बराबर जीरो करोगे। तो जैसे ही आप एफ डैश एक्स बराबर जीरो करोगे तो यहां से सारे के सारे बेटा क्रिटिकल पॉइंट आ जाएंगे। तो आपको अगर कहीं पर भी अगर ग्लोबल मैक्सिमा ग्लोबल मिनिमा आपको चेक करना है तो आप क्या करोगे, सबसे पहला काम, <clears throat> सर ये प्रॉब्लम खुद क्यों <laughs> बेटा अगर आपको कहीं पर भी ग्लोबल मैक्सिमा या ग्लोबल मिनिमा अगर आपको निकालना है तो आप करोगे क्या सर, सबसे पहला काम क्रिटिकल पॉइंट आप निकालोगे। क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए सारे के सारे क्रिटिकल पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यूज और इसके अलावा जो भी हमारे एंड पॉइंट है ए और बी उन पर फंक्शन की वैल्यूज निकालेंगे। जहां पर वैल्यू सबसे बड़ी होगी उसको हम बोलेंगे ग्लोबल मैक्सिमा, जहां पर वैल्यू सबसे छोटी होगी उसको हम बोलेंगे सर ग्लोबल मिनिमा। एकदम अच्छी तरीके से क्रिस्टल क्लियर है, जल्दी से मुझे बता दो एक बार फटाफट। ठीक है बेटा, तो आ, देखो आज तो हम लोगों ने आधा सिलेबस तो निपटा ही दिया यार, है ना। आधा सिलेबस तो देखो हमने एक दिन में खत्म ही कर दिया। और यार अभी देखो सात घंटे हुए हैं, सात घंटे में मैथ्स के छह चैप्टर। बेटा ये कोई मतलब अंग्रेजी हिंदी तो है नहीं कि मतलब बस एक बार में बस लिटरेचर उठाया और खत्म कर दिया, ऐसा तो कुछ है नहीं। देखो इसमें लिखना भी है, समझना भी है, दिमाग भी लगाना है, कंसेप्ट को भी क्लियर करना है। तो ये बेटा एक बहुत ही डिफरेंट सब्जेक्ट है। अगर आप बाकी सब्जेक्ट से अगर कंपेयर कर रहे हो ना तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। आप एक चीज सोचो कि सात घंटे में छह चैप्टर, ये मैथ का करना मतलब this is not a joke, मैं सच में कह रहा हूं this is not a joke. समझ में आ रहा है बच्चा? तो यहां पर देखो फंक्शन की मैक्सिमा और मिनिमा, अगर मान लो हमें कहीं पर भी ग्लोबल मैक्सिमा और ग्लोबल मिनिमा निकालना है तो क्या करोगे, एज यूजुअल सबसे पहला काम क्रिटिकल पॉइंट निकालो, सारे के सारे क्रिटिकल पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू निकालो और जो भी एंड पॉइंट दे रखे उन पर भी निकालो। जहां पर वैल्यू सबसे बड़ी वो ग्लोबल मैक्सिमा, जहां पर सबसे छोटी ग्लोबल मिनिमा। बस मुद्दा खत्म। समझ आ गया सभी को, हाँ या ना? आ जाओ अब जल्दी से फटाफट सवाल करते हैं। cbse एआई 2014, अब बारी है तुम्हारी, चार पांच सवाल करेंगे उसके बाद सेशन खत्म। उसके बाद कल, हाँ तुम लोगों ने पोल में आंसर क्या दिया है तुम लोगों ने? बेटा केस बेस का कल हमारा सेशन आने वाला है, केस बेस्ड स्टडी का कल हम लोग काफी सारे करने वाले हैं, ठीक है। तो यानी कि तुम लोग सुबह ही सेशन चाहते हो, बहुत अच्छी बात है, ग्रेट। तो कल भी यार सुबह से ही सेशन करते हैं, ठीक है। तो सभी लोग फटाफट, अब ये तुम्हारी बारी है, कोई भी बच्चा बेटा बिना सॉल्व किए सेशन को नहीं जाएगा। सभी मेरे बच्चे सेशन, सभी बच्चे यार इसको सॉल्व करो जल्दी से। बेटा केस बेस्ड स्टडी का कल हमारा रात के आठ नौ बजे सेशन होगा, लग जाएगा, आपको पता लग जाएगा बच्चा, है ना।
चलो इस सवाल को करते हैं फटाफट, ठीक है। मजा आ रहा है, मजा आ रहा है कि नहीं यार? सभी बच्चे बताओ यार जल्दी से फटाफट, सही बताओ, मजा आ रहा है ना? तो यहां से बच्चा हमें क्या बताना है कि सर आखिरकार अगर ये इंक्रीजिंग फंक्शन है तो बेसिकली हमें यहां से वैल्यूज ऑफ द एक्स हमें निकालना है, ठीक। तो अगर ये इंक्रीजिंग फंक्शन है तो एफ डैश एक्स हमारा क्या होना चाहिए सर, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, तो कर देते हैं। तो यहां से d y by d x is equal to कैसे करेंगे बताओ, तो ये x to the power n का सबसे पहले फॉर्मूला लगा दो, तो ये हो जाएगा two into x x minus two. अब इसके बाद यहां पर इसके बीच में लगाएंगे चेन रूल, क्योंकि अंदर वाले का डिफरेंशिएशन करेंगे तो एक बार हो जाएगा ये x माइनस का टू, है ना। या हम चेन रूल भी लगा सकते हैं क्योंकि इसको अलग अलग करके भी कर सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे कर दे रहा हूं। X माइनस टू, एक्स का डेरिवेटिव आ जाएगा वन प्लस, अब x into x minus two का डेरिवेटिव तो वन ही आएगा, ठीक है, क्लियर। तो ये हमारा ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो आ गया। तो बस अब सॉल्व कर लो आराम से। ये हो गया देखो two x x minus two, और यहां से कितना आ गया, यहां से भी देखो टू हमारा बाहर आ जाएगा, एक्स माइनस का वन आ जाएगा, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो। देख लो भैया यहां से क्योंकि बन जाएगा टू एक्स माइनस टू, तो टू मैंने कॉमन ले लिया बेटा, तो यहां से हमारे पास four x x minus two x minus one greater than और इक्वल्स टू जीरो आ गया। बस रियल लाइन पर अब आप बना लो इसको, रियल लाइन पर साइन देख लो, ये हो गया x is equals to zero, यहां पर हो गया x is equal to one, ये हो गया sir x is equal to two, plus minus plus minus. हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए सर इंक्रीजिंग। कहां पर चाहिए इंक्रीजिंग, कहां पर चाहिए? <laughs> हाँ बताओ कहां पर चाहिए इंक्रीजिंग। बच्चा कल खत्म कर देंगे, कल पूरा चैप्टर खत्म कर देंगे, कल दोपहर के बारह बजे पूरा चैप्टर तुम्हारा तुम्हारे हाथ में होगा, तुम देखना, समझ रहे हो बाबू? कल खत्म कर देंगे, तुम टेंशन मत लो, होली वाली कुछ नहीं खेलेंगे तुम्हारे लिए, बेफिक्र रहो तुम, तुम्हारे लिए त्याग दिया मैंने होली होला। हाँ आप बताओ जल्दी से, ठीक है। और कोई भी बच्चा भैया कल होली वाली मत खेलना यार, है ना, अपना, क्योंकि जरा सा भी अगर बीमार पड़ गया ना, मामला वहीं पे खराब हो जाएगा। हाँ तो अब यहां से जल्दी से बताओ बेटा, हमें इंक्रीजिंग देखना है, तो x बिलोंग्स टू कहां से कहां तक होगा, पॉजिटिव साइन देख लो यहां से, कौन सा साइन देखोगे, पॉजिटिव साइन। तो बेटा यहां से पॉजिटिव साइन कहां से कहां तक है, जीरो से लेके वन के बीच में, यूनियन टू से लेके इनफाइनाइट के बीच में। समझ आया सभी बच्चों को, हाँ या ना, जल्दी से एक बार देख लो, ठीक। तो हमने करा क्या, सबसे पहला काम f dash x is greater than और इक्वल टू जीरो। हमने क्या करा है बेटा कि सबसे पहले टू का डिफरेंशिएशन, तो two x into x minus two हो जाएगा, उसके बाद अंदर वाले का करेंगे, यहां पर चेन रूल लगाया, एक्स का derivative one into x minus two plus x को एज इट इज रखेंगे, एक्स माइनस टू का डेरिवेटिव इंटू वन, ठीक है, क्लियर है।
तो बस यहां से x प्लस x हो गया टू, टू एक्स माइनस का टू, तो यहां से टू हमने कॉमन निकाल लिया, तो यहां से बेटा हमारे पास टू टू जा four, x into x minus two into x minus one, यही बन गया ना। तो बस हमें करना क्या है, अब यहां से वेवी कर्व मेथड से हम देख लेंगे कि कहां पर ये इंक्रीजिंग है, कहां पर डिक्रीजिंग है। तो यहां से देखो सारे के सारी चीजें रियल लाइन पर बना लो, x is equal to zero, x is equal to one, x is equal to two, यही सारा का सारा क्रिटिकल पॉइंट है ना, x is equal to zero one two, तो यहां sir plus minus plus minus, सही तो है। तो x हमें पॉजिटिव वाला साइन देखना है कि कहां पर है, है ना। तो पॉजिटिव वाला साइन जीरो से लेके वन के बीच में, दो से लेके इन्फाइनाइट के बीच में। ठीक है बेटा, क्लियर है, कोई भी दिक्कत? <laughs> बिल्कुल, एक्सीलेंट। आ जाओ जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सभी मेरे बच्चे जल्दी से देखो एक बार फटाफट। यहां पर कह रहा है बेटा find the interval in which the function this one is the strictly increasing. यहां पर हमारे सामने एक फंक्शन है, कह रहा है कि सर अगर ये स्ट्रिक्टली इंक्रीज कर रहा है तो आखिरकार आपको इसका इंटरवल बताना है। तो f x is equal to क्या दे रखा है भैया, x square into e to the power minus x. तो बेटा इसका डेरिवेटिव निकालेंगे, एफ डैश एक्स बराबर, अब इसको डिफरेंशिएट करते हैं तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर का ही कर लेते हैं, two x into e to the power minus x plus x square को एज इट इज रखेंगे, e to the power minus x का हो जाएगा minus e to the power minus x. कैसे, e to the power minus x का e to the power minus x, फिर माइनस एक्स का करेंगे तो माइनस वन। तो बस यहां से क्या करेंगे भैया, e to the power minus x को हम ले लेते हैं सर कॉमन, ये हो जाएगा टू एक्स माइनस का एक्स स्क्वायर, यही हो जाएगा, देख लो एक बार फटाफट, हाँ या ना। तो ये तो सर हमेशा ही क्या होगा सर, हमेशा ही पॉजिटिव होगा। अब हमें चाहिए क्या, इंक्रीजिंग का इंटरवल चाहिए, तो फॉर इंक्रीजिंग, फॉर इंक्रीजिंग है ना, तो एफ डैश एक्स हमारा क्या होना चाहिए बेटा, हमारा इंक्रीजिंग के लिए यहां पर स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग कह रहा है, तो यहां से ग्रेटर देन जीरो, तो एफ डैश एक्स हमारा है, एफ डैश एक्स हमारा है क्या, यहां से e to the power minus x into two x minus x square हमारा ग्रेटर देन जीरो, तो ये तो हमेशा ही पॉजिटिव है, तो हम इससे डिवाइड कर देंगे, तो यहां से क्या हो जाएगा two x minus x square greater than zero, तो माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहां से बेसिकली हो क्या जाएगा भैया, x square minus two x less than zero आ जाएगा ना, तो x x minus two less than zero आ जाएगा। तो यहां पर रियल लाइन आप बना लो, तो रियल लाइन अगर बनाओगे this is x is equals to zero, this one is the x is equal to two, तो प्लस माइनस प्लस, ठीक है बेटा। तो यहां पे हमें कौन सा इंटरवल लेना है, नेगेटिव वाला इंटरवल लेना है। नेगेटिव वाला कौन सा, जीरो से लेके दो के बीच में। तो यहां से नेगेटिव वाला इंटरवल आप कौन सा ले लोगे, x बिलोंग्स टू जीरो से लेके दो के बीच में। एकदम क्लियर है सभी को, हाँ या ना?
ठीक है बेटा, यहां पर हम कौन सा लेंगे, जीरो से लेके दो के बीच में। देखो तो अगर हमारा x जीरो से लेके दो के बीच में होगा तो यहां से जो हमारा एफ डैश एक्स है ये पॉजिटिव होगा, अगर एफ डैश एक्स पॉजिटिव होगा तो एफ एक्स हमारा इंक्रीजिंग होगा। तो हमारा जो फाइनल आंसर है, हमारा जो फाइनल आंसर है दैट इज द जीरो से लेके दो के बीच में। ठीक है बेटा, क्लियर है? हाँ या ना? यार जितने भी मेरे बच्चे आप सभी लोग देख रहे हैं बेटा, शाम के आज नौ बजे आपको दो सौ तीन सौ एमसीक्यू कराने वाला हूं, बहुत ही भयंकर, समझ रहे हो। तो प्लीज सभी मेरे बच्चे रात के नौ बजे आप जरूर एक्टिव रहना, मतलब कोई कसर नहीं छोड़ना है यार आपको। मैंने आपको इसमें भी कसर नहीं छोड़ा है। वो अलग बात है कि बेटा आप सभी लोग सेशन में आ रहे हो, जा रहे हो, आ रहे हो, जा रहे हो, कंसिस्टेंसी आप नहीं बना रहे हो, इस वजह से आपको दिक्कत हो रही है। अदरवाइज अगर आप लगातार मेरे से पढ़ते, अगर आप एक एक कंसेप्ट को अगर आप समझते तो आपको सब समझ आ जाता, उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको समझाया नहीं है। समझ में आ गया, समझ में आ रहा है बेटा? तो यहां से जल्दी से देखो एक बार फटाफट, क्या इसमें कोई डाउट है किसी भी बच्चे को? बेटा यहां से एफ डैश एक्स, सबसे पहला काम आप एफ डैश एक्स निकालोगे, है ना। एफ डैश एक्स निकालने के बाद फॉर इंक्रीजिंग के लिए क्या होना चाहिए, इंक्रीजिंग के लिए जो हमारा एफ डैश एक्स है बेटा ये हमारा ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। अगर ये ग्रेटर देन जीरो है तो यहां पर two x minus x square दे रखा है, तो हम इसको पलट देंगे। क्यों पलटेंगे? क्योंकि बेटा तभी तो आप यहां पर ये फैक्टराइजेशन कर पाओगे। X square minus two x का x square minus two x बनेगा तभी तो आप फैक्टराइजेशन कर पाओगे ना। तो अगर ये ग्रेटर देन जीरो है तो अगर हम इनमें दोनों साइड अगर माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो इनइक्वालिटी ये हमारी पलट जाएगी। अब भाई ग्रेटर था, अब लेस देन हो गया, तो यहां से x को कॉमन निकाल लोगे तो x into x minus two less than zero, तो यहां से x बिलोंग्स टू क्या हो गया, जीरो से लेकर दो के बीच में। ठीक है, क्लियर? ठीक है, क्लियर बेटा। कल हम लोग करेंगे पूरा का पूरा इंटीग्रल से लेके एलपीपी तक। आज हमारा ये पहला का पहला जो किताब है ये हमारी बुक वन का सबसे लास्ट चैप्टर है, बेसिकली इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग। ठीक है, आज जल्दी से ये सवाल करते हैं सभी मेरे बच्चे फटाफट। ये क्वेश्चन देखो आपकी स्क्रीन पर ये रहा है ना, uh, y is equal to x x minus three का whole square is a decreasing function, find the values of the x। आपको बेटा यहां पर x की वैल्यू बतानी है, ठीक। तो सभी मेरे बच्चे जरा फटाफट सॉल्व करो। तो भैया कैसे x की वैल्यू बताएंगे, डिक्रीजिंग फंक्शन है यहाँ पर, तो since this is a decreasing function तो बेटा यहाँ से एफ डैश एक्स हमारा क्या हो जाएगा, लेस देन और इक्वल्स टू जीरो। क्यों? क्योंकि ये डिक्रीजिंग फंक्शन है। तो यहाँ से एफ डैश एक्स अब आप निकाल लो फटाफट, तो यहाँ से एफ डैश एक्स हो क्या जाएगा, तो एफ डैश एक्स निकालो, सबसे पहले एक्स का ही कर लेते हैं, तो x minus three whole square हो गया, प्लस एक्स को एज इट इज रखेंगे, एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर डेरिवेटिव, तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री, है ना, क्लियर। तो यहाँ से भैया एक्स माइनस थ्री तो हम ले लेंगे सर कॉमन, यहाँ पर बचेगा एक्स माइनस थ्री प्लस यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स, तो यहाँ से हमारे पास हो गया देखो एक्स माइनस थ्री और ये हो गया हमारे पास थ्री एक्स माइनस का थ्री, तो यहाँ से हो गया एक्स माइनस थ्री थ्री को अगर हम कॉमन ले लेंगे, यहाँ पर आ जाएगा सर एक्स माइनस वन। तो एफ डैश एक्स हमारे पास कितना आ गया, दिस वन। बेटा जितने भी बच्चे आप सभी लोग देख रहे हैं ना, अगर आप सिर्फ ऐसे मूवी की तरह देख रहे हो, जिंदगी में कभी गणित समझ आ ही नहीं सकती। लेकिन अगर आप सच में अगर सॉल्व कर रहे होगे ना अपने कलम कॉपी में लेके, तुम्हें सब समझ आएगा। लेकिन अगर नहीं करोगे तो बाबू कोई चारा नहीं है उसका, आपको कलम चलानी पड़ेगी। मैथ में अभी कलम नहीं चलाओगे ना, पेपर के टाइम हिला हिलेगी नहीं, हिलेगा नहीं हाथ, समझ लो तुम, समझ में आ रहा है? तो बेटा प्लीज कलम चलाओ, अदरवाइज दिक्कत हो जाएगा। मतलब मैथ के पेपर में सच कह रहा हूं आपको, कलम नहीं चलती बेटा। यहां पर आप क्या करेंगे, वेवी कर्व मेथड लगाएंगे। क्रिटिकल पॉइंट क्या क्या है वो, x is equals to one, x is equals to three. Wavy curve method, ये हो गया प्लस, ये हो गया माइनस, ये हो गया प्लस। बेटा वेवी कर्व मेथड में कुछ नहीं करते, जो एफ डैश एक्स के क्रिटिकल पॉइंट है, क्रिटिकल पॉइंट किसको कहते हैं, जहां पर एफ डैश एक्स जीरो तो x is equal to three, x is equal to one, इसको रियल लाइन पर बना लो। फिर सबसे जो एक्सट्रीम राइट वाली राइट वाला जो इंटरवल है, इसको पॉजिटिव दो, फिर नेगेटिव दो, फिर पॉजिटिव दो। अब अगर तुम्हें यहां से चाहिए क्या, डिक्रीजिंग चाहिए, तो यहां से नेगेटिव वाला साइन देख लो, तो x बिलोंग्स टू कहां से कहां तक, यहां पर डिक्रीजिंग कह रहा है ना, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग कह रहा है, तो यहां से कहां से, वन से लेके, अच्छा स्ट्रिक्टली नहीं कह रहा है, डिक्रीजिंग कह रहा है, तो x बिलोंग्स टू कहां से कहां तक, वन से लेके थ्री तक हो जाएगा, ठीक, क्योंकि यहां पर डिक्रीजिंग फंक्शन कह रहा है। अच्छा साइन समझ नहीं आ रहा है, मैं बताता हूं बेटा, देखो अभी अभी तुम्हें समझ आ जाएगा, डोंट वरी। देखो ये इनइक्वालिटी का बेटा तरीका होता है, है ना। जैसे अगर मान लो हमारे पास कोई भी अगर कोई भी एक फंक्शन दिया गया है a x square plus b x plus c, ठीक, मान लो आप इसका फैक्टराइजेशन करते हो, ये x minus a x minus b आता है, ठीक, मान लो ऐसा कुछ आता है, मान रहे हैं हम बस, या सबसे बेसिक मान लो x minus two x minus three आ जाता है, ठीक, ये हम मान लिए कि कोई एक मान लो ऐसे ही कोई क्वाड्रेटिक है जिसको तुम फैक्टराइजेशन करते हो और ऐसा कुछ आ जा रहा है, तो यहां पर हम करते क्या बाबू, रियल लाइन बनाते हैं। यहां पर सारा का सारा पॉइंट हम रखते हैं, x is equal to दो, x is equal to तीन। रियल लाइन में होता क्या है, राइट साइड में बड़ी वैल्यू लिखते हैं, पहले हम छोटी वैल्यू लिखते हैं। तो जो सबसे राइट वाला इंटरवल होता है इसको हम कहते हैं प्लस, फिर कहते हैं माइनस, फिर कहते हैं प्लस। ये तरीका है, ऑल्टरनेट तरीका है। बात समझ में आ रहा है बेटा, ये ऑल्टरनेट तरीका है। तो यहां से प्लस माइनस प्लस, ठीक। तो यहां से जो अगर आपको मान लो इंक्रीजिंग इंटरवल पूछा है तो ऑब्वियस सी बात है कि एफ डैश एक्स आपका पॉजिटिव होगा, तो यहां से पॉजिटिव इंटरवल लोगे, यहां से ये यूनियन लगा के फिर यहां से ये। अगर मान लो डिक्रीजिंग पूछ रखा है तो आप ये वाला इंटरवल लोगे जहां पर एफ डैश एक्स आपका नेगेटिव है, बस सिंपल। समझ आया? अब जैसे जैसे ये पीछे वाला क्वेश्चन है, पीछे वाले सवाल में हमने क्या करा कि एफ डैश एक्स निकाला, हमें एफ डैश एक्स का साइन देखना है, हम क्या करेंगे, हम रियल लाइन पर बना देंगे इसको। तो x is equal to one छोटा है तो छोटे वाले को हम लेफ्ट साइड में लिखेंगे, राइट राइट साइड में बड़े वाले को लिखेंगे। अब सबसे राइट साइड में प्लस, ये तरीका है बेटा, ये प्लस से ही शुरुआत होती है, समझ में आया, ये प्लस से ही शुरुआत होती है बेटा। तो ये प्लस, फिर ऑल्टरनेट में माइनस, फिर प्लस, इसका ये ये तरीका है वेविकर मेथड का कि सबसे पहले प्लस से शुरू करते हैं राइट साइड से। हालांकि इसमें बहुत सारी चीजें हैं, अब जल्दबाजी में उसको बता नहीं सकते, लेकिन तुम्हारे लेवल पे काम चल जाएगा कि सबसे राइट वाले को प्लस दो, फिर माइनस दो, फिर प्लस दो, फिर माइनस दो, फिर प्लस दो, ऐसे ऑल्टरनेट करके चलते जाओ। अब अगर हमसे पूछ रहा है इंक्रीजिंग फंक्शन बताओ, तो यहां से प्लस वाला इंटरवल ले लो, जैसे माइनस इन्फानाइट से वन, तीन से लेके इन्फानाइट, तो ये इंक्रीजिंग हो गया। अगर मान लो डिक्रीजिंग पूछता है तो वन से लेके थ्री, तो ये डिक्रीजिंग हो गया। अगर यही स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग पूछता तो यहां पर ओपन लगा देते, समझ आया। अगर बेटा यही स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग पूछता तो यही ओपन इंटरवल वन से थ्री लगाते। अगर यही स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग पूछता तो ओपन इंटरवल, ओपन इंटरवल लगा। बेसिकली ओपन और क्लोज्ड का मतलब यह है कि अगर मान लो आपको इंक्रीजिंग लिख रखा है, है ना। अब देखो ऑप्शनल वाले सवालों में ये ऑप्शन पर डिपेंड करता है, लेकिन सब्जेक्टिव सवालों में आप ऐसे लिख सकते हो। ऑप्शनल वाले सवालों में अगर आप जेई दे रहे हो या सीवीटी दे रहे हो बेटा, उसमें कई बार को वो डिक्रीजिंग में भी या इंक्रीजिंग में भी ये क्लोज्ड लगा के रखते हैं, तो ये ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है, समझ में आ रहा है। तो बहरहाल अगर आप सब्जेक्टिव सवालों की प्रैक्टिस कर रहे हो, सब्जेक्टिव सवाल दे रहे हो अपने बोर्ड पर्सपेक्टिव के लिए, तो आपको अगर इंक्रीजिंग की बात कर रहा है तो आपको क्लोज्ड लगाना है, डिक्रीजिंग की बात कर रहा है क्लोज्ड लगाना है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग अगर कह रहा है तो ओपन लगाना है, समझ आया। अगर यही चीज स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग बोलता तो आप ओपन लगाते बेसिकली, या डिक्रीजिंग में ओपन। जैसे यहां पर डिक्रीजिंग कह रहा है ना ये, तो डिक्रीजिंग में हमने ये नेगेटिव इंटरवल लिया तो ओपन लगाया। अगर मान लो यही स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग पूछता, यहीं पर लिख दे रहा हूं, मान लो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग बोलता तो x belongs to open interval one से लेके थ्री लगाते हैं। अगर मान लो यही स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग पूछता, पहले इंक्रीजिंग लिख देता हूं, अगर मान लो यही इंक्रीजिंग बोलता तो इंक्रीजिंग के लिए क्या करते हैं, माइनस इन्फानाइट से वन यूनियन थ्री से लेके इन्फानाइट, तो फिर ऐसे लिखते हैं, समझ आया। अगर मान लो बेटा यही स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग पूछता, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, बस यही ब्रैकेट को ओपन कर दो, x belongs to minus infinite से लेके वन यूनियन थ्री से लेके इन्फानाइट। आई थिंक सभी बच्चों का अब एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। ठीक है बेटा, सभी को जल्दी से मुझे बता दो एक बार फटाफट।
ठीक है, जल्दी से एक बार देख लो मुझे फटाफट। ठीक है, बिल्कुल बेटा दोनों में ही आपको डिफरेंशिएशन करना है, ठीक, अच्छी तरीके से क्लियर। चलो तो यार यहां पर देखो बेटा कुछ सवाल आपके लिए आ, मतलब कुछ यहां पर हैं क्वेश्चन, ठीक है, तुम बताओ करना है क्या, करवा दूं सवालों को, क्या बोलते हो? और करने हैं सवाल, चार पांच सवाल है, अगर करना चाहो तो होमवर्क में कर लो, नहीं तो फिर मोस्ट एक्सपेक्टेड की सीरीज में करवा दूंगा मैं, ठीक है। तो करोगे बेटा? शाम वाली क्लास नौ बजे लग रखी है ना बच्चा, तो नौ बजे अपन करेंगे, क्योंकि मुझे भी तो थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा ना बेटा। अगर बैक टू बैक अभी देखो छोड़ रहे, तुम्हारा कंटेंट भी तो बनाना पड़ेगा, दो सौ तीन सौ सवाल अगर करेंगे फिर उस लेवल की एनर्जी भी तो रिगेन करनी पड़ेगी ना। <laughs> समझ रहे हो? आ जाओ जल्दी से लॉन्ग सवाल कर लो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, लॉन्ग सवाल कर लो। ये लो रहा लॉन्ग क्वेश्चन। तो सबसे यहां पे क्या कह रहा है बाबू, prove that the function this one is increasing on theta in the interval zero से लेके पाई बाई टू। आ जाओ, ये आपके आपके सिलेबस में पांच नंबर का क्वेश्चन आएगा ये, ठीक है, ये फाइव मार्कर क्वेश्चन है। सभी बच्चे आ जाओ जल्दी से फटाफट इसको कलर करते हैं, ठीक। तो यहां से लिखो सोल्यूशन। तो भैया y is equals to क्या लिख रखा है, फोर साइन थीटा अपॉन यहां से क्या हो जाएगा two plus cos theta minus का थीटा है ना। तो बेटा यहां से dy by D x अब आप निकालो, तो dy by D x क्या हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा sir two plus cos theta whole square. अब टू प्लस कॉस थीटा को एज इट इज ऊपर लिखेंगे, फोर साइन थीटा का क्या हो जाएगा फोर कॉस थीटा माइनस, अब बेटा फोर साइन थीटा को हम एज इट इज लिखेंगे into two plus cos theta का हो जाएगा माइनस साइन थीटा और माइनस थीटा का हो जाएगा वन, क्योंकि थीटा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, ठीक। यहां से क्या हो गया वन हो गया, ठीक है भैया, क्लियर है सभी को, ठीक है, क्लियर है। चलो अब इसको सॉल्व करते हैं। तो यहां से हमारे पास कितना हो गया ये, आ, ये हो गया देखो एट कॉस थीटा और यहां से हो गया sir four cos square theta और ये हो गया four sine square theta minus यहां से हो जाएगा टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर अपॉन यहां से हो गया देखो टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, यही आ रहा है बेटा। तो यहां से हमारा जो dy by D x है, dy by D x यही आ रहा है, देख लो एक बार फटाफट, बिल्कुल यही आ रहा है। तो बस अब सब कुछ यार ओपन कर देते हैं। अब यहां से जरा गौर करो, four cos square theta plus four sine square theta, ये तो फोर आ जाएगा, ठीक है बेटा। तो यहां से dy by D x हमारे पास कितना आ गया, यहां से देखो dy by d x is equal to, यहां से हमारे पास कितना है ये four cos theta plus four minus two plus cos theta का होल स्क्वायर। अब मुझे ये आइडिया नहीं है मैं सही लिख रहा हूं कि गलत लिख रहा हूं, अभी एक बार क्रॉस वेरीफाई करता हूं इसको, ठीक यही लिखा है कि ये नहीं एट कॉस थीटा है ना, eight cos theta plus four minus two plus cos theta का होल स्क्वायर, ये लिखा है, ठीक। तो यहां पर ये एट है, हाँ तो ये एट है, ठीक। तो बस अब यहां पे हमें क्या देखना है बेटा, एफ डैश एक्स का हमें साइन देखना है। तो सभी लोग साइन यहां पर देखोगे तो यहां से क्या करेंगे बेटा, eight cos theta plus four minus, इसको सॉल्व करो, टू टू जा four plus cos square theta plus two two जा फोर कॉस थीटा अपॉन, यहां पर कितना हो गया भैया, टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, यही आ गया ना बेटा। तो यहां से फोर से तो फोर कैंसिल, तो यहां से अल्टीमेटली कितना है, eight cos theta minus four cos theta, तो ये हो गया four cos theta minus cos square theta upon, ये कितना आ गया sir, two plus cos theta का होल स्क्वायर, ठीक। तो d y by d x हमारे पास ये आ गया। बेटा ये पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी आपको CUET Adda247 के, देखो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो प्लीज बेटा सभी बच्चे टेलीग्राम चैनल का लिंक आप देख लो, है ना, आपको इसकी पीडीएफ वहीं पर मिलेगी, तो सभी बच्चे पीडीएफ ले लेना। अब यहां से हम क्या करेंगे, देखो यहां से भैया कॉस थीटा को आप कॉमन ले लेते हैं, तो बेटा यहां पे क्या बचेगा, four minus cos theta upon, यहां से कितना हो गया ये टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है भैया, क्लियर है सभी को, हाँ या ना, कोई भी डाउट? अब बेटा यहां पर हमें देखना क्या, हमें यह देखना है कि आखिरकार आ, ये पॉजिटिव कहां पर है ना, हमें यही चीज प्रूव करना है। तो सभी मेरे बच्चे सबकी निगाहें बोर्ड पर होनी चाहिए। अब एक बार आप यहां पर दे, देखो ध्यान से, टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर बेटा ये तो हमेशा ही पॉजिटिव होगा, बिल्कुल सही बात है। अच्छा फोर माइनस कॉस थीटा के बारे में क्या रहा है, देखो जरा, कॉस थीटा कहां से कहां तक लाई करेगा, माइनस वन से वन, तो माइनस कॉस थीटा कहां से कहां लाई करेगा, माइनस वन से वन, तो फोर माइनस कॉस थीटा कहां से कहां लाई करेगा, हर साइड में फोर जोड़ दो, तो चार में से एक जोड़ेंगे तीन, चार एक पांच, यानी कि भैया फोर माइनस कॉस थीटा भी हमेशा पॉजिटिव है। समझ में आया कि नहीं? क्यों? क्योंकि बेटा फोर माइनस कॉस थीटा कहां से कहां लाई कर रहा है, थ्री से लेके फाइव के बीच में लाई कर रहा है। समझ में आया? तो भैया ये नीचे वाला भी पॉजिटिव है और ऊपर वाला भी पॉजिटिव है। मुझे एक बात बताओ कि dy by D x का साइन किस फंक्शन पर डिपेंड कर रहा है, बताओ जल्दी से सोच के बताओ कि अब अगर ये भी पॉजिटिव आ गया, ये भी पॉजिटिव आ गया, तो dy by D x का जो साइन है यानी कि एफ डैश एक्स का जो साइन है वो किसके साइन पर डिपेंड कर रहा है, बोलो जल्दी से। Sign of f dash x is only depending upon depending upon साइन ऑफ किसके? अरे साइन ऑफ कॉस एक्स के, हाँ या ना, जल्दी बताओ, यही हो रहा है कि नहीं बेटा? क्योंकि ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो ये जो dy by D x का साइन है वो किस पर डिपेंड कर रहा है? कॉस थीटा पर। यानी जहां पर कॉस थीटा पॉजिटिव वहां पर dy by D x positive, जहां पर कॉस थीटा नेगेटिव वहां पर dy by D x negative, है कि नहीं? तो बेटा यहां से जो sine of, uh, f dash x है वो किस पर डिपेंड कर रहा है? साइन ऑफ कॉस एक्स पर। अब आप सभी लोग जानते हो since cos theta is positive in x belongs to zero से लेके पाई बाई टू के बीच में, है कि नहीं? हाँ या ना, जल्दी बताओ, कॉस थीटा पॉजिटिव होता है कि नहीं जीरो से लेके पाई बाई टू के बीच में? भैया cos zero zero, cos pi zero, cos pi by two zero, cos zero one, cos thirty degree root three by two, forty five degree one, one by root two, sixty degree one by two. समझ में आ गया सभी को, हाँ या ना? तो बेटा यहां से कॉस थीटा पॉजिटिव होगा कब? जब एक्स हमारा जीरो से लेके पाई बाई टू के बीच में होगा। तो अगर कॉस थीटा पॉजिटिव होगा तो भैया यहां से sir dy by d x हमारा क्या होगा? पॉजिटिव होगा। अगर ये पॉजिटिव होगा तो सर हमारा एफ डैश एक्स क्या होगा? पॉजिटिव होगा। अगर ये पॉजिटिव होगा तो सर हमारा एफ ऑफ एक्स क्या होगा? इज एन इंक्रीजिंग फंक्शन। और यही आपको प्रूफ करना था। पांच नंबर का बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, ठीक, हेंस प्रूफ्ड, हेंस प्रूव्ड। बात समझ आई कि नहीं? हाँ या ना यार, जल्दी बताओ, मजा आया कि नहीं? जल्दी से बता दो बेटा एक बार फटाफट। क्लियर है सभी को? हाँ या ना? ठीक है, बहुत ही माइंड ब्लोइंग सवाल था, आप देख सकते हो, बहुत ही प्यारा सवाल है, पांच नंबर का बहुत ही अच्छा सवाल है। सभी बच्चे इस सवाल को जरूर करके जाना, मतलब जबरदस्त माइंड ब्लोइंग सवाल। अगर किसी बच्चे को कोई भी डाउट आए तो आफ्टर द सेशन नीचे कमेंट सेक्शन के नीचे बता के जाना। और यहाँ पर कुछ सवाल अब तुम्हारे लिए मैं छोड़ रहा हूँ, इसको घर से ट्राई कर लेना, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन यार तुम्हारे लिए यहाँ पे छोड़ रखे हैं, ठीक है बाबू भैया। तो ये रही यार आज की कहानी जो थी तुम्हें सुनानी। अब मुझे तुम एक बार बता दो यार, मजा आया कि नहीं, ठीक है, एक बार तुम बता दो। मतलब तुम सोच रहे हो वन गो में अपन ने छह चैप्टर कंप्लीट करे, छह चैप्टर, और एक भी चैप्टर में ना तो सवाल करने में कंजूसी करी है, ना ही हमने किसी भी चीज में कंजूसी करी है, है ना। मजा आया कि नहीं? एक बार सारे के सारे कमेंट सेक्शन में एक बार आग जला दो यार, ठीक है। <laughs> जल्दी से बेटा सब कराएंगे, डोंट वरी। अभी देखो आज हमारी शाम को एमसीक्यू की क्लास है, है ना, नौ बजे से, तो प्लीज आप सभी लोग एमसीक्यू की क्लास करना, ठीक है। और अपने आप को यह महसूस करो कि तुमने छह चैप्टर आज कंप्लीट करे। जी, जो भी बच्चे कंसिस्टेंटली लगे हुए हैं और जो नहीं लगे हुए हैं बेटा प्लीज अपने आप को सुधारो, टाइम बहुत कम बचा हुआ है, आप कंप्लीट करो, एनी हाउ कंप्लीट करो, समझ रहे हो? क्योंकि अब वो टाइम नहीं रह गया है कि आप आज छोड़ दोगे तो कल कर लोगे, क्योंकि अब कल भी टाइम नहीं है ना। कल आपके सात चैप्टर मुझे कराने हैं, मतलब मिनिमम सात घंटे तो लगना ही लगना है। तो कल हम लोग पूरा का पूरा इंटीग्रेशन के साथ में पूरा का पूरा एलपीपी तक कल हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। तो आज का सेशन यार यहीं पे हम लोग समाप्त करेंगे, ठीक है।
ठीक है, तो यार आज का सेशन हम लोग यहीं पे समाप्त करेंगे बच्चों, और आई होप यार सबको मजा आया होगा, ठीक है। और हाँ एक चीज और है, आपके सेशन का बेटा जो आ, क्या कहते हैं, जो भी इंफॉर्मेशन है आपको सेशन की कम्युनिटी पर आपको मिल जाता है, ठीक है। ये बंद कहाँ से हो गया, ठीक है। तो आ, क्या कहते हैं, हाँ मुझे यही बताना था कि आपको CUET Adda का जो चैनल है और साइंस अड्डा का जो चैनल है, आप कम्युनिटी पोस्ट को लगातार आप चेक करते रहना और वहां पे आपको पूरी की पूरी शेड्यूलिंग आपको लगातार मिलती रहेगी, है ना। तो प्लीज ये जो दोनों चैनल हैं आप एक बार को कम्युनिटी बेटा जरूर देखते रहना कि कब हमारी क्लास होने वाली है। आज रात की क्लास 9 बजे होगी, कल सुबह वाली क्लास भी हमारी 9 बजे से चालू करेंगे। तो सभी लोग है ना कल यार सुबह 9 बजे से लेके, मतलब कल जान लगा देंगे, पूरा सिलेबस कल निपटा देंगे। आज एक किताब हम निपटा चुके हैं, एक किताब 6 चैप्टर, मतलब तुम इमेजिन कर सकते हो, और वो भी बाकायदा वन शॉट के साथ में, भयंकर सवालों की प्रैक्टिस के साथ में। यार कम से कम 100 सवाल तुम्हारे को आज के सेशन में कराए होंगे मैंने। मतलब सिर्फ हमने ना तो फॉर्मूला रट्टा मारा है, ना ही सिर्फ सवाल करे, दो के दोनों करे। अब इसके बाद तुम्हें प्लान बता देता हूं, आज रात को 9 बजे हम लोग करेंगे ये, कल दिन में हम लोग करेंगे पूरा का पूरा चैप्टर नंबर 7 से लेकर चैप्टर नंबर 13 तक। रात में करेंगे कल केस बेस्ड स्टडी के सवाल। तो केस बेस्ड जो तुम्हारे को डरा रहे हैं ना, कल तुम्हारे को कम से कम 25 से 30 केस बेस्ड स्टडी के सवाल कराऊंगा, फिर तुम देखना कि तुम्हारी दशा क्या होती है। मतलब 12 नंबर के सवाल कल रात में अपन केस बेस्ड स्टडी का करेंगे और 20 नंबर का आज हम लोग करेंगे। और उसके अगले दिन 5 नंबर के सवाल, 4 नंबर के सवाल, 3 नंबर के सवाल, 2 नंबर के सवाल। बेटा एक चीज हम छोड़ने वाले नहीं है, ये जो भी सवाल अगर यहां पर छूटे हुए होंगे ना, सारे क्वेश्चन आपको कराने वाला हूं। तो आज ये हमारा पहला दिन था, आई थिंक तुम लोगों को अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा, ये आगाज देख के तुम लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा कि हम लोग कितनी क्वालिटी के साथ में यार आपको कितना कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं। तो सभी मेरे बच्चे जितने भी लोग आप सभी लोग देख रहे हो यार, जम के अपने दोस्तों में बेटा सेशन को शेयर करना प्लीज, आपसे रिक्वेस्ट है यार, जरूर सेशन को शेयर करना, समझ रहे हो, मतलब कुछ करो या नहीं, लेकिन ये सब सेशन को जरूर आप सभी लोग सपोर्ट करा करो, अच्छा लगता है, ठीक है। कल सुबह 9 बजे और आज रात को 9 बजे दोबारा मिलता हूं आपसे। Thank you so much for watching this session, God bless you all. और नीचे यार कमेंट सेक्शन में बता के जाना कि तुम्हारी चाहते क्या है, और अगर इनमें से किसी भी जगह पर तुम्हारे को डाउट है या किसी भी कंसेप्ट में तुम्हारे को डाउट है, ये भी नीचे बता के जाना कि कंसेप्ट में कहां पर डाउट है। जब मैं आगे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराऊंगा, भयंकर तरीके से डिस्कशन कर दूंगा, जहां पर डाउट रहेगा सब सही हो जाएगा। तो तुम एकदम बेफिक्र रहो, एक डाउट के साथ में तुम्हारे को पेपर में नहीं जाने देंगे, जो भी डाउट रहेगा बता के जाना, ठीक है, नीचे कमेंट सेक्शन में। और ये भी, और यार इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम लिंक पे मिल जाएगा, देखो टेलीग्राम का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में पिन कर रखा है, ठीक है, आप वहां से ले लो, ठीक है बच्चों। तो यार आज का सेशन हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you so much for watching the session, God bless you all. रात को मिलता है, तो अगला रात का टारगेट रहेगा हमारा 5000 बच्चों का, और ये पूरा करना तुम्हारी जिम्मेदारी है, ठीक है। मिलता है यार जबरदस्त सेशन के साथ में आज रात को 9 बजे। थैंक यू सो मच। और नीचे कमेंट में बता के जाना सेशन कैसा लगा, ठीक है, जरूर बता के जाना सारे के सारे।
ठीक है, थैंक यू सो मच बच्चों, गॉड ब्लेस यू ऑल। 20 नंबर की तैयारी आज रात में फतेह करेंगे, ठीक है। तो एकदम रेडी हो, और ये भी बता के जाना कि रेडी हो कि नहीं हो, ठीक। तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के जाना। Bye bye, take care, thank you so much for watching this session, God bless you all. इसका अगला पार्ट कल सुबह 9 बजे आएगा, पार्ट 2 चैप्टर 7 से लेके चैप्टर 13 करेंगे। आज हमने करा चैप्टर 1 से लेके चैप्टर 6 तक, ठीक। तो रेडी रहना आज रात के 9 बजे। कमेंट सेक्शन में अपना प्यार बरसा के जाना। Thank you so much, God bless you all.